सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। सभी लोगों को वॉइस ठीक आ रही है? ऑडियो वीडियो क्लियर है? कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए, फिर हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। ओके ओके, थैंक यू। ठीक है, दोनों चीज़ें क्लियर है, ऑडियो वीडियो दोनों क्लियर है, ठीक है, ओके थैंक यू। तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आपको जैसे कि पता होगा है कि थंबनेल में लगा हुआ है कि आज हम कवर करने वाले हैं indian geography. Indian geography का आज हम कंप्लीट पोर्शन कवर कर लेंगे, ठीक है। और ये जो होगा वो हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से होगा। क्या होगा हमारा? ये हमारा एग्जाम के दृष्टिकोण से होगा कि जैसे कि आप जानते हैं indian geography का पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और वो लगभग सभी एग्जाम में आता है और अच्छा खासा इसका वेटेज भी होता है, ठीक है। हाँ, तो सबसे पहले हम आज देखते हैं कि आज हमें क्या-क्या पढ़ना है और फिर हम उसी के हिसाब से एक एक टॉपिक करके हम कवर करेंगे पूरा indian geography, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले मैं आपको आज की क्लास से इंट्रोड्यूस करा देता हूं कि आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। देखिए, जब आप indian geography पढ़ते हैं अर्थात भारत का भूगोल पढ़ते हैं, ठीक है, तो आप जानते हैं सबसे पहले यहाँ से क्वेश्चन कहाँ-कहाँ से बनते हैं। अगर आप देखोगे indian geography का पोर्शन काफ़ी बड़ा है, अगर आप इसे अच्छे से पढ़ेंगे तो लगभग ये डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर घंटे तक लग जाता है, क्योंकि जो मैं पढ़ाता हूँ तो लगभग 175 आवर्स का पूरा ये लेक्चर होता है, पूरा indian geography हम जब कवर करते हैं। लेकिन आज चूंकि हम एक ही सेशन में कवर करने वाले हैं, 10 से 12 घंटे में कवर करने वाले हैं, तो ये मान के चलो कि जो हम लोग नॉर्मली पढ़ते हैं उससे लगभग हमारा ये 10% का पोर्शन रहेगा। लेकिन इस बात को हम ध्यान रखते हुए करेंगे कि क्वेश्चन इससे सारे आपसे अटेम्प्ट हो जाएं, ठीक है। तो यहाँ पर हम कॉम्प्रहेंसिव वाला जो पोर्शन है वो थोड़ा कम कवर करेंगे। यहाँ पर जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से जो पोर्शन आता है उस पर हम ज़्यादा फोकस करेंगे, ओके, ताकि आप लोगों का जो नियरेस्ट एग्जाम है, इसी मंथ जो आपके एग्जाम चल रहे हैं उन एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा इसका क्या होगा, बेनिफिट होने वाला है, ठीक। सबसे पहले अगर हम indian geography की बात करें तो चूंकि हम किसकी बात कर रहे हैं बच्चों, इंडिया की बात कर रहे हैं, और इंडिया एक्चुअल में क्या है, एक कंट्री है, ओके। इंडिया क्या है, एक कंट्री है।
और जब भी हम किसी भी कंट्री के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे पहले उसका होता है इंट्रोडक्शन, क्योंकि आप जानते हैं इंट्रोडक्शन से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ एक बेसिक चीज़ है। ओके, तो इस इंट्रोडक्शन में क्या पढ़ते हैं कि भैया मान लीजिए हमारा जो कंट्री है, हमारा जो देश है, वो अर्थ के किस पार्ट में है। क्योंकि देखो अगर आप कहीं भी अपना इंट्रोडक्शन देते हो इंटरव्यू में तो आप पहले बताना पड़ता है कि भाई मेरा नाम क्या है। तो नाम तो पता है आपको, हमारे इंडिया का नाम तो पता ही है आपको, लेकिन उसको इंट्रोड्यूस कैसे करेंगे वो कि भाई आप कहाँ के रहने वाले हो, आप हो क्या। तो सबसे पहले तो हमारे देश को हमें इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। ओके, तो सबसे पहले क्या पार्ट आएगा इसका, इसका लोकेशन, कि भैया इसका लोकेशन कहाँ पर है। अब इसका लोकेशन कहाँ बताओगे, अर्थ में। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए अर्थ में इसका लोकेशन कहाँ पर है। ओके, फिर लोकेशन के बाद आप देखेंगे इसका एक्सपांशन कितना है। मतलब आप देखेंगे जैसे आप अपनी पहचान बताते हो ना, भाई मैं इतना प्रभावशाली हूं, तो इस तरीके से क्या होगा वहां पर वो अपना एक्सपांशन बताएगा, अर्थात विस्तार बताएगा, ठीक है, विस्तार के बारे में बताएगा और कुछ अपनी जनरल इंफॉर्मेशन बताएगा, ठीक है। ये क्या होगा, कुछ यहां पर जनरल इंफॉर्मेशन बताएगा। पहले मैं आपको पूरा समझा देता हूं, फिर आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो उसी हिसाब से हम लोग आज पूरा कवर करेंगे। ये इंफॉर्मेशन होता है। ओके, फिर इसके बाद आप देखेंगे कि इंट्रोडक्शन जब आपका हो जाएगा तो आसपास के जो देश हैं, हमारे जो नेबर कंट्रीज हैं, पड़ोसी देश हैं, तो उन पड़ोसी देशों को भी हम क्या करेंगे यहाँ पर कवर करेंगे। तो जो हमारे नेबर कंट्रीज हैं, अर्थात जो हमारे पड़ोसी देश हैं, उनके साथ हमारे किस तरीके से संबंध हैं, कोई अगर उनके बीच में बॉर्डर को लेकर डिस्प्यूट्स होगा तो उन बॉर्डर डिस्प्यूट से भी क्वेश्चन बनते हैं, तो हम उसे भी कवर करेंगे, बॉर्डर डिस्प्यूट वाले पोर्शन को, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। फिर फाइनली हम यहाँ पर आते हैं टोपोग्राफी पर, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं क्या, जियोमॉर्फोलॉजी, ठीक है। फिर हम क्या कवर करते हैं यहाँ पर, जियोमॉर्फोलॉजी कवर करते हैं, अर्थात हमारा जो भू आकृतिक प्रदेश है, क्या बोलते हैं, हमारा जो भू आकृतिक प्रदेश है, इन भू आकृतिक प्रदेशों को हम लोग कवर करते हैं कि किसी भी देश को जब आप पढ़ोगे तो उसका फिजिकल प्रॉपर्टी सब देखेंगे तो वहां पर क्या पर्वत हैं, क्या पठार है, क्या मैदान है। तो आप लोगों को बहुत से वहां पर माउंटेन देखने को मिलते हैं, प्लेटूज देखने को मिलते हैं, प्लेन देखने को मिलते हैं, और आपको कुछ हिल्स भी देखने को मिलेगी, और इनके क्या इंपॉर्टेंस हैं, इनके बारे में हम लोग यहाँ पर कवर करते हैं। तो ये जियोमॉर्फोलॉजी के अंतर्गत कवर करते हैं, और ये पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी भी कंट्री का, खास तौर पर हम इंडिया की बात करते हैं, अगर इंडिया का जियोमॉर्फोलॉजी अगर आप कवर कर लेते हैं तो आप ये समझिए कि आपका geography बहुत स्ट्रांग हो जाता है। अब इसी जियोमॉर्फोलॉजी जब आप कवर करेंगे बच्चों, तो यहीं से आपको इंडिया का सॉइल पैटर्न पता चल जाएगा, क्या होगा, यहीं से आपको इंडिया का सॉइल पैटर्न पता चल जाएगा, अर्थात मिट्टी का क्या प्रारूप है। मिट्टी से भी क्वेश्चन बनते हैं, तो मिट्टी का प्रारूप भी आपको यहाँ से पता चल जाएगा। फिर आप जानते हैं जियोमॉर्फोलॉजी में ही आप जब पढ़ेंगे तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर इंडिया में किस तरीके का रॉक्स पैटर्न है, क्योंकि आप देखेंगे चट्टानों से ही मिट्टी बनती है ना, तो रॉक्स पैटर्न भी पता चल जाएगा, अर्थात यहाँ पर चट्टानों का प्रारूप भी पता चला जाएगा। और यहाँ से काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा आर के युग की चट्टानें, धारवाड़ क्रम की चट्टानें, कुड़प्पा क्रम की चट्टानें, फिर आप जानते हैं दक्कन ट्रेप की चट्टानें, गोंडवाना क्रम की चट्टानें, फिर आप टर्सरी युग की चट्टानें, ये चट्टानों आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो ये चट्टानों से भी एग्जाम में क्या होते हैं, क्वेश्चन बनते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। फिर सॉइल पैटर्न में हम मिट्टियों को कवर करते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे तो जब हमारा रॉक्स के टूटने से सॉइल बन जाता है तो सॉइल में हम लोग करते क्या हैं, सॉइल में हम लोग यहाँ पर करते हैं कृषि, अर्थात इंडिया का हमें क्या होता है यहाँ पर एग्रीकल्चर का पैटर्न पता चला जाता है। तो इस तरीके से भारत देश में कृषि के बारे में पता चल जाता है। जब आप जानते हैं कृषि के बारे में पढ़ते हैं तो कृषि पर आधारित जो इंडस्ट्रीज होती हैं, जैसे आप लोग क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए आप कपास का उत्पादन करें तो कपास तो खाओगे नहीं आप, कपास का इस्तेमाल कहाँ पर होगा, कपास का इस्तेमाल होगा सूती वस्त्रों को बनाने में। तो पहले कपास को काटते हैं, उसके लिए भी मशीन चाहिए, फिर उससे थ्रेडिंग करते हैं, मतलब आपका धागा बनते हैं, धागा बनाते हैं, उसके लिए भी मशीन चाहिए। फिर धागा को आपस में संजो के कपड़े बनाए जाते हैं, उसके लिए भी मशीन चाहिए। तो ये पूरा एक इंडस्ट्री काम करती है। उसी तरीके से अगर आप खेती में गन्ना लगाते हो तो गन्ना का पहले रस निकाला जाता है, उसके लिए भी आपको मशीन चाहिए। फिर गन्ने के रस से आपको क्या करना होता है, एक विशेष प्रोसेस से गुड़ और शक्कर बनाई जाती है, चीनी बनाई जाती है, तो उसके लिए भी आपको क्या मशीनों की आवश्यकता होती है। तो पूरा यहाँ पर एक इंडस्ट्री सेक्टर पूरा डेवलप हो जाता है। तो यहाँ पर इस कृषि पर आधारित पूरा एक इंडस्ट्री को कवर हम लोग करते हैं। इसके अलावा इन चट्टानों में क्या पाया जाता है, इन चट्टानों में पाए जाते हैं मिनरल्स पाए जाते हैं। क्या होते हैं यहाँ पर, इन मिनरल्स पाए जाते हैं। अब कुछ मिनरल्स से क्या होते हैं, हमारे यहाँ पर धातुएँ निकलती हैं, अर्थात यहाँ पर हमें और देखने को मिलेगा, अर्थात हमें अयस्क देखने को मिलेगा। अयस्क ऐसे मिनरल्स होते हैं, ऐसे खनिज होते हैं जिनसे क्या होते हैं, हमें धातु प्राप्त होती है। इससे हमें क्या होगा बच्चों, मेटल प्राप्त होगा। तो ये मेटल हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें होती है। जैसे आप बॉक्साइट से क्या निकालते हो, एल्यूमिनियम निकालते हो, और एल्यूमिनियम का उपयोग तो आपको पता बहुत ज़्यादा होता है। उसी तरीके से हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सीडराइट, इनसे क्या निकालते हो, लोहा निकालते हो, और लोहा से क्या बनता है, फिर स्टील बनता है। स्टील तो हमारा आधारभूत उद्योग होता है, पूरी मशीनें तो आप देखेंगे स्टील सी बनी होती, लोहे सी बनी होती है। तो इस तरीके से आप ये सारे पैटर्न जो है एक दूसरे से जुड़े हुए सारे पैटर्न है। फिर इसके एडिशनल पैटर्न होते हैं कि आप अगर जियोमॉर्फोलॉजी में पढ़ेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाते हैं, जब आप माउंटेन को पढ़ते हो तो माउंटेन के अंतर्गत ही क्या होता है, जब यहाँ पर आप जियोमॉर्फोलॉजी में बच्चों माउंटेन को कवर करते हो तो माउंटेन में आपको क्या-क्या कवर करना होता है, माउंटेन के अंतर्गत ही आपको यहाँ पर कवर करना होता है। जैसे मान लीजिए हमारे यहाँ पर पास होते हैं, इंपॉर्टेंट जो दर्रे होते हैं, इन दर्रों को भी हम यहाँ पर कवर करते हैं। ये हमारे व्यापारिक दृष्टि से, स्ट्रेटेजिक दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा हिमालय में बहुत सारे दर्रे मिलेंगे आपको, ठीक है, उन दर्रों को भी यहाँ हम कवर करेंगे। इसके अलावा हमारे यहाँ पर जो फ्रेश वाटर का जो सोर्स मिलेगा, फ्रेश वाटर का जो सोर्स मिलेगा, ये फ्रेश वाटर के सोर्स में हम पूरा रिवर सिस्टम कवर करते हैं। ये हमारे सभ्यता की जननी मानी जाती है। आपको पता होना चाहिए कि जितनी भी सभ्यताएँ बनी हैं पूरी दुनिया में, उन सभ्यताएँ कोई ना कोई नदी के किनारे जरूर बसी हैं। जैसे आप मेसोपोटामिया की सभ्यता के बाद बात करोगे तो दजला एवं फरात के किनारे बसी हुई थी, ठीक है ना, तो एक नदी के किनारे बसी हुए। उसी तरीके से मिस्र में देखोगे तो नील नदी के किनारे बसी हुई थी। चीन में देखोगे तो हांगो नदी के किनारे बसी हुई थी। हमारे यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता है जो सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों के किनारे बसी थी। इसका मतलब क्या बोलेंगे कि भाई कोई ना कोई जो सभ्यता है वो कहाँ है, नदियों के किनारे बसी हुई है। इसीलिए नदियों को सभ्यता का पालना भी कहा जाता है। यहीं से नदियाँ क्या हो, नदियों से क्या होती है, सभ्यताएँ डेवलप होती हैं इन्हीं की वजह से। तो पूरा रिवर सिस्टम हम लोग पढ़ते हैं, तो उसमें हिमालय नदी का पूरा सिस्टम पढ़ते हैं, प्रायद्वीपीय भारत की नदियों का पूरा सिस्टम पढ़ते हैं, उसमें गंगा रिवर सिस्टम पढ़ते हैं, सिंधु रिवर सिस्टम पढ़ते हैं, ब्रह्मपुत्रा नदी रिवर सिस्टम पढ़ते हैं। इसके बाद जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां होती हैं, गोदावरी, कावेरी, कृष्णा, पेन्नार, आपकी बेगाई, फिर इधर महानदी, ये सारी नदियों के पैटर्न को हम लोग पढ़ते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से, ठीक है। फिर इन्हीं के अंतर्गत आप जानते हैं रिवर सिस्टम होता है, तो रिवर सिस्टम में हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो हमारे यहाँ पर परियोजनाएँ होती हैं, क्या होती हैं, परियोजनाएँ होती हैं। कुछ परियोजनाएँ क्या होती हैं, सिंगल पर्पस होती हैं, कुछ क्या होती हैं यहाँ पर मल्टीपल पर्पस होती हैं। इनका क्या होती है यहाँ पर, <clears throat> यहाँ पर आप देखेंगे मल्टीपर्पस होती हैं। जैसे आप लोगों ने गोदावरी नदी को पढ़ा होगा, सॉरी क्या बोलते हैं, दामोदर को पढ़ा होगा, तो दामोदर क्या है, मल्टीपर्पस परियोजना वाली है, ठीक है। दामोदर नदी घाटी परियोजना कहती है मल्टीपर्पस थी। तो इनके क्या पर्पस होते हैं, इसके अंतर्गत हम लोग कवर करते हैं। तो कहने का मतलब है indian geography में सारे पोर्शन एक दूसरे से इंटरलिंक होते हैं, आपस में क्या होते हैं, जुड़े होते हैं। तो हमारा होगा छोटा सा बेस कि आज हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं पूरे आज की मैराथन क्लास में, ये चीज़ें कवर हो जाती हैं। अब हम इस टॉपिक को एक एक करके क्या करेंगे, कवर करेंगे। चलिए आप लोगों का मैं कमेंट ले लेता हूं। आज की जो क्लास है वो दो जगह लाइव है, तो मुझे चेंज कर करके कमेंट देखना पड़ेगा। चलिए आप लोग, हाँ सभी लोगों को गुड मॉर्निंग, जय हिंद। ठीक है, आप लोग रेडी हो सभी लोग? ठीक है, ओके थैंक यू। चलो दूसरी जगह मैं कमेंट देख लेता हूँ। और ठीक है, एक मिनट, थोड़ा मुझे एक्चुअल में क्या लाइव क्लास जो है दो जगह चल रही है, तो मुझे थोड़ा सा क्या होगा दोनों जगह देखना होगा, ताकि क्या हो दोनों ही स्थानों के मैं कमेंट ले लूँ, तो कोई दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हो। ठीक है, हाँ अभी इधर भी चल रहा है, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग चल रहा है, ठीक है, सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। ठीक है, चलिए तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अब क्लास स्टार्ट कर सकते हैं। आपका पूरा एक बेस क्लियर हो गया कि मैं क्या पढ़ना चाह रहा हूँ, आपको आज समझ में आ गया। अब हम क्या करते हैं, एक एक करके इसको चीज़ें कवर करते हैं। चलो तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इंडिया का इंट्रोडक्शन पार्ट कवर करेंगे। क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पर इंट्रोडक्शन पार्ट कवर करेंगे, फिर नेबर कंट्रीज के कुछ डिस्प्यूट्स होंगे उनके बारे में देखेंगे जहाँ से क्वेश्चन बनता है, और फिर हम यहाँ पर जियोमॉर्फोलॉजी कवर करेंगे। ओके चलो, तो सबसे पहले हम देखते हैं इंडिया का लोकेशन। क्या करेंगे, इंडिया का लोकेशन देखते हैं। तो आपको पता होना चाहिए हमारी जो पृथ्वी है, इसी पृथ्वी में एक देश के रूप में हमारा इंडिया है। यही जो आप देखेंगे अर्थ है, इसी अर्थ में हमारे इंडिया की स्थिति है, इसी अर्थ में इंडिया की स्थिति है। तो आपको पता होना चाहिए कोई भी अगर चीज़ें गोलाकार होती है तो वहां पर परफेक्ट लोकेशन बताना बड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है, कि आप कहां पर हो। इसलिए आप जानते हैं गोलाकार स्थिति में बताने के लिए आपको लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड का इस्तेमाल किया जाता है। आप लोगों ने वर्ल्ड geography में पढ़ा भी होगा, इतना तो आप समझदार होंगे कि अगर मान लीजिए कोई गोलाकार वस्तु होती है, अगर उसमें हम कोई दूसरी वस्तु रखते हैं और अगर हम उसकी लोकेशन बताना चाहते हैं तो हमें देखना पड़ता है कि ये बीचों बीच जो यहाँ पर एक रेखा होती है, क्या है, यहाँ पर आप अगर बीचों बीच से एक रेखा खींचेंगे आप, तो इस रेखा से वो कितनी दूरी पर है, ऊपर साइड है कि नीचे साइड है, ये देखना पड़ता है। तो आप लोगों ने इसी बेस पर हमारे यहाँ पर लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड का फंक्शन आता है, अर्थात अक्षांश और देशांतर रेखाओं का कॉन्सेप्ट आता है। ये अक्षांश और देशांतर रेखाएं ये बताती हैं कि जो हमारी पृथ्वी है गोलाकार है, तो इसमें कोई भी अगर देश है तो उसकी स्थिति एग्जैक्ट है कहाँ पर, तो अक्षांश और देशांतर रेखा के सहारे हमें पता चलता है। इसलिए जब हम भारत देश की स्थिति की बात करेंगे बच्चों, तो भारत देश में क्या होगा, ये हमारी पूरी पृथ्वी को हमने दो बराबर भागों में बांटते हुए यहाँ पर जीरो डिग्री रेखा खींच लेती है। इसे हम इक्वेटर या हम इसे क्या बोलते हैं, इक्वेटर या भूमध्य रेखा बोलते हैं।
ठीक है, क्या बोलते हैं इसे? इक्वेटर या भूमध्य रेखा बोलते हैं। तो आप जानते हैं ये जो भूमध्य रेखा है ये जीरो डिग्री इसे मान ली जाती है। अब बोला जाता है कि जैसे जीरो डिग्री बोलते हैं तो इसको ऊपर वाला जो भाग होता है, ये पूरा जो ऊपर का भाग है ये कहलाता है आपका नॉर्थ हेमिस्फीयर, और ये नीचे वाला कहलाएगा आपका साउथ हेमिस्फीयर, अर्थात दक्षिणी गोलार्ध, ये कहलाता उत्तरी गोलार्ध। तो ये देखा जाता है कि हमारा जो भारत है वो कहाँ पर है, तो निश्चित तौर पर भारत देश जो है भूमध्य रेखा के ऊपर है। इसका मतलब बोलेंगे कहाँ पर है, उत्तरी गोलार्ध में है। अब उत्तरी गोलार्ध में आप यहाँ भी हो सकते हैं, यहाँ भी हो सकते हैं, यहाँ भी हो सकते हैं, यहाँ भी हो सकते हैं। तो इसको बीचों बीच से एक और रेखा खींची जाती है, ये होती है आपकी जीरो डिग्री, जिसे हम ग्रीनविच रेखा के नाम से भी जानते हैं। तो आप देखेंगे भारत देश जो है ग्रीनविच के इधर साइड है, भूमध्य रेखा के इधर साइड है। इसका मतलब भारत देश का एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ पर है, यहाँ पर है। तो अगर आप देखेंगे भारत देश का जो एग्जैक्ट इसकी पोजीशन देखने को मिलती है, ठीक है, ये मिलती है, ठीक है। और इस बात का ध्यान रखना, भूमध्य रेखा को ये टच नहीं करता है, भूमध्य रेखा को टच नहीं करता, इसलिए मैं भूमध्य रेखा को टच नहीं किया हूं, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखेंगे तो भारत देश का ये अंतिम वाला बिंदु ए माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अंतिम वाला बिंदु ये मुख्य स्थल का ए वाला माना जाता है, ठीक है। लेकिन जब बाद में देखा गया कि नहीं भैया, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को जब हम शामिल करते हैं अपने देश में, क्योंकि वो तो हमारा देश का ही हिस्सा है, तो फिर इसका जो दक्षिण वाला बिंदु आता है वो ए वाला आता है बच्चों, ए वाला आता है, ठीक है। तो ए वाला आप देख रहे हैं, इसके हम बोल देते हैं भैया ये आठ डिग्री चार मिनट है। ये क्या बोलेंगे इसको, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश है। तो इसका मुख्य भूमि का विस्तार तो इसे हम बोल देते हैं, और एक कन्याकुमारी का रीजन कहलाता है, इसे कहा जाता है बच्चों केप ऑफ कैमेरॉन। इसे क्या कहा जाता है, केप ऑफ कैमेरॉन कहा जाता है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, जो केप ऑफ कैमेरॉन है ये आपका इसका स्थलीय भाग का सबसे दक्षिणतम बिंदु माना जाता है। और जब आप इसे मानते हैं तो ये है आपका इंदिरा पॉइंट। इसे क्या बोलते हैं बच्चों, इसे इंदिरा पॉइंट कहा जाता है, जो कहाँ पर है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह भी सात भागों में बटा हुआ है। उत्तरी अंडमान है, मध्य अंडमान है, दक्षिणी अंडमान है, छोटा अंडमान है, कार निकोबार है, छोटा निकोबार है, ग्रेट निकोबार है। तो ग्रेट निकोबार में ही पाया जाता है इंदिरा पॉइंट। तो जब आप इसका अक्षांशीय विस्तार देखते हैं तो इसका आता है छः डिग्री थ्री नाइन मिनट उत्तरी अक्षांश। इसका मतलब दक्षिण में कौन मिलेगा, इंदिरा पॉइंट मिलेगा, और ये थोड़ा ऊपर है। तो इसलिए आप देखेंगे कि भारत देश का विस्तार आप आठ डिग्री चार मिनट से मानते हो। देखा होगा आपने कि जब हम भारत का विस्तार लिखते हैं तो क्या लिखते हो आप लोग, आठ डिग्री चार मिनट लिखते हो। तो ये केप ऑफ कैमेरॉन से शुरू होता है, अर्थात हम देखेंगे कन्याकुमारी वाले भाग से शुरू होता है, वो वहां से शुरू नहीं मानते हैं। लेकिन जब हम पॉइंट की बात मानते हैं कि दक्षिण में सबसे लास्ट का पॉइंट कौन सा है, तो हम उसे मान लेते हैं। ओके, तो भारत का विस्तार आप देखेंगे तो यहाँ पर एक आपको अक्षांश रेखा मिलेगी, उस अक्षांश रेखा का नाम है आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश। और जब आप ऊपर वाला विस्तार देखेंगे बच्चों तो ऊपर आप देखेंगे यहाँ पर तो सैंतीस डिग्री छह मिनट है। ये क्या मिलेगा आपको? सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। तो ऊपर वाला जो विस्तार रखेंगे आप भारत का ए वाला रखेंगे, ठीक है, ए वाला। तो दक्षिण का विस्तार ये हो गया, उत्तर का विस्तार ये हो गया। इस पॉइंट को कहा जाता है इंदिरा कॉल। इसे क्या कहा जाता है बच्चों? इंदिरा कॉल। कई बार यहां से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो इसका विस्तार कितना मिलेगा आपको? सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। इतनी बात क्लियर है। फिर आप देखते हैं कि ये इधर साइड विस्तार कहाँ मिलेगा, तो इधर साइड आप देखेंगे तो ये देशांतर रेखा यहां से गुजरती है, एक देशांतर रेखा यहां से गुजरती है। तो इस देशांतर रेखा का जो नाम होता है वो होता है आपका यहाँ पर अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर, ठीक है। इसका मतलब यहां से जो अक्षांश रेखा गुजरेगी वो आपके इस पॉइंट से होकर गुजरेगी, इस पॉइंट से होकर क्या होगी, वो गुजरेगी, ठीक है। तो ये जो वाला भाग है वो मान लिया जाता है कि आपका ये अड़सठ डिग्री सात मिनट आपका यहाँ पर मान लिया जाता है, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर, ओके, ये क्योंकि पूरब में है। फिर आप क्या करोगे, ए वाला ए वाली एक देशांतर रेखा मानोगे तो इस तरीके से एक आएगी ऐसी घूमकर, ठीक है, इस तरीके ऐसा घूम के आएगी वो, ऐसा करके ऐसा घूम के आएगी, ऐसा कर, ठीक है। तो ये होती है आपकी कौन सी देशांतर, ये होती है संतानवे डिग्री टू फाइव मिनट पूर्वी देशांतर। कहने का मतलब है ये विस्तार क्या है, तो इसको क्या करते हैं हम, पृथ्वी में इसकी लोकेशन बताते हैं, तो हमें अक्षांश और देशांतर रेखाओं का सहारा लेना पड़ता है। ये हम भाई इंट्रोडक्शन पार्ट कवर कर रहे हैं पहले, ठीक है। तो इतनी बात सबको समझ में आ गई। इसका मतलब अब देखेंगे यहाँ का जो सबसे ये पूरा आपका पश्चिम का जो विस्तार है इसका क्या हो गया, वेस्ट पॉइंट हो गया, ये वेस्ट पॉइंट हो गया। लेकिन आप जानते हैं ये वाले पॉइंट को लेकर बच्चों विवाद होता रहता, क्यों? आप अगर इस छोटे से हिस्से को मानोगे, इस छोटे से हिस्से को मानोगे तो ये है सरक्रीक का इलाका। ये क्या है बच्चों, इस सरक्रीक का इलाका है। और सरक्रीक का जो इलाका है इसमें डिस्प्यूट्स है। इस सरक्रीक को लेकर क्या है, डिस्प्यूट्स है। कैसे? आप जानते हैं ये भारत देश कहता है कि मेरा है, ये क्या है, भारत देश कहता है कि ये मेरा है। तो भारत देश का मानना है कि सरक्रीक जो है वो भारत देश के कच्छ जिले का हिस्सा है। क्या है, भारत देश के कच्छ जिले का हिस्सा है ये वाला हिस्सा। जबकि पाकिस्तान ऐसा दावा करता है कि पाकिस्तान कहता है कि ये सिंध क्षेत्र का हमारा हिस्सा है। तो सिंध क्षेत्र का मानता है वो, इधर सिंध प्रांत है उसका, हैदराबाद इसकी राजधानी है उसकी, हैदराबाद हमारा अलग मिलेगा, उनका हैदराबाद अलग है, ठीक है ना। हाँ, तो इस पॉइंट को लेकर क्या होता है, विवाद होता है।
अगर हम उस विवादित बिंदु को अपना मान लेते हैं तो हम कहते हैं कि इसका जो पश्चिम वाला पॉइंट है, क्या है इसका? पश्चिम वाला पॉइंट है, हम इसे क्या मान लेते हैं? सरक्रीक को मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं इसको? सरक्रीक को मान लेते हैं। अगर आप मान लीजिए ये वाले स्थान को छोड़ देना चाहते हैं तो हम फिर इस वाले स्थान को मानते हैं। तो हम यहाँ पर देखना, यहाँ पर एक इलाका आएगा, गुहार मोती नाम का एक गांव है। क्या यहाँ पर गुहार मोती नाम का गांव है, इसको माना जाता है सबसे बेस्ट पॉइंट। तो दोनों ही ऑप्शन सही हैं। आपसे गुहार मोती भी पूछा जाएगा तो भी सही है, और अगर आपसे पूछा जाए सरक्रीक है तो वो भी सही है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। उसी तरीके से आप देखेंगे ए वाला जो पॉइंट है, ए वाला, ये पूरब का बिंदु है, ये क्या है? पूरब का बिंदु है। यहाँ पर मिलेगा आपको किबिथू नाम का गांव। क्या मिलेगा यहाँ पर? किबिथू नाम का गांव आपको मिलेगा, जो बलांगू के अंतर्गत आता है। तो आप बलांगू भी कह सकते हो और किबिथू भी कह सकते हो, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना, यहां से क्वेश्चन बनता है बच्चों कि सबसे जो नॉर्थ पॉइंट है इसका, इंडिया का जो नॉर्थ पॉइंट है वो किसे माना जाता है? तो याद रखना इंदिरा कॉल को माना जाता है। इसका नाम याद रखना, इंदिरा कॉल को माना जाता है। और इंदिरा कॉल जो है वो कहाँ मिलेगा आपको? पाक अधिकृत कश्मीर में मिलेगा, अर्थात पीओके में मिलेगा। और ये पीओ का कौन सा हिस्सा कहलाता है बच्चों? ये कहलाता है गिलगित वाला इलाका कहलाता है। ये बल्तिस्तान कहलाता है, ये गिलगित कहलाता है। तो पाक अधिकृत कश्मीर के किस क्षेत्र में मिलेगा आपको? ये गिलगित क्षेत्र में मिलेगा, ठीक है। चलो फिर आप जानते हैं इसका जो साउथ पॉइंट है, मैं आपको क्या करूंगा, ये जो नोट्स है, ये जो नोट्स है मैं पूरा बना के जैसा ऐसा लिखते जा रहा हूं आपके रिवीजन करने के लिए, ये मैं पूरा आपको दे दूंगा, ताकि आप जब सेकंड बार उसे आप पढ़ें, रिवाइज करें, तो इसी को देख के जल्दी आप कर सकते हैं। आप समझने पर ज़्यादा फोकस करना इस चीज़ को लेकर, ठीक है। तो इसका जो साउथ पॉइंट है, तो साउथ पॉइंट कहाँ मिलेगा मैंने आपको बताया, इसको आप मत मानना, क्योंकि साउथ पॉइंट इसलिए नहीं मानेंगे क्योंकि दक्षिणतम विस्तार हमारे भारत देश का यहाँ तक देखने को मिलेगा छः डिग्री थ्री नाइन मिनट तक, वो है इंदिरा पॉइंट आपका, ठीक है। तो इसका क्या आएगा आपका इंदिरा पॉइंट जो है, ये जो इंदिरा पॉइंट है, ठीक है, ये कहाँ मिलेगा आपको? ग्रेट निकोबार में मिलेगा। यहाँ से एक क्वेश्चन भी आ जाता है कि भैया इंदिरा पॉइंट जो है वो आपको अंडमान निकोबार द्वीप में तो है, लेकिन अंडमान निकोबार द्वीप तो इस सात टापू में एक एक समय अब एक के बाद एक है पूरा, तो कौन से वाले टापू में है? तो याद रखना ग्रेट निकोबार में है, ठीक है। इस इंदिरा पॉइंट का एक और नाम भी एग्जाम में पूछा जाता है, उसे बोलते हैं पिगमेलियन पॉइंट। ये सारा इंट्रोडक्शन हो रहा है बच्चों, जैसे आप लोग इंटरव्यू देते हो ना, तो आप बताते हैं मेरा नाम ये है, मैंने यहाँ पर पढ़ा हूँ, इतनी पढ़ाई किया हूँ, इतने नंबर से पास हुआ हूँ। वो एक प्रकार का इंट्रोडक्शन है इंडिया का, पता तो होना चाहिए ना, देश के नागरिक को पता तो होना चाहिए ना आपको, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर आएगा क्या, पिगमेलियन पॉइंट भी इसे कहा जाता है। ये जनरल इन्फॉर्मेशन यहाँ से काफी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। फिर आप जानते हैं यहाँ पर जो ईस्ट वाला पॉइंट है, क्या बोलेंगे आप इसे, ईस्ट पॉइंट है वो उत्तर वाला, तो बोलेंगे क्या, ये अरुणाचल प्रदेश में इसे कहा जाता है बलांगू, बलांगू भी आप कह सकते हो और किबिथू भी कह सकते हो, दोनों सही है।
ठीक है, कीबूथी भी सही है। तो आप देखेंगे यहाँ पर ए होता है आपका क्या, अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, एपी मतलब आंध्र प्रदेश में सुना, अरुणाचल प्रदेश बोलना, ठीक है। हाँ, इसके बाद क्या आएगा का बेस्ट पॉइंट। तो जो बेस्ट पॉइंट है इसे क्या नाम दिया गया है, तो ये ध्यान रखना सरक्रीक में माना जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए हम विवादित क्षेत्र को छोड़ देते हैं तो आपको आएगा गुहार मोती गांव। क्या आएगा बच्चों यहाँ पर, गुहार मोती गांव इसे माना जाता है। ये कहाँ मिलेगा, गुजरात में। इतना अब आपको क्लियर हो गया कि भैया अगर यहां से कोई क्वेश्चन आएगा तो आपसे अटेम्प्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। हो गया इन्फॉर्मेशन आपको। अब बात आती है कि अगर हम इसे लंबाई चौड़ाई देखते हैं तो ये पूरा की पूरा यहां से यहां तक अगर आप इसे नापोगे, लंबाई ऐसी नापोगे, ऐसा बाहर मत नाप लेना, ऐसी लंबाई नापोगे तो ये लंबाई मिलती है आपको क्या, ये 3214 किलोमीटर देखने को मिलती है। क्या मिलती है, ये 3214 किलोमीटर देखने को मिलती है। और जब आप इधर से इधर आप करोगे ना, इधर से इधर आपको, तो यहां पर मिलेगा ये 2933 किलोमीटर देखने को मिलेगा। तो आप लंबा चौड़ा भी देख लेते हैं, तो लंबा इतना है, चौड़ा इतना है, ओके। फिर आपसे पूछा जाता है कि भैया भारत देश का जो क्षेत्रफल कितना है, तो इसका जो टोटल एरिया मिलेगा आपको वो मिलेगा बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा। ये डाटा सारा आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप ये मान के चलो जब आप इंटरव्यू देने जाते हो तो आपका नाम ही आपको पता नहीं होगा, आपके बारे में ही पता नहीं होगा, तो कैसे बताओगे अपने बारे में। तो भारत देश में रह रहे हो, एटलीस्ट इतना पता तो कंपलसरी होना ही चाहिए आपको, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर इसका एरिया है जो टोटल हमारे विश्व के एरिया का कितना है, 2.4, क्या है, 2.4% आपको देखने को मिलेगा। कितना मिलेगा यहाँ पर, 2.4% है पूरे वर्ल्ड के एरिया का, ठीक है। वर्ल्ड एरिया का कितना है मात्र 2.4% है, ठीक है। एक कैप ऑफ कैमरून है, मिट गया है, ठीक है। चलो अब ये हो गया आपका जनरल इन्फॉर्मेशन हो गया इंडिया के बारे में। चलो अब थोड़ा हम अगले स्टेप में चलते हैं। अब अगले स्टेप में क्या हम लोग जानेंगे, अगले स्टेप में हम लोग देखेंगे कि इसका जो एक और चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान रखना, यहीं पर मैं बता देता हूँ, ज़्यादा बेहतर रहेगा आपको, कोई इसमें कोई दिक्कत होने वाली नहीं। एक काम करते हैं नया वाला बता देते हैं ना, नया वाला ठीक रहेगा। ये देखो अब आप यहाँ देखेंगे कि अगर हम इंडिया की जलवायु को जब पढ़ेंगे ना बच्चों, इंडिया की जब जलवायु को पढ़ेंगे और यहाँ पर समय को डिसाइड करेंगे ना, क्योंकि भाई बिना समय के दुनिया कैसे चलेगी बताइए, और बिना जलवायु के कैसे पता चलेंगे वहां पर किस तरीके की जलवायु है। तो जलवायु को डिसाइड करने के लिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लाइनें होती हैं, जिनमें आप जानते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होता है अर्थात कर्क रेखा होती है, कैप्रिकॉन होता है अर्थात मकर रेखाएं होती है, भूमध्य रेखाएं होती हैं। तो इनके बारे में जनरल आइडिया होना चाहिए। तो जब आप देखेंगे यहाँ पर तो क्या भारत देश से भूमध्य रेखा गुजरती है?
अगर आप बोलेंगे क्या भारत देश से भूमध्य रेखा गुजरती है, तो आप बोलना नहीं गुजरती है। अगर गुजरती होगी तो बताओ, नहीं गुजरती है ना। तो आपको पता होना चाहिए यहाँ कहीं से भी भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है। लेकिन जस्ट आप नीचे से देखेंगे थोड़ा, क्योंकि हमारे इंडिया का विस्तार कितना है, आठ डिग्री चार मिनट है। यहाँ मिलेगा आपको क्या, छः डिग्री मान लीजिए चार मिनट, छः डिग्री मोटा मोटा चार मिनट मान लो इसको, तीन नाइन को चार मान लो। तो अब आप जानते हो यहाँ से कितना दूर है मात्र, ये छः डिग्री चार मिनट की दूरी पर ही है। तो आप जानते हैं एक डिग्री में कितना होता है, 111 किलोमीटर होता है। आपको पता होना चाहिए एक डिग्री अक्षांश बराबर, एक डिग्री अक्षांश बराबर क्या है, कितना होता है बच्चों यहाँ पर 111 किलोमीटर के बराबर होता है। अगर मैं बोलूंगा कि कोई स्थान अगर एक डिग्री के अंतर में है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बोल दिया कि दिल्ली मान लीजिए 11 डिग्री में है और हरियाणा मान लीजिए 13 डिग्री में है, इसका मान लीजिए क्या है दो डिग्री का डिफरेंस है, तो आप इसे दूरी में कैसे कन्वर्ट करोगे। एक डिग्री की जो रेखी दूरी होती है वो 111 किलोमीटर होती है, तो दो की कितनी हो जाएगी, 222 किलोमीटर हो जाएगी। तो वैसे ही आप अगर इसे निकालेंगे तो भूमध्य रेखा से भारत की दूरी निकाल लेते हैं, इससे क्या निकाल लेते हैं, भूमध्य रेखा से क्या बोलेंगे, भूमध्य रेखा से भारत की दूरी बताइए, भारत की दूरी बताइए। ये एग्जाम में भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है, इसलिए बोल रहा हूं आपको याद करना है सब चीजें। 876 किलोमीटर की दूरी पर है, ठीक है। जितनी चीज मैं पढ़ा रहा हूं आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से ये रामबाण है। अगर आपने इसके अच्छे से कवर कर दिया तो इससे बाहर कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। हाँ चलिए, इतनी बात समझ में आ गई। अब बात आती है क्या हमारे यहाँ पर से कर्क रेखा गुजरती है, क्या क्या भारत देश से कर्क रेखा गुजरती है? तो आप बोलेंगे हाँ, भारत देश के मध्य से कर्क रेखा गुजरती है। अब चलो गुजार देते हैं, जब गुजरती है तो गुजारने में क्या दिक्कत है। तो आप जानते हैं ये कर्क रेखा जो है वो इस तरीके से आपकी ये गुजरती है, ठीक है। कर्क रेखा जो है इस तरीके से गुजरती है। तो आप जानते हैं क्या आएगा, राजस्थान का भी पार्ट होता है, देखो ये वाला पार्ट यहाँ से भी गुजर रहा है, राजस्थान का पार्ट भी जा रहा है, मध्य प्रदेश का भी पार्ट जा रहा है, छत्तीसगढ़ का भी पार्ट जा रहा है। ये बात आप देखेंगे झारखंड का भी जा रहा है, वेस्ट बंगाल का भी जा रहा है और त्रिपुरा और मिजोरम का भी जा रहा है। इस तरीके से आप देखेंगे ये कितने स्टेट से होकर गुजर रहा है, ये कितने स्टेट से होकर गुजर रहा है। तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर आपको स्टेट देखने को मिल रहे हैं कितने, आठ। इन आठों स्टेटों का नाम क्या होता है, एग्जाम में बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाता है। तो आप जानते हैं शुरुआत कहाँ से होती है बच्चों, यहाँ पर गुजरात से होती है, तो ये गुजरात से गुजरता है। फिर आपका यहाँ पर राजस्थान में जाता है, ये राजस्थान हो गया। फिर आपको पता होना चाहिए एमपी में जाता है, फिर आपको छत्तीसगढ़ में जाना पड़ेगा। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर तो झारखंड जाता है, ठीक है, झारखंड से भी होकर जाता है, फिर आप जानते हैं वेस्ट बंगाल से भी होकर को जाता है, और फिर आप जानते हैं त्रिपुरा से भी जाता है और मिजोरम से भी जाता है। इस तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे तो ये आठ ऐसे स्टेट हैं जिनसे क्या होता है, गुजरती है। ये एग्जाम में आता है, इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखना। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जब सूर्य क्या होता है, उत्तर की तरफ मूव करता है, क्योंकि पूरब से जब सूर्य उगता है तो आपको पता है सीधा सीधा बहुत कम उगता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर बात करता हूँ, यहाँ पर देखिए, ये मान लीजिए हमारी क्या है, पृथ्वी है, ओके, ये पृथ्वी है, ये वाला जो है भूमध्य रेखा है। तो सूर्य कहाँ से होता है, पूरब से आता है, पश्चिम में अस्त होता है। तो जब आप जानते हैं सूरज की किरणें लंबवत जब यहाँ से पूरब से पश्चिम की तरफ फॉलो करते हुए चलती हैं तो ये कब होती हैं, ये 21 मार्च के दिन क्या होती हैं, 21 मार्च के दिन ये भूमध्य रेखा के ऊपर से जाती हैं, ये भूमध्य रेखा को फॉलो करते हुए लंबवत जाती हैं, ओके। लेकिन क्या होता है, जैसे ही 21 मार्च के बाद 22 मार्च, 23 मार्च, 24 मार्च आने लगता है तो ये उत्तर की तरफ एंगल बनाते हुए जाने लगती है। आप लोग कभी देखना, आप जब सूर्य नमस्कार करते होंगे पूरब की दिशा में तो आप लोगों को ऐसा लगता होगा सूरज बिल्कुल सीधा सीधा क्यों नहीं है यार, ऐसा तिरछा क्यों है। उसकी वजह यही है बच्चों कि 21 मार्च को क्या होता है, ये सीधा सीधा देखेगा, उसके बाद 22 के बाद इधर साइड आने लगेगा। तो यहाँ पर मार्च के बाद अप्रैल में यहाँ से, मई में यहाँ से, जून में, तो 21 जून के फिक्स दिन, 21 जून को अगर हम देखेंगे यहाँ पर, तो 21 जून को ये क्या होता है, कर्क रेखा पर लंबवत पड़ता है। ये हमारी कर्क रेखा है, इस पर 21 जून को क्या होता है, सूर्य लंबवत पड़ता है। जैसी जून के बाद जुलाई आती है तो फिर से वापस आने लगता है, जुलाई में यहाँ वापस आएगा, अगस्त में यहाँ आएगा, सितंबर में फिर से यहाँ पर आ जाता है। ये क्या होगा, यहाँ पर सितंबर में फिर से आ जाता है, फिर अक्टूबर में यहाँ जाता है, नवंबर में यहाँ जाता है, दिसंबर में कहाँ जाता है बच्चों, ये ये मकर रेखा में जाता है। ये आप लोगों ने वर्ल्ड geography में पढ़ा होगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो 21 जून को क्या होता है, सूर्य का लंबवत प्रकाश पड़ता है। और आपको पता होना चाहिए जब सूर्य का प्रकाश लंबवत पड़ता है तो जैसे ही आपके सिर पे सूर्य का प्रकाश लंबवत पड़ेगा, लंबवत पड़ेगा तो आपको पता है आपकी कोई भी छाया नहीं बनती है, कोई भी परछाई नहीं बनती है, कोई भी शेडो नहीं बनती है। आपको पता है इस बात का नहीं पता है? अगर आप लोग सूरज के सामने खड़े होंगे ऐसे तो आपकी जो शेडो है वो इधर साइड बनती है। जब सूरज क्या होता है, इधर साइड होता है तो आपको पता है इधर साइड आपकी बनती है। लेकिन सूर्य क्या होता है, जस्ट आपके ऊपर लंबवत बहुत कम टाइम आता है। साल में आप देखेंगे तो एक ही बार मान लीजिए आता है। क्यों आएगा ऐसा करके और एक बार फिर वापस चला जाएगा। तो ऐसी स्थिति कब आती है, जब आप 21 जून में यहाँ पर खड़े हो, यहाँ पर खड़े हो तो सूर्य बिल्कुल क्या होता है, लंबवत होता है बिल्कुल। तो इस दौरान क्या हो जाता है, आपकी शैडो बिल्कुल कुछ नहीं बनती है, कोई भी शैडो नहीं बनेगी, क्योंकि आप बिल्कुल सूर्य बिल्कुल जस्ट ऊपर ही है आपका, ना इधर है ना इधर है। इधर भी रहेगा थोड़ा एंगल बनाएगा तो थोड़ी शैडो बनेगी, इधर ही पीछे रहेगा तो थोड़ा शैडो इधर बनेगी, लेकिन जस्ट आपके बिल्कुल सिर के ऊपर रहता है। तो ऐसी स्थिति कहलाती है बच्चों यहाँ पर जीरो शैडो जोन, ठीक है। तो याद रखना भारत देश में जून के महीने में क्या होता है यहाँ पर, यहाँ जीरो शैडो बनने के चांसेस ज्यादा होते हैं, ठीक है। ये होती है जीरो शैडो जोन, क्योंकि सूर्य क्या होता है यहाँ पर आपका लंबवत पड़ता है, ठीक है। हाँ, कई बार आपसे पूछा जाए कि जीरो शैडो क्या होती है, तो याद रखना जब सूर्य का, सूर्य जो है डायरेक्ट हमारे ऊपर लंबवत रहता है तो उस दौरान क्या होती है, हमारी शैडो कुछ नहीं बनती है, उसे बोलते हैं हम क्या, जीरो शैडो, ठीक है। चलो इतनी बात सबको समझ में आ गई, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब एक रेखा के अलावा आपको एक और रेखा कंसिडर करनी है। जिस तरीके से कर्क रेखा भारत से गुजरती है, वैसे ही आप देखेंगे भारत देश का जो समय डिसाइड किया जाता है, अब ग्रीनविच तो हमारे यहाँ से गुजरती नहीं है, लेकिन पूरी दुनिया का समय डिसाइड होता है ग्रीनविच रेखा से होता है। वैसे ही आप देखेंगे भारत देश का जो समय डिसाइड होता है वो होता है आपकी साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर से। भारत का जो समय होता है वो होता है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर से होता है। अब बोलेंगे सर ऐसा कैसे संभव है, जरा समझो। आपको पता होना चाहिए सूर्य जो है वो कहाँ से आता है बच्चों, इधर से आता है, पूरब से आता है, पश्चिम में अस्त होता है। तो सबसे पहले बताओ सूरज कहाँ पर आएगा, यहाँ पर लंबवत पड़ेगा, यहाँ पर आएगा सूरज। जैसे सूरज की किरणें यहाँ पर आएंगी बच्चों तो यहाँ पर दिन हो जाएगा। क्या होगा, ये वाले क्षेत्र में क्या होगा, सूर्य का प्रकाश सबसे पहले आएगा, तो यहाँ पर सबसे पहले क्या होगा, दिन होगा। उसके बाद यहाँ पर दिन होगा, फिर इसके बाद यहाँ दिन होगा, इसके बाद यहाँ दिन होगा, सबसे लास्ट में यहाँ पर दिन होगा। अब ये दोनों दोस्त दोस्त हैं, यहाँ एक दोस्त रहता है, वहाँ एक दोस्त रहता है। अब ये क्या होता है, ये फोन लगाता है, मान लीजिए इसकी यहाँ पर मॉर्निंग के सुबह के क्या बज रहे हैं, चार बज रहे हैं, ठीक है ना। तो ये फोन लगाएगा उस व्यक्ति को, बोलेगा क्या कर रहा है भाई, तो वो बोलेगा भाई मैं वॉकिंग कर रहा हूँ। बोले क्यों? या बोलेगा मैं सूर्य नमस्कार कर रहा हूँ। बोलेगा क्यों? अरे सूर्य उदित हो गया। बोले ये बोलेगा भाई मेरे यहाँ तो अंधेला है। ये बात बिल्कुल सही है ना, क्योंकि सूरज यहाँ से आएगा तो सबसे पहले दिन यहाँ होगा, यहाँ पर दो घंटे बाद पहुंचता है। ध्यान रखना, अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे पहले सूरज आ जाता है, तो वहां दिन की शुरुआत पहले हो जाती है, और यहाँ पर दो घंटे बाद सूरज आता है। तो आपको पता होना चाहिए इनके बीच में दो घंटे का अंतर होता है बच्चों। क्या होता है, दो घंटे का अंतर होता है। तो ऐसे में तो पूरा हालत खराब हो जाएगी। तो इसीलिए क्या होता है, इधर का टाइम और इधर का टाइम दोनों का बैलेंस करने के लिए बोला जाता है कि इंडिया का जो समय होगा वो हम किससे डिसाइड करेंगे, बीचों बीच की रेखा से करेंगे, ना इधर से करेंगे, अदर इधर से करेंगे तो इनके साथ अन्याय होगा बेचारे के साथ, इधर से करेंगे तो इनके साथ अन्याय होगा। इसलिए कहा गया भैया कि बीचों बीच से हम क्या करेंगे, यहाँ पर समय को डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पर एक रेखा जाती है, ठीक है, इसे कहा जाता है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा। क्या बोलते हैं बच्चों इसको, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा कहा जाता है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भैया जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है क्या करती है, तो याद रखना ये भारत के लिए टाइम डिसाइड करने का काम करती है। इससे पूरे भारत का क्या होता है, टाइम डिसाइड किया जाता है। तो इसे बोलते हैं भारतीय समय निर्धारण रेखा, भारतीय समय निर्धारण रेखा। अब आपसे जिस तरीके से ये वाला क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये कितने राज्यों से गुजरती है कर्क रेखा, वैसे ये भी पूछा जा सकता है। तो आपसे पूछा जाएगा कि जो भारत की मानक रेखा है, ये भारत की जो मानक रेखा है जिससे टाइम डिसाइड होता है, ये पूरब की देशांतर है। तो ये पूछा जाता है कि भैया कितने राज्य से गुजरती है, तो याद रखना ये पाँच स्टेट से गुजरती है। कितने से गुजरती है? पाँच स्टेट से गुजरेगी। पाँच स्टेट के नाम पूछ लेता है ऊपर से, तो आप जानते हैं ऊपर में यूपी से गुजरती है, फिर इधर आओ आपको एमपी से आती है, छत्तीसगढ़ से भी जाती है, इसके अलावा आप नीचे देखेंगे ये वाले में तो उड़ीसा से आती है, ठीक है ना। ये क्या आएगी आपकी, ये उड़ीसा से आएगी, और साथ में यहाँ पर आंध्र प्रदेश से भी गुजरती है। इतनी बात क्लियर है? ये पाँच स्टेट से क्या होती है, गुजरती है। क्लियर है बात? अब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका बन जाता है, वो क्या बन जाता है बच्चों, कि जिस तरीके से हमारी पृथ्वी में हम जब खींचते हैं, देखना ये हमारी जो पूरी पृथ्वी है, इस पृथ्वी की सबसे महत्वपूर्ण रेखा होती है जीरो डिग्री अक्षांश, जिसे बोलते हैं हम क्या, इक्वेटर या भूमध्य रेखा, और दूसरी होती है जीरो डिग्री देशांतर, जिसे बोलते हैं ग्रीनविच रेखा। जहाँ पर ये दोनों आपस में मिल जाती है, पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के लिए, ठीक है। तो आप जानते हैं कहाँ पर है ये भूमध्य रेखा और ग्रीनविच रेखा कहाँ मिलती है, ये गिनी की खाड़ी में मिलती है। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आता है। देखिए मैं सारे क्वेश्चन आपको तैयार करा रहा हूँ, समझाते जा रहा हूँ, तैयार कराते जा रहा हूँ। तो गिनी की खाड़ी में मिलती है कौन सी, आपके भूमध्य रेखा और ग्रीनविच रेखा। वैसे हमारे भारत में दो रेखाएँ गुजरती हैं, एक है आपकी साढ़े बयासी रेखा और ये आपकी ये कर्क रेखा। तो यहाँ पर जिस पॉइंट में आकर मिलती है तो ये पॉइंट कहाँ मिलेगा बच्चों, ये छत्तीसगढ़ के यहाँ पर आपको कोरिया में मिलेगा, ठीक है। छत्तीस, ये कोरिया मत समझ लेना आप, उत्तर कोरिया दक्षिण कोरिया, यहाँ पर ही ध्यान रखना कोरिया इलाका है, उसी कोरिया में मिलती है, ठीक है। तो दक्षिण मतलब ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट कहाँ मिलता है, एक कोरिया में आके मिलता है, सीजी वाले पॉइंट में मिलता है, छत्तीसगढ़ में मिलता है, ठीक है। चलो इतनी बात समझ में आएगी। तो ये बेसिक चीजें आपकी जो तैयार हो रही हैं एग्जाम के दृष्टिकोण से सारी चीजें, ठीक है। अब बात आती है कि ये जैसे मान लीजिए हमारा भारत देश है, ये क्या है, भारत देश है। अब इसका टोपोग्राफी अगर हम देखेंगे, टोपोग्राफी पढ़ेंगे तो सबसे इसका हाईएस्ट पॉइंट भी माना जाएगा, सबसे यहाँ पर लोएस्ट पॉइंट भी माना जाएगा। तो सबसे हाईएस्ट पॉइंट भी पूछ लेता पेपर में और कई बार हाई डीपेस्ट पॉइंट भी पूछ लेता है, ये एग्जाम में आ चुके हैं। तो अगर बोलेगा भारत देश का सबसे ऊपर ऊँचे का बिंदु कौन सा है, हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, तो याद रखिएगा इंडिया का हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है? तो आप जानते हैं हाईएस्ट पॉइंट का मतलब है बच्चों यहाँ पर कि भारत देश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, भारत देश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो आपको पता होना चाहिए कि काराकोरम में, यहाँ काराकोरम है, इसी काराकोरम में के टू गाडविन आस्टिन स्थित है। क्या यहाँ पर है के टू, यहाँ पर गाडविन आस्टिन जिसका नाम है, तो के टू क्या यहाँ पर भारत देश की सबसे ऊंची चोटी है। हालांकि वो पाक अधिकृत कश्मीर में है, लेकिन हम अपना ही मानते हैं। अगर बोलेगा पूर्ण रूप से भारत में स्थित बोलते हैं तो फिर यहाँ पर सिक्किम में आती है कंचनजंघा, वो अलग बात है। लेकिन आप के टू को ही मानना, क्योंकि पाक अधिकृत कश्मीर को हम अपना ही मानते हैं। तो के टू जो है सबसे हाईएस्ट पॉइंट है हमारा इंडिया का। उसी तरीके से ध्यान रखना, बोला जाए डीपेस्ट पॉइंट कौन सा है, डीपेस्ट सबसे गहरा पॉइंट कहां पर स्थल में है, तो यहां से आपसे डीपेस्ट पॉइंट भी पूछ लेता है एग्जाम में, डीपेस्ट पॉइंट कौन सा है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर एक इलाका मिलेगा केरल में, उसे कहा जाता है कुट्टानाड, ठीक है, कुट्टानाड नामक इलाका मिलेगा केरला में। ये सबसे क्या है, डीपेस्ट पॉइंट है, ठीक है। ये लगभग आप देखेंगे तो दो मीटर की गहराई है इसकी, कितनी है यहाँ पर, दो मीटर की गहराई है, और इसकी हाईएस्ट पॉइंट कितनी है, आठ हज़ार छह सौ ग्यारह मीटर है, ठीक है। इस तरीके से हाईएस्ट पॉइंट है और ये डीपेस्ट पॉइंट है, ठीक है। चलो ये हो गया आपका जनरल इन्फॉर्मेशन। यहां से बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे, आपको सारा चीज कवर हो गया। इसमें किसी को दिक्कत है भैया? नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो अब आपके कमेंट हम लोग ले लेते हैं, पहले इधर वाले चैनल के ले लेते हैं फिर आपके लेते हैं। कोई कुछ पूछना किसी को? <clears throat> यहां तक सभी को कवर है। सुभाष यादव, सचिन कुमार, राजेंद्र कलाम, इधर आपको कुछ पूछना बच्चों? संजय जाट, यहां तक क्लियर है सभी को? ठीक है, इनका भी देख लेते हैं कमेंट हम। चलिए सर, वॉइस क्लियर है सबको? कुट्टानाड का लोकेशन बताया मैंने ना आपको, केरला में है, केरला में, ठीक है, हाँ नो प्रॉब्लम, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोई डाउट किसी को नहीं होना चाहिए ना, इतना तो सब कुछ क्लियर है। चलिए आपको इतना ही पता होना चाहिए ना कि ये जो इस रेखा का हम टाइम डिसाइड करते हैं, इससे ये ग्रीनविच से कितना आगे चलती है, तो आपको पता होना चाहिए साढ़े पाँच घंटे आगे चलती है, ठीक है। ये क्या होती है, ये साढ़े पाँच घंटे आगे चलती है। क्यों चलती है? क्योंकि जीरो डिग्री ये होगी आपकी ग्रीनविच रेखा और ये होगी आपकी क्या, साढ़े बयासी डिग्री देशांतर।
और आपको पता होना चाहिए एक डिग्री बराबर कितना होता है बच्चों, एक डिग्री का मतलब होता है चार मिनट का अंतर आता है, तो बयासी डिग्री बराबर कितना हो जाएगा, 328 मिनट हो जाएगा। और आधा डिग्री मतलब कितना जाएगा, दो मिनट हो जाएगा। सबको जोड़ लो कितना आएगा, 330 मिनट। 330 मिनट का मतलब क्या होता हो गया, पाँच घंटे तीस मिनट, मतलब साढ़े पाँच घंटे। क्योंकि ये पूरब में है तो सूरज क्या आएगा, पहले भारत देश में आएगा फिर ग्रीनविच में जाकर आएगा, तो भारत देश का टाइम क्या होगा, साढ़े पाँच घंटे आगे चलेगा। इतनी बात क्लियर है सभी को? चलो अब थोड़ा आप क्या करें यहाँ पर, अब हम पढ़ते हैं इसके नया आयाम एग्जाम के दृष्टिकोण से। अब जो मैं पढ़ा रहा हूं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इधर तो कोई दिक्कत नहीं है कमेंट में, बीच बीच में पूछते जाना अगर कुछ पूछना हो आपको, क्योंकि ये लास्ट है आपका, इसके बाद आपका पूरा तैयार हो रहा भैया ये, ठीक है। अब आप कंफ्यूजन अगर अब आपको होगा तो फिर कोई दूर नहीं करने वाला है आपका, ठीक है। हाँ चलो अब आपको यहां पर देखना है कि भारत देश ये हो गया, अब इसके पड़ोसी देशों को जरा हम देख लेते हैं, ठीक है। तो पड़ोसी देशों के बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं और यहाँ पर कोई विवाद विवाद होगा तो उसको भी थोड़ा देख लेते हैं। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि इंडिया का जो बॉर्डर है यहां से शुरू होता है आपका, इधर साइड जितना भी सब कुछ होगा एक कोस्टल लाइन है बच्चों। ये क्या है, पूरी कोस्टल लाइन है। मतलब कोस्टल लाइन मतलब इसके किनारे में क्या है, सारा समुंदर है, ये समुद्र मिलेगा आपको, ये पूरा कहलाता है कोस्टल लाइन, ओके। तो ये है पूरी ये कोस्टल लाइन, कहां तक पहुंचेगी, यहां तक, ठीक है, ये यहां तक पहुंचेगी। तो आप देखेंगे यहां से यहां तक ये पूरी कहलाती है आपकी क्या, कोस्टल लाइन। तो आपसे पूछा जाए कि भारत देश में जो कोस्टल लाइन की लंबाई है, ठीक है, ठीक, यहां से आप लेते हो और यहां तक जाते हो, तो ऐसे टोटल आपको कितने स्टेट मिलेंगे, नौ स्टेट मिलेंगे आपको, ठीक है। तो जली या तटी, ठीक है, तटीय सीमा बनाने वाले, तटीय सीमा बनाने वाले राज्य, बनाने वाले राज्य कितने बच्चों यहाँ पर, ये नौ स्टेट हैं। ये क्या है यहाँ पर, नौ राज्य आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और सबसे ज्यादा आप देखेंगे यहाँ पर कौन सा तटीय रेखा सबसे लंबी मिलेगी, ये देखो यहां से शुरू होती है पूरी, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, ये यहां तक, पूरी यहां से लेके यहां तक, ठीक है। तो गुजरात की यहां पर तट रेखा सबसे लंबी मिलेगी। फिर सेकेंड नंबर में आपको यहां मिलेगी ये आंध्र प्रदेश की, यहां से शुरू होती है और ये यहां तक जाती है। फिर मिलेगी थर्ड में आपको क्या, तमिलनाडु की मिलेगी। कई बार इनका क्रम पूछ लिया जाता है बच्चों। सबसे ज्यादा तट रेखा किसकी होगी, गुजरात की। सेकंड क्या होगी आपकी ये आंध्र प्रदेश की, तीसरी क्या होगी यहाँ पर? तमिलनाडु की, सबसे छोटी मिलेगी आपकी गोवा की। ऐसे भी आपको देखो, ये तो नॉर्मल है, याद करना नहीं पड़ेगा तो सामने साफ साफ दिख रहा है, तो ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। कई बार क्रम पूछ लेगा कि तट रेखा के आधार पर घटते क्रम बढ़ते क्रम, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो नौ राज्य हैं, इसमें मैक्सिमम किसकी होती है? मैक्सिमम कोस्टल लाइन जो होती है, मैक्सिमम कोस्टल लाइन ये है गुजरात की, ठीक है। फिर इसके बाद आंध्र प्रदेश की, फिर ये तमिलनाडु की, फिर ये तमिलनाडु की, ठीक है। चलो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। सबसे यहां बोलेंगे मिनिमम, तो मिनिमम तो आप याद भी नहीं करो तो पता भैया गोवा सबसे छोटा है यहां पर, तो क्या आएगा आपका ये गोवा, ठीक है। ये थोड़े से क्वेश्चन यहां से बन जाते हैं, थोड़ा तैयार करते चलना, ठीक है। अब यहां से यहां तक जो लंबाई हम नापते हैं, टोटल इसकी लेंथ, यहां पर इसकी क्या होती है, टोटल जो लेंथ होती है वो कितनी होती है बच्चों? ये होती है six one double zero kilometre, अर्थात इकसठ सौ किलोमीटर होती है। यहां से यहां तक जब हम इसे नापते हैं तो इसकी लंबाई होती है सिक्सटी वन हंड्रेड किलोमीटर होती है, ठीक है। लेकिन जब आप क्या करते हो, कोस्टल लाइन केवल आपको इस राज्य में देखने को नहीं मिलती है। अगर आप मैं बोलूंगा total coastal line, total coastal line, तो आपको पता होना चाहिए टोटल कोस्टल लाइन में हम क्या पढ़ेंगे, इनको भी तो पढ़ लेंगे भैया। ये देखो आपके लक्षद्वीप समूह हुए, इनकी भी तो कोस्टल लाइन है ना, इनके पास भी तो समुंदर है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह को देखो, इनकी भी तो कोस्टल लाइन है ना। तो जब क्या होता है, इन द्वीप समूह को शामिल कर लेते हैं तो टोटल कोस्टल लाइन जो आती है वो आती है सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर। तो ये वाला भी सही है, वो वाला भी, लेकिन अंतर इस बात का रखना, केवल हम इसकी मुख्य भूमि की जलीय सीमा को देखते हैं तो आता है सिक्सटी वन हंड्रेड, और जब आप द्वीप समूह को भी शामिल कर लेते हैं तो क्या निकलता है आपका वो पूरा टोटल कोस्टल लाइन। और आपको पता होना चाहिए जो टोटल कोस्टल लाइन में अगर आप देखेंगे तो सबसे ज्यादा किसकी है, इसमें आप देखेंगे इसकी सबसे बड़ी कोस्टल लाइन है इसकी। केंद्र शासित प्रदेश में क्या है, सबसे बड़ी कोस्टल लाइन इसी की देखने को मिलेगी, ठीक है। किसकी मिलेगी, अंडमान निकोबार की। तो अगर हम बोलेंगे यहाँ पर यूटी के मामले में बात करते हैं तो किसकी होती है कोस्टल लाइन बड़ी, यहाँ पर अंडमान निकोबार की होती है। क्या होती है यहाँ पर, अंडमान निकोबार की होती है। इतनी बात क्लियर है, किसी को दिक्कत है? नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर यही चीजें इंफॉर्मेशन है जो आपको एग्जाम के दृष्टिकोण से बड़ी महत्वपूर्ण होती है, इसी को तो कवर करना रहता है आपको, ठीक है। चलो अब आपको दूसरा सेगमेंट यहां पर देखना है, ठीक है। यहां से जब आप शुरू करते हो यहां से, तो ये हो जाती है आपकी क्या, लैंड बॉर्डर, ये हो जाती है स्थलीय सीमा, ये क्या हो जाती है आपकी ये स्थलीय सीमा। तो जब आप इसको पूरा ऐसा करते हो तो ये क्या है, ये स्थलीय सीमा है, लैंड बॉर्डर है पूरी।
ये पूरी क्या है आपकी, ये लैंड बॉर्डर है। ये पूरा क्या आपका ये लैंड बॉर्डर है। तो यहाँ से शुरू होगी, यहीं तक आके खत्म होती है, ठीक है। तो लैंड बॉर्डर जो है वो क्या मिलेगी आपको यहाँ पर, स्थलीय सीमा। क्या बोलेंगे इसको हम, स्थलीय सीमा या लैंड बाउंड्री जो है वो टोटल आपको इस गुजरात से शुरू होती है और ये वेस्ट बंगाल के यहाँ पर आके ख़त्म होती है, जहाँ से ख़त्म होती है। ये टोटल आप देखेंगे गुजरात से लेकर ये वेस्ट बंगाल तक आप पहुँचेंगे तो इसकी टोटल लंबाई मिलती है 15,200 किलोमीटर। इतनी लंबी है बताइए, ये 15,200 किलोमीटर लंबी है। तो भारत देश का जो है स्थलीय सीमा लंबी है। और आप जानते हैं भारत देश में स्थलीय सीमा को लेकर ही क्या होता है, डिस्प्यूट्स होते हैं। तो मैं आपको दोनों पैरामीटर्स बता रहा हूं कि जैसे मान लीजिए हम इसी कोस्टल लाइन की बात करते हैं कि कोस्टल लाइन अगर यहाँ पर है पूरी है, तो इधर विवाद ना होने की वजह क्या है, विवाद होने की वजह क्या है, ये आपको देखना पड़ेगा। और यहाँ पर विवाद होने की वजह क्या है, यहाँ से भी क्वेश्चन क्या होते हैं बच्चों एग्जाम में आते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि मान लीजिए, ये देखो आपको, ये देखो, ये मान लो क्या कोस्टल लाइन है, ओके, कोस्टल लाइन है। अब बोलेंगे भारत देश का विस्तार यहाँ कहाँ तक है, भारत देश का विस्तार यहाँ कहाँ तक है। भाई सीधी सी बात है, दूसरे देश भी तो यहाँ पर आ सकते हैं क्या, तो ऐसा कहाँ तक भारत देश की सीमा है, जहां तक अगर भारत देश की सीमा होगी वो भारत के कब्जे में आएगा। अगर उस क्षेत्र में कोई आएगा तो वहां पर भारत देश अपना क्या करेगा, कब्जा जमाएगा, भैया कब्जा दिखाएगा। और ऐसा कौन सा ऐसा क्षेत्र है जहां पर, जहां पर कोई भी देश आ जा सकता है यहाँ पर, और कौन से क्षेत्र तक भारत का कब्जा है, ये यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि भैया मान लो यहाँ से तो हमारी बाउंड्री खत्म हो जाती है, अब इसके बाद तो सागर लग गया, अरेबियन सी लग गया, इधर बे ऑफ बंगाल लग गया, तो भारत देश का क्या पूरे अरेबियन सी में कब्जा है क्या, क्या पूरा बंगाल की खाड़ी में कब्जा है क्या? तो आपको बताना पड़ेगा कि कहाँ तक भारत देश इनके संसाधनों का इस्तेमाल कर सकता है, कहाँ तक भारत देश यहाँ पर अगर कोई जहाज गुजर रहा है तो उसे रोक कर टैक्स वसूल कर सकता है, वो इसकी सीमा आती है यहाँ पर। तो आपको यहाँ पर एक चीज कवर करनी है, ठीक है। यहाँ पर आपको जलीय क्षेत्राधिकार पढ़ना पड़ता है। क्या होता है यहाँ पर, जलीय क्षेत्राधिकार पढ़ना होता है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। क्या बनते हैं, यहाँ से क्वेश्चन आपके बनते हैं कि जलीय क्षेत्राधिकार क्या होता है। मतलब आप अगर देखेंगे बच्चों यहाँ पर ये हुआ आपका ये वाला भाग, ठीक है, और आप जानते हैं सीधा सीधा नहीं है, ये बीच में क्या आता है, ऐसा टेढ़ा मेढ़ा रहता है ना, जानते हो आप, ऐसा टेढ़ा मेढ़ा रहता है इसे पूरा, ऐसा मान लो ऐसा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करें, हम इसके लिए बेस लाइन खींचते हैं। क्या करते हैं बच्चों यहाँ पर, सबसे पहले हम एक बेस लाइन खींचते हैं। तो ये वाला सामने टॉप है, ये निकला वाला टॉप ए है, ये निकला वाला टॉप ए है, इधर निकला वाला टॉप ए है, ये जहां जहां से टॉप बाहर निकला हुआ है इनको, तो इनको क्या करें, ये टॉप से आपस में इनको मिलाएं।
इस तरीके से जब इनको अपन मिलाते जाते हैं, मिलाते जाते हैं ऐसा करके पूरा, तो ये जितने भी बाहर निकले हुए हिस्से इनको मिलाते जाते हैं तो बनता है बच्चों इससे बेस लाइन। तो इसे मैं क्या बोलूँगा, इसे बोलते हैं बेस लाइन। इस बेस लाइन के अंदर जितना भी क्षेत्र है, ये जो कोना भरा हुआ जितना भी ये बेस लाइन के अंदर का क्षेत्र है, पूरा जो क्षेत्र है आपका, ये पूरा, ये पूरा जो क्षेत्र है, ठीक है ना, ये भारत का मुख्य क्षेत्र माना जाता है। ये बेस लाइन के अंदर जितना भी क्षेत्र है, क्या होगा यहाँ पर, बेस लाइन के अंदर जितना भी क्षेत्र है इसे भारत का मुख्य क्षेत्र माना जाता है। भारत का ये मुख्य क्षेत्र माना जाता है, मेन क्षेत्र माना जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये एक तरीके का मानो, ये स्थलीय तरीके का मानो, ये स्थलीय एक प्रकार का मानो, ये भारत का मेन क्षेत्र होता है, ठीक है। अब यहां से फिर अब नियम चेंज होने लगते हैं। क्या होने लगता है जरा समझना। अब अगर मैं यहां पर बात करता हूं, इस बेस लाइन से आप पहुंच जाइए 12 किलोमीटर, 12 नॉटिकल मील तक पहुंच जाइए। कितना पहुंच जाइए यहां पर, ये 12 नॉटिकल माइल तक पहुंच जाइए। ये पूरा क्षेत्र रहेगा, ये रहेगा आपका 12 नॉटिकल माइल तक, ठीक है। ये वाला जो क्षेत्र है, ठीक है, ये जो 12 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र है, ठीक है, 12 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र, ठीक है। तो पहला क्षेत्र मैंने बताया यहां पर 12 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र, ठीक है। इसे कहा जाता है प्रादेशिक क्षेत्र। इसे क्या बोलते हैं, प्रादेशिक क्षेत्र। इसे बोलते हैं क्या, टेरेस्ट्रियल एरियाज बोलते हैं या टेरेस्ट्रियल रीजन बोलते हैं। तो आपको पता होना चाहिए, ये नॉटिकल तो समझते हो ना, नहीं समझते हो? ये देखो, जिस तरीके से हमारे यहाँ पर नापने का जो एक दूरी नापने का एक भाग होता है वो होता है किलोमीटर, ठीक है। अब किलोमीटर होता तो आप लोग सब जानते हैं किलोमीटर किसमें कन्वर्ट करते हैं, मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो 1000 मीटर हो जाता है। और मीटर जो है एसआई यूनिट होती है। क्या होती है, ये मीटर क्या होता है, एसआई यूनिट होती है। तो इसी के अगर आप क्या करते हो, आपको थाउजेंड टाइम्स मल्टीप्लाई करते हो तो क्या निकल जाता है आपका, किलोमीटर निकल जाता है। लेकिन पहले किलोमीटर नहीं हुआ करता था, ये तो स्टैंडर्ड यूनिट था बच्चों। ये क्या था आपका, स्टैंडर्ड यूनिट था, ठीक है। ये क्या था आपका, स्टैंडर्ड यूनिट था। और ये इंडिया का नहीं बनाया हुआ था, ये इंडिया का बनाया हुआ नहीं था बच्चों। ये जितना भी सिस्टम बनाया है फॉरेन का बनाया हुआ है। अब फॉरेन से हमारा पहले तो कोई कनेक्शन हुआ नहीं करता था, हम तो अपना खुद का करते थे, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया था, हमारा जो इंडिया का यूनिट है वो माइल है, जैसे हम बोलते हैं हिंदी भाषा में मील, मील बोलते ना, इसलिए आपने देखा होगा मील के पत्थर बोलते हैं, मील के पत्थर। मील मतलब क्या है? वो एक दूरी नापने का एक पैमाना है। तो भारत देश का जो ओरिजिनल पैमाना है दूरी नापने का, बड़ी दूरी नापने का, वो है मील। एक किलोमीटर, मीटर, ये तो सब इंटरनेशनल लेवल से आए हुए हैं, अपने यहाँ के नहीं थे, ठीक है। तो जब आप मील देखते हैं तो हमारे यहाँ पर जो एक मील को नापते थे अपने तरीके से नापते थे एक माइल को, ठीक है। तो फिर देखा गया यार कि भारत देश में मील चलता है, माइल चलता है, जिसको माइल बोलते हैं, और वहाँ पर तो किलोमीटर चलता है, मीटर चलता है, तो इनको आपस में कैसे एडजस्ट किया जाए? तो एडजस्ट करने के लिए ही क्या किया गया, यहाँ पर माइल को कन्वर्ट किया गया। तो आप जानते हैं यहाँ पर 1.6, ठीक है, फाइव टू या सिक्स बोलते सीधे साहब, ठीक है, 1.6 किलोमीटर, ठीक है। तो वन माइल बराबर कितना होता है, वन पॉइंट साइक आपको 1.6 किलोमीटर होता है, ओके। तो माइल को क्या किया हमने, इंटरनेशनल यूनिट के साथ एडजस्ट कर लिया है ताकि पढ़ने में समझने में कोई दिक्कत ना हो। वैसे ही आप जानते हैं इस ये तो होता था हमारे यहाँ पर क्या दूरी नापने का। वैसे ही आप जानते हैं जो पुर्तगाली लोग हुआ करते थे, स्पेनिश लोग हुआ करते थे, तो पुर्तगाली स्पेनिश लोग क्या करते थे, मैक्सिमम जो यात्रा करते थे वो समुद्रों में करते थे। क्या करते थे वो, समुद्रों में करते थे, क्योंकि वो नाविक हुआ करते थे। तो वो जो दूरी नापते थे समुद्रों में, वो ऐसी माइल में नहीं नापते थे, वो क्या करते थे, अपना एक खुद का यूनिट हुआ करता था नॉटिकल माइल। तो समुद्र में, समुद्र में क्या करते थे, जो लोग चलते थे तो वो क्या करते थे, नॉटिकल माइल का इस्तेमाल करते थे। अब फिर देखा गया भैया कि स्टैंडर्ड यूनिट जो बन गई है वो मीटर बनी है, मीटर को आपको थाउजेंड टाइम गुना करोगे तो किलोमीटर बन जाता है। तो फिर उससे भी एडजस्ट किया गया, उसको भी क्या किया, एडजस्ट किया गया, और देखा गया कि वन नॉटिकल माइल जो होता है वो वन पॉइंट आपका एट किलोमीटर के बराबर होता है। तो कहने का मतलब है कोई भी इनका अलग से मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यही है बच्चों कि अपने अपने देश में क्या होता था, अलग अलग दूरी नापने का एक पैमाना हुआ करता था। क्योंकि हम पहले देखो दुनिया से संपर्क में रहते नहीं थे, अमेरिका का अपना खुद का चलता था, हमारा अपना खुद का चलता था, स्पेन पुर्तगाल का अपना खुद का चलता था, ठीक है। अब क्या हुआ, पूरे वर्ल्ड का क्या हुआ, वैश्वीकरण हुआ, सब आपस में एक दूसरे से मिले जुले। तब देखा गया भैया कि हमें एक ऐसी यूनिट बनाना है जो हर देश एक जैसा पढ़े। तो आप लोग जानते हो नापने की जो यूनिट नापी जाती है, बनाई जाती है, वो होती है आपकी क्या, स्टैंडर्ड यूनिट, जिसको एसआई पद्धति बोलते हैं। एसआई पद्धति में मीटर को मान्यता मिली है और मीटर से ही बनाया है, किलोमीटर बनाया है। अब ये माइल कहाँ आएगा, नॉटिकल माइल कहाँ पर आएगा, कुछ नहीं जानते वो लोग। लेकिन उनको फिर देखा गया भैया आप लोग नॉटिकल माइल पढ़ रहे हो तो हमारे मीटर से इसका इस तरीके से कनेक्शन है, आप लोग माइल पढ़ रहे हो तो हमारे इससे कनेक्शन है। तो केवल केवल आपस में पढ़ने की दृष्टि से क्या किया, इनको एडजस्ट किया गया और कुछ नहीं है, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो इसको नापते किसमें है, समुद्री दूरी को नापते हैं नॉटिकल माइल में, जिसे बोलते हैं नॉटिकल मील ही बोलते हैं। तो यहाँ पर जो नॉटिकल मील है वो एक नॉटिकल मील बराबर होता है 1.8 किलोमीटर होता है, ठीक है। हाँ, तो अगर 12 नॉटिकल माइल तक अगर आप समुद्र में जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए प्रादेशिक क्षेत्र माना जाता है। इस क्षेत्र में क्या होते हैं, ये पूर्ण रूप से ये संप्रभु होते हैं। ये क्या होते हैं, पूर्ण रूप से संप्रभु क्षेत्र होता है। ये मान लीजिए भारत का ही क्षेत्र होता है, यहाँ पर अगर कोई अटैक करता है या कोई भी अगर मान लो यहाँ पर इंटरफेयर करता है इस कामों में, तो ये माना जाता है कि हमारे देश पर क्या हुआ है, अटैक हुआ है। अगर इस क्षेत्र में अगर कोई भी जहाज आता है, इस क्षेत्र में अगर कोई भी जहाज आएगा या कोई दुश्मन जहाज आएगा तो हम मानेंगे कि उसने हमारे ऊपर अटैक कर दिया है, क्योंकि ये हमारा टेरेस्ट्रियल क्षेत्र माना जाता है, प्रादेशिक क्षेत्र माना जाता है और ये हमारा संप्रभु क्षेत्र होता है। इस क्षेत्र में हमें क्या करना है क्या नहीं करना है उसका डिसीजन मेकर हम लोग होते हैं, ठीक है। ये होता है आपका टेरेस्ट्रियल क्षेत्र, ठीक है। दूसरा आप यहां पर देखेंगे, ठीक है, फिर होता है यहां से नापेंगे तो 24 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र होता है। इसके आगे का क्या करेंगे, यहां पर 24 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र होता है, तो इसके आगे आप पहुंच जाइए तो 12 आप और जोड़ देंगे इधर साइड। जैसे ही आप 12 जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, आपके 24 नॉटिकल माइल तक का ऐसा पूरा क्षेत्र हो जाएगा। कहां से नापेंगे बच्चों, ये बेस लाइन से नापेंगे। क्या नापेंगे, बेस लाइन से इसे नापेंगे। ये दूसरा आपका क्या हो गया, क्षेत्र हो गया। तो बेस लाइन से ये बारह चौबीस नॉटिकल माइल तक का जो क्षेत्र हो गया, ये वाला, ये वाला, ये कहलाता है संलग्न क्षेत्र। ये क्या कहलाता है आपका, संलग्न क्षेत्र, ठीक है। इस संलग्न क्षेत्र पर भी क्या होता है, भारत का ही कब्जा होता है। भारत का क्या होता है, कब्जा होता है इसमें, ओके। और इस क्षेत्र में भारत देश क्या कर सकता है, साफ सफाई का काम कर सकता है कि भैया अगर भारत देश के इस क्षेत्र में अगर गंदगी होगी तो भारत देश को बेकार रह गया। तो भारत देश की जिम्मेदारी होती है कि आपको इस क्षेत्र में सफाई करनी है, इस क्षेत्र में जो जीव जंतु हो रहे हैं यहाँ पर उनकी रक्षा करनी है, यहाँ पर जो भी वनस्पतियाँ पाई जाती है उनकी रक्षा करनी, क्योंकि आप जानते हैं यहाँ पर बहुत सारे फाइटोप्लैंक्टन पाए जाते हैं, बहुत सारे जीव जंतु पाए जाते हैं, उनकी रक्षा करना हो, वहाँ के इकोसिस्टम का रक्षा करना हो, उसका रिस्पॉन्सिबल कौन होता है, ये देश होता है स्वयं पूरा, ठीक है। फिर आप जानते हैं जो तीसरा क्षेत्र होता है इसे बोलते हैं यहां पर अनन्य आर्थिक क्षेत्र। क्या बोलते हैं इसे, अनन्य आर्थिक क्षेत्र बोलते हैं तीसरे नंबर का, ठीक है। और वो होता है आपका 200 नॉटिकल माइल तक होता है। कितना होता है बच्चों यहाँ पर, 200 नॉटिकल माइल तक होता है। इसका मतलब ये क्षेत्र काफी बड़ा होता है, ये क्षेत्र क्या होता है, काफी बड़ा होता है, ठीक है। तो ये आपका होता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, जिसे हम नॉर्मली क्या बोलते हैं, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। इसको क्या बोलते हैं नॉर्मली हम, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, ठीक है। इसमें आप जानते हो इसमें सभी प्रकार की आर्थिक क्रियाएं करने की छूट होती हैं। इसमें क्या होती हैं, सभी प्रकार की आर्थिक क्रियाएं की छूट होती है।
अभी आर्थिक क्रियाएं की छूट मतलब बच्चों जरा समझो, यहाँ पर मैक्सिमम आप देखेंगे कोई भी देश के किनारे में अगर आपको पेट्रोलियम देखने को मिलेगा तो पेट्रोलियम ही मिलता नॉर्मली यहाँ पर, तो पेट्रोलियम मिलता है इन्हीं क्षेत्रों में, पेट्रोलियम जो मिलता है वो इन्हीं क्षेत्रों में मिलता है। इसलिए आप देखेंगे किसी भी देश के किनारे में जो समुद्र होते हैं अगर वहां पर पेट्रोलियम पाया जाएगा तो वो इसी आप देखेंगे 24 किलोमीटर से लेके 200 किलोमीटर तक के बीच वाले क्षेत्र में मिलता है। इसलिए इसमें आर्थिक क्रियाएं की जो छूट होती है वो उसी देश की होती है जिसके अंदर ये क्षेत्र आ रहा है। तो आप जानते हैं 200 नॉटिकल माइल तक का क्षेत्र कहलाता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र। इसमें ध्यान रखना जितने भी अगर पेट्रोलियम के सोर्स होते हैं यहां पर मैक्सिमम क्या मिलेंगे बच्चों आपको, पेट्रोलियम के सोर्स देखने को मिलेंगे, पेट्रोलियम के स्रोत देखने को मिलते हैं इसी क्षेत्र में। तो यहां पर कब्जा किसका होता है, इसी देश का होता है, ठीक है। और आपको पता है भारत का जो बॉम्बे हाई क्षेत्र है, भारत का जो बॉम्बे हाई क्षेत्र है जो लगभग 70 किलोमीटर दूरी पर है वो इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है। हाँ, यहां पर देखेंगे बंबई से आप इधर देखेंगे तो बॉम्बे हाई मिलेगा, वो इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो ये कहलाते हैं आपके तीन क्षेत्र। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि सबसे बड़ा कौन सा होता है, छोटा कौन सा होता है, ये थोड़ा आइडिया रखना, यानी कि दूरी भी कई बार पूछ लिया जाता है। चौथा जो होता है इसे कहते हैं डीप सी या गहरे क्षेत्र बोलेंगे यहाँ पर। तो चौथा होता है यहाँ पर गहरे समुद्री क्षेत्र, क्या बोलेंगे, चौथा होता है गहरे समुद्री क्षेत्र, इसे बोलते हैं डीप सी। तो डीप सी पर ध्यान रखना किसी का कब्जा नहीं होता है। अब यहाँ पर इसके बाहर कोई भी जहाज आ सकता है, भारत देश का इसमें कोई अधिकार नहीं होगा। यहाँ से दूसरा देश आ सकता है, कुछ भी कर सकता है। तो आप जानते हैं डीप सी जो रहता है एक किसी के अधिकार में नहीं रहता है। अब आपके दिमाग में आता होगा कि सर इसके जस्ट नीचे ही आप देखेंगे यहाँ पर तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर श्रीलंका देखने को मिलेगा। अब श्रीलंका देखने को मिलेगा तो भाई श्रीलंका के लिए भी वही नियम लागू होंगे सबके लिए होंगे। तो ये नियम भारत देश ने बनाया है कि इंटरनेशनल लेवल कोई संस्था ने बनाया है? तो याद रखना ये नियम बनाए हैं अनक्लॉस ने, ठीक है, जिसे बोलते हैं यहां पर क्या, यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन और लॉ ऑफ सीज। मतलब क्या होता है, जिस समुद्रों की सीमाओं में जो नियम बनाए जाते हैं वो अनक्लॉस बनाता है, राइट। तो आप जानते हैं इसने श्रीलंका के लिए भी नियम बनाया है, इसके लिए भी बनाया है। अगर ये क्षेत्र आपस में ओवरलैप होते हैं, क्या होते हैं, निश्चित तौर पर होंगे। अगर ये क्षेत्र क्या होते हैं, आपस में ओवरलैप होते हैं, तो इसका समाधान दोनों देश आपस में मिलकर कर सकते हैं सहमति से, और अगर इनका विवाद हो रहा है तो फिर ये वाला निपटाएगा। यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है, यही काम करती है इसके लिए, ठीक है। वो डिसाइड करती है कि समुद्र में किसकी सीमा कहाँ तक होगी, विवाद अगर होता है तो ये वहां जाकर निपटा सकते हैं, ओके।
तो ये आपको समझ में आ गया कि आप इतना मत सोचना कि जो आपको भारत देश का बाहर का हिस्सा दिखाई दे रहा है, जो भारत देश का इतना हिस्सा दिखाई दे रहा है, सिर्फ इतने हिस्से पर भी भारत देश का अधिकार नहीं है, बल्कि भारत देश का ये 200 नॉटिकल माइल तक अधिकार है। कितना बच्चों यहाँ पर? 200 नॉटिकल माइल तक भारत देश का यहाँ पर अधिकार होता है। अगर यहाँ पर कोई पेट्रोलियम निकलता है, कोई भी मिनरल्स निकलते हैं, तो भारत देश इसका इस्तेमाल कर सकता है। ओके, हाँ, यहाँ तक सभी को क्लियर है। चलिए अब आ जाइए यहाँ पर स्थलीय सीमा की बात करते हैं। बाबू क्या करते हैं यहाँ पर? स्थलीय सीमा की बात करते हैं। ठीक है, ये देखो, अगर हम यहाँ पर स्थलीय सीमा की बात करते हैं बच्चों यहाँ पर, ठीक है, तो स्थलीय सीमा मैंने बताया यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा जो जाते हैं वो लगभग आपका कितना होता है, 15,200 किलोमीटर हो जाता है। कितना हो जाता है यहाँ पर? यहाँ से यहाँ तक पूरा देखते हैं तो 15,200 किलोमीटर आपका हो जाता है पूरा। ठीक है, इस दौरान आपको देखेंगे कितने ऐसे देश हैं जो इसके टच करते हुए आते हैं। तो आप जानते हैं सात ऐसे देश हैं जो इसको टच करते हुए आते हैं। तो आप देखेंगे सात देश हैं, उन सातों से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। क्या बनता है? सातों से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। कैसा बनता है जरा समझना। ठीक है, यहां पर स्थलीय सीमा कितने देश बनाते हैं? तो याद रखना यहां पर सात देश बनाते हैं। कितने देश बनाते हैं यहां पर? सात देश बनाते हैं। जिनमें आप जानते हैं देखा जाए तो बांग्लादेश सबसे लंबी बनाता है, फिर चीन बनाता है, फिर पाकिस्तान बनाता है, फिर नेपाल बनाता है, फिर म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान है। ये सात ऐसे देश हैं जो भारत देश के साथ क्या करते हैं, सीमा बनाते हैं। तो यहाँ पर सात देश कौन कौन से मिलेंगे यहाँ पर? तो बांग्लादेश मिलेगा, ये बांग्लादेश सबसे ज्यादा लंबी सीमा बनाता है। दूसरा आप यहाँ पर देखेंगे तो चीन मिलेगा, ठीक है। थर्ड में आप देखेंगे यहाँ पर पाकिस्तान मिलेगा, ठीक है। और इसके बाद आप जानते हैं नेपाल मिलेगा, ठीक है। इसके बाद आप जानते हैं म्यांमार मिलेगा, जिससे पहले बर्मा के नाम से जाना जाता था, ये भारत देश उन्नीस सौ सैंतीस में अलग हुआ था, म्यांमार हुआ। इसके बाद आप जानते हैं भूटान हुआ, ठीक है, ये भूटान हो गया। और इसके बाद फिर आपका ये अफगानिस्तान हो गया। इस सात ऐसे देश हैं जो भारत देश के साथ क्या करते हैं, स्थलीय सीमा बनाते हैं। अब ध्यान रखना, इनका क्रम एग्जाम में क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, इनके क्रम के बारे में जरूर याद रखना। इनका एग्जाम में क्वेश्चन मतलब इससे क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो आप इसे ऐसा भी याद कर सकते हो, देखो शुरू अक्षर में ले लो बा चा पा ना, तो क्या हो गया यहाँ पर बचपन, ऐसे याद कर लेना बचपन। ये माँ मतलब हो गया आपका माँ तो मैं कर लो, और बा मतलब बी हो गया बी, अफगानिस्तान मतलब ही। तो आपने क्या किया, बचपन में ही बीए कर लिया, आप ऐसा याद कर लेना। आप अगर बचपन में बीए करोगे तो सारी चीजें याद हो जाएंगी आपको, geography की चीजें याद हो जाएंगी। तो आप ये माइंड में रख लो भैया कि बचपन में आपने बीए कर लिया। तो एक क्रम आपको थोड़ा ध्यान रखना बच्चों, कुछ ऐसी चीजें जो क्रम से पूछी जाती हैं, कुछ ऐसी चीजें जो एग्जाम में क्रम से पूछी जाती है, उनको क्रम से ही याद करना बहुत बेहतर रहता है। अगर आप क्रम से याद नहीं करोगे तो फिर आपसे क्वेश्चन गलत हो जाएगा, सब पढ़ने के बाद भी क्वेश्चन गलत हो जाएगा। आपको ये सब पता है कि कौन कौन से स्टेट लगते हैं, सब पता है, लेकिन अगर क्रम से नहीं पता देखो छोटी सी चूक भी बहुत बड़ी भारी पड़ जाएगी, ठीक है। तो अब यहां से एग्जाम में और क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, जैसे पूछा जाएगा बांग्लादेश है वो कितनी लंबी सीमा बनाता है, तो याद रखना चार सौ छियानवे किलोमीटर की लंबी सीमा बनाता है। सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश की बनती है। यहां से लेकर आप देखेंगे, यहां से यहां शुरू होता है, यहां से लेके इधर से म्यांमार शुरू हो जाता है, इधर साइड से म्यांमार शुरू हो जाता है, इधर से बांग्लादेश, ये पूरा आप देखेंगे, ठीक है। तो ऐसे आप देखेंगे कितना है ये टोटल यहां से यहां तक लेकर ये चार हजार छियानवे किलोमीटर है। फिर आपसे यहां पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ भी लिया जाता है कि ये कितने स्टेट को छूता है, भारत देश के कितने स्टेट को छूता है। तो ये भी ध्यान रखना है आपको कि भारत देश के ये पांच स्टेट को छूता है। कितने स्टेट को छूता है यहाँ पर? ये भारत देश के पांच स्टेट को छूता है। और आपसे ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, कई बार आया भी क्वेश्चन यहाँ से कि बताइए निम्नलिखित में से बांग्लादेश को कौन सा राज्य नहीं छूता है। अब आप बोलोगे सर याद करना पड़ेगा क्या, माइंड में मैपिंग करनी पड़ेगी आपको। देखो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो बनना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा। आपके पढ़ने ना पढ़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, नहीं पढ़ोगे तो फेल हो जाओगे। भाई सीधी सी बात है, जब आप लोग सोचो एक, एक एग्जाम देकर आपकी जिंदगी बनने वाली है, एग्जाम देकर आपकी जिंदगी बनने वाली है, नौकरी शोहरत सब कुछ मिलने वाली है, तो यार मेहनत तो करना पड़ेगा ना। अब आप अगर यहाँ पर कार्य करोगे, यही तो कंपटीशन है, जो आप नहीं करोगे दूसरा व्यक्ति कर लेगा, वो आपसे आगे निकल जाएगा। आप लोग पढ़ते रहो, बैठते रहो। देखिए एवरेज पढ़ाई बच्चे हर बच्चा करता है, ध्यान रखना, एवरेज पढ़ाई जो है वो हर बच्चा करता है। अगर कोई क्वेश्चन पेपर आता है तो 50% मार्क्स क्या होता है, लगभग सब लोग लेके आ जाते हैं। कुछ ही ऐसे होते हैं जो पढ़ने लिखने में कुछ होता ही नहीं, लेकिन फिजूल में पेपर देने चला जाते, बात अलग है। लेकिन जो पढ़ाई करते हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, आप यकीन मानना 50% क्वेश्चन वो अटेम्प्ट कर लेते हैं। उसके ऊपर जो करता है उनके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ते हैं। तो भाई उसके लिए कुछ अलग करना पड़ेगा ना आपको। अगर आप बोलेंगे नहीं सर मैं नहीं कर सकता, हाँ तो फिर कोई मतलब नहीं, नौकरी करने का अधिकार आपको है नहीं फिर, ठीक है। हाँ तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि भैया ऐसे से काम आपका नहीं चलेगा, पढ़ना ही आपको पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बांग्लादेश में पांच, आप बैठ के शांति से, जब हमारा पूरा लेक्चर हो जाए उसके बाद शांति से बैठना, और डेली क्या करना, मात्र पांच पांच मिनट में मैप देखते जाना। पांच बार आप मैप देखोगे दिन में तो आराम से आपको याद हो जाएगा सब, ठीक है। इधर देखो, यहाँ से यहाँ तक क्या होता है, पश्चिम बंगाल क्या होता है, यहाँ तक सीमा टच करता है। बहुत सारे लोगों के माइंड में यहाँ पर कंफ्यूजन होता है और पेपर वाला यहीं से घुमा के देता है और ऑप्शन में देता है वो सिक्किम। क्या देता है बच्चों? ऑप्शन में दे देता है वो सिक्किम, जबकि सिक्किम याद रखना इसको टच नहीं करता है। क्या होता है यहाँ पर, ये सिक्किम जो होता है वो इसको टच नहीं करता है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं ये जो पश्चिम बंगाल है, यही पश्चिम बंगाल ऊपर चला जाता है, ऊपर चला जाता है, यहाँ तक चला जाता है। देखो ये तक, ये पूरा पश्चिम बंगाल यहाँ तक है। तो सिक्किम को इसने क्या किया, ब्लॉक कर दिया, ठीक है। ये देखिए, तो सिक्किम यहाँ से टच नहीं करता है, बांग्लादेश से सिक्किम क्या होता है, टच नहीं करता है, ध्यान रखना ये वाला, ठीक है। और मात्र आप देखेंगे ये पूरा मात्र इतना सा इलाका, सुनना, ये इतना सा जो इलाका है, सिर्फ देखो इतना सा, ये देखो इतना सा, आप अगर इस इलाके को यहाँ से आरी से काट दो, सुनना, यहाँ से अगर आप इसको आरी से काट दो, वैसे काट नहीं सकते, आरी से काट दो, यकीन मानना ये पूरा की पूरा जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है पूरा अलग हो जाएगा। ये पूरा हिस्सा सिर्फ इतने इसने से जुड़ा है, देखो इधर तो कहीं जुड़ा नहीं है, इधर ऊपर भी जुड़ा नहीं है, ये तो सब नेपाल है, इधर आपका भूटान है, केवल इतना सा भाग से जुड़ा हुआ है मात्र। इसे कहा जाता है चिकन नेक। जैसे आप लोगों ने देखा होगा ये पूरा मुर्गे का हिस्सा, और यहाँ पर होती है गर्दन मुर्गे की, और उसके बाद होता है सिर, तो ये पूरा ये सिर है, सिर। अगर आप जानते हो मुर्गे को मारते हैं तो क्या कहते हैं, उसकी गर्दन काट देते हो, तो आपको पता है ये वाला हिस्सा चिकन नेक कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? ये कहलाता है चिकन नेक। ये वाला हिस्सा क्या कहलाता है आपका? चिकन नेक, अर्थात मुर्गे की गर्दन। तो आपको पता होना चाहिए मुर्गे की गर्दन जो है, मुर्गी बोलो ना, मुर्गा नहीं मुर्गी बोल दो, ठीक है। चलो क्या बोलेंगे यहाँ पर, मुर्गी की गर्दन जो है, आपसे पूछा जाए कि भैया ये कहाँ पाई जाती है, अगर आपसे पूछा जाए कि मुर्गी की गर्दन किसे कहा जाता है, तो आप मत बोलना सर मुर्गी की गर्दन को मुर्गी की गर्दन कहते हैं, ऐसा काम तो चलेगा नहीं। आपको बताना पड़ेगा कि भैया जो मुर्गी की गर्दन है वो किसे कहा जाता है। मुर्गी की गर्दन जिसे बोलते हैं चिकन नेक। कई बार इसका सीधा सीधा आता है, ये बोला चिकन नेक। ये क्या होता है आपका? Chicken neck. तो चिकन नेक कहाँ मिलेगी? ये मिलेगी आपको वेस्ट बंगाल की, ये मिलेगा आपको पश्चिम बंगाल में। कौन सा इलाका? ये कहलाता दार्जिलिंग इलाका। क्या होता बच्चों? ये कहलाता दार्जिलिंग इलाका। और इसी दार्जिलिंग में आप जानते हैं बहुत ज़्यादा चाय होती है, फेवरेट चाय होती है लोगों की पीने की। और यही दार्जिलिंग इलाके पर आप जानते हो ये वाला जो इलाका है ये नेपाल से लगा हुआ इलाका है बच्चों। ये क्या है? नेपाल से लगा हुआ इलाका है। और नेपाल में यहाँ पर राजशाही शासक हुआ करते थे, तो उनकी सेना में गोरखा लोग रहा करते थे। नाम आपने सुना होगा, भारत देश में भी गोरखा सैनिक की एक अलग रेजिमेंट होती है।
ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी गोरखा सैनिकों को भर्ती कराया हुआ था बड़े पैमाने पर। तो यहाँ पर आप जानते हैं गोरखा लोग रहा करते हैं और गोरखा लोग बहुत साहसी होते हैं, बहुत डेंजरस होते हैं। इसलिए आप देखेंगे इनकी अपनी अलग पहचान है और वेस्ट बंगाल के लोगों की अलग पहचान है। तो वो कहते हैं कि भाई हमें एक अलग से स्टेट बनाकर हमें दे दो। तो आपको पता है इसी जगह से, इसी जगह से एक अलग स्टेट बनाने की मांग चलती है पश्चिम बंगाल से अलग होकर गोरखालैंड। तो याद रखना गोरखालैंड इसी हिस्से की डिमांड होती है बच्चों, ठीक है। ये क्या होता है, इसी दार्जिलिंग इलाके से गोरखालैंड की मांग उठती है और भारत देश नहीं चाहता है कि ये गोरखालैंड बन जाए, क्योंकि अगर ये गोरखालैंड बन जाएगा तो आपको पता होना चाहिए इसके संसाधन काफ़ी सीमित हो जाएंगे। अभी आप जानते हैं ये केवल इतना हिस्सा रहेगा, इतना हिस्सा, और चाइना जो है वो इस हिस्से को कभी ना कभी अपने कब्जे में करना चाहेगा, क्योंकि जैसे इस हिस्से में कब्जा करेगा तो ये पूरा कनेक्शन टूट जाएगा, इधर का, इधर का पूरा हिस्सा क्या हो जाएगा, भारत का अलग हो जाएगा, और भारत देश किसी भी हद में नहीं चाहता ऐसा होना हो, ठीक है। तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखना, ये चिकन नेक है। जब हम डिटेल से पढ़ते हैं जीएस लेवल में तब इन सारी चीज़ों को बताई जाती क्या है कैसा, अभी तो आप नॉर्मल लेवल में समझो। ये मान के चलो जिस तरीके से मैं पढ़ाता हूँ उसका ये दस परसेंट है, कितना है ये दस परसेंट है, दस परसेंट के लिहाज से हम इसको कवर करते हैं, ठीक है, एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो आपसे पूछा जाए कि भैया बांग्लादेश जो है वो किन किन राज्यों को छूता है, तो पहला आपका वेस्ट बंगाल हो गया। इसके बाद आप जानते हैं यहां से इतने हिस्से को क्या करता है, ये आसाम छूता है। क्या होता है, ये वाले हिस्से को देखेंगे ये आसाम छूता है। फिर ये वाले हिस्से में देखो कंधे में कौन बैठा हुआ है, यहाँ पर मेघालय बैठा हुआ है। फिर इसके बाद आप जानते हैं ये तो आसाम फिर से छू रहा है, इससे मतलब नहीं है। फिर ये आप जानते हैं त्रिपुरा है और ये मिजोरम है। तो कितने हो गए, पश्चिम बंगाल एक, आसाम दो, मेघालय तीन और आपका ये त्रिपुरा चार और मिजोरम पांच। तो कितने छू रहे हैं बताइए, पांच स्टेट छू रहे हैं। तो आपको ऐसे याद रखना है, कैसे याद रखना है जरा समझना। एक इमेजिन करो, इधर साइड से क्या पूरा इसको टच करते हुए कौन जा रहा है, वो जा रहा है आपका पश्चिम बंगाल, यहां तक पहुंच गया है। इसके इधर साइड से कौन कर रहा है, असम टच कर रहा है। इसके कंधे में कौन बैठा बताइए, मेघालय बैठा हुआ है। इधर साइड कौन कर रहा है, त्रिपुरा कर रहा है। नीचे से कौन कर रहा है, मिजोरम कर रहा है। ऐसा फीलिंग करके आप माइंड में करोगे, आपको याद नहीं करना पड़ेगा, वो चीजें सामने से आपको दिखती हैं, ठीक है। तो ये पांच स्टेटों के बारे में आपको याद होना चाहिए कौन कौन छूता है, ठीक है। और एक और बात मैं यहाँ पर बताता हूं जो बड़ी जबरदस्त है, आप लोगों ने सुना होगा सेवन सिस्टर, नाम सुने हो? इस सेवन सिस्टर क्या भला है, सात बहनें क्या हैं, जरा समझना। ये आता है यहां पर सेवन सिस्टर। तो सेवन सिस्टर किसे कहा जाता है, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। अब आप देखो इस पूरे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में, ये नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में देखो ऐसा कौन सा स्टेट है, कौन सा ऐसा स्टेट है जिसको सारे स्टेट छूते हैं।
जिसके साथ सारे स्टेट बॉर्डर बनाते हैं, ठीक है, तो वो है आपका असम। ये देखो आप, असम जो है यहाँ का मेन एरिया माना जाता है बच्चों। मान लो यहाँ का ये मेन बॉस है, यहाँ का क्या है, बॉस है। और आप जानते हैं यहाँ पर त्रिपुरा में और मिजोरम में पहले हाई कोर्ट नहीं था, तो सारे लोग कहाँ पर आते थे, असम के गुवाहाटी हाई कोर्ट में आया करते थे। अब तो खैर अब बढ़ने लगी चीजें। तो आप यहाँ पर देखो ये वाला हिस्सा, ये जो है ये पूरा असम है, ये देखो ये पूरा जो है ये असम है। अब आप जरा समझते हो ये असम का जो क्षेत्र है, इसको अगर आप नोटिस करोगे, अच्छे ध्यान से देखोगे बच्चों, तो आपको पता चलेगा यहाँ पर क्या पता चलेगा कि भैया ये सारे राज्य को छू रहा है, इधर नॉर्थ ईस्ट के सारे राज्यों को छू रहा है। नहीं है विश्वास, देख लो, मत करो विश्वास। ये है अरुणाचल प्रदेश, इसको भी छू रहा है। दूसरा देखो ये नागालैंड, इसको भी छू रहा है। इधर देखो आपका नीचे वाला क्या है, आपका मणिपुर है, इसको भी छू रहा है। ये देखो आपका मिजोरम, देखो यहाँ से देखो छू रहा है, इसको भी छू रहा है। इधर देखो आपका क्या आएगा, ये त्रिपुरा, इसको भी छू रहा है। इसके अलावा देखो मेघालय, इसको भी छू रहा है। इस तरीके से आप देखोगे टोटल क्या है, छह राज्यों को, छह राज्य जो है वो किसको छू रहे हैं, वो छू रहे हैं आसाम को। और आसाम तो बड़ी बहन, असम तो बड़ी बहन, और छह साइड में आज छोटी छोटी बहन क्या बन गई, वो बड़ी बहन इनको सबको लाद के चलती है ऐसा करके ऐसा। तो क्या होगी ये सेवन सिस्टर, ये कहलाती है सेवन सिस्टर। तो सेवन सिस्टर किसे कहा जाता है बच्चों, जो असम के साथ में, जो क्या होता है पर असम के साथ में जो छह स्टेट बॉर्डर बनाते हैं, इन्हें सम्मिलित रूप से कहा जाता है सेवन सिस्टर। असम और यहाँ पर सेवन स्टेट जो है जो इसके साथ बाउंड्री शेयर करते हैं उसे कहा जाता है क्या, सेवन सिस्टर। इसमें ध्यान रखिएगा, इसमें ना ही सिक्किम को शामिल करते हैं सेवन सिस्टर में, न ही यहाँ पर सिक्किम को शामिल करते हैं, और न ही यहाँ पर हम देखेंगे तो वेस्ट बंगाल को शामिल करते हैं। क्यों नहीं करते हैं बोले, इसलिए नहीं करते हैं बच्चों क्योंकि इनका जो मेन एरिया है, मेन एरिया है, ये मेन एरिया जो है, ये देखो सिक्किम तो टच नहीं करता है, तो सिक्किम को तो वैसे नहीं मानेंगे हम। और वेस्ट बंगाल का जो मेन एरिया है वो ये है, वेस्ट बंगाल का मेन एरिया ये है, ये छोटा सा हिस्सा ही टच कर रहा है, इसलिए नहीं मानते इसको। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना। यहां तक बातें क्लियर है? चलो <clears throat> अब यहां पर अगला देखिए, <clears throat> बांग्लादेश के साथ हमारे यहाँ पर क्या है, बॉर्डर को लेकर कोई खास डिस्प्यूट्स नहीं है, लेकिन आप जानते हैं हमारे यहाँ पर जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, लोगों को क्या करते हैं, खरीद फरोख्त जो करते हैं, वहां से लोगों को भारत में एंट्री कराना हो, यहाँ से उधर एंट्री कराना हो, यहाँ पर बड़ी ज़्यादा खरीद फरोख्त चलती है, बॉर्डर यहाँ पर बहुत ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर घुसपैठी क्या होते हैं, हमारे देश में प्रवेश करते हैं ज़्यादा, इसलिए यहाँ की बॉर्डर की सुरक्षा के लिए, बांग्लादेश से हमारे बॉर्डर की सुरक्षा करने के लिए यहाँ पर बीएसएफ को तैनात किया जाता है। किसको करते हैं बच्चों, यहाँ पर, यहाँ पर बीएसएफ को तैनात करते हैं। कई बार एग्जाम में ये भी पूछा गया है कि बीएसएफ कहाँ पर तैनात रहती है, तो याद रखना ये भारत और बांग्लादेश के बीच की बॉर्डर में तैनात रहती है और भारत देश और पाकिस्तान की बॉर्डर में तैनात रहती है, क्योंकि बीएसएफ इन्हीं के लिए बनी थी भैया मेन। मतलब आप जानते हो जब भारत से अलग होकर पाकिस्तान बना था तो ये था आपका पश्चिमी पाकिस्तान और ये था बच्चों पूर्वी पाकिस्तान। आपको पता है ना बांग्लादेश पहले क्या नाम था उसका, इसका नाम था पूर्वी पाकिस्तान। 1971 में फिर बना था ये बांग्लादेश, तो था तो ये पाकिस्तान। तो इनसे सामना करने के लिए इनके यहाँ पर लोगों को आने जाने से रोकने के लिए क्या करते थे, बीएसएफ का गठन हुआ था। तो बीएसएफ यहाँ पर तैनात होती है, ठीक है, पाकिस्तान और बांग्लादेश। चलो बस और भी ज्यादा, लेकिन जितना काम का है उतना मैं पढ़ाते जा रहा हूं ताकि आपका एग्जाम पूरा तैयार हो जाए, ठीक है। अब बात आती है बच्चों चीन। तो आप जानते हैं यहाँ पर जो चीन है वो चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की क्या करता है, यहाँ पर बॉर्डर बनाता है, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए चीन है पूरा यहाँ से यहाँ तक लगा है पूरा। ये आप देखेंगे चीन जो है वो इधर से लेके पूरा इधर तक है। ये ऊपर का हिस्सा हम देखेंगे तो चीन का शिनजियांग प्रांत है, यहीं का एक बहुत फेमस शहर है काशगर क्षेत्र यहीं आता है बच्चों। इसी काशगर से लेकर यहाँ पर ग्वादर पोर्ट से लेकर ये पूरा यहाँ पर एक चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो बनाया गया था ना, आपको पढ़े होंगे आपने, वो इसी काशगर से आता है। काशगर जो है शिनजियांग प्रांत है। ये कौन सा बच्चों, ये चाइना का ये शिनजियांग प्रांत है, ठीक है। और आप जानते हैं इसी प्रांत में एक मुस्लिम लोग रहते हैं, उन्हें कहते हैं उइगुर मुसलमान। नाम सुने हो, उइगुर मुसलमान, ठीक है। ये उइगुर मुसलमान के साथ बहुत अत्याचार करता है और चर्चा में भी रहता है। तो उइगुर मुसलमान यहीं पर रहते हैं बच्चों, वो उन्हीं शिनजियांग क्षेत्र में। और आपको पता वो क्षेत्र बहुत कम डेवलप है। चाइना का पता है, चाइना का पूरा अगर एरिया देखेंगे तो इधर जो आपका ईस्ट वाला क्षेत्र है ये सबसे ज्यादा डेवलप है, और इस पूरे ईस्ट के क्षेत्र में 96% पॉपुलेशन रहती है, जबकि इस पूरे क्षेत्र में मात्र 4% पॉपुलेशन रहती है। मतलब बहुत कम डेवलप है ये वाला, इधर वाला क्षेत्र ज्यादा डेवलप है। अब चाइना चाह रहा है कि इधर वाला क्षेत्र भी डेवलप करें, इसी वजह से आप जानते हो यहाँ से जब वो मलक्का स्टेट से होते हुए जब पेट्रोल डीजल लेके जाता है, इधर वाले क्षेत्रों को मिलता है, यहाँ के लोगों को कैसे मिलेगा, इसीलिए यहाँ से आप जानते हैं ग्वादर पोर्ट को उसने लीज पर लिया था और यहाँ से जाते हुए ये क्षेत्रों में सप्लाई करेगा वो। तो ये क्षेत्र भी क्या होगा, डेवलप होगा। चाइना का ये पॉलिसी है यहाँ पर, ठीक है। थोड़ा आइडिया आपको होना चाहिए। अब चलो, तो यहां से लेकर आप अगर क्या करेंगे, चाइना का क्षेत्र यहां तक आपको देखने को मिलेगा, ये यहां तक देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो ये टोटल लंबाई होती है इसकी 3488 किलोमीटर होती है, ठीक है। अब ये कितने स्टेट को क्या करता है, छूता है, तो अगर आप देखेंगे यहाँ से शुरू करो, ये अरुणाचल प्रदेश को छूता है, एक हो गया। दूसरा आप जानते हैं सिक्किम को छूता है, सॉरी यहाँ असम, ए वाला भाग जो है असम को छूता नहीं, ध्यान रखना, ए वाला भाग केवल भूटान है वाला, ए छूता है आपका ये। दूसरा फिर आप देखेंगे सिक्किम को छूता है, फिर इधर आपका क्या आएगा, ए वाला है, एक दो हो गया, एक हो गया, एक हो गया, कितने हो गए, पांच, ठीक है। तो आप यहां पर देखेंगे जो चीन है वो कितने को छूता है, यहां पर पांच को छूता है। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। हाँ, जब ध्यान रखना वह क्या करता है, ध्यान समझना ध्यान से, जब वो इस स्थान पर क्लेम करता है, एक बात ध्यान समझना, आपको यहां पर कंफ्यूजन होने वाला है, वो क्या होने वाला जरा समझना। कंफ्यूज आप इस तरीके से होंगे बच्चों कि कुछ बुकों में आपको लिखा रहेगा कि छह स्टेट को छूता है। वो कब होता पता है, जब वो इस क्षेत्र पर अपने तवांग के क्षेत्र का क्लेम करता है। पता है यहां पर तवांग इलाका पड़ता है, अरुणाचल प्रदेश का ये तवांग क्षेत्र कहलाता है बच्चों। ये तवांग क्षेत्र में वो कहता है कि ये हमारा है, तवांग क्षेत्र को क्या बोलता है, ये हमारा है, हमारा दक्षिणी तिब्बत का हिस्सा है तवांग। तो जैसी वो तवांग को अपना मानता है, इंटरनेशनल लेवल में जब वो अपने को मानता है, ऐसा करके ये वाला क्षेत्र को मान लेता है, तो आप बताओ फिर असम छूने लगता है। असम क्या होगा, आप छूने लगता है। तो फिर कितने हो जाएंगे बच्चों यहाँ पर स्टेट, छह स्टेट हो जाएंगे। ये तो नॉर्मल हम क्यों बोलेंगे भैया तवांग तुम्हारा है, हमारा तवांग है, इसलिए हम बोलेंगे पांच है, ठीक है। लेकिन कुछ इंटरनेशनल लेवल में अगर आप चीज़ों को पढ़ेंगे, जैसे गूगल हुआ, कुछ ऐसा हुआ, तो कुछ लोग जो विदेश के लोग हैं वो जो अपना लिखते हैं, बुकलेट लिखेंगे, तो उसमें वो क्या कर देते हैं, छह को लिख देते हैं। छह क्यों लिख देते हैं, क्योंकि वो तवांग क्षेत्र को वो चाइना का मान लेते हैं, इसलिए असम छूने लगता है। ऐसा है मामला, और कुछ नहीं है, ठीक है। हाँ, अब ये पांच स्टेट के बारे में तो सबको ही पता है। ऊपर से देखोगे यहाँ पर लद्दाख छूता है, इधर आपका हिमाचल छूता है, उत्तराखंड छूता है, उधर सिक्किम है और अरुणाचल प्रदेश। कितने हो गए आपके पांच। क्लियर है बात है। चलिए फिर आप जानते हैं यहां पर कुछ प्रॉब्लम है क्या, तो बिल्कुल प्रॉब्लम है, जरा समझते हैं। ये देखो कौन से कलर से करें, चलो लाल से कर देते हैं, ठीक है। ये देखो आपको पता है जब हमारे यहाँ पर, जब हमारे यहाँ पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी क्या कर रही थी, राज्य कर रही थी। जब भारत देश में क्या हो रहा था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी राज्य कर रही थी, तब उस समय क्या हुआ, ये वाला जो क्षेत्र था, सुनना, ये वाला जो क्षेत्र था ये स्वतंत्र हुआ करता था बच्चों। ये वाला जो क्षेत्र है वो स्वतंत्र हुआ करता था। इसे पहले कहते थे कामरूप क्षेत्र। अगर आपसे कोई पूछा जाएगा कि नॉर्थ ईस्ट स्टेट का जो प्राचीन हिस्सा रहा है, बहुत समृद्ध हिस्सा रहा है, वो क्या रहा है, कामरूप क्षेत्र। तो यहाँ पर असम के क्षेत्र को बोलते थे पहले कामरूप का क्षेत्र। इसी कामरूप के क्षेत्र में यहाँ पर लोकल राजा हुआ करते थे। जैसे हमारे लोकल राजा होते थे वैसे वहां लोकल राजा थे। अंग्रेजों ने उन पर क्या किया, अटैक किया। अटैक करने के बाद आप जानते हैं जब इस क्षेत्र पर वो कब्जा करने लगे तो उन्हें लगा कि ये म्यांमार के क्षेत्र भी हम कब्जा करते हैं। तो फिर आप जानते हैं यहाँ पर बर्मा और अंग्रेजों के बीच में क्या होता है, युद्ध होता है, जिसे बोलते हैं क्या, आंग्ल बर्मा युद्ध। तो आप जानते हैं आंग्ल बर्मा युद्ध में जब अंग्रेजों की जीत हो जाती है, इस क्षेत्र में कब्जा कर लेते हैं अंग्रेज लोग, तो आप जानते हैं बर्मा क्या हो जाता है, गुलाम हो जाता है। और आपको पता है बर्मा मतलब म्यांमार पहले अंग्रेजों का गुलाम था, बाद में जाकर उन्नीस सौ सैंतीस में क्या होता है, बर्मा आजाद होता है। तो उसी दौरान बच्चों जब युद्ध हो रहा था तो इन क्षेत्रों पर क्या हुआ था, कब्जा हो गया था। कब्जे के दौरान अंग्रेज लोग क्या कर रहे थे, बॉर्डर लाइन बना रहे थे। क्या बना रहे थे यहाँ पर, बॉर्डर लाइन बना रहे थे उस समय। ये 1914 में क्या हुआ, बॉर्डर लाइन यहाँ पर डिसाइड किया गया था। तो 1914 में एक हेनरी मैकमोहन नाम के व्यक्ति थे, उनके नेतृत्व में बॉर्डर लाइन यहाँ पर खींची जा रही थी। तो हेनरी मैकमोहन ने क्या किया था, यहाँ पर जो बाउंड्री लाइन को यहाँ पर डिसाइड किया था वो लाइन ए थी, जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। ये लो, हेनरी मैकमोहन ने मैकमोहन ने जो बाउंड्री लाइन डिसाइड की थी वो यहाँ से की थी। ए थी आपकी ए वाली, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक ए वाला हिस्सा, ठीक है। तो ए वाला यहाँ से यहाँ तक दो पार्ट में है ए वाली, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक थी ये, और इसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक थी, थोड़ा सा ये छोटा हिस्सा ये भी था, ये भी हिस्सा था, ठीक है। और आप जानते उस समय यहाँ पर जो थे, यहाँ पर चीन वंश के राज राजा करते थे, इनका कुछ था नहीं वहां पर, तो इन्होंने कोई विरोध नहीं किया, यहाँ से लाइन इन्होंने मान ली है। तो आप जानते हैं ये जो लाइन है इसे कहा जाता है मैकमोहन लाइन। इसे क्या बोलते हैं बच्चों, मैकमोहन लाइन मानते हैं। याद रखिएगा ये मैकमोहन लाइन दो पार्ट में है, एक ए वाले पार्ट में है, एक ए वाले पार्ट में है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर मैकमोहन लाइन ए भी है, बिल्कुल नहीं है। अरे अंग्रेज लोग जो मैकमोहन लाइन खींच रहे थे वो इस वजह में खींच रहे थे, यहां पर खींच रहे थे, बर्मा के साथ युद्ध हुआ था उसके बाद ये वाला खींच रहे थे। इधर कहां पर आएंगे अंग्रेज लोग अभी, ये सिर्फ इतना ही है ध्यान रखना, इधर नहीं करना मैकमोहन आपको लोग, ठीक है। मैकमोहन इधर नहीं करना आप, केवल वहां पर है बस जहां मैंने बताया हूं, ठीक है। तो मैकमोहन लाइन आपको चीन के साथ मिलेगी, तो यहां मैं ऐसा लिख देता हूं, चीन के साथ में कौन सी लाइन है हमारी, मैकमोहन लाइन, ठीक है। क्लियर होगी बात। अब आप जानते हैं इधर साइड वाले क्षेत्र में देखोगे तो चीन के साथ यहां पर ही बॉर्डर हमारी शेयर होती है। क्या होता है, चीन के साथ हमारी ए वाली बॉर्डर भी शेयर होती है। और आपको पता होना चाहिए कि चीन ने इस क्षेत्र में कभी कब्जा नहीं किया था, क्योंकि ये पूरा तिब्बत का क्षेत्र था बच्चों। यहां तो चीन था ही नहीं, यहां तो चीन था ही नहीं, यहाँ क्या था, पूरा तिब्बत का क्षेत्र था। और तिब्बत के यहाँ पर स्वयं राजा हुआ करते थे, वहां पर लामा वंश राज्य करता था। क्या करता था, लामा वंश राज करता था। और ये लामा जो वंश हुआ करते थे वो एक्चुअल में क्या होते थे, धार्मिक गुरु भी हुआ करते थे और राजनीतिक गुरु भी हुआ करते थे। मतलब आप देखेंगे जैसे दलाई लामा है ना वर्तमान में उनके, तो दलाई लामा जो है वो यहाँ के लोगों के नेता भी हैं और धर्म गुरु भी हैं। यहाँ पर पहले से ऐसा हुआ करता था। तो आप जानते हैं तिब्बत के साथ में और हमारे भारत के साथ में चाइना तो बीच में आता ही नहीं है, क्योंकि चाइना तो था ही नहीं वहां पर उस समय। और आप जानते हो चीन इतना गरीब था, इतना गरीब था उस समय, खाने के लाले पड़ रहे थे, समझ रहे हो, इतना गरीब था चीन। जो आज अकड़ता है ना, बहुत गरीब था ये। इसलिए आप जानते हो इसे क्या बोलते थे, इसे एशिया का मरीज कहा जाता था, समझ रहे हो। चीन इतना गरीब था कि इसे एशिया का मरीज कहा जाता था, ठीक है। लेकिन फिर क्या हुआ यहाँ पर, जैसे यहाँ पर इनके राजवंश की समाप्ति होती है तो वहां पर कॉमिंटर्न लोग आते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर आप जानते हैं वहां पर कम्युनिस्ट लोग आते हैं, क्योंकि उधर रूसी में रूसी क्रांति चालू हो चुकी थी, तो कम्युनिस्टों और कॉमिंटर्न के बीच में आप जानते हैं काफी यहाँ विवाद, विवाद चला था, जिनमें चियांग काई सेक प्रमुख था, सन यात सेन प्रमुख थे इधर आपके कॉमिंटर्न में, उधर साइड आप जानते हैं माओ से तुंग थे, माओ जेडोंग जिसे कहते हैं, ये आपस में बहुत लड़े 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 लड़े। इसके बाद क्या हुआ, माओ जेडोंग इसमें जीत गया। इसका मतलब अब क्या हुआ, यहाँ पर कम्युनिस्ट लोगों की जीत हो गई। फिर कम्युनिस्ट लोगों ने क्या किया था, पीआरसी की स्थापना की थी, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। ये काफी मजबूत था बच्चों, ठीक है। और जो कॉमिंटर्न लोग थे उनको ताइवान में भेज दिए, तो ताइवान में रहने लगे कौन, कॉमिंटर्न लोग। उन्होंने बनाया जनवादी चीन, पीपल्स चीन बनाया उन्होंने, और इन्होंने बनाया क्या, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। तो जो वर्तमान का चाइना है वो पीआरसी है, ठीक है, और ताइवान जो है वो पुराना चीन है। पुराना चीन है कौन सा, ताइवान वाला, और जो नया चीन है ये पीआरसी जो वर्तमान में दिखता वो है। तो ये सब चीजें हम लोग पढ़ते हैं डिटेल से जब पढ़ाएंगे आपको तो आपको पता दो ढाई घंटे में तो मैं यही पढ़ाता हूँ चाइना और इंडिया के साथ रिलेशन जो है। अब दो ढाई घंटे में इसको पढ़ाऊंगा तो हो गया काम अपना फिर मैराथन क्लास का। शॉर्ट में बस देखेंगे अपन इसको, ठीक है। हाँ, तो क्या हुआ, जब यहाँ पर उन्नीस सौ उनचास में पीआरसी की स्थापना होती है, क्या होती है बच्चों, पीआरसी मतलब पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना होती है, तब इसके दिमाग में आया कि चलो अब हम इस क्षेत्र को भी कब्जा में करते हैं। और आप जानते हो फाइनली यहाँ पर 1955 में क्या किया गया, इन क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया। फिर अब यहाँ पर युद्ध चलने लगा, युद्ध चलने लगा तो यहाँ से दलाई लामा भाग गए। भागने के बाद भारत देश ने उनको शरण दिया। तब आप जानते हैं भारत और चीन की दुश्मनी यहाँ पर हो जाती है। जैसी दुश्मनी होती है तो भारत देश में उन्नीस सौ बासठ और इनमें क्या आपस में युद्ध होता है, तो आप देखिए उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के बीच में युद्ध होता है, और उसी युद्ध के बाद आप जानते हैं संधियां होती हैं। तो इस क्षेत्र को, इस क्षेत्र को क्या करता है चाइना अपने अंदर क्लेम कर लेता है, इसे अक्साई चीन कहता है। ये चाइना कब्जे में चला जाता है अक्साई चीन, ठीक है। तो आप देखेंगे ये वाला जो क्षेत्र है वो चाइना के कब्जे में चला जाता है, ठीक है, आधिकारिक तौर पर। हालांकि उसने पहले ही कब्जा कर लिया था, लेकिन आधिकारिक तौर पर यहाँ पर कब्जा हो गया था, ठीक है। हम्म। तो आपको पता होना चाहिए ये लाइन जो कहलाती है वो कहलाती है एलएसी। ये जो लाइन है वो कहलाती है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, इसे बोलते हैं क्या, एलएसी। ये वाली एलएसी है, ये मैकमोहन नहीं है, समझना आप। ये वाली जो लाइन है ये मैकमोहन नहीं है, ये एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ये वाली ये एलएसी है, ठीक है। क्लियर होगी बात। हाँ, और ये कहलाती है आपकी मेन बाउंड्री लाइन कहलाती है, इसमें भी डिस्प्यूट्स होते हैं, ठीक है। चलो ज्यादा इसमें कुछ नहीं पढ़ना, बस आपको इतना पर्याप्त हो जाएगा। मैकमोहन लाइन कई बार एग्जाम में आ जाती है, याद रखना। इसका निर्धारण ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के समय हुआ था उन्नीस सौ चौदह में, बस इतना ध्यान रख लेना, ठीक है।
चलो अब यहां पर बात आती है <clears throat> Pakistan के साथ में। क्या आती है यहां पर? पाकिस्तान के साथ में बात आती है। तो जो पाकिस्तान है, ठीक है, यहां से लेकर यहां तक बॉर्डर बनाता है, ठीक है। ये इतना सा क्षेत्र क्या होता है? ये वाला क्षेत्र अफगानिस्तान में होता है, 106 किलोमीटर का क्षेत्र है अफगानिस्तान का, 106 किलोमीटर, ठीक है। हाँ, यहां से लेकर आप यहां तक देखेंगे, ठीक है, तो क्या आएगा आपका यहां पर पूरा की पूरा क्षेत्र पाकिस्तान का आएगा, ठीक है। तो पाकिस्तान की जो यहां पर टोटल बाउंड्री लाइन देखेंगे वो है 3323 किलोमीटर, ठीक है। ये कितने राज्यों को छूता है? तो पहले ध्यान रखना क्या करता था, ये चार राज्यों को छूता था, ठीक है। अब ध्यान रखना इसका जो क्षेत्र है अब वो पांच को छू सकता है, इसकी वजह है ये वाला क्षेत्र, क्योंकि आप जानते हैं लद्दाख अलग हो गया बच्चों और आपका जम्मू कश्मीर अलग हो गया, ठीक है। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि ये वाला जो क्षेत्र है ये गुजरात हो गया पहला, यहाँ पर क्या होगा राजस्थान हो गया, यहाँ पर आपका ये पंजाब हो गया, इसके बाद ये आपका जम्मू कश्मीर हो गया और ये आपका लद्दाख हो गया, ठीक है। इस तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर इस चार राज्यों को, अब तो राज्य ना बोलें क्योंकि जम्मू कश्मीर तो वर्तमान में क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन भाई बाउंड्री तो बनाता है ना, बोलना तो पड़ेगा ना। तो अगर आप नाम पूछा जाएगा तो याद रखना इसमें ये गुजरात, राजस्थान, पंजाब और आपका जम्मू कश्मीर और क्या आएगा आपका लद्दाख, इनको ये टच करता है, छूता है। इतनी बात क्लियर है। चलो अब बात आती है इनके बीच में कोई विवाद है क्या? अरे सारा विवाद तो इसी के बीच में है, ठीक है। अब यहां पर जरा समझना, इसको थोड़ा सा मैं आपको एक अलग से मैप में बता रहा हूं, ठीक है, वो आपके बड़े काम का है। ये देखो डिस्प्यूट्स कहां पर है, पहले आप यहां देख लो। ये देखो यहां से यहां तक ये 15 अगस्त 1947 में यहां पर रेखा खींची गई थी, ठीक है। ये देखो पाकिस्तान के लिए मैं यहां पर बता देता हूं, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जब इंडिया पाकिस्तान का विभाजन हो रहा था बच्चों, तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में यहां पर 15 अगस्त 1947 को इसको मान्यता मिल गई थी। हालांकि 14 अगस्त को रिजल्ट आ गया था इसका कि भी लाइन हमने खींच दिए हैं। तो आप जानते हैं 15 अगस्त 1947 को यहाँ पर एक लाइन निर्धारित हुई थी, उसी के बेस पर सब कुछ हुआ था। तो वो थी यहाँ पर रेड क्लिफ लाइन। क्या थी यहाँ पर? रेड क्लिफ लाइन, ठीक है। तो जो इसका अध्यक्ष होता है ना डिसाइड करने वाला, उसी के नाम पर उसका नाम रख देते हैं। तो क्या आएगा आपका रेड क्लिफ लाइन जो है, तो देखो रेड क्लिफ लाइन बेसिकली ये पूरी है, ये तो पूरी है, लेकिन क्या होता है रेड क्लिफ को ये मानता नहीं है। क्यों नहीं मानता? क्योंकि इसने इस पर कब्जा कर बैठा हुआ है ना। तो देखो यहां से लेकर यहां तक ये जम्मू कश्मीर का ए वाला हिस्सा, यहां तक बोलते हैं इसको, ए वाली लाइन को बोलते हैं मेन बाउंड्री लाइन। ये कहलाती है क्या? मेन बाउंड्री लाइन, एमबीएल कहलाती है। और यहां से मामला फिर गड़बड़ हो जाता है। क्या हो जाता है? वो कहता है भैया कि यहां से जो लाइन है मैं इसको नहीं मानता हूं, मैं यहां से मानता हूं।
मैं यहाँ ऐसा मानता हूँ। अब समझ रहे हो, मतलब ये वाला जो क्षेत्र है वो इसके कब्जे में रख लिया उसने। यही कहलाता है बच्चों पाक अधिकृत कश्मीर। यही जो हिस्सा है ये कहलाता आपका पाक अधिकृत कश्मीर, ठीक, ये कहलाता पूरा पाक अधिकृत कश्मीर। ओके, तो आप जानते हैं ये यहाँ तक जो लाइन है वो सही रहती है, यहाँ तक लाइन सही है, इसके बाद सारा गड़बड़ होता है। तो ये वाला जो हिस्सा रहता है, ये वाला, ये वो आज़ाद कश्मीर कहता है इसको, और ये वाला हिस्सा कहलाता है गिलगित बल्तिस्तान का बोलता है, इसे गिलगित बोलता है, इधर बल्तिस्तान बोलता है। और यहाँ पर जो शक्सगम वैली है, ये शक्सगम वैली जो है वो इसने कब्जा किया हुआ था, लेकिन चाइना को उन्नीस में इसने दे दिया, गिफ्ट दे दिया, मतलब चोरी का सामान गिफ्ट दे दिया चाइना को। बताओ, हमारे यहाँ से चोरी किया, हमारे यहाँ से लूटा उसने उस क्षेत्र को और चाइना को गिफ्ट दे दिया। उन्नीस में दिया था पाकिस्तान सिनो एग्रीमेंट के तहत, ठीक है। चलो थोड़ा मैं इसको जूम करके बता दूं ताकि आपको आइडिया हो जाए, क्योंकि देखो भारत देश पढ़ रहा है, इतना पता तो होना चाहिए यार आपको, नहीं तो चिल्लाते रहते हो पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान, पता चले पाकिस्तान क्या करा है। ये देखो यहां पर आप देखो जरा इसको, हाँ ये देखो मैंने यहां तक आपको बता दिया था, देखिए यहां तक हम लोग कवर कर चुके हैं, देखो यहां तक हमारा हो चुका था, ठीक है। अब मामला कहां से गड़बड़ होता है, यहां से होता है, ठीक है। ये वाला जो क्षेत्र है, ये वाला जो क्षेत्र है यहां से, ये वाला, ये जम्मू के ही ध्यान रखना निकट, ये जम्मू के निकट ही यहाँ पर ढौलौन नाम का एक इलाका है, यहां से ये गड़बड़ होता सारा। जबकि नियम क्या है बताओ, चलना चाहिए उसको इस तरीके से, ठीक है, कहाँ गया, यही है ना, चलना चाहिए उसको इस तरीके से, ये वाला हिस्सा पूरा ऐसा, ठीक है, ये एक्चुअल में चलना चाहिए उसको इस तरीके से, ठीक है, लेकिन होता क्या बताइए, वो चलता यहां से है, ये देखो वो ए वाले इलाके से चलता है और ये अपना कहता है इसको, ये देखो ये वाला, ये देखो कितना बड़े क्षेत्र पे उसने कब्जा किया हुआ था, देखो ये देखो, ये पूरे इस क्षेत्र में कब्जा किया हुआ था, देखो ये पूरा देखो, ठीक है, यहां तक ये पूरा क्षेत्र जो है इसके कब्जे में, सोचो आप, ये जबकि भारत देश का है, ये क्या पूरा भारत देश का है, ये पूरा भारत देश का है, लेकिन देखो इस पर कब्जा कर लिया किसने, पाकिस्तान ने। और ये वाला एक अलग ही इलाका है जो गिफ्ट दिया हुआ था उसने, ये वाला इलाका अलग है, ये भी पाकिस्तान ने हमारे से अवैध रूप से कब्जा किया हुआ था। ये देखो ठीक है, तो यहाँ से थोड़ा आपको कवर करना है कि यहाँ पर आपको रेड क्लिप लाइन नहीं मिलेगी। रेड क्लिप लाइन का इसने पालन ही नहीं किया, यहाँ तक ठीक रहा। इसके बाद आप जानते हैं ये वाला जो इलाका कहलाता है, ये वाला इलाका, ये इलाका वो कहता है कि ये आज़ाद कश्मीर है। ये कौन सा कश्मीर है? वो इसे आज़ाद कश्मीर कहता है, ये वाले क्षेत्र को। और इसकी राजधानी क्या बोलता है वो? मुजफ्फर, मुजफ्फराबाद बोलता है इसको, ठीक है। इसकी राजधानी क्या मानता है वो? मुजफ्फराबाद को मानता है। जबकि हमारी राजधानी क्या है यहाँ पर? श्रीनगर है। तो ये भाग को कहता है आज़ाद कश्मीर। और ये पूरा क्षेत्र कहलाता है गिलगित बल्तिस्तान। तो ऊपर का जो क्षेत्र कहलाता है वो कहलाता है गिलगित क्षेत्र, ये कहलाता है बल्तिस्तान क्षेत्र। तो हम पूरा मिला के बोलते हैं गिलगित बल्तिस्तान क्षेत्र। तो अगर आपको आइडिया का कभी क्वेश्चन एग्जाम में कि पाक अधिकृत कश्मीर में कितने क्षेत्र आते हैं, तो याद रखना दो क्षेत्र आते हैं, एक आता आज़ाद कश्मीर क्षेत्र और एक आता गिलगित बल्तिस्तान क्षेत्र। गिलगित बल्तिस्तान क्षेत्र एक ही माना जाता है इसे, लेकिन अगर अलग अलग पढ़ोगे तो ऊपर का क्षेत्र गिलगित होता है, इसको नीचे वाले को बोलते हैं बल्तिस्तान है। पूरा इलाका कहलाता है गिलगित बल्तिस्तान इलाका। जैसे आप बोलेंगे जम्मू कश्मीर बोलते हो, एक्चुअल में जम्मू ऊपर का रीजन है, कश्मीर मतलब जम्मू नीचे का रीजन है, कश्मीर ऊपर का रीजन है। जैसे अगर आप नॉर्मली पढ़ोगे बच्चों, जब मैं जम्मू कश्मीर पढ़ाऊंगा तब आप देखना ऐसा, ये है आपका ये वाला इलाका, ये कहलाता है आपका पीर पंजाल पर्वत है। ये क्या है? पीर पंजाल पर्वत है। तो पीर पंजाल पर्वत के ऊपर साइड एक घाटी मिलेगी, इसे बोलते हैं कश्मीर घाटी। ये क्या मिलेगी आपकी? एक कश्मीर घाटी। और नीचे साइड मिलेगी आपकी ये जम्मू घाटी। मतलब जम्मू एक अलग इलाका है, कश्मीर एक अलग इलाका। यहाँ जो बसा हुआ इलाका है वो कश्मीर कहलाता है, नीचे इलाका बसा हुआ उसे जम्मू कहते हैं। बीच में एक बड़ा सा पर्वत है यहाँ पर पीर पंजाल, तो आप बोलेंगे कश्मीर है और ये जम्मू है, लेकिन हम क्या बोल देते हैं बच्चा? जम्मू कश्मीर है, ऐसा बोल देते हैं इसको। क्या बोल देते हैं? जम्मू कश्मीर है, जबकि जम्मू अलग है। जम्मू वैली में बसा पूरा शहर जम्मू कहलाएगा इलाका, कश्मीर वैली में बसा हुआ शहर पूरा कश्मीर कहलाएगा। ये अलग अलग है बिल्कुल, लेकिन दोनों को मिला के हम क्या बोलते हैं? जम्मू कश्मीर बोल देते हैं। जम्मू कश्मीर एक अलग से मान लेते हैं पूरा। वैसे ही गिलगित अलग है, बल्तिस्तान अलग है, लेकिन बोल देते हैं क्या पूरा गिलगित बल्तिस्तान बोलते हैं, बस ऐसा आप समझ लेना, ठीक है। अब यहां पर आपको कुछ पॉइंट मैं आपको दे रहा हूं, बड़े काम के पॉइंट हैं वो देखो। ये हो जाता है यहां तक, यहां तक तो वही वाली बॉर्डर जो मैंने आपको बताया, यहां तक तो आपकी यही वाली बॉर्डर रहती है बच्चों। ये देखो कहाँ गया, ये यहां तक तो यही वाली बॉर्डर रहती है, ये वाली बॉर्डर। ये रेड क्लिप लाइन में कौन सी है? मैन बाउंड्री लाइन कहलाती है। क्या कहलाती है? मैन बाउंड्री लाइन कहलाती है, ठीक है। इसके बाद ध्यान रखना यहां से शुरू होती है, ये कहलाती है आपकी एल ओ सी। ये कहलाती क्या? एल ओ सी। इसे कहा जाता है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है वो यहां तक जाती है, ठीक है। और इसी क्षेत्र में आप देखेंगे तो यहाँ पर कारगिल मिलेगा, तो इसी में आप जानते हैं फिल्म बनी एल ओ सी कारगिल, वो यही है। ये पॉइंट माना जाता है बच्चों यहाँ पर, इसे बोलते हैं N J nine eight four two. तो ये एल ओ सी कहाँ तक जाती है? एल ओ सी जाती है इस जम्मू के ढालौन क्षेत्र से लेकर, ये पॉइंट होता है, इनके पॉइंट बनाए गए सेना के द्वारा N J nine eight four two, इस पॉइंट तक मिलेगा एल ओ सी। इसे कहा जाता है लाइन ऑफ कंट्रोल।
ठीक है। और इस लाइन ऑफ कंट्रोल को डिसाइड किया गया था शिमला समझौता 1972 में। जब आप जानते हो हमारे यहाँ पर, ठीक है, वहाँ के प्रेसिडेंट आए थे जुल्फिकार अली भुट्टो, तो जुल्फिकार अली भुट्टो और हमारे यहाँ की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा एक शिमला समझौता साइन किया गया था। इसी शिमला समझौता में ये एलओसी को डिसाइड किया गया था, ठीक है। तो ये लाइन ऑफ कंट्रोल जो है वो शिमला समझौते में बनी थी 1972 में, ठीक है। ये यहाँ तक मिलेगी। इसके बाद आपको पता है ये इधर का जो क्षेत्र था वो किसी को नहीं पता था। क्या था? इधर ऊपर का क्षेत्र किसी को नहीं पता था कि क्या कैसा होगा। यहाँ पर ग्लेशियर है बच्चों, यहाँ मिलेगा आपको क्या? सियाचिन ग्लेशियर मिलेगा। ये वाला जो पार्ट है ये मिलेगा सियाचिन ग्लेशियर, ये वाला सियाचिन ग्लेशियर है। जब अभी मैं हिमालय के बारे में पढ़ाऊंगा तब आपको समझ में आएगा सियाचिन ग्लेशियर है, ये पूरा सियाचिन ग्लेशियर कहलाता है। तो उन्नीस सौ चौरासी में क्या हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में ये व्यक्ति इस पर अटैक, इससे तरफ से भारत में घुसने का प्रयास कर रहा था। कौन? पाकिस्तान। तो फिर आप जानते हो इंडिया ने फिर यहाँ पर ऑपरेशन व्हाइट वॉश चलाया था। ऑपरेशन व्हाइट वॉश से फिर इनका युद्ध हुआ था आपस में और ये बुरी तरह पराजित हुए थे। कौन? पाकिस्तान के लोग। तब से भारत देश ने इस पर क्या किया, अपना अधिकार करके अपना यहाँ पर सेना टुकड़ी बिठा दिया। तो भारत की सेना अभी सियाचिन ग्लेशियर में तैनात रहती है। तो अब यहाँ ये जो पॉइंट है N J nine eight four two, ये आप जानते हैं काराकोरम तक देखने को मिलता है। ये आपकी अलग लाइन है, ये लाइन कहलाती है बच्चों, ये वाली लाइन कहलाती है, ठीक है, इसे बोलते हैं एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन, ये कहलाती है ए जी पी एल। इसे क्या बोलते हैं? इस N J nine eight four two से एक काराकोरम तक, क्या है यहाँ पर N J nine eight four two से लेके जो काराकोरम का क्षेत्र है, काराकोरम तक का जो क्षेत्र है, यहाँ पर एक लाइन है, इसे कहा जाता है A G P L line, actual ground position line. तो याद रखना ये एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन जो है वो दोनों सेना के बिल्कुल आमने सामने रहती है, सियाचिन ग्लेशियर में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। हाँ, ये थोड़ा सा ध्यान रखना। तो आपको इतना बस अभी माइंड में था कि भैया जो भारत पाकिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है, तो याद रखना आपको बोलते भैया रेड क्लिफ रेखा है। लेकिन रेड क्लिफ रेखा का तो पाकिस्तान ने सम्मान किया ही नहीं, पाकिस्तान ने तो सम्मान किया ही नहीं, इसलिए ये रेड क्लिफ रेखा जो है तीन भागों में बढ़ जाती है। कितना जाती है बच्चों यहाँ पर? ये तीन भागों में बढ़ जाती है। पहली होती है मेन बाउंड्री लाइन, इसको बोलते हैं एम बी एल, ठीक है। ये कहलाती है क्या? मेन बाउंड्री लाइन, गुजरात के सरक्रीक से लेकर यहाँ पर जम्मू कश्मीर के ढालोन तक जाती है वो, ठीक है ना। दूसरा आपका होता है L O C, line of control, ये आपका कहाँ से आता है? इससे ढालोन से लेकर इस line N J nine eight four two तक जाता है, ये कहलाता है आपका एल ओ सी। और इस एल ओ सी के इस point N J nine eight four two से लेकर जब आप ऊपर जाते हैं काराकोरम तक, तब कहलाता है ए जी पी एल। तो एक्चुअल में यहाँ पर पाकिस्तान के बीच में हमारी तीन बाउंड्री लाइन है।
पुराने में तुम क्या मान लेते, रेड क्लिफ है, लेकिन रेड क्लिफ नहीं है, तीन लाइनें होती M B L, L O C and A G P L, ठीक है, ये लाइनें होती हैं। ओके, अब इसको थोड़ा सा ध्यान रखना बच्चों, एग्जाम में यहां से पूछा जाता है कि ये जो क्षेत्र था ये भारत का है, ये क्षेत्र जो था वो भारत का है, ये वाला क्षेत्र, इसका नाम है शक्सगम वैली। इसका नाम क्या मिलेगा आपको, इस एरिया का नाम मिलेगा शक्सगम वैली, शक्सगम घाटी ये कहलाता है। तो याद रखना ये शक्सगम घाटी का जो क्षेत्र है वो इंडिया का है। क्या था वो, इंडिया का था बोलो, क्योंकि अभी तो नहीं है, इंडिया का था। लेकिन क्या हुआ था यहां पर, इस पर पाकिस्तान ने पहले अवैध कब्जा किया। तो आप क्या बोलेंगे यहां पर, जो शक्सगम वैली है, जो क्या है यहां पर शक्सगम घाटी है, ये क्या हुआ था, पहले इंडिया का था। इंडिया से क्या किया, पाकिस्तान ने कब्जा किया। और पाकिस्तान ने क्या किया, उन्नीस सौ बासठ में जब भारत और पाकिस्तान, भारत और इंडिया, भारत और चाइना का युद्ध हो रहा था, तो इसे लगा कि भाई ऐसा ना हो चाइना मुझे भी मारेगा, तो इसने पहले उसको क्या किया, गिफ्ट दे दिया कि देखो परेशान मत होना, मेरे तरफ मत आना, मैं आपको बहुत अच्छा क्षेत्र दे रहा हूँ, ये क्षेत्र तुम्हारे लिए बड़ा काम का आएगा। और रियल में बहुत काम का आया। वो काशगर से जो आपका सीपेक गुजरता वो यहीं से गुजरता, ध्यान रखना। उन्होंने बोला शक्सगम वैली को मैं आपको गिफ्ट दे देता हूँ। तो आप जानते हैं उन्नीस सौ तिरसठ में पाक सिनो वार होता है, मतलब पाक सिनो एग्रीमेंट होता है। सिनो मतलब होता है चाइना, पाक सिनो एग्रीमेंट होता है। इस पाक सिनो एग्रीमेंट के फलस्वरूप आप देखेंगे तो वो जो क्षेत्र है वो चाइना के पास आ जाता है। तो शक्सगम वैली किसके पास में है वर्तमान में, ये ये चाइना के कब्जे में है। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। पहले किसका था वो, भारत का क्षेत्र था। भारत के क्षेत्र से पहले वो पाकिस्तान के कब्जे में चला गया और इसके बाद फिर उसने उन्नीस सौ तिरसठ में पाक सिनो एग्रीमेंट के तहत चाइना को गिफ्ट कर दिया। तो वर्तमान में किसके क्षेत्र में आता है, ये शक्सगम वैली चाइना के क्षेत्र में आता है। चलो इतनी बात सबको समझ में आ गई। चलिए अब थोड़ा सा मैं आपका कमेंट ले लेता हूं, ठीक है। कमेंट लेने में क्या रहेगा आपका, कोई भी डाउट होगा तो मैं पूछते जाऊंगा। यहां तक सभी को क्लियर है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है? सर आप इग्नोर कर रहे हैं। <laughs> नहीं नहीं <laughs> अरे इग्नोर नहीं कर रहे हैं बच्चों, मैं जब पढ़ाता हूं तो मैं पूरा फुल फोकस होकर पढ़ाता हूं, ठीक है ना। क्योंकि आप देखिए मैं सारी चीज़ें पढ़ाता हूँ बगैर देखे पढ़ाता हूँ, मेरा जितने भी सारे सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ मैं बिना देखे पढ़ाता हूँ, ठीक है ना। हिस्ट्री हो, geography हो, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स हो, साइंस हो, आर्ट एंड कल्चर हो, सारे सब्जेक्ट मैं फ्री मतलब ऐसे पढ़ाता हूँ, ठीक है ना। तो मुझे थोड़ा सा कंसंट्रेट होना पड़ता है, अगर मैं बार बार इधर किधर करूँगा ना तो चीज़ें टूट जाती हैं बच्चों, है ना। हाँ, इसलिए मैं क्या करता हूँ, बीच में नहीं देखता हूँ कमेंट में, जब मेरा टॉपिक हो जाता है पूरे माइंडसेट के अनुसार फिर मैं आपके कमेंट देखता हूँ, ठीक है। सर आपसे ऑनलाइन पढ़ना है, कहाँ पर पढ़ें, कौन से ऐप में पढ़ें, ठीक है आपको बता दिया जाएगा। हाँ geography, ठीक है।
हाँ। आपके सर के ऐप में भी क्लास होगी अभी, चिंता मत करो, हाँ हो जाएगी। अब मैं इधर कमेंट देख लेता हूँ कि दो दो जगह चल रही हैं। एक मिनट, इधर क्या चल रहा है भैया? चीन का नाम, अरे चीन का नाम क्या है? हाँ, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है, सही है, सही है, बिल्कुल सही है। अब मुझे बताइए कोई दिक्कत है किसी को? सर पॉलिटी का और पार्ट कराएंगे क्या? हाँ, एक और पॉलिटी का एक और मैराथन आएगा बच्चों, नेहा शुक्ला, एक और पार्ट आएगा आपका, मैराथन आएगा उसका भी। उसमें क्या होगा, जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट हुए हैं, जितने भी संविधान में संशोधन हुए हैं, उन सभी संशोधन को मैं एक से लेके वर्तमान में जितने हुए पूरा पढ़ाऊंगा। इसके अलावा उसमें मैं क्या काम करूंगा, जो इंपॉर्टेंट पार्ट हमारे रह गए हैं कुछ आर्टिकल्स, उनको भी मैं आपको डेप्थ में कवर करा दूंगा, ठीक है, सब हो जाएगा, चिंता मत करो, ठीक है। थोड़ा जल्दी जल्दी फैक्ट पढ़ा दीजिए सर, साउथ इंडिया को भी प्लीज। हाँ सारा हो जाएगा, चिंता मत करो। अब ये समझाने वाला क्षेत्र था, आप तेजी से पढ़ा दूंगा, चिंता ना करो आप, ठीक है। ठीक है, यहां तक क्लियर है। चलो तो अब आप लोगों का कमेंट में बीच में लेते जाऊंगा, परेशान मत होइए आप, ठीक है। हाँ नहीं तो आप नाराज हो जाते हो कि कमेंट ले ले रहे हैं, ठीक है, कमेंट में लेते चलूंगा आपका, चिंता ना करें। चलिए तो बस ज़्यादा कुछ नहीं है, थोड़ा थोड़ा सा देखो, ये तो आप लोग तैयार कर लेना जो मैंने आपको बताया, जो जरूरी था मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ये आप थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना है, ये मैंने आपको बताया। इसके बाद नेपाल आएगा बच्चों, तो नेपाल में आपको क्या ध्यान रखना है, नेपाल में याद रखना सीधी सी बात है, सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की वो बाउंड्री शेयर करता है, और यहाँ पर कुछ विवादित क्षेत्र मिलेंगे आपको। जैसे आपने देखा काला पानी का क्षेत्र मिला, लिम्पियाथुरा का क्षेत्र मिला, लिपुलेख दर्रा का क्षेत्र मिला, तो ये तीन ऐसे एरिए हैं जिन पर विवाद होता है। उसकी वजह है बच्चों, उसको भी थोड़ा समझ लो आप हल्का सा, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे नेपाल में आपको कुछ यहाँ पर विवादित, देखो सबसे पहले पूछा जाएगा कितने स्टेट लगते हैं, तो सबको पता है ये आपका उत्तराखंड लगता है, इधर आपका यूपी लगता है, इधर आपका बिहार लगता है, इधर पश्चिम बंगाल लगता है, इधर आपका सिक्किम लगता है, ये तो आपको पता है, बन जाएगा ये तो, ठीक है ना। फिर आप बोलते हैं, थोड़ा स्पीड पढ़ाता हूँ आपको, ठीक है ना, आप रोलिंग आ गई ना, स्पीड बढ़ा देंगे। नेपाल जो रहेगा, नेपाल के साथ कौन कौन से इलाके को लेकर विवाद है, एक है लिम्पियाथुरा, लिम्पियाथुरा को लेकर विवाद है, काला पानी के क्षेत्र को लेकर विवाद है, और आप जानते हैं एक आता है आपका लिपुलेख दर्रे को लेकर विवाद है, ठीक है। अब विवाद को मैं डिटेल से नहीं पढ़ाऊंगा बच्चों, क्योंकि आप जानते हैं एक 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 राज, एक एक देश के साथ विवाद दो दो घंटे में पढ़ाना पड़ता है, बहुत लंबा रहता है। ये संधि हुई, वो संधि हुई, ये हुआ, वो हुआ, वो लंबा होता है, ठीक है। अभी आप इतना बस करें, ये क्षेत्रों के नाम याद रखना, लिम्पियाथुरा, काला पानी, लिपुलेख। और शायद मैंने इसको लगभग डेढ़ से दो घंटे में एक लेक्चर लिया हूँ ना, डेढ़ घंटे का लेक्चर इसमें यूट्यूब में अपना डला होगा, उसको देख लेना आप जरा। लिम्पियाथुरा, काला पानी, लिपुलेख वाले में मैंने समझाया हूँ डिटेल से, वो आप लोग कवर कर लेना, ठीक है।
इसके बाद आता है यहाँ पर म्यांमार। तो म्यांमार के साथ आप जानते हैं बाउंड्री शेयर करता है, तो इसकी बाउंड्री जो है वो निश्चित तौर पर देखा जाए इधर साइड से लगेगा, देखो ये पूरा जो इलाका है ये पूरा क्या है म्यांमार का, ये पूरा क्या बच्चों म्यांमार का है। पहले म्यांमार क्या था, भारत का हिस्सा था। क्या था यहाँ पर, म्यांमार जो था वो भारत का हिस्सा था, लेकिन 1937 में ये भारत देश से अलग हुआ था। कितना हुआ था, 1937 में भारत देश से अलग हुआ था। इसका प्रावधान 1935 के भारत शासन अधिनियम में प्रावधान दिया गया है कि इससे अलग होकर एक देश बनेगा, उसका नाम रहेगा आपका बर्मा। उसका नाम क्या था उस समय, बर्मा था। आज वर्तमान में उसका नाम क्या है, म्यांमार है। पहले राजधानी क्या हुआ करती थी उसकी, रंगून हुआ करती थी। वहीं पर रंगून पे आप जानते हो जो हमारे यहाँ पर जो आपके जाफर साहब रहे हैं, ठीक है ना, जानते हो ना बहादुर शाह जफर, हाँ, जो अठारह सौ सत्तावन क्रांति में उन्होंने आंदोलन का नेतृत्व किया हुआ था दिल्ली में, उनको वहीं पर दफनाए गए थे, वहीं पर मरे थे वो, ठीक है, वही रंगून वाला मामला है। हाँ, तो आप जानते हैं वर्तमान राजधानी उसकी नेपीताओ है, ठीक है। तो ये पूरा म्यांमार का इलाका है, ये क्या है पूरा इलाका देखेंगे तो ये म्यांमार का इलाका है, ठीक है, ठीक है। तो इतना बन जाएगा। अगर बाउंड्री पूछा जाएगा, बाउंड्री सबकी याद मत करना, सोलह किलोमीटर उसकी बाउंड्री है, ठीक है। और बेसिकली देखा जाए तो ये कितने स्टेट को छूता है, तो यहाँ से यहाँ तक पूरा गिन लो, अरुणाचल प्रदेश को भी छूता है, नागालैंड को भी छूता है, इसके बाद देखेंगे तो मणिपुर को भी छूता है, मिजोरम को भी छूता है। कितने स्टेट को छूता है, चार स्टेट को छूता है। क्लियर बात है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। फिर आप जानते हो म्यांमार के साथ कोई विवाद है क्या? विवाद ऐसा कोई बाउंड्री के साथ है नहीं है। अब चूंकि बाउंड्री होती है तो थोड़ा बहुत झड़ा पड़प तो चलती है, बाकी ऐसा कोई बॉर्डर को लेकर डिस्प्यूट्स नहीं है यहाँ पर, ठीक है। हाँ, भूटान के साथ बात करेंगे तो आपको पता होना चाहिए भूटान के साथ ही हमारा कोई विवाद नहीं है। हाँ, लेकिन आप जानते हो यहाँ पर आपको डोकलाम क्षेत्र देखने को मिलेगा। यहाँ पर ट्राई जंक्शन एरिया है जो चाइना, भारत और खासतौर पर भूटान के क्षेत्र में आता है। और इस क्षेत्र में कब्जा करने की कौन कोशिश करता है? चीन कब्जा करने की कोशिश करता है डोकलाम क्षेत्र। और भारत देश इसलिए इस पर विवाद करता है कि नहीं, अगर डोकलाम क्षेत्र पर इसका कब्जा हो गया तो हमारी जो चिकन नेक है इस पर क्या कर देगा, ये आक्रमण करके कब्जा कर लेगा। इसलिए भारत देश किसका सपोर्ट करता है? भूटान का सपोर्ट करता है कि भाई चिंता मत कर, मैं तेरे साथ हूं। क्योंकि 1948 में जब भारत देश आजाद होकर एक साल हुआ था तब भूटान के साथ उसने एग्रीमेंट किया था और कहा था भाई चिंता मत करो, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूं, अगर तुम्हारे साथ कभी कोई समस्या जाए मुझे पुकार लेना, तुरंत दौड़ लहराऊंगा। तो आप जानते हैं इसी क्षेत्र के लिए 1948 की एक धारा है, धारा दो, उस धारा दो में प्रावधान किया गया है कि भूटान किसी भी दूसरे देश के साथ समझौता करेगा उसके लिए पहले वो भारत देश से विचार विमर्श करेगा। इसलिए आप जानते हैं डोकलाम क्षेत्र पर जब भी कोई प्रॉब्लम आती है चाइना के द्वारा, भारत देश सामने आ जाता है कि भाई मेरा छोटा भाई है। तो आप इतना बस ध्यान रखना, डोकलाम प्लेटू जो है बच्चों वो भूटान और इंडिया और चाइना का ट्राई जंक्शन एरिया है, तीनों के बीच में आता है। एक्चुअल कब्जा उसमें किसका है? भूटान का है, लेकिन जमा कौन कब्जा करता है वहां पर? चाइना करता है। भारत उसका क्या करता? विरोध करता है। ज्यादा कुछ इसमें पढ़ना नहीं है। अफगानिस्तान की बात करो, अफगानिस्तान 106 किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है, सबसे कम बाउंड्री शेयर करता है। और आप जानते हैं थोड़ा सा ये रीजन होता है, थोड़ा सा क्या होता है यहाँ रीजन होता है, ये बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है। चलो बस ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है, ये आपको पता होना चाहिए। चलो अब आ जाओ सीधे इंडिया की टोपोग्राफी में। कहाँ पर आ जाओ? अब आ जाते हैं इंडिया की टोपोग्राफी में। चलो ठीक है, तो हम पढ़ेंगे यहाँ पर इंडिया की जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे, अर्थात यहाँ पर इंडिया का हम पढ़ेंगे टोपोग्राफी की क्या क्या है, जरा समझना। जब आप इसे देखोगे कि भैया भारत में आप घूमना, भारत में घूमने चले जाओ, आप घूमने जाते समय आप देखोगे कि यार कहीं पर पर्वत है, कहीं पर पठार है, कहीं पर मैदान है, आप ऐसा देखोगे ना, तो पर्वत पठार मैदान होते हैं, कुछ पहाड़ियां होती, हिल्स होती हैं जो पर्वतों से थोड़ा नीचे रहती हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं कि भारत की अगर हम पूरी जियोमॉर्फोलॉजी देखते हैं तो इसके अंतर्गत आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। तो आप देखेंगे यहाँ पर केवल ऊंचाई के आधार पर, उनकी स्थलाकृति की बनावट के आधार पर, तो आपको यहाँ पर माउंटेन देखने को मिलते हैं, यहाँ पर आपको पर्वत देखने को मिलते हैं, ठीक है। फिर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको हिल्स मिलेंगी, अर्थात पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर पठार देखने को मिलता है, अर्थात प्लेटू देखने को मिलता है, और फिर आपको लास्ट में मैदान देखने को मिलता है, ठीक है। तो कई बार यहाँ पर इनका पूछ लेते हैं कि भारत देश की जियोमॉर्फोलॉजी में या टोपोग्राफी में सबसे बड़ा हिस्सा किसका है, सबसे ज्यादा क्या है, मैदान है या पठार है या फिर माउंटेन या हिल्स हैं। तो ये वाले थोड़े से आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है बच्चों, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए, यहाँ पर देखेंगे टोटल मिला के पर्वत है, तो पर्वत आप देखेंगे तो 10% हिस्से तक आपको देखने को मिलता है। क्या मिलता है? और इसमें सबसे महत्वपूर्ण रोल किसका होता है बच्चों? हिमालय का होता है। क्या होता है यहाँ पर? हिमालय का रोल होता है, जो यहाँ पर आपको चाइना में भी देखने को मिलेगा, भूटान में भी देखने को मिलेगा, इधर आप देखेंगे तो म्यांमार में भी देखने को मिलेगा। इसका काफी ज्यादा विस्तार है, लगभग 5 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। पूरा हिमालय जो है पूरा देखा जाए तो 5 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। लेकिन भारत का जो हिस्सा है उसमें हम बोलते हैं कि भैया बाकी के पर्वतों को मिला लें तो 10% का हिस्सा वो इसके अंतर्गत आ जाता है। पहाड़ी देखेंगे यहाँ पर तो आपको यहाँ पर छोटी-छोटी बहुत सारी पहाड़ियां देखने को मिलेंगी। इसी के साउथ में भी आपको पहाड़ियां देखने को मिलेंगी। यहाँ भी बहुत सारी पहाड़ियां मिलती हैं। पालनी घाटी मिलती है, सेवराई की पहाड़ी मिलती है, जावना की पहाड़ी मिलती है, अगस्त मलाई मिलती है। इसके अलावा आप देखेंगे हरिश्चंद्र की पहाड़ी मिलती है, यहाँ पर ग्वालन की पहाड़ी मिलती है। तो बहुत सारी पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, जो पर्वतों का रूप ना होकर उनसे नीचे होती है, उन्हें हम पहाड़ी कहते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर पहाड़ियों को भी यहाँ पर शामिल करते हैं तो ये लगभग हो जाती है आपकी कितनी, 8% इसे शामिल कर लेते हैं। हालांकि इसमें ज़्यादा होती हैं, इसको 18% लिखना, कितना लिखना है यहाँ पर, 18% ही होती हैं, ठीक है। इसके बाद आप जानते हैं पठार जो होता है वो 28% होता है।
ठीक है, कितना होता है यहाँ पर? 28 परसेंट होता है। और आप मैदान देखेंगे तो मोटा मोटा यहाँ पर 43 परसेंट मान लिया जाता है। पॉइंट पॉइंट में रहेंगे वो, उसमें परेशान मत होना, पॉइंट पॉइंट होकर सौ पहुँच जाएगा, चिंता मत करना आप, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे टोटल 100 परसेंट टोपोग्राफी का अगर हिस्सा आप देखेंगे तो ये रीजन आपका आता है। सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है बच्चों? मैदान पाया जाता है। उसके बाद क्या होता है आपका, ये पठार होते हैं इंडिविजुअली, फिर पहाड़ियां और फिर पर्वत, ठीक है। हाँ, तो कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अब पॉइंट पॉइंट का फर्क होगा वो आप लोग देख लेना, ठीक है। चलो, तो अब आप यहाँ पर पढ़ेंगे कि पहले हम पर्वत को देख लेते हैं, फिर पहाड़ियों को देखते हैं, फिर पठार को देखते हैं, फिर मैदान को देखते हैं। इस तरीके से हमारा जियोमॉर्फोलॉजी है वो कवर हो जाती है, ठीक है। सबसे पहले शुरू करेंगे माउंटेन से, अर्थात यहाँ पर बात करेंगे पर्वत से, ठीक है। तो पर्वत में किसको शामिल करते हैं बच्चों हम यहाँ पर? उत्तर की विशाल पर्वतमाला, क्या बोलते हैं इसको हम? उत्तर की विशाल पर्वतमाला हम यहाँ पर कवर करते हैं। इसमें किसको पढ़ते हैं? इसमें हिमालय को पढ़ा जाता है। क्या पढ़ते बच्चों इसमें? हिमालय को पढ़ा जाता है। अब चलो, अब मैं आपको बता दूं, हिमालय को आप पढ़ोगे तो कम से कम दस बारह घंटे का है हिमालय पूरा, मैंने पढ़ाया उसमें हो लगभग बारह घंटे का। जो बच्चों ने पढ़ा होगा, एक दो पार्ट आपने अभी चल रही थी क्लास अपनी, दो पार्ट आपने पढ़े होंगे ना, तो दो पार्ट में तो हमने उत्पत्ति पढ़े भैया उसकी, एक में तो कोवर का सिद्धांत पढ़े हैं और दूसरे में क्या पढ़े हम लोगों ने, प्लेट टेक्टोनिक के बेसिस पर हिमालय की उत्पत्ति पढ़े हैं ना, तो वो तो काफी लंबा है। तो अभी आपको इतना सब कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब मैं आपको इसमें कुछ और चीज बताता हूं, एडवांस चीज बताता हूं जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। हिमालय को पढ़ाने से पहले, हिमालय को पढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूं। अब क्यों बता रहा हूं? नॉलेज के लिए नहीं बता रहा हूं, पेपर के लिए बता रहा हूं। पेपर में यहां से क्वेश्चन बनता है। ये देखो बच्चों, आप मुझे बताओ ये पर्वत है कि नहीं है? है ना पर्वत। तो पर्वत कैसे बनते हैं? हमारी पृथ्वी पर हलचल की वजह से बनते हैं। हलचल की वजह से बनते हैं मतलब कोई जियोसिंक्लाइन होता है जहां पर बहुत सारी नदियों के द्वारा मिट्टी मलबा लाकर समुद्र में फेंक दिया जाता है, ला दिया जाता है। वहां पर क्या होता है, प्रेशर पड़ता है, दाब पड़ता है। ये कोबर के अनुसार बता रहा हूं मैं, कोबर अलग बोलता है, हैरी हैस अलग बोलता है, मॉर्गन अलग बोलता है, वो अलग है, वो सब हम डिटेल्स पढ़ेंगे, यहाँ नहीं पढ़ते भैया उसको ना, बहुत लंबा हो जाएगा नहीं तो। तो आप यहाँ पर देखेंगे, आप इतना बस समझ लो भैया, आप इतना बस शॉर्ट में समझ लो कि जहां आज माउंटेन दिख रहे हैं, आज जहां जहां पर माउंटेन दिख रहे हैं वहां पर पहले जियो सिंक्लाइन रही होगी, अर्थात वहां पर भूसन्नति रही होगी। अब आप बोलोगे सर भूसन्नति पढ़ा दो यार। देखो भूसन्नति आप इतना बस समझो, आप शॉर्ट में समझो, क्योंकि यही पढ़ाऊंगा तो यही टाइम मिल जाएगा, दो ढाई घंटे चल जाएंगे इसमें, ठीक है। हिमालय की उत्पत्ति में सिर्फ आप ये समझो कि मान लो एक हिस्सा ये है, ऊंचा हिस्सा ये है, और एक ऊंचा हिस्सा इधर साइड है, अब आप जानते हैं बारिश होती है, बारिश होती है तो इधर से पानी बहता बहता जाता है नदियों के माध्यम से इधर साइड आने लगता है। यहाँ से नदियाँ बहती हैं, इधर साइड आती हैं, अपने साथ जो काट पीट कर मलबा लेकर आती हैं वो यहाँ पर जमा कर देती हैं। इधर साइड से भी नदियाँ आती हैं, वो क्या करती हैं, अपने साथ में मिट्टी मलबा लेकर आती हैं और इसमें जमा करते जाती हैं। अब मुझे बताओ, ये हर साल क्या हो रहा, बाढ़ आ रही है, हर साल यहाँ पर मिट्टी जमा होगी कि नहीं होगी बच्चों? जब यहाँ पर मिट्टी जमा होगी तो क्या हो जाएगा, इसके बीच में जो गड्ढा है, इसके बीच में जो एक गड्ढा है, एक गड्ढे में क्या होते जाएगा बच्चों, एक गड्ढे में यहाँ पर मलबा भरते जाएगा, मलबा भरते जाएगा, मलबा भरते जाएगा, ये मलबा भरेगा। एक समय के बाद क्या होगा, इस पर और दबाव पड़ रहा है, और दबाव पड़ रहा है, तो दबाव पड़ने की वजह से क्या होता है, ये वाला हिस्सा इधर की तरफ दबाव डालने लगता है, ये वाला हिस्सा इधर की तरफ दबाव डालने लगता है। कैसे, आप खुद सोच के देखो। अगर मान लो आपके पास एक पेज ले लें हम, ये देख लो, ठीक है, मान लो अगर हम एक पेज ले लें ऐसा करके, ठीक है, अब ये तो फ्लैट है अभी मान लीजिए, अब बीच में क्या करता हूँ, कुछ सामान को रखता हूँ मैं, ठीक है। अगर मान लो मैंने क्या किया, यहाँ पर मोबाइल को रख दिया, ये देखो यहाँ क्या किया मैंने, यहाँ पर मोबाइल को रख दिया, ये मोबाइल हो गई, ये देखो मोबाइल। अब इसका क्या होगा, एक और मोबाइल में रखूंगा तो देखना ये दबते जाएगा, ये दबते जाएगा, दबते जाएगा। तो देखो इस दौरान मेरे दोनों हाथ क्या आ रहे हैं, देखो पास में आते रहे, देखो दबते जाएगा ये, यहाँ पर और मलबा इकट्ठा होगा तो ये और नीचे जाएगा। उस दौरान देखो मेरा हाथ क्या आ रहा है, एक दूसरे के पास में आ रहे हैं। इसका मतलब बीच वाले भाग को क्या कर रहा हूँ मैं, आजू बाजू से दबा रहा हूँ। बस यहीं से एक फोर्स जनरेट हो जाता है, कोवर भाई साहब यही बोलते हैं। तो ये क्या होगा, यहाँ से एक फोर्स जनरेट हो जाएगा और इनके बीच में जो मलबा जमा हुआ है उस पर पड़ेगा फोल्ड इस तरीके से, ये बन जाएगा यहाँ पर फोल्डिंग माउंटेन। क्या बन जाएगा, यहाँ बन जाएगा फोल्डिंग माउंटेन। तो यहाँ पर कोवर साहब यही बोलते हैं कि आज जहां पर तुम्हें पर्वत दिखाई दे रहे हैं बच्चों, वहां पर पहले भूसन्नति रही होगी, इसी को बोलते हैं बच्चों भूसन्नति, ठीक है। मतलब गह, कम गहरा मतलब उथला, लंबा और कम चौड़े सागर को हम क्या बोलते हैं, जियोसिंक्लाइन कहते हैं या भूसन्नति कहते हैं। तो भूसन्नति कुछ नहीं है, एक कम चौड़ा और एक लंबा सागर है जहां पर दोनों तरफ से नदियां आकर अपना मलबा जमा कर रही, इकट्ठा कर रही हैं। धीरे धीरे क्या होता है, इसमें मलबा जमा होते जाता है, जमा होते जाता है, प्रेशर की वजह से अवतलन होते जाता है और ये दोनों साइड के भाग दबने लगते हैं और बीच वाला भाग फोल्डिंग होने लग के माउंट बन जाता है। बस इतना ही, कुछ नहीं है, ठीक है। हाँ, बाद में एक्सप्लेन करेंगे जब हम इसको कभी पढ़ेंगे तब, अभी फिलहाल नहीं कुछ। तो यहाँ पर याद रखना जो मैं आपको बता रहा हूं, इस पूरी पृथ्वी में चार बार हलचल होती है। कितने बार होती है बच्चों? चार बार हलचल होती है, यही वाली हलचल होती है चार बार। इसका मतलब हमारे पूरी पृथ्वी पर पर्वतों का जो निर्माण हुआ है वो चार क्रम में हुआ है, चार स्टेप में हुआ है।
पहला स्टेप होता है प्री कैम्ब्रियन, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं सब। पहला जो हलचल होती है बच्चों वो होती है प्री कैम्ब्रियन काल में, जो आज से लगभग संतावन करोड़ साल पहले घटित हुआ था। और प्री कैम्ब्रियन काल में आप जानते हो किसका निर्माण हुआ था, तो आपको पता होना चाहिए अरावली भैया का निर्माण हुआ था। ध्यान रखना ये सबसे पुराना है, दुनिया का सबसे पुराना पर्वत है ये अरावली, दुनिया का सबसे पुराना है अरावली। तो पहली जब हलचल हुई थी पूरी दुनिया में तो भारत के इस हिस्से में भी हलचल हुई थी। और आप जानते हो उस समय हिमालय नहीं बना था, ये हिमालय उस समय नहीं बना था। भारत देश कहाँ था, ये देखो जरा, भारत देश कहाँ था, आप इसको समझना। ये देखो भारत देश कहाँ था, ये वर्तमान में आपको जो दिख रहा है भारत देश, ये दिख रहा है आपको, ये भारत देश यहाँ नहीं था पहले। आप जानते हो भारत देश देखो ये था, इस पूरे प्लेट के साथ जुड़ा हुआ था, एक गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। किसका हिस्सा था बच्चों? गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। अब बोलेंगे सर गोंडवाना लैंड क्या है? अरे इतना भी नहीं पढ़े हो तो पेपर देने का कोई मतलब नहीं है आपका, फिर आपके लिए पूरा फाउंडेशन कोर्स ही ठीक रहेगा। अभी मैं केवल उन उद्देश्य से पढ़ा रहा हूं जिनका अभी यूपीपीसीएस का एग्जाम है, यूपीएससी का एग्जाम है, उनमें जो चीजें आएंगी, mppcs का एग्जाम है, आरएएस का जो भी लेटेस्ट एग्जाम आएगा, उनके लिए ही। आप मत सोचना कि सर हमें तो गोंडवाना लैंड भी नहीं पता है, तो फिर आपके लिए वो काम आएगा जो फाउंडेशन होता है, एक एक चीज पढ़ाए थे पूरे क्रम से, वो काम का आपका, ठीक है ना। तो भारत क्या था बताओ बच्चों, गोंडवाना लैंड का हिस्सा हुआ करता था, ठीक है, एक गोंडवाना लैंड का हिस्सा हुआ करता था। और एक गोंडवाना लैंड से कब अलग हुआ, तो याद रखना एक युग आता है उसका नाम है ट्रियासिक काल। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि ट्रियासिक काल में ही क्या हुआ था, हमारा जो भारत का हिस्सा है वो गोंडवाना से अलग हुआ था। और इसका टाइम माना जाता है आपका लगभग सत्रह करोड़ साल पहले का समय ही। ये कितना है, सत्रह करोड़ वर्ष पहले की बात है बच्चों, आज से सत्रह करोड़ साल पहले की बात है, जब भारत देश क्या था, इस हिस्सा हुआ करता था गोंडवाना का, और ये इससे अलग हुआ था। जब ये अलग हुआ तो क्या होने लगा, ये ऊपर पहले क्या हुआ था, ये उत्तर पूर्व की तरह मूव कर रहा था, उत्तर पूर्व की तरह मूव करते करते फिर वो इस प्लेट से टकराता है, ये यूरेशियल प्लेट होती है, इससे टकराता है, और बीच में आप जानते हो जो टेथिस सागर का मलबा है, वही मलबा मैंने बताया ऐसा फोल्ड होके एक माउंटेन बन जाता है। तो जरा समझना, जब हमारा ये वाला हिस्सा था, सुनना, ये वाला हिस्सा था, जब ये ऊपर भी नहीं पहुंच पाया था तब से ही यहां पर अरावली पर्वत था। ध्यान रखना, यहां पर ये जुड़ा था तब भी अरावली पर्वत था, यहां पर था तब भी अरावली पर्वत था। मतलब आप समझो, जब ये गोंडवाना लैंड में ही था, जब ये गोंडवाना लैंड में जुड़ा हुआ था, तब से अरावली पर्वत का निर्माण हुआ है। बहुत पुराना है, बहुत पुराना। मतलब दुनिया में जब पहली हलचल हुई थी, सोचो कितने गर्व की बात है कि भारत देश में वो पर्वत है जहां पर शुरुआत भारत में पूरी दुनिया में होती है।
तो अरावली पर्वत बेटा सबसे पुराना है। और कब बना था ये? ये बना था प्री कैम्ब्रियन युग में बना था। कब बना था ये? ये प्री कैम्ब्रियन युग में बना हुआ था। तो सबसे पुराना पर्वत कौन सा आएगा? ए वाला आएगा, ठीक है। और ये क्या था? ये भी बलित पर्वत था। यहाँ पर भी क्या थी? एक नदी बहती थी, नदी थी, एक सागर जैसा था, चौड़ा भाग था। यहाँ पर भी क्या हो रहा, इधर से भी आ रही थी नदी, इधर से भी आ रही थी नदी। तो इस क्षेत्र में मलबा जमा हुआ था। ये दोनों तरफ से क्या हुआ, दबाव पड़ा और यहाँ से क्या बना, एक पर्वत का निर्माण हुआ। बहुत पुराना था। अब बताओ संतावन करोड़ साल पहला कोई पुराना पर्वत होगा, आज स्थिति क्या होगी उसकी? इतना अपरदन हो गया है, इतना अपक्षय हो गया है, इतना एरोजन हो गया है, इतना वेदरिंग हो चुकी है, तो आप जानते घिस घिस कर, घिस घिस कर, घिस घिस कर बेचारा छोटा सा बचा हुआ है। तो आज वर्तमान में क्या है, ये रेजिडुअल माउंटेन के रूप में है। तो आप जानते हैं प्राचीन बलित पर्वत जो है ये दो भाग में है। इसे अगर बोलेंगे वर्तमान में क्या बचा भैया, तो बोले सर ये तो अवशिष्ट बचा हुआ है, ये तो बस खत्म जैसा है अभी, ठीक है ना। तो आप जानते हैं यहाँ का जो सबसे ऊंचा शिखर है गुरु शिखर, वही 1700 मीटर है, 1722 मतलब 1722 मीटर है। कितना छोटा बचा बताइए, जबकि बहुत ऊंचा था पहले। तो अवशिष्ट पर्वत के रूप में ये बचा हुआ है। तो वर्तमान अगर आपसे पूछा जाए कि प्रेजेंट रूप में अरावली क्या है, तो अवशिष्ट पर्वत है, जिसे बोलते हैं रेजिडुअल माउंटेन भी बोलते हैं इसको इंग्लिश में, ठीक है। अगर बोलेंगे उत्पत्ति के आधार पर क्या है भैया, तो आप बोलेंगे उत्पत्ति के आधार पर ये बलित पर्वत है, लेकिन बहुत पुराना है, इसलिए इसे बोलते हैं प्राचीन बलित पर्वत। तो एग्जाम में दोनों तरीके से क्वेश्चन आता है। एग्जाम में क्या होता है, यहां पर से दोनों तरीके से क्वेश्चन आता है। क्या पूछता है यहां पर कि भैया जो अरावली है वो कौन सा पर्वत है, तो याद रखना उत्पत्ति के आधार पर ये क्या है, प्राचीन बलित पर्वत है। ऐसा बलित पर्वत जिसका निर्माण क्या होता है, कैम्ब्रियन युग के पहले होता है, उसे बोलते हैं प्राचीन बलित पर्वत, और जिसका बाद में होता है उसे बोलते हैं क्या, नया बलित पर्वत या नवीन बलित पर्वत, ठीक है ना। तो हिमालय अभी नया बना तो क्या बोलेंगे उसको, नवीन बलित पर्वत है, बहुत पुराना तो क्या बोलेंगे, प्राचीन बलित पर्वत, ठीक है। ये हो गया आपका क्या, हिमालय, क्या आपको सॉरी अरावली बना। तो प्री कैम्ब्रियन में कौन बनता है, अरावली बनता है। ये भारत देश की निशानी है, देखो सबसे शुरुआत माउंटेन भारत में बना, देखो, ठीक है। उसकी तरीके से आप देखेंगे पहली हलचल होगी आपकी प्री कैम्ब्रियन में हो गई, दूसरी यहां पर जो हलचल होगी, ठीक है ना, वो होगी यहां पर कैम्ब्रियन हलचल होगी, ठीक है। इस कैम्ब्रियन काल की जो हलचल होती है इसे ध्यान रखना कैलिडोनियन हलचल भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको, कैलिडोनियन हलचल भी कहते हैं, क्योंकि इस हलचल में जो पर्वत का निर्माण हुआ था उसका नाम था कैलिडोनिया, और ये कहां मिलेगा, आयरलैंड में मिलेगा। जाते ना यूरोप वाले भाग में जाओ, आयरलैंड ब्रिटेन वाले भाग में मिलेगा। तो उसके नाम पर इसका नाम क्या रखा गया है, कैलिडोनियन हलचल। उसके भी प्रमाण हमारे भारत में मिले हैं। आपको पता उस दौरान क्या बना था, भारत का बना था ये ईस्टर्न घाट। भारत देश में जो पूर्वी घाट देखने को मिलेगा बच्चों, ये भी बहुत पुराना है। तो पहले नंबर में ये बनता है भारत में, दूसरे नंबर में ये बनता है।
ठीक है, हाँ, तो उस समय इस हलचल में ये हमारा पूर्वी घाट बन जाता है। तीसरी हलचल होती है, तीसरी हलचल को बोलते हैं हर्सियन हलचल, हर्सिनियन हलचल, ठीक है। ये कब होती है? पर्मियन काल में होती है। आप लोग जो पढ़ते हो ना ओडोविनियन काल, पर्मियन काल, कार्बोनिफेरस काल, आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा कोई दिक्कत नहीं। हर्सिनियन काल जो होता है, इस दौरान आप देखेंगे तो हमारे यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर विंध्य श्रेणी बनती है, सतपुड़ा श्रेणी बनती है, ग्वालन श्रेणी बनती है, ये सीरीज देखने को मिलती है। और जब यहाँ पर प्रेशर क्रिएट होता है, जब यहाँ पर प्रेशर क्रिएट होता है, तब यहाँ से दरारी उद्भेदन होता है और लावा निकलता है। यहाँ से फिर लावा निकलने लगता है पूरा, और फिर ये आप जानते हैं प्लेटू में पूरा लावा आकर फैलने लगता है। तब यहीं से होता है दक्कन ट्रेप का निर्माण। तो ये तीसरे स्टेप किए होते हैं इसमें। फिर उसी दौरान आप जानते हैं भारत का हिस्सा इससे अलग हो रहा था, तो ये वाले हिस्से में ऑलरेडी क्या हो चुका था, यहाँ पर एक माउंटेन का निर्माण हो चुका था। इसे हम बोल रहे थे क्या, इसे बोलते हैं हम पश्चिमी घाट। तो पश्चिमी घाट को विद्वान पर्वत नहीं मानते हैं, बोले क्या मानते हैं, तो इसे मानते हैं कगार। क्या मानते हैं इसे? कगार मानते हैं। क्यों बच्चों, ये बना कैसे? क्योंकि देखो ये वाला हिस्सा था ना, ये ऊंचा था। जो प्लेटू होता है ना, पठार होता है ना, वो अन्य इलाकों की तुलना में क्या होता है, ऊंचा होता है, ठीक है। अब ये वाला भाग जो था ना, वो इसमें पहले जुड़ा हुआ था। ये वाला जो भाग था बच्चों, ये समझना इसको, ये देखो, ठीक है, ये देखो, आप जानते हो भारत का ये वाला जो हिस्सा था वो यहाँ पर अफ्रीका से जुड़ा हुआ था, जानते हो ये वाला हिस्सा क्या था, अफ्रीका से जुड़ा हुआ था। अब मुझे बताओ, ये वाला हिस्सा है, ये हमारा प्लेटू है, ये अफ्रीका का हिस्सा है, ये मैदान था। ये वाला हिस्सा प्लेटू हमारा ऐसा ऊंचा था और ये आपस में जुड़े हुए थे, समझ, जुड़े हुए थे। अब जैसी क्या हुआ, हिस्सा ये अलग हुआ, जैसी अलग हुआ तो ये वाले यहाँ के जो लोग हैं वो इधर के लोगों को देखेंगे, यहाँ पर जो बीच में यहाँ पर रहने वाले लोग हैं अभी वर्तमान में, वो ऐसा लगेगा या भाई तुम तो किनारे नीचे रह रहे हो आप, जबकि एक्चुअल में ये पर्वत नहीं बना है, वो ऐसा करके अलग हुआ है, तो बीच में गड्ढा बन गया है। उसी गड्ढे में आप जानते हो यहाँ पर जो लोग रहते हैं ना, पश्चिमी घाट के इधर साइड लोग रहते हैं, तो उन्हें लगता है कि ये माउंटेन है, और जो इधर के लोग ऐसा देखते हैं तो ऐसा लगता है उनको क्या भाई ये कगार है। तो कुछ विद्वान इसे क्या मानते हैं, कगार मानते हैं, और कुछ विद्वान इसे पर्वत मानते हैं, मतलब माउंटेन मानते हैं। तो विवाद है, अभी इसमें सब बात नहीं करेंगे हम, बहसबाजी नहीं करेंगे इसमें क्या मानते हैं क्या नहीं मानते हैं, बस इतना सा थोड़ा ध्यान रखना। अभी मैं मैं टॉपिक समझा रहा हूँ, इसे टाइम लग रहा है, उसके बाद जल्दी जल्दी पढ़ा दूंगा, चिंता मत करो, ठीक है। तो हर्सिनियन काल में हुआ है ये सतपुड़ा विंध्याचल कब हुए हैं, हर्सियन काल में हुए हैं। तो आप जानते हैं यहाँ पर देखेंगे ये इनका सबका क्रम है, ए बनता है, इसके बाद ए बनता है, ठीक है। तो ये आपका आएगा क्या, ये तीसरा, ये चौथा, ठीक है।
फिर आप जानते हैं यहाँ पर पांचवें काल में आता है यहाँ पर अल्पाइन, ये कहलाती है आपकी अल्पाइन हलचल। इसी अल्पाइन हलचल में अब हिमालय का निर्माण शुरू होता है। ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया गया है कई बार कि हमारी पृथ्वी पर किस हलचल की वजह से हिमालय का निर्माण हुआ है, तो याद रखना ये चौथे नंबर की हलचल है, इसे कहलाते हैं अल्पाइन हलचल। तो ये हमारी पृथ्वी पर चार हलचलें हुई हैं और चारों में अलग अलग पर्वतों का निर्माण हुआ। दुनिया के जितने भी पर्वत बने हैं वो इन्हीं हलचल से बने हैं, ठीक है। अब ये हलचल कैसे होती है, क्या अंदर घटित होता है, क्या प्लेट मूवमेंट करती है, वो सब यहाँ नहीं पढ़ना भैया, ठीक है, लंबा हो जाएगा। इतनी बात है। मोटा मोटा एग्जाम में आपके क्वेश्चन आएगा कि हमारी पृथ्वी पर कितनी हलचल हुई है, उन हलचलों का क्रम बताइए। तो पहले प्री कैम्ब्रियन बोलेंगे, फिर कैम्ब्रियन बोलेंगे, फिर हर्सिनियन बोलेंगे, फिर आपका अल्पाइन। कैम्ब्रियन को कैलेडोनियन भी कहते हैं, ठीक है। ये सब लिखा लिखा मिल जाएगा, याद कर लेना आप। चलो, इसलिए इतना लेवल में पढ़ा रहा हूँ आपको क्योंकि एग्जाम अच्छे से कवर होगा तब, टाइम पास नहीं करता हूँ मैं, ध्यान रखना। टाइम पास करता हूँ तो वैसे ही पढ़ा देता, नदी पठार मैदान ही तो पढ़ाते हैं। indian geography में क्या पढ़ते हो आप लोग, यही पढ़ते हो ना, नदी पढ़ लिए, पठार पढ़ लिए, झील पढ़ लिए, दर्रे पढ़ लिए, मिट्टी पढ़ लिए, आ, बस हो गया काम। ऐसा तो नहीं पढ़ते कोई, ठीक है। चलो, तो अब यहाँ पर हम देख लेते हैं हिमालय का निर्माण, ठीक है। अब यहाँ पर हिमालय से क्या क्या कवर करना है, मैं बिल्कुल हिमालय बिल्कुल शॉर्ट में पढ़ाऊंगा, ये मान के चलो कि इसको दस परसेंट ही कवर करा रहा हूं आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। हिमालय एग्जाम में सबसे पहले क्वेश्चन आएगा भैया आपसे, हिमालय का निर्माण कौन सी हलचल में हुआ, तो पहला अच्छे से याद कर लेना, ये अल्पाइन हलचल है। ये क्या है, अल्पाइन हलचल है। अल्पाइन हलचल कौन से क्रम की है, चौथे नंबर की है। किस युग में इसका निर्माण होता है, तो याद रखना इसका निर्माण तृतीय युग में होता है, इसे बोलते हैं टर्सरी युग बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, टर्सरी युग बोलते हैं। तृतीय युग में इसका निर्माण होता है। तृतीय युग के अंतर्गत अलग अलग काल मिलेंगे आपको। यहाँ पर आपको मुख्य पर्वत देखने को मिलेगा, यहाँ पर ग्रेट हिमालय तो बनता है वो इओसीन काल में। फिर ध्यान रखना बनता है मायोसीन काल में बनता है एक और पर्वत। एक काल जरूर याद करना। अब बोले सर ये काल क्या होता है, टाइम है यार, जब ये पर्वत का निर्माण हुआ तो उस समय टाइम चल रहा था, उस टाइम को बोलते हैं, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। ये हो गया आपका मायोसीन और हो गया क्या आपका प्लायोसीन। तो ये तीन काल जरूर याद रखना। हिमालय के इओसीन काल में कौन सा बनता है, ग्रेट हिमालय बनता है। क्या बनता है ये, बृहद हिमालय बनता है। क्या हो गया इसको बोर्ड को, हिमालय। मायोसीन में क्या बनता है, मध्य हिमालय बनता है। क्या बनता है, मायोसीन में मध्य हिमालय बनता है। और प्लायोसीन में क्या बनता है, शिवालिक श्रेणी बनती है। कई बार एग्जाम में सीधा पूछ लेगा बेटा ये, ठीक है। तो एक्चुअल में देखा जाए हिमालय की ये तीन भाग होते हैं, मुख्यतः तीन भाग माने जाते हैं। कैसे माने जाते हैं, देखो यहां पर, यहां पर देखोगे नंगा पर्वत है, यहां क्या है, ये नंगा पर्वत है।
चलो, इस नंगा पर्वत से लेकर, इस नंगा पर्वत से लेकर आप इधर जाएंगे पूरा, इधर पूरा जाएंगे तो इधर साइड मिलेगा आपको नामचा बरवा। तो नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक आप जाएंगे तो यहां पर मिलेगा हिमालय का मुख्य हिमालय भाग, ये कहलाता है ग्रेट हिमालय। ये कहलाएगा क्या आपका? ग्रेट हिमालय, जीएम, ठीक है। ये वाला बोला हूं मैंने, एक नंबर यहां दे रहा हूं तो यहां एक लिख दूंगा, समझ आना मैं इसी की बात कर रहा हूं। ये क्या है? ग्रेट हिमालय, ओके। फिर आपको पता होना चाहिए इसके बाद जो दूसरा हिमालय आता है वो कहलाता मध्य हिमालय। ये क्या कहलाएगा आपका? ये मध्य हिमालय कहलाएगा। ये हो गया आपका क्या? मिडिल हिमालय, नंबर दो, ये नंबर दो। फिर इसके बाद आप जानते होती है शिवालिक श्रेणी। ये शिवालिक श्रेणी इधर जाके क्या हो जाती है? मिल जाती है, ठीक है। तो ये होगी नंबर थर्ड, ये होगी आपकी क्या? शिवालिक हिमालय। क्या होगा आपका ये? ये होगा आपका शिवालिक हिमालय, ये हो गया शिवालिक हिमालय, ये नंबर आपका तीन। इसका मतलब जो मेन हिमालय है बच्चों वो ऊपर साइड ग्रेट हिमालय का निर्माण होता है। किस काल में होता है? इयोसीन काल में होता है। उसके बाद फिर आपका मायोसीन में मध्य हिमालय बनता है और फिर सबसे लास्ट में क्या बनता है? शिवालिक श्रेणी बनती है, ठीक है। कैसे बनती है मैंने आपको बता दिया कि बीच में टेथिस सागर रहता है, टेथिस सागर है मलबा इकट्ठा होता है, दोनों तरफ से प्लेटें दबाव डालती हैं, उससे क्या होता है? बीच का मलबा ऐसा उड़ जाता है। कैसे उठता है, कौन सा बल काम करता है, किस सीरीज में उठा है, ये अभी आपको नहीं पढ़ना है। ये कोवर का सिद्धांत अलग है, प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत अलग है। अगर आपको पढ़ने का भी शौक इतना ही है तो पेपर हो जाने दो, फिर बाद में पढ़ लेना, ठीक है, या फाउंडेशन कोर्स में पढ़ा दूंगा सब में, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखें इयोसीन, मायोसीन, प्लायोसीन में ये तीन हिमालय की श्रृंखला तैयार हो जाती है। ये आपका एक्चुअल में हिमालय है। लेकिन आप बोलेंगे सर इधर साइड भी तो बड़े बड़े पर्वत देखने को मिलते हैं, तो बिल्कुल मिलते हैं। यहां पर मिलेगा आपको काराकोरम, यहां मिलेगा लद्दाख, यहां मिलेगा जास्कर, यहां मिलेगा कैलाश। तो कहाँ की भला बोलिए? याद रखना यहां पर इस ग्रेट हिमालय के उधर साइड मेन हिमालय का पार्ट ए है, ये तो बता दिया मैंने मेन हिमालय का पार्ट। इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर इसके पार्ट मिलेंगे, तो आप जानते हो उसे एक अलग नाम से जाना जाता है, उसे जाना जाता है ट्रांस हिमालय के नाम से। ट्रांस मतलब होता है पार। इस हिमालय के उधर साइड जो हिमालय रहेंगे उन्हें कहेंगे हम ट्रांस हिमालय या पारी हिमालय। क्या बोलेंगे बच्चों? इसे हम ट्रांस हिमालय या पारी हिमालय कहते हैं। इसे हिमालय का मुख्य हिस्सा नहीं माना जाता है। मुख्य हिस्सा तो कौन होता है आपका? ये तीन होते हैं, बृहद हिमालय, मध्य हिमालय, शिवालिक श्रेणी। तो ये हिमालय के उधर साइड के हिस्से हैं ट्रांस हिमालय। इसमें चार भाग माने जाते हैं। पहला होता है काराकोरम। क्या होता है? पहला होता है काराकोरम, दूसरा यहां पर होता है लद्दाख, तीसरा होता है जास्कर, ठीक है। और चौथा होता है यहाँ पर कैलाश श्रेणी, कैलाश पर्वत भी इसे कह सकते हैं, ठीक है। ये अगर आपसे पूछा जाए कि ट्रांस हिमालय में कौन कौन आता है तो ये चार आते हैं। ट्रांस हिमालय क्यों बोलता बच्चा? क्योंकि आप जानते हैं ये वाला जो हिस्सा है ये हमें मुख्य हिमालय मानते हैं, जो इधर से इधर तक पूरा है। क्योंकि आप हिमालय की लंबाई किसको बोलते हैं भाई, यहाँ से लेकर यहाँ तक नापते हो ना, तब तो पच्चीस पच्चीस सौ किलोमीटर आपकी लंबाई निकलती है ना। तो जो 2500 किलोमीटर हिमालय की लंबाई है वो नंगा पर्वत से लेके इधर नामचा बरवा तक देखने को मिलेगी। ये मेन पर्वत है आपका हिमालय, ओके। और आप जानते हैं इसी को मुख्य हिमालय बोलते हैं। अब इस मुख्य हिमालय के ऊपर वाला जो हिस्सा है उसे बोलते हैं हिमालय के पार वाला हिमालय, तो नाम क्या बोलते हैं? ट्रांस हिमालय। तो ट्रांस हिमालय में चार आते हैं, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और कैलाश श्रेणी। इतनी बात सबको समझ में आ गई। अब मैं एक बार आपकी कमेंट पढ़ लेता हूँ फिर इसको मैं शुरू करता हूँ, ताकि कुछ पूछना तो नहीं आपको। पहले इधर चैनल के पढ़ लेता हूँ। सभी को समझ में आ रहा है बच्चा? अभी तक गुड मॉर्निंग चल रही है आप लोगों की। ये यहाँ तक सभी को समझ में आया क्या? कुछ पूछना तो नहीं है आपको? यहाँ तक सभी को क्लियर है, कुछ पूछना तो नहीं है ना? ठीक है, यस सर, यहाँ पर क्लियर है। ठीक है, इधर वाले में देख लेता हूँ मैं। आप लोग बताइए इधर कोई दिक्कत किसी को? हाँ नहीं, आपको देखिए आप परेशान मत होइए। देखिए हम लंबी क्लास लेने का उद्देश्य हमारा यही कि सारी चीज़ समझ में आएगी, जो जो जरूरी है सब पढ़ाना पड़ेगा। आप बोलो स्पीड से पढ़ाऊंगा, स्पीड से पढ़ाऊंगा ना तो सारा ऊपर से चला जाएगा, कुछ बचेगा नहीं आपके पास नीचे रहने के लिए, ठीक है। इसलिए ज़्यादा जल्दबाजी मत करो। इतना आराम से पढ़ा रहा हूँ, इतना आराम से नहीं पढ़ा रहा हूँ, बहुत तेज़ी से पढ़ा रहा हूँ। बहुत सारा डाटा आपको ये दिमाग में है, इसलिए आपको हाँ थोड़ा ध्यान से समझना है, जल्दबाजी नहीं करना आपको, ठीक है। हाँ, यहाँ तक सभी को क्लियर है? किसी को भी दिक्कत है क्या? नहीं होना चाहिए ना, ठीक है। चलो, कुछ पूछना तो नहीं है? फिर मैं लंबा क्लास करूंगा मैं। सर पॉलिटी की भी चैप्टर भी करवा दीजिए। अरे कराएंगे, बोल तो दिया बच्चा। अब एक ही इंसान एक ही बार पढ़ाएगा ना कोई भी चीज, ठीक है, ओके।
पीडीएफ कहाँ मिलेगी? पीडीएफ, पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, उसमें मिल जाएगी, ठीक है। हाँ, या आप उसमें एक काम करते, टेलीग्राम में दिक्कत आती है पीडीएफ की ना, हाँ तो आपको मिल तो रही होगी, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। चलो अभी तो पहले पढ़ो, फिर बता दूँगा आपको कहाँ कैसे मिलेगी। अभी सबका क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं किसी को? आगे बढ़े अपन लोग। चलो अब यहाँ से एग्जाम में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएगा जरा समझना। यहाँ पर ये जो काराकोरम है, यहाँ से कैसे क्वेश्चन बनते जरा समझना, ठीक है। ये जो काराकोरम है, ये है काराकोरम, ठीक है। काराकोरम ऐसा माना जाता है कि ये पामीर नोट से निकलता है। अभी पामीर नोट क्या वाला जरा समझना, यहां से भी क्वेश्चन बन जाता है। मैं आपको पहले क्या समझा देता हूं, पामीर नोट समझा देता हूं ना। ये देखो यहां पर पढ़ा रहा हूं मैं आपको, वहां पामीर नोट के बारे में थोड़ा बताता हूं। पामीर की गांठ आप बोल दो हिंदी में सीधा, पामीर की गांठ। अच्छा आप लोग गांठ समझते हो कि नहीं? अरे गठान बोल दो, गठान। जब आपको क्या करना है, कुछ धागे देता हूं मैं आपको, तीन धागे देता हूं और तीनों धागों को क्या करिए आप उसमें बांध दीजिए। तो बांधने के लिए क्या करोगे, गांठ पाड़ोगे नहीं, नोट करोगे नहीं, नोट ऐसा, ठीक है। क्या करोगे आप वहां पर, गांठ बांधोगे। तो वही जो यहाँ पर गांठ बांधी जाती है, जो गांठ बांधी जाती है उसी को तो क्या कहा जाता है, नोट, और कुछ नहीं है। अब बोलेंगे सर यहां पर इसका संबंध नोट से कैसे है, मैं आपको बताता हूं, जरा देखना। ये आप भारत देश के जस्ट ऊपर वाला देश देखेंगे ना यहां पर, तो यहां मिलेगा आपको तजाकिस्तान मिलेगा। कौन सा देश मिलेगा बच्चों यहां पर आपको तजाकिस्तान नाम का एक देश मिलेगा। आप देखना अपना उसमें मैप में, यहां पर मिलेगा तजाकिस्तान नाम का देश। यहां पर पता तीन पर्वत आके आपस में मिलते हैं। ये देखो इधर साइड आप देखोगे ना, इधर है आपका कौन सा है, ये है चाइना का कुनलुन शान पर्वत। ये क्या है, चाइना का कुनलुन शान पर्वत है, ठीक है। इधर साइड आप देखोगे, इधर साइड है अफगानिस्तान में हिंदुकुश पर्वत। यहां क्या मिलेगा आपको, हिंदुकुश पर्वत। और यहीं से निकलता है इसका विस्तार, यहीं से मिलता है, ये कहलाता काराकोरम। तो इस तरीके से आप देखेंगे यहां पर काराकोरम, कुनलुन शान और हिंदुकुश जो है ये आपस में कहां मिलते बच्चों, ये पामीर की गांठ में मिलते हैं ये वाला। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना, किसका विस्तार कहां से शुरू होगा बच्चों, पामीर की गांठ से शुरू होता है काराकोरम, काफी लंबा है। और ऐसा माना जाता है कि यही नीचे आता है ऐसा करके विस्तार होकर पहाड़ियों के माध्यम से, तो ये बनता कैलाश श्रेणी। लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि कैलाश श्रेणी अलग है, तो मान लो भी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहां पर काराकोरम से क्या क्या याद रखना जरा समझना, ठीक है। यहां पर ये काफी ऊंचाई पर स्थित है, काफी ऊंचा इलाका है ध्यान रखने वाला पूरा। तो यहाँ पर कुछ ऊंचे ऊंचे शिखर आपको देखने को मिलते हैं, जैसे यहाँ पर आपको के टू गाडविन आस्टिन स्थित मिलेगा आपको। क्या मिलेगा यहाँ पर? के टू। और आपको यहाँ पर बहुत सारी चोटियां देखने को मिलती हैं, ठीक है। और सब में ध्यान रखना क्या रहेगा, के शब्द का इस्तेमाल होगा यहाँ पर, ठीक है। K one, K two, K three, K four, K five, K six, इस तरीके का आपको मिलेगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो आपको पता होना चाहिए यहीं पर आपको के टू नाम का एक शिखर मिलेगा जिसे कहा जाता है गाडविन आस्टिन। इसका क्या नाम है बच्चा? गाडविन आस्टिन। तो ये के टू जो है वो इसी काराकोरम में पाया जाता है। तो कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि काराकोरम किस में है, तो बोलना हिमालय में मत बोल देना अकेला, हिमालय के किस पार्ट में है? काराकोरम में है, इसलिए इसको बोलते हैं के के काराकोरम टू। ओके, हाँ। तो यहाँ पर आपको गाडविन आस्टिन इसका नाम है। ये भारत देश की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, 8611 मीटर ऊंची है। 8848 वाली तो आपकी माउंट एवरेस्ट है, वो तो कहाँ मिलेगी आपको? वो मिलेगी नेपाल में मिलेगी, अपने यहाँ तो है नहीं है। तो गाडविन आस्टिन यहाँ पर स्थित देखने को मिलेगी, ठीक है ना। इसके अलावा भी ध्यान रखना आपको और भी चोटियां देखने को मिलेगी, लेकिन उसमें आपका कोई काम का नहीं है। यहाँ पर के वन से लेके के टू तरीकी, के फोर, के फाइव, के सिक्स, के ट्वेल्व, ऐसी भी बहुत सारी सीरीज मिलेंगी, ठीक है ना। लेकिन आपको क्या करना है यहाँ पर, यही वाली बस याद करना है, ठीक है। जब हम डिटेल से पढ़ेंगे तो मैं सबका नाम अलग अलग बताऊंगा। जैसे के टू का नाम गाडविन आस्टिन है, वैसे यहाँ पर आपको क्या मिलेगी, और भी मिलेगी पहाड़ी, जैसे कसेर ब्रूम आपने नाम सुना होगा, गसेर ब्रूम नाम सुना होगा, वो यहीं पर पाई जाती है वो भी, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पर आपको एक काराकोरम जो है ना, एक ग्लेशियर के लिए प्रसिद्ध बच्चों, यहाँ पर यहाँ पर बहुत ऊंचाई पर स्थित है, तो यहाँ पर आपको बड़े बड़े ग्लेशियर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर कुछ ग्लेशियर के नाम बड़े इंपॉर्टेंट है बच्चों, जो यहाँ से पूछा जाएगा, जैसे सियाचिन ग्लेशियर नाम आपने सुना होगा। जो सियाचिन ग्लेशियर है वो इसी काराकोरम में है, और काराकोरम के इस वाले भाग में मिलेगा आपको क्या, सियाचिन ग्लेशियर। तो सियाचिन ग्लेशियर कहाँ मिलेगा आपको, इसी काराकोरम में मिलेगा। इसी में ध्यान रखना हिस्पर नाम का ग्लेशियर भी मिलेगा। इसी में आप देखेंगे तो बाल्टोरा नाम का ग्लेशियर भी मिलेगा, ठीक है। इसी में आप देखेंगे तो आप लोगों ने बियाफो ग्लेशियर का भी नाम सुना होगा। कई बार एक एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, समझ रहे हो, ये सब आपको याद करना है। आपको बियापो याद करना है, हिस्पर याद करना है, बाल्टोरा याद करना है, ससाइमी याद करना है। तो आपको पता होना चाहिए, अगर बोलेगा सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है, तो सबसे बड़ा ग्लेशियर जो है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से है वो यहाँ पर सासाइमी है।
सासाइमी ग्लेशियर क्या है? सबसे बड़ा है, ये सबसे बड़ा ग्लेशियर है, सेकंड नंबर का ए है, लेकिन सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित यही ग्लेशियर है। और इस सियाचिन में क्या है? भारत और पाकिस्तान की सेना यहाँ पर रहती हैं, तो इंडिया की सेना यहाँ पर तैनात है। इसी वजह से कहा जाता है कि दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित ये युद्ध क्षेत्र है, सबसे ज्यादा हाइट में स्थित युद्ध क्षेत्र है, ठीक है। हाँ, और आपको पता होना चाहिए इसी सियाचिन ग्लेशियर के पास में एक, एक क्या होती घाटी है, उसको बोलते हैं नुब्रा घाटी। क्या बोलते हैं उसको? नुब्रा घाटी। और इसी नुब्रा घाटी से क्या निकलती है? एक नुब्रा नदी मिलती है, यहीं से क्या निकलती है? नुब्रा नदी निकलती है। और यही नुब्रा जो नदी है बाद में जाकर ये श्योक नदी से जाकर मिल जाती है। और ये श्योक नदी किसकी सहायक नदी है? याद रखना ये सिंधु नदी की सहायक नदी है। तो आपको पता होना चाहिए, कई बार पूछ लिया जाता है कि नुब्रा वैली कहां पर है, तो नुब्रा वैली ग्लेशियर सियाचिन ग्लेशियर के पास में है। यही से निकलती है क्या? नुब्रा नदी, और ये बाद में जाकर श्योक नदी से मिल जाती है, और यही श्योक जो होती है वो सिंधु में जाकर मिल जाती है, ठीक है। इतना थोड़ा सा ध्यान रहेगा, कोई दिक्कत नहीं इसमें। चलो, यहीं पर आपको एक बहुत फेमस दर्रा मिलेगा, उसका नाम है काराकोरम दर्रा। ध्यान रखना, ये काराकोरम जो दर्रा है इसी के माध्यम से क्या होता है, ये भारत को क्या करता है, ये चीन से जोड़ता है। ये काराकोरम दर्रा बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ, तो इतना तो जरूर आपको याद रखना है, कम से कम इतना याद रखना है, भले ज्यादा कुछ ना हो इतना तो जरूर याद करना है, ठीक है। हाँ, फिर आप जानते हैं यहां पर दूसरा लद्दाख की बात करें हम, यहां पर लद्दाख की बात करें तो लद्दाख में क्या याद रखना है, जो लद्दाख है वह भी एक सीरीज है, वह भी एक क्या है यहाँ पर श्रेणी है। अब लद्दाख में आप क्या याद कर सकते हो, लद्दाख में आपको यहाँ पर ये याद रखना है, ठीक है, कि लद्दाख की जस्ट आप नीचे जाएंगे, यहां पर नहीं होगा, ये लद्दाख, ये लद्दाख श्रेणी जो है इसी लद्दाख में, और यहां पर आप जानते हैं जास्कर मिलेगा, लद्दाख और जास्कर इसी के बीच से ध्यान रखना एक नदी बहती है, उस नदी का नाम क्या है, सिंधु नदी। ध्यान रखना क्या नाम है, सिंधु नदी आपको यहां पर देखने को मिलती है, ठीक है। तो आपको यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखना है, नहीं एक मिनट एक मिनट, ठीक है, ये आपकी हो गई काराकोरम, ये हो गया आपका लद्दाख। यहां पर नदी बहती श्योक नदी, कौन सी बहती यहाँ पर, श्योक नदी बहती है। और यहाँ पर जास्कर और ये वाला जो ग्रेट हिमालय है इसके बीच से बहती है कौन सी नदी, सिंधु नदी। अभी थोड़ा इसको अलग से पढ़ाऊंगा, अभी भी इतना बात करना, यही जो लद्दाख है, लद्दाख के नीचे से, इसी लद्दाख के नीचे से एक नदी बहती है, उसका नाम है श्योक नदी। यही श्योक नदी से बाद में आकर ये नुब्रा नदी आकर क्या हो जाती है, इसमें मिल जाती है। तो लद्दाख में ज्यादा कुछ याद नहीं रखना है यहाँ पर। ये इसके नीचे आपको एक प्लेन मिलेगा, एक क्या मिलेगा यहाँ प्लेन मिलेगा, उसे बोलते हैं देपसांग का मैदान।
खैर अगर डिटेल में ज़्यादा पढ़ते हैं तो अलग बात है, देपसांग का मैदान इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी देपसांग के मैदान पर क्या होते हैं, कई बार इंडिया और चाइना के जो लोग हैं मतलब सेना है वो आमने सामने भिड़ंत हो जाती है, ठीक है। देपसांग के मैदान पर भी क्या करता है चाइना अपना कब्जा जमाना चाहता है, तो इसी के नीचे मिलेगा आपको देपसांग का मैदान, ठीक है, देपसांग प्लेन बोलते हैं इसको। तो ये इसको याद नहीं रखना यहाँ पर ज़्यादा। अब आप यहाँ पर याद रखिए, इसमें आगे चलकर देखेंगे जास्कर, ये क्या होगा आपका, ये जास्कर, ठीक है। जास्कर में आपको यहाँ पर एक चोटी मिलेगी, उसका नाम है राकापोसी। यहाँ से क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, ये थोड़ा ध्यान रखना है। क्या है यहाँ पर, ये राकापोसी नाम का यहाँ पर शिखर है, ठीक है ना, और ये सबसे ज्यादा तीव्र ढाल वाला शिखर है। क्या है ये, सबसे ज्यादा तीव्र ढाल वाला शिखर है, पूरे दुनिया का सबसे ज्यादा जो ढाल वाला शिखर है। नॉर्मली क्या होता है, ऐसा माउंटेन होता है तो आसानी से इसमें चढ़ सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल ऐसा ढाल, ऐसा खड़ा है बिल्कुल राकापोसी। तो राकापोसी जो शिखर है ये तीव्र ढाल वाला शिखर है, ठीक है। ये कहाँ मिलेगा आपको, ये मिलेगा जास्कर में, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए जास्कर में अभी लेटेस्ट यहाँ पर पता चला है कि यहाँ पर एंथ्रासाइट कोयला पाया गया है। इससे पता चलता है कि यहाँ पर पहले क्या रहा होगा, यहाँ पर जियो सिंक्लाइन रहा होगा, जियो सिंक्लाइन से इसका निर्माण हुआ है, तभी तो अवसादी सेल पाई जाती है। यहाँ पर एंथ्रासाइट कायम पाया जाता है, कोयला किसमें पाया जाता है, अवसादी सेल में पाया जाता है। तो यहाँ पर इसी जास्कर में आप देखेंगे तो यहाँ पर एंथ्रासाइट कोयला देखने को मिलता है, ठीक है। इतनी बात सबको समझ में आ गई, कोई दिक्कत है क्या? नहीं है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से एक नदी निकलती है, क्या होती है, यहाँ से एक नदी निकलती है, उसका नाम है सिंधु नदी, ओके। यहाँ पर मानसरोवर झील है, यहाँ से एक नदी निकलती है, इसका नाम है सिंधु नदी, ठीक है। ये हो गया आपका क्या, सिंधु नदी। और सिंधु नदी क्या होती है, ये लद्दाख और जास्कर इसके बीचों बीच से गुजरती है, ऐसा करके, ठीक है। यहां पर आप देखेंगे ये है आपका यहां पर सिंधु नदी, और ये काराकोरम और ये जो आपकी लद्दाख है इसके बीच से बहती है यहाँ पर नुब्रा नदी, ठीक है। और यहीं से बहती है श्योक नदी। मैं थोड़ा बड़ा करके बनाता हूँ इसमें ना, काफी छोटा हो रहा है। चलो यहाँ देखो, ये देखो, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं कई बार। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ क्या आएगा यहाँ से क्वेश्चन। देखो, ये देखो, ये वाला पूरा क्षेत्र हो गया, ठीक है। यहां पर देखो, ये हो गया आपका काराकोरम, ये क्या हो गया आपका, ये काराकोरम हो गया, के के लिख देता हूं मैं इसको। यहां पर है लद्दाख, ये क्या है लद्दाख, और यहां पर क्या है जास्कर है, ठीक है। अब जरा समझना, इसी काराकोरम के नीचे साइड क्या मिलेगा आपको, यहां मिलेगा आपको सियाचिन ग्लेशियर। इसी सियाचिन ग्लेशियर के पास में नुब्रा वैली है, इसी नुब्रा वैली से निकलती है एक नदी, उसका नाम है क्या, नुब्रा नदी। और यहीं से ध्यान रखना, एक नदी निकलती है उसका नाम है श्योक नदी। तो श्योक नदी क्या होती है, नुब्रा वैली से, नुब्रा नदी से मिलते हुए इधर आ जाती है, ये आ गई।
यहाँ पर आप जानते हैं, इधर साइड आप देखोगे नीचे साइड, तो यहाँ पर मिलेगा आपको, ये नहीं इधर साइड बोल रहा हूँ, ये वाला, इधर आपको क्या मानसरोवर झील है, यहाँ से निकलती है सिंधु नदी, सिंधु नदी निकलती है और भारत के इस वाले भाग में एंट्री करती है। ये वाला जो एंट्री होती है ये रहती है दमचौक का इलाका बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, दमचौक, ठीक है। तो इंडिया में क्या होती है, ये दमचौक के पास में प्रवेश करती है और प्रवेश करने के बाद क्या होती है, ये लद्दाख और जास्कर के बीचों बीच से यहाँ से जाती है। ये क्या होती है, लद्दाख और जास्कर के बीच से ये जाती है, ओके। और यहीं पर ध्यान रखना, इसके दाहिनी तरफ में इस लद्दाख की राजधानी लेह स्थित है। तो आप देखना यहाँ पर राजधानी कौन सी यहाँ पे स्थित है, लेह। कई बार एक क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, कैसे बनता है जरा समझना कि ये जो काराकोरम है और जो लद्दाख है, इस काराकोरम और लद्दाख के बीच से बहती है श्योक नदी। कौन सी नदी बहती है, यहां से बीच से बहती है श्योक नदी, ओके। और इस श्योक नदी के दाहिनी तरफ से आकर कौन सी मिलती है, नुब्रा नदी। ये जो काराकोरम से निकलती है नुब्रा नदी मिलती है, ठीक है ना। फिर आप जानते हैं कारा आपके लद्दाख हो गया और ये हो गया आपका जास्कर। लद्दाख और जास्कर से बीच से यहां से बहती है कौन सी नदी, सिंधु नदी बहती है, और जो कहां पर दमचौक के निकट भारत में प्रवेश करती है और इस तरीके से बहती है। बाद में चलकर आप जानते हैं जो श्योक नदी है वो इस सिंधु नदी में आकर क्या हो जाती है, मिल जाती है, ओके। और फिर सिंधु नदी क्या होती है, यहाँ पर चिल्लास नामक इलाका पड़ता है, इस चिल्लास नामक इलाके से क्या होती है, पाकिस्तान में प्रवेश करती है, गार्ज बनाते हुए ये प्रवेश करती है। तो ये कहलाता है इलाका चिल्लास। ये नाम याद रखना, कई बार एग्जाम में आता है कि भारत देश में किस इलाके में सिंधु नदी प्रवेश करती है, तो दमचौक में प्रवेश करती है। और कहां पर एग्जिट करती है, तो चिल्लास में ये निकट में क्या करती है, ये भारत देश से बाहर जाती है। और कौन सी श्रेणी के बीच से गुजरती है, तो याद रखना ये लद्दाख है और ये जास्कर है। क्या है, ये आपका लद्दाख है और ये जास्कर है। इस लद्दाख और जास्कर के बीच से जाती है और आपको पता होना चाहिए यहीं पर मिलती है इसको कौन सी नदी, श्योक नदी मिल जाती है, जो इसकी सहायक नदी है। इतना थोड़ा सा ध्यान रखना। और इसके दाहिनी तरफ एक शहर है, उसका नाम है क्या, लेह, जो कि लद्दाख की आपकी राजधानी है। इतनी बात क्लियर है। कई बार इतना भी पूछा गया है कि जो लेह है वो सिंधु नदी के दाहिनी तट पर है कि बाएं तट पर है। अब सोचो आप, आते क्वेश्चन बच्चों, मैं आपको फालतू में नहीं पढ़ा रहा हूं, ये क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भैया जो सिंधु नदी है उसके दाहिनी तरफ है मिलेगा लेह, लेह कहाँ मिलेगा, इसके दाहिनी तरफ मिलेगा। ये देखो दाहिनी तरफ में। इतनी बात क्लियर है। चलो, तो ये यहाँ पर आपको थोड़ा सा याद रखना है लद्दाख जास्कर के बारे में, काराकोरम के बारे में। कैलाश पर्वत आप जानते हैं, इसका विस्तार आपको मिलेगा तिब्बत में मिलेगा। और इसी कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने के लिए एक कैलाश पर्वत है और ऐसा माना जाता है शंकर जी यहीं पर रहते हैं। तो यहाँ पर मानसरोवर झील है, तो लोग क्या करते हैं, कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने के लिए यहाँ पर हिंदू तीर्थयात्री जाते हैं। वो तिब्बत में है, वो तिब्बत में जाते हैं वो लोग, ठीक है। बस आपको इतना सा ध्यान रखना है, बाकी इसमें कुछ भी याद नहीं रखना, इतनी चीज बस याद रखनी है आपको, ठीक है। चलो, अब हम अगला देखेंगे यहाँ पर इस ट्रांस हिमालय में आपको क्या क्या पढ़ना होता है। सबसे पहली बात, ये ट्रांस हिमालय जो रहता है ना, ये सबसे ऊंचा हिमालय है और ये सबसे लंबा हिमालय है। और आप देखेंगे जितनी भी यहाँ पर सबसे ऊंची चोटियां देखने को मिलेंगी वो इसी में मिलेगी। जैसे आप पहुंच जाइए यहाँ पर नेपाल में, तो नेपाल में आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर क्या, माउंट एवरेस्ट। क्या मिलेगी यहाँ पर? Mount Everest. माउंट एवरेस्ट को वहां पर नेपाल में किस नाम से जानते हैं? सागर माथा के नाम से जानते हैं। क्या नाम से जानते हैं? नेपाल में अगर आप देखेंगे माउंट एवरेस्ट को, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जानते हैं। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। और तिब्बत में ध्यान रखना है इसे तो अलग ही नाम से जानते हैं इसे। देखो नाम आते एग्जाम में, ध्यान रखना इसका, इसलिए मैं आपको पढ़ा रहा हूं। तो अगर पूछा जाएगा कि भारत देश में तो हम इसी को बोलते हैं नॉर्मल माउंट एवरेस्ट के नाम से जानते हैं, पूरी दुनिया में के नाम से जानते हैं, माउंट एवरेस्ट नाम जानते हैं। लेकिन बोलेगा स्पेशली कि भैया नेपाल में लोग क्या नाम से जानते हैं, तो याद रखना सागर माथा के नाम से जानते हैं। और अगर आपसे पूछा जाएगा कि तिब्बती भाषा में इसको क्या बोलते हैं, तिब्बती लोग क्या बोलते हैं, क्योंकि तिब्बत के लोग भी इसको बोलते होंगे, वो क्या बोलते हैं, चोमोलुंगमा बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? चोमोलुंगमा। उसको भी थोड़ा सा याद रखना। क्या बोलते हैं? तिब्बत के जो लोग हैं उसको क्या बोलते हैं? चोमोलुंगमा। चोमोलुंगमा कहा जाता है तिब्बती भाषा में। तो तिब्बत के लोग इसे क्या बोलते हैं? चोमोलुंगमा कहते हैं। नेपाल के लोग इसे सागर माता कहते हैं और बाकी लोग क्या बोलते हैं? माउंट एवरेस्ट कहते हैं। तो इतना थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। फिर आप जानते हैं इसकी जो दूसरी चोटी है ऊंची, वो मिलेगी आपको कहाँ पर? सिक्किम में मिलेगी। वो कौन सी मिलेगी आपको यहाँ पर? कंचनजंगा। क्या मिलेगी यहाँ पर? कंचनजंगा देखने को मिलेगी। इसके अलावा आपको मकालू भी मिलेगी, ठीक है ना। यहाँ पर आपको धौलागिरी भी मिलेगी, ठीक है। तो इस तरीके की ध्यान रखना आपको बहुत सारी यहाँ पर हिमालय में अलग अलग नाम की आपको बहुत सारे क्या मिलेंगे, पीक्स देखने को मिलेंगी। अब बात आती है कि ये जो पीक्स होती है कहाँ पर है, इसकी लोकेशन कहाँ पर है, वो एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है, तो उसको भी आपको रेडी करना है, ठीक है। यहाँ तक सभी का क्लियर हो गया। अब मैं यहाँ पर बता रहा हूं आपको क्या, ग्रेट हिमालय के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो आपको जरा समझना है। क्या करना है यहाँ पर, ग्रेट हिमालय के बारे में आपको देखना है, ठीक है। ये देखो बृहद हिमालय से क्या क्या क्वेश्चन बनेगा वो जरा समझना। सबसे पहली बात है ग्रेट हिमालय का निर्माण कब हुआ बच्चों, तो आप बोलेंगे इयोसीन काल में हुआ है। कब हुआ है? इयोसीन काल में हुआ है। इसकी लंबाई कितनी है? 2500 किलोमीटर है। कहाँ से शुरू होता है बच्चों? तो नंगा पर्वत ही मैं बताया हूं मैंने, नंगा पर्वत से ये क्या होता है, शुरू होता है। और आप जानते हैं नामचा बरवा तक इसका विस्तार देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा ये? नामचा बरवा तक इसका विस्तार देखने को मिलेगा। इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है मैंने आपको बता दिया माउंट एवरेस्ट है। फिर आप जानते हैं इसकी दूसरी ऊंची चोटी जो है इसकी कंचनजंगा है, ठीक है। फिर और भी है आपकी यहाँ पर मकालू मिलेगी, अन्नपूर्णा मिलेगी, धौलागिरी देखने को मिलेगी। वो चाहो तो आप याद करो और ना भी है तो कोई इतना दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। हाँ, तो आप लोगों को इसकी लोकेशन अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो लोकेशन आपको जरूर बननी चाहिए इसमें, ठीक है। तो ग्रेट हिमालय में आप देखेंगे अधिक ऊंचाई होने की वजह से ये चूंकि हिम रेखा से इसकी ऊंचाई अधिक है। क्यों? क्योंकि एवरेज इसकी ऊंचाई मानी जाती है बच्चों। अगर आप देखोगे इसका जो एवरेज हाइट है, इसकी जो एवरेज हाइट है वो है इकसठ सौ किलोमीटर। क्या होती है इसकी एवरेज हाइट कितनी है? इकसठ सौ किलोमीटर है। और आप जानते हैं हिम रेखा कितनी होती है? हिम रेखा मतलब ऐसी रेखा या ऐसी ऊंचाई जिसके ऊंचाई पर क्या होगा, बर्फ जमी रहती है, वो होती है आपकी 4500 मीटर। 4500 मीटर क्या है यहाँ पर? हिम रेखा है। इसका मतलब 4500 मीटर के ऊपर जो भी इलाका होगा वहां पर बर्फ जमी मिलेगी आपको। तो आप जानते हो ये तो पूरा ही पूरा ऊंचा है, एवरेज ऊंचा है। तो इसके मैक्सिमम एरिया में, मैक्सिमम रीजन पे आप, आपको क्या मिलेगा बच्चों? इसके मैक्सिमम रीजन पर आपको बर्फ देखने को मिलेगी, इसीलिए इसका एक और नाम मिलेगा हिमाद्री। ध्यान रखना, क्या नाम मिलेगा इसका? नाम हिमाद्री मिलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टिकोण से, मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। तो एग्जाम में आता है कई बार कि हिमाद्री किसे कहा जाता है, हिमाद्री किसे कहा जाता है, तो याद रखना इसे ग्रेट हिमालय को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? ग्रेट हिमालय को हिमाद्री कहा जाता है। इसी ग्रेट हिमालय को हिमाद्री कहा जाता है। एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आता है कई बार। एक और पूछा जाएगा कि हिमाद्री नाम का हमने रिसर्च सेंटर कहां पर खोला हुआ है? जानते हो भारत देश क्या करता है, अलग अलग रिसर्च सेंटर दूसरे दुनिया देश में खोलता रहता है, उसके नाम रखता है। जैसे आप देखा होगा गंगोत्री नाम रखा हुआ है, मैत्री नाम रखा हुआ है, भारती नाम रखा हुआ है, ये तीनों के नाम याद रखना। देखो आपको पता है अंटार्कटिका जो महाद्वीप है उस पर किसी का कब्जा है क्या बच्चों? नहीं है। अंटार्कटिका महाद्वीप जहां पर बर्फ ही बर्फ जमी है, लेकिन ध्यान रखना एक और बात, वहां पर एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर बर्फ नहीं है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अंटार्कटिका महाद्वीप का ऐसा कौन सा इलाका है जहां पर बर्फ नहीं है, वो कहलाता पाल्मर क्षेत्र। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है कई बार। इस सब में काम का है बेटा, फालतू को कुछ नहीं पढ़ाता हूं, ठीक है ना। ये पाल्मर क्षेत्र जो है वो अंटार्कटिका का क्षेत्र है जहां पर बर्फ नहीं पाई जाती है, ठीक है। क्यों नहीं पाई जाती, क्या होता है वो सब मैं आपको जब डिटेल से पढ़ाता तब बताऊंगा, ठीक है, अभी नहीं तो लंबा चल जाएगा। अंटार्कटिका में क्या है, किसी देश का कब्जा नहीं है। हर देश क्या करते हैं, इसमें रिसर्च करने के लिए जाते हैं। तो इसे कहा जाता है विज्ञान को समर्पित महाद्वीप। श्वेत महाद्वीप तो कहते हैं, तो बोलचाल की भाषा है, लंबी पुरानी बातें हो गई है पुराने जमाने की। क्यों बोलते हैं भैया? क्योंकि ये इसमें बर्फ ही बर्फ जमी हुई है, इसलिए इसे बोलते हैं श्वेत महाद्वीप। इससे काम नहीं चलेगा आपका। एडवांस बात करें तो भैया ये विज्ञान को समर्पित महाद्वीप इसे कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसको? विज्ञान को समर्पित महाद्वीप कहा जाता है। तो भारत देश ने इसमें क्या किया है, अपने अपने रिसर्च सेंटर खोला हुआ है। तो भारत देश का रिसर्च सेंटर यहाँ पर गंगोत्री देखने को मिलेगा।
ठीक है ना, भारती देखने को मिलेगा और मैत्री देखने को मिलेगा। ये तीन रिसर्च सेंटर के नाम है बच्चों। अगर एग्जाम में कभी पूछ लिया जाए कि गंगोत्री, भारती, मैत्री क्या है, तो बोलेंगे क्या हमारी मौसी के नाम है, हमारे चाची के नाम है, नाम भी रहते हैं। गंगोत्री नाम रहता है, गंगोत्री आप जानते हो हिमानी का भी नाम है, है ना। तो गंगोत्री जिला भी है आप जानते हो यूपी में, आपका उत्तराखंड में है। तो भारती भी नाम होता है, किसी का भी नाम, बहुत सारे लोगों का नाम, मैत्री भी नाम होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये मत समझने क्या चीज बोल रहा है भाई, किसी के भाई बहन चाचा मामा के नाम पूछ रहा नहीं, नहीं, ये रिसर्च सेंटर का पूछ रहा है। रिसर्च सेंटर कहाँ मिलेंगे आपको? ये मिलेंगे आपको अंटार्कटिका में। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा रिसर्च सेंटर अंटार्कटिका महाद्वीप में नहीं है। अब तीन ही नाम दे देगा, चौथा कोई भी नाम उसमें एंट्री कर देगा, आपको पता होगा तो आप पहचान लोगे। सेम वैसे ध्यान रखना, जिस तरीके से दक्षिणी महाद्वीप में, दक्षिणी इलाके में, साउथ रीजन में अंटार्कटिका है, वैसे ही नॉर्थ रीजन में आप जानते हो आर्कटिक क्षेत्र है। ओके, इस आर्कटिक क्षेत्र में भी रिसर्च करने के लिए भारत देश ने एक सेंटर खोला है, उसका नाम है हिमाद्री। अब दिमाग में आई बात, हिमाद्री भी रिसर्च सेंटर का नाम है, ध्यान रखना। ये कहां पर है लेकिन? ये आर्कटिक क्षेत्र में है, और ये तीन कहां पर है? अंटार्कटिक क्षेत्र में है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। चलो, अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये हिमाद्री है, हमने इस तरीके का एक और नाम सुने हैं, सह्याद्री नाम सुने हैं। अब बताइए दो सह्याद्री क्या भला है, इसको भी देख लो बच्चों। सह्याद्री किसे कहा जाता है, इसको भी देख लो। सह्याद्री किसे कहा जाता है, तो आप यहां पर देखेंगे इधर साइड, तो ये है आपका, ये वाले क्षेत्र में पाया जाता है पश्चिमी घाट। क्या होता है, ये आपको पश्चिमी घाट देखने को मिलेगा, और यही पश्चिमी घाट यहां से क्या होता है, इस तरीके से मुड़ता है, और इस तरीके से मुड़ता है तो इसे कहते हैं ग्वालन की पहाड़ी। ये कहलाती क्या, ग्वालन पहाड़ी, ठीक है। एक ग्वालन पहाड़ी और ये जो आपका पश्चिमी घाट है, इन्हें संयुक्त रूप से कहा जाता है सह्याद्री। तो याद रखना इसे सह्याद्री कहा जाता है। ओके, हाँ, तो सह्याद्री अलग चीज है, हिमाद्री अलग चीज है, गंगोत्री अलग चीज है, मैत्री अलग चीज है, भारती अलग चीज है। थोड़ा ध्यान रखें। हाँ चलो, तो अब यहां पर देखोगे, ये तो बात आपको समझ में आ गई। अब यहां पर कई बार क्या होते हैं, आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि मान लीजिए ये होगा आपका नंगा पर्वत, ब्लैक कलर से दिख रहा है प्रॉपर ना, हाँ, ये मान लो क्या हुआ आपका, ये नंगा पर्वत हुआ, नंगा पर्वत से लेकर इसका पूरा विस्तार देखने को मिलेगा, ऐसा पूरा विस्तार देखने को मिलेगा। इसका लास्ट पॉइंट कौन सा मिलेगा, नामचा बरवा। नामचा बरवा कहाँ मिलेगा, अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत के बॉर्डर में देखने को मिलेगा। ये वाला हो गया नंगा पर्वत, ये हो गया आपका नामचा बरवा। अब यहां पर क्या होते हैं, कुछ सीरीज पूछ ली जाती है, कुछ श्रृंखलाएं पूछ ली जाती है, उन श्रृंखलाओं का नाम जरूर याद आप करना।
कि भैया पूरब से पश्चिम क्या है, उत्तर से दक्षिण क्या है, है तो बहुत सारी मैंने बताया हूं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है, जो काम की है, वो आपको याद करना है, ठीक है। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि भैया यहाँ पर सिक्किम में कौन है, तो सिक्किम में तो आप लोग जानते हो यहाँ पर क्या मिलेगा, कंचनजंगा देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा सिक्किम में? आप यहाँ पर देखेंगे तो सिक्किम में तो हो गया आपका कंचनजंगा, ठीक है। फिर आप जानते हैं यहां से नेपाल लग जाता पूरा, ठीक है। तो नेपाल में यहां पर कौन कौन सी यहां पर चोटियां हैं, इनके नाम पूछा जाता है कि भैया इनका पूरब से बताओ, मतलब पूरब से पश्चिम बताओ या पश्चिम से पूरब बताओ, एग्जाम में आ जाते हैं क्वेश्चन यहाँ से। तो कंचनजंगा से जब आप इधर आते हो तो पड़ता है मकालू। मैं आपको वही बता रहा हूं जो आपके काम की, इतने सारा आप याद करेंगे तो और भी सब्जेक्ट होते हैं हमारे पास, और भी चीजें होती हैं। आपको अकेला geography के लिए नहीं पढ़ना है, हिस्ट्री भी पढ़ना है, इकोनॉमिक्स भी पढ़ना है, लेकिन जितना जरूरी है उतना तो याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके बाद क्या आता है, कंचनजंगा के बाद यहां पर आता मकालू। तो ये थोड़ा याद रखना, इनका क्रम पूछ लेता मकालू का, ठीक है। इधर से क्या आएगा आपका, ये मकालू हो जाएगा। फिर मकालू के बाद आता क्या यहाँ पर, एवरेस्ट। क्या होता है इसके बाद यहाँ पर मकालू के बाद आता है एवरेस्ट, ठीक है। एवरेस्ट के बाद यहां पर ध्यान रखना ये वाला जो भाग है, जैसे आप देखेंगे इधर साइड पहुंचते जा रहे हैं तो क्रम देखना, ये कहां चल रहे हैं हमें, ये जा रहे हैं पश्चिम से, सॉरी पूरब से कहां जा रहे हैं हम, पश्चिम जा रहे हैं। तो अगर आपको बीच बीच की भी याद अगर रहेंगी तो आपका काम चल जाएगा। इधर साइड पहुंचोगे तो आपका क्या हो गया, मकालू, मकालू के बाद एवरेस्ट हो गया, इसके बाद फिर मनसालू आता है, फिर धौलागिरी आता है, फिर अन्नपूर्णा आता है। ये क्रम चलते रहेगा पूरा आपका, ठीक है। तो यहां पर क्या आएगा, इसके बाद आएगा मनसालू, फिर इसके बाद आएगा आपका यहां पर धौलागिरी, और फिर आप आएगा अन्नपूर्णा। ये सब कहां मिलेगा आपको, ये सारा मिलेगा आपको नेपाल के अंदर। इतनी बात क्लियर है। फिर नेपाल के साथ बॉर्डर कौन शेयर करता है बच्चों, उत्तराखंड शेयर करता है। तो यहां से फिर उत्तराखंड की अपनी बॉर्डर लग जाती है। तो उत्तराखंड आपका यहां तक है। उत्तराखंड में भी आपको बहुत सारी श्रृंखलाएं देखने को मिलती है। मैं वहां पर नहीं लिखता हूं क्योंकि जगह नहीं रहेगी उत्तराखंड के लिए लिखने के लिए यहाँ पर, तो हम अलग लिख देता हूँ। यहाँ यहाँ यूके मतलब क्या होगा, उत्तराखंड। क्या होगा यहाँ पर, उत्तराखंड। यहां पर आपसे पूछा जाए कि उत्तराखंड में कौन कौन सी है, इनको याद रखना है। इसमें भले क्रम याद ना कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर कॉमेट नाम का मिलेगा, नंदा देवी मिलेगा, त्रिशूल मिलेगा, बंदरपूंछ मिलेगा और बद्रीनाथ मिलता है, ठीक है। तो आप कॉमेट जरूर याद करना, क्योंकि देखो बद्रीनाथ, केदारनाथ ये तो सब आप लोग सुने हो, उत्तराखंड में है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बंदरपूंछ हिमानी आप जानते हो कहाँ कौन निकलते हैं, यमुना निकलती है, ये भी आपको पता है। नंदा देवी के बारे में सुना उत्तराखंड में है, तो वो तो याद ही है। त्रिशूल और कमेट बस याद करना है आपको यहाँ पर। मेन क्या है आपका, त्रिशूल और कॉमेट। तो यहाँ पर आपको कॉमेट नाम याद रखना एग्जाम में आता है, त्रिशूल याद रखना है एग्जाम में आता है। बाकी की चीजें आपको नंदा देवी के बारे में तो आपने सुना होगा, नंदा देवी भी सुना होगा, बंदर पूंछ हिमानी से कौन निकलती है, यमुना निकलती है, इसका नाम भी सुना होगा। तो ये नाम जो है वो तो आप लोग सुनते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। हाँ, बद्रीनाथ केदारनाथ नाम सुने होंगे आपने। तो यूके की इंपॉर्टेंट है कॉमेट और नंदा देवी और त्रिशूल आपके दिमाग में सेट होनी चाहिए, ठीक है। हाँ, तो ये मेन मेन आपको मैंने बताया जो आपको याद करना ही है, कंपलसरी है, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, इनके क्रम पूछ लेता कई बार। यह स्थिति बोलेगा नेपाल में है कि यूके अर्थात उत्तराखंड में है, ये याद रहेगा आपको, ठीक है। चलो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर दूसरे हिमालय का पार्ट पढ़ना है, ठीक है। क्या करना है यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर हिमालय का पार्ट पढ़ना है। जैसे ही आप देखेंगे ग्रेट हिमालय के बाद आता है यहाँ पर मध्य हिमालय, ठीक है। क्या आता है यहाँ पर, ग्रेट हिमालय के बाद आता है यहाँ पर मध्य हिमालय। ये हो गया आपका ग्रेट हिमालय, ठीक है। और आप जानते हो ग्रेट हिमालय मतलब बृहद हिमालय है, और इसी बृहद हिमालय में आप देखेंगे बच्चों तो इधर साइड से ये है मानसरोवर झील, मानसरोवर झील से निकलती एक नदी यहाँ पर, वो है आपकी सांगपो। इसी को हम बाद में क्या बोलते हैं, ब्रह्मपुत्रा के नाम से जानते हैं। तो इधर से नदी निकलती है ब्रह्मपुत्रा, फिर इधर आएगी। उसी तरीके से आप इधर देखेंगे तो सिंधु नदी निकलती है, और नामचा बरवा किधर साइड से आती है, तो निकलती है सिंधु नदी, ठीक है। और ऊपर साइड से आपको मिलेगा क्या यहाँ पर, यहाँ मिलेगा आपको जास्कर, यहाँ मिलेगा काराकोरम, यहाँ मिलेगा आपको लद्दाख। तो ये ट्रांस हिमालय है, ये पूरा कौन सा पार्ट है बच्चों, ये पूरा है ट्रांस हिमालय। ये कौन सा पार्ट है, ये ये आपका है ट्रांस हिमालय। और यहां से शुरू होता है आपका ये मुख्य हिमालय। तो ट्रांस हिमालय और मुख्य हिमालय के बीच में क्या होती है, सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्रा नदी बहती है। क्लियर है बात? क्या होगा, ट्रांस हिमालय और जो आपका ग्रेट हिमालय है, ये देखो ट्रांस हिमालय ये मैंने पढ़ा दिया आपको, और ये आपका ग्रेट हिमालय, इसके बीच में क्या होती है, सिंधु नदी बहती है और ये बहती है। इसलिए इसे एक अलग नाम से जानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे कहा जाता है Indo Tsangpo Suture zone, I T S Z. कई बार एग्जाम में आता है कि ये I T C, I T S Z कहाँ पाया जाता है, तो इसे बोला जाता है इंडो, इंडो से हो गया क्या आपका आई, सांगपो में ध्यान रखना टी लगाते हैं इसलिए इसे बोलते हैं क्या, सांगपो, और सचर जोन। तो याद रखना ये कहां पर पाया जाता है बच्चों, तो याद रखना ये ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय जिसे बोलेंगे ग्रेट हिमालय, ट्रांस हिमालय और ये बृहद हिमालय के बीच में देखने को मिलता है, इसे बोलते हैं इंडो सांगपो सचर जोन। एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ध्यान रखना।
अब बोले क्यों बोले? क्योंकि भाई सीधी सी बात है, ट्रांस हिमालय हिमालय के पार का हिमालय है, मेन हिमालय आपको शुरू होता है ग्रेट हिमालय से, इसके बीच में कौन सी बहती है? सिंधु बहती है और आपकी ब्रह्मपुत्रा बहती है। इसका मतलब ये दोनों क्या करती हैं, इन दोनों को अलग अलग भागों में बांट देती है, इधर सिंधु करती है, इधर ब्रह्मपुत्रा है। तो ट्रांस हिमालय को क्या करती हैं वो ग्रेट हिमालय से अलग कर देती है। तो एक जोन बना लेती है, जोन कि भैया इसके ऊपर आपका ट्रांस हिमालय, इसके नीचे आपका ग्रेट हिमालय, एक जोन बन जाता है। इसी को बोलते हैं इनकी नदियों के नाम पर इंडो सांगपो सचर जोन, ठीक है, I T S Z, okay, ठीक है। इसके बाद आप जानते हैं ट्रांस हिमालय के बाद अगर आप देखेंगे तो यहां पर आता मध्य हिमालय। क्या हुआ यहां पर? ये आता है आपका मध्य हिमालय। अब ध्यान रखिएगा जो मध्य हिमालय है वो बहुत ज्यादा कटा फटा है। क्या है? ग्रेट हिमालय ज्यादा कटा फटा नहीं है, ये बहुत ज्यादा कटा फटा है, तो ये अलग अलग पार्ट में टूट गया है। कैसे जरा समझना, यहां पर आप देखोगे ये वाला भाग है, यहां से अलग हो जाता है, ठीक है, ये वाला भाग आपको अलग देखने को मिलता है, फिर बीच में गैप है, फिर आपको यहां पर दूसरा अलग पार्ट देखने को मिलता है, ठीक है, फिर आपको यहां पर अलग पार्ट देखने को मिलता है, ठीक है, और फिर यहां पर अलग पार्ट देखने को मिलता है। इसका मतलब आप ये समझो, जिस तरीके से ग्रेट हिमालय यहाँ पर कंटिन्यू फॉर्म में था, ये कंटिन्यू फॉर्म में नहीं है, बीच में कटा फटा है। क्या यहाँ पर एक कटा फटा है, बीच में ऐसा दरार पड़ी है इसमें, ठीक है, ऐसा करके डाउन है। तो इसके अलग अलग नाम होते हैं बच्चों। मध्य हिमालय के इस वाले भाग को क्या होता है, मध्य हिमालय के इस वाले भाग को किस नाम से जानते हैं? इसे पीर पंजाल के नाम से जानते हैं। इसे क्या बोलते हैं बच्चों? पीर पंजाल के नाम से जाना जाता है। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो पीर पंजाल है वो किसका हिस्सा है, तो आप बोलना मिडिल हिमालय या मध्य हिमालय का हिस्सा है। इसे लघु हिमालय या लेसर हिमालय भी कहते हैं। इसका एक और नाम है लघु हिमालय या लेसर हिमालय, इसे लघु हिमालय भी कहा जाता है। तो ये पीर पंजाल किसका हिस्सा है? तो बोलना मध्य हिमालय का हिस्सा है। ये कहाँ मिलेगा बच्चों? ये मिलेगा जेम जम्मू एंड कश्मीर में मिलेगा ये वाला भाग, ठीक है। ये वाला जो भाग है, इस सेकंड वाला भाग, इसे कहा जाता है धौलाधर। इसका नाम क्या मिलेगा? थोड़ा नीचे लिख देता हूं, धौलाधर। इसका नाम है धौलाधर। ध्यान रखना धौलागिरी अलग है। धौलागिरी मैंने क्या बताया हूं, नेपाल में स्थित बृहद हिमालय की पीक शिखर धौलागिरी है, ये धौलाधर है, ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, फिर आप जानते हैं तीसरा जो पार्ट मिलेगा आपको यहां से ऐसा, ये वाला पार्ट जो है ये कहलाता उत्तराखंड में मिलेगा आपको। ये उत्तराखंड में आपने नाम सुना होगा मसूरी, बहुत फेमस शहर है, ठीक है, और नाग टिब्बा। तो मसूरी और यहाँ पर नाग टिब्बा नाम की पहाड़ियां हैं, इन्हें संयुक्त रूप से मसूरी नाग टिब्बा कहा जाता है, ठीक है। और फिर आप पहुंचे, ये कहाँ मिलेगा आपको? उत्तराखंड में मिलेगा।
ये धौलाधर कहाँ मिलेगा आपको? ये इसका भाग आपको थोड़ा सा हिस्सा आपको जे में मिलेगा, थोड़ा सा भाग आपका यूके में मिलेगा, ठीक है, क्लियर है। अब आप जानते हैं यहाँ पर ए वाला जो हिस्सा है, ए वाला, ये कहलाता है महाभारत श्रेणी। इसे क्या बोलते हैं बच्चों? महाभारत श्रेणी। तो महाभारत जो श्रेणी है वो कहाँ पर देखने को मिलेगी? ये मिलेगी नेपाल में। अब आपसे ये क्वेश्चन तैयार करना है, आपको दिमाग में रखना है। क्या रखना है? मैंने बताया कि जो आपका लघु हिमालय है, अर्थात जिसे हम बोलते हैं मध्य हिमालय, यह अलग अलग भागों में टूटा हुआ है। तो याद रखना, इसे अलग अलग नाम से, क्या नाम से जानते हैं? तो यहाँ पर पीर पंजाल के नाम से जानते हैं, ये अलग पार्ट है। ये मध्य हिमालय का ये धौलाधर पार्ट होता है, ये उत्तराखंड में मसूरी नागटिब्बा होता है, और महाभारत श्रेणी बोलते हैं इसको नेपाल में। तो एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है कि महाभारत श्रेणी जो है ये किसका पार्ट है, तो बोलना मध्य हिमालय का पार्ट है। कहाँ पर है? नेपाल में है। दो तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है। मसूरी नागटिब्बा किसका पार्ट है, तो बोलना मध्य हिमालय का पार्ट है, ये यूके अर्थात हम देखिए उत्तराखंड में है। धौलाधर जो है वो किसका पार्ट है? मध्य हिमालय का पार्ट है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, इतना ध्यान रहेगा, कोई दिक्कत किसी को नहीं होनी चाहिए, ठीक है। हम्म। अब आपको एक और चीज यहां पर ध्यान रखनी है, वो क्या है रखनी, देखा इस पीर पंजाल के बीच में, सुनना, ये यहां पर आपको पीर पंजाल दिख रहा है, ठीक है, चलो, ये पीर पंजाल और ये ग्रेट हिमालय, ये देखो पीर पंजाल और ग्रेट हिमालय के बीच में यहां पर आपको एक घाटी मिलेगी। क्या मिलेगी? ये घाटी मिलेगी। और ये घाटी क्या ज्यादा ऊंची नहीं है, ये ऐसा सपाट टाइप की घाटी मिलेगी। मतलब आप देखेंगे दो पर्वतों के बीच में जो बीच में घाटी मिलती है, इसे सपाट टाइप की घाटी मिलेगी आपको, ठीक है। और ये घाटी जो है इसे कहा जाता है कश्मीर घाटी। याद रखना ये कश्मीर घाटी का लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में कई बार आ चुका है और आता ही आता है। इसे कहा जाता है बच्चों कश्मीर घाटी। तो अब मुझे बताओ इसकी लोकेशन देखो आप आंखों से, कश्मीर घाटी किसके किसके बीच में है, तो इसमें आपके दो ऑप्शन आएंगे, दोनों सही है। पहला ऑप्शन कैसा आएगा? कश्मीर घाटी अगर मैं आपसे बोलूंगा कि भाई ये ग्रेट हिमालय अर्थात बृहद हिमालय, क्या बोलूंगा मैं यहां पर? बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में है, तो क्या मैंने गलत बोला? बताओ क्या मैंने गलत बोला? दूसरी बात मैं बोलूंगा कि ये बृहद हिमालय अर्थात ग्रेट हिमालय और ये पीर पंजाल के बीच में है, तो क्या मैंने इसको गलत बोला बच्चों? मैंने ये दोनों बातें सही बोली है। दोनों तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार इस तरीके से पूछ लेता है, कई बार इस तरीके से पूछ लेता है। तो आपको पता होना चाहिए क्या कि ये दोनों सही है, क्योंकि ये पूरा की पूरा कहलाएगा क्या? मध्य हिमालय। ये पूरा की पूरा क्या होता है? ग्रेट हिमालय। तो मध्य हिमालय और ग्रेट हिमालय के बीच में क्या मिलेगा? कश्मीर वैली। तो ये बिल्कुल सही है। लेकिन अगर आप सिर्फ इतना भाग देखोगे तो ये भाग कौन सा है? पीर पंजाल। और ये कौन सा है? ग्रेट हिमालय। तो बृहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच में भी देखने को मिलता है। इतनी बात क्लियर है। तो ये दोनों सही है।
और जस्ट आप यहाँ नीचे देखेंगे तो इसके नीचे वाले भाग में यहाँ पर मिलेगी जम्मू वैली। सुनना, यहाँ मिलेगी ये जम्मू वैली, आगे पढ़ाऊंगा मैं इसको नेक्स्ट वाले पार्ट में। ये क्या मिलेगी? कश्मीर वैली, ये मिलेगी जम्मू वैली। कश्मीर वैली और जम्मू वैली, ये सुनना आप यहाँ पर, ये क्या है? जम्मू घाटी, जम्मू घाटी में जम्मू है और कश्मीर घाटी में कश्मीर है। जानते हैं ये दोनों अलग अलग घाटी में बसे हैं। ये दोनों किससे अलग है बच्चों? तो ये पीर पंजाल से अलग है। ये किससे अलग है यहाँ पर? ये पीर पंजाल के माध्यम से अलग है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। आप लोग क्या केवल नोट से पढ़ लेते हो, किसी बुक से पढ़ लेते हो, ऊपर ऊपर पढ़ लेते हो, नहीं बनते क्वेश्चन आपसे। बोलते पेपर नहीं निकलता हमारा, इसलिए निकलता बच्चों, पढ़ना आपको अलग तरीके से पड़ेगा। कंपटीशन बढ़ चुका है और कठिन कुछ नहीं है, पढ़ने का तरीका अगर सही हो, अप्रोच सही हो तो सब बन जाता, कोई दिक्कत ही नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या देखोगे, पीर पंजाल जो है वो क्या करती है, कश्मीर और आपकी जम्मू, इन दोनों वैली को अलग करता है। तो हम जम्मू वैली के बारे में बात पढ़ें, कश्मीर घाटी की बात करते हैं। यहाँ जो कश्मीर घाटी है बच्चों, ये ध्यान रखना बनी कैसे थी जरा समझना, ये बनी थी कैसे, इसको मतलब समझ जाओगे तो बहुत अच्छा रहेगा। देखो जैसे ये हिमालय बना, हिमालय उठा, अब आप जानते हैं जैसे ये हिमालय उठ रहा था, ये हिमालय उठ रहा था, उस दौरान आप जानते हो नदियां पानी तो गिरेगा, बरसात तो होगी, बरसात का पानी जब गिरने लगा तो इन्हीं ढालों में क्या होने लगा, पानी बहने लगा। एक साइड हिमालय बन रहा था और नदियां भी क्या कर रही थी, उसके कुछ हिस्सों को काट काट कर वो इन हिस्सों में क्या कर रहा था, वो जमा कर रहा था। इस हिस्से में जहां आज कश्मीर वैली है, यहाँ पर वो हिस्सा जमा कर रहा था नदियां। फिर ये वाला भाग भी उठना चालू किया, हिमालय का ये वाला भाग भी उठना चालू किया, तो ये वाला भाग भी ऊंचा होते गया। तो आप जानते बीच में गड्ढा बना, ये बीच में गड्ढा बना, तो इस तरीके से एक साइड आपका हो गया आपका ग्रेट हिमालय, एक साइड आपका क्या होगा ये पीर पंजाल। अब यहाँ से नदियां निकलती थी, यहाँ पर ला ला के यहाँ मलबा जमा करते गए, जमा करते गए, तो एक सपाट यहाँ पर घाटी का निर्माण हो गया। और इस सपाट घाटी जो रहेगी बहुत उपजाऊ रहेगी। क्यों? क्योंकि ये मलबे से बनी है, ये नदियों के द्वारा बहाकर लाए गए अवसादों से बनी है। और अवसादों में कौन सी मिट्टी होती है? विशेष प्रकार की मिट्टी होती है, जलोढ़ मिट्टी जिसे हम बोलते हैं। लेकिन ये चूंकि मैदान में नहीं जमी है इसलिए हम इसको जलोढ़ नाम नहीं देंगे, इसे हम विशेष नाम देंगे। इस नाम है करेवा। क्या नाम है? करेवा। तो कश्मीर घाटी में ध्यान रखना, यहाँ पर एक विशेष प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, उसे कहा जाता है करेवा मिट्टी। तो करेवा का जो क्षेत्र है ये बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र है यहाँ पर, और ये किस लिए जाना जाता है ये ध्यान रखना, यहाँ की विशेष किस्म है केसर की खेती। और केसर का यहाँ जाफरान किस्म की यहाँ पर वैरायटी की केसर होती है। तो याद रखना केसर की खेती के लिए विश्व प्रसिद्ध है। यहाँ का केसर जो जाफरान किस्म का होता है ये उत्तम कोटि का केसर माना जाता है।
ठीक है ना। आप लोग सुनते रहते हैं ना, वो लोग दो हीरो हीरो आते रहते हैं, जुबा केसरी बोलते रहते हैं, वो वो केसर, समझ रहे हो, वो केसर यहीं की है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखोगे जो करेवा है, अब एग्जाम में पूछा जाता है यहाँ से क्वेश्चन, मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है, क्या पूछा जाएगा, करेवा कहाँ पर पाए जाते हैं? तो आपको लगेगा साला करेवा मतलब क्या होता होगा। तो याद रखना, अब आपने देखो देखो याद करो ना करो उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक बार डिटेल से आप पढ़ लेते हो ना बच्चा, तो आपको सुना सुना सा तो लगता है भाई कुछ तो सुने थे, करेवा कुछ तो सुने थे, तो आपका ऑप्शन देखती है आपके दिमाग में लगेगा हाँ सुना सुना लग रहा है यही होगा। और जो चीज़ आपने कभी पढ़े ही नहीं हो, उस लेवल में कभी पढ़ा ही नहीं है, तो जब भी वो क्वेश्चन आता है तो आपको क्या लगेगा, सूना सूना सा लगेगा, बोले सब सूना सूना लग रहा भाई, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो ऐसी स्थिति तो बिल्कुल मत लाओ, ठीक है। हाँ, तो आपको यहाँ पता होना चाहिए ये जो कश्मीर घाटी है इसी में ही क्या होते हैं, नदियों के द्वारा झीलों के अवसाद जो है वहाँ जमा होते हैं, बहुत उपजाऊ मिट्टी होती है, उसे करेवा कहा जाता है। इसी करेवे में क्या होता है, केसर की खेती होती है। केसर के अलावा यहाँ काजू की भी खेती कर लेते हैं, ठीक है ना, अखरोट की भी खेती कर लेते हैं। अखरोट की ज़्यादा खेती होती है, मेन आपका केसर होता है, लेकिन साथ में अखरोट भी उत्पादन कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। हाँ, तो एक करेवा भूमि कहाँ पाई जाती है, कश्मीर घाटी में पाई जाती है। केसर की खेती के लिए क्या होती है, प्रसिद्ध होती है। इतनी बात समझ में आई। इसी कश्मीर घाटी में आपको पता होना चाहिए, यहाँ का बहुत प्यारा शहर है कश्मीर, यहीं पर है, श्रीनगर यहीं पर है। क्या है, श्रीनगर यहीं पर बसा हुआ है। और आप जानते हैं श्रीनगर के बाजू में डल झील है, डल झील भी आप जानते हैं बड़ी सुंदर झील है, यहीं पर है, इसी इसी घाटी में है डल झील, ठीक है। चलो, तो इतनी बात आपको समझ में आ गई, यहां तक आपका कवर हो गया, ठीक है। चलो, इतना क्लियर है, ठीक है। अब और क्या कर लीजिए, एक और करिए इसमें। अब आप आगे आ जाइए बच्चों, आगे आएंगे तो आप आएंगे क्या, अब आएंगे शिवालिक श्रेणी। कहां पर आएंगे आप, तीसरा हिमालय का पार्ट है कौन सा, यहाँ शिवालिक श्रेणी। क्या आएगा यहाँ पर, शिवालिक श्रेणी, ठीक है। अच्छा, एक और बात ध्यान समझना इसमें, एक और चीज आपको ध्यान रखनी है, वो क्या रखनी है देखो, ठीक है। देखो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है पूरा मध्य हिमालय का, मध्य हिमालय आप जानते हो ऐसी ऊंचाई में स्थित है जहां पर इतनी हाइट में शीतोष्ण जलवायु पाई जाती है। जितने हाइट में ये है, लगभग 3500 से लेकर मतलब 2500 से लेकर 4500 मीटर तक इसकी हाइट है एवरेज, तो 3500 मीटर में बहुत ही अच्छी जलवायु पाई जाती है बच्चों। हाइट में जब आप जाओगे तो 3500 मीटर की हाइट में आपको बड़ी प्यारी जलवायु मिलती है, वो होती है शीतोष्ण जलवायु। शीतोष्ण जलवायु मतलब बच्चों ये ऐसी जलवायु जिसमें ना ज़्यादा गर्मी पड़ती है और ना ज़्यादा ठंडी पड़ती है। और आदमी बीमार किसकी वजह से होता है? ज़्यादा ठंड में बीमार होगा या ज़्यादा गर्मी में बीमार होगा? और ऐसे देश, ऐसे क्षेत्र जहाँ पर शीतोष्ण जलवायु पाई जाती है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग स्वस्थ रहते हैं और वहाँ के लोग सबसे लंबे समय तक जीते हैं। एग्जाम्पल जापान। जापान में कौन सी जलवायु है? शीतोष्ण जलवायु है, इसी वजह से वहाँ के लोग ज़्यादा जीते हैं। ओके, तो शीतोष्ण जलवायु कितनी हाइट में मिलती है आपकी? 3500 मीटर, 2500 मीटर से 3500 मीटर आप बोल सकते हैं। 2500 मीटर से 3500 मीटर तक की हाइट में आपको ये वाली जलवायु देखने को मिलती है। अच्छी जलवायु है, ठीक है। तो ऐसी जलवायु आपको इसी मध्य हिमालय में देखने को मिलती है। इसकी हाइट ही एवरेज ये है। तो यहाँ पर आपको बड़े प्यारे प्यारे शहर मिलेंगे। क्या मिलेंगे? बहुत प्यारे प्यारे शहर मिलेंगे और वो भी मिलेंगे क्या? हिल स्टेशन, जो स्वास्थ्यप्रद स्थान मिलेंगे। इसी वजह से आप जानते हो यहाँ पर आपको बहुत प्यारे प्यारे यहाँ पर स्वास्थ्यप्रद स्थान देखने को मिलेंगे, हिल स्टेशन मिलेंगे। उनमें आप जाओ, कुल्लू चल जाओ, मनाली चले जाओ, कांगड़ा चले जाओ, पालमपुर चले जाओ, रानी खेत चले जाओ। आपको लगता होगा घूम रहे मजा आ रहा बैठे बैठे। रानी खेत चले जाओ, डलहौजी चले जाओ, ठीक है। तो ये क्षेत्र बड़े ही प्रसिद्ध हैं, ठीक है, और ये स्वास्थ्यप्रद माने जाते हैं, हिल स्टेशन माने जाते हैं, लोग छुट्टी मनाने ही जाते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए स्वास्थ्यप्रद स्थान कहाँ देखने को मिले, मध्य हिमालय में देखने को मिलेंगे। इतनी बात क्लियर है। दूसरी बात बच्चों है, इतनी हाइट में जब आप जाते हैं, देखो ऊपर साइड जाओगे तो बहुत ज्यादा हाइट हो जाती है, वो तो वो 4500 मीटर की ऊपर की हाइट में तो पूरा बर्फ ही बर्फ जमा है। उससे नीचे आप आओगे तो यहाँ पर बर्फ पिघली अवस्था में रहती है, तो बर्फ पिघल जाती है, तो यहाँ पर घास के मैदान डेवलप हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं यहाँ पर? यहाँ पर घास के मैदान डेवलप हो जाते हैं, जो वहाँ के पशुओं के लिए बड़े उत्तम माने जाते हैं। तो यहाँ पर घास के मैदानों को ध्यान रखना, क्या बोलते हैं? मर्ग कहा जाता है, मर्ग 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 मर्ग, ठीक है। तो आप जानते हो मर्ग में आपने नाम सुना होगा सोनमर्ग। इस सोनमर्ग ऐसा क्षेत्र है जम्मू कश्मीर का जहां पर ये घास के मैदान देखने को मिलेंगे। गुलमर्ग ऐसा क्षेत्र है जम्मू कश्मीर का जहां पर आपको ये घास के मैदान देखने को मिलते हैं। ये घास के मैदान वहां पर पशुओं के लिए बड़े उत्तम होते हैं, वहां भेड़ बकरियां जो चरती है उनके लिए बड़े उत्तम होते हैं। तो यहाँ पर आपको अल्पाइन घास के मैदान भी देखने को मिलेंगे। अल्पाइन मतलब चूंकि इनका निर्माण अल्पाइन हलचल में हुआ तो बोलते हैं अल्पाइन घास के मैदान, तो ये मिलेंगे मर्ग बोलते हैं इनको। सोनमर्ग, गुलमर्ग आपने नाम सुना होगा। इतनी बात क्लियर है, किसी को दिक्कत है नहीं होना चाहिए। फिर आप जानते हैं इन्हें उत्तराखंड में बुग्याल के नाम से भी जानते हैं। क्या बोलते हैं? उत्तराखंड में इन्हें, उत्तराखंड में इन्हें बुग्याल के नाम से जानते हैं, यही घास के मैदान को, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो यहां तक क्लियर हो गया है। जम्मू कश्मीर में क्या बोलते हैं इनको? मर्ग कहते हैं, यहां लिख देंगे। जम्मू कश्मीर में क्या बोलते हैं इनको? मर्ग कहते हैं, ठीक है। चलो ये चीजें सब कुछ कवर हो गई आपकी। अब हम यहाँ पर बात करते हैं आपकी शिवालिक श्रेणी। सबसे लास्ट की क्या है? शिवालिक श्रेणी। इसे नवीन हिमालय भी कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों इसे? इसे नवीन हिमालय भी कहा जाता है, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? नवीन हिमालय कहते हैं। अब नवीन हिमालय में क्या क्या आपको ध्यान रखना है। पहली बात कि ये जो नवीन है, ये आपका पहले हो गया पूरा क्या, ये हो गया लघु हिमालय, अर्थात इसे बोलेंगे मध्य हिमालय, ठीक है। इसके बाद आपका आता है ए वाला भाग, ये बिल्कुल पास पास आने लगता है, देखना ये बिल्कुल इधर चिपक जाता बाद में जाकर, ठीक है। हाँ, तो आप यहां पर देखेंगे ये जो शिवालिक श्रेणी है, ये क्या है आपकी, ये शिवालिक श्रेणी है जिसको हम लोग पढ़ना चाह रहे हैं। इसका निर्माण आप जानते हो प्लायोसीन काल में हुआ है, जो सबसे लेटेस्ट है। मतलब इस सभी हिमालय में सबसे अंतिम में कौन बन रहा है? शिवालिक श्रेणी बन रही है। तो ये प्लायोसीन काल में इसका निर्माण हुआ है। आपको पता होना चाहिए इनके बीच में आपको लंबक घाटी देखने को मिलती है। ये लंबक घाटियां ऐसी घाटियां होती हैं बच्चों जो एक दूसरे को मिलाती हैं। जैसे मान लो एक घाटी ये हुई, एक घाटी ये हुई, इसके बीच में कोई घाटी होगी तो क्या होगा, दोनों को वो आपस में क्या कर देगी, मिला देगी, उन्हें कहते हैं लंबक घाटी। तो आपको पता होना चाहिए ये जब वेस्ट में कोई लंबक घाटी होती है, क्या होती है, ऊपर लिख देता हूं, जो वेस्ट में लंबक घाटी होती है उन्हें किस नाम से जानते हैं, उन्हें दून के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसलिए ऐसी लंबक घाटी एक नहीं मिलेगी आपको, बहुत सारी ऐसी लंबक घाटियां देखने को मिलती हैं जो क्या करती हैं, इनको आपस में जोड़ देती हैं, ठीक है। तो जो पश्चिम वाले क्षेत्र में जो घाटियां मिलती हैं लंबक घाटी, तो वहां जो शहर बसा हुआ रहेगा उसके पीछे दून जरूर लगा रहेगा उसमें, क्योंकि उस घाटी का नाम क्या है, दून। तो जो वहां पर शहर बसा होगा उसका नाम दून में लास्ट में खत्म होगा। जैसे आपने देखा होगा देहरादून, उत्तराखंड की राजधानी चले जाइए तो क्या मिलेगा आपको, देहरादून। तो दून जो लगा है ना, इसका मतलब समझ जाओ कि ये मध्य हिमालय और शिवालिक श्रेणी के बीच में मिलाने वाली घाटी में बसा हुआ है, ये लंबक घाटी में बसा हुआ है। उसी तरीके से जाओगे तो पोटली दून, तो समझ लो पोटली नामक गांव है, लेकिन वहां पर वो क्या है, उस दून पहाड़ी के ऊपर बसा हुआ है, तो हम बोलेंगे क्या वो पोटली दून है। उसी तरीके से आप जानते हो पूरब वाले क्षेत्र में आप देखेंगे क्या होंगे, यहाँ पर पूरब वाले क्षेत्र में देखेंगे तो इसे कहा जाता है द्वार, ऐसे बोलते हैं क्या, द्वार, ऐसा द्वार भी कहते हैं। तो आप जानते हैं इस वाले भाग में भी क्या होगा, ऐसी लंबक घाटियां देखने को मिलती है। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर हरिद्वार, उत्तराखंड के ही एक आप देखेंगे शहर हरिद्वार देखने को मिलेगा, लास्ट में क्या लगा है, द्वार। उसी तरीके से देखेंगे कोट द्वार, इसका मतलब ये भी क्या है, ऐसी पहाड़ी में बसा हुआ है, कोट द्वार। तो आप समझ जाइए ये द्वार जो है बेसिकली ये कहां पर है, ये पूरब में है। पूरब में जब ये घाटियों के माध्यम से दोनों आपस में मिलता है तो इसे कहा जाता है कि आपका द्वार, और पश्चिम में जब मिलता है इसे क्या बोलते हैं आपका यहाँ पर दून। इतनी बात सबको समझ में आ गई, इसमें किसी को दिक्कत है क्या? नहीं होनी चाहिए। यहां तक सभी को क्लियर है कि नहीं भैया? है क्लियर है यहां तक? ओके ठीक है।
तो इतना आपको यहाँ पर आइडिया होना चाहिए। अगर इतना भी अगर आइडिया ना हो यार तो फिर आप बोलेंगे आपने पढ़े क्या हो क्या नहीं पढ़े हो, कोई मतलब का नहीं फिर आपका तो, ठीक है। इतना कम से कम आपका होना चाहिए, ठीक है। <coughs> चलो अब यहाँ पर और भी क्वेश्चन आते हैं, क्या आते हैं, जैसे आप लोगों ने देखा होगा, ध्यान समझना, जैसे हमने मध्य हिमालय को पढ़ा हुआ था, मध्य हिमालय को हमने देखा था बच्चों, तो उसमें क्या था, वो कटा फटा था। क्या था वो, कटा फटा था। तो ये भी क्या है, कटा फटा है, ये भी क्या है, कंप्लीट नहीं है ये, ये भी क्या है, कटा फटा देखने को मिलेगा। और अलग अलग इलाकों में ध्यान रखना, ये अलग अलग नाम से जाना जाता है। कटा फटा होने की वजह से जैसे आपने देखा था उसमें उसका नाम पीर पंजाल भी था, धौलाधर भी था, फिर आप देखेंगे यहाँ पर <clears throat> तो उसका नाम आपको नाग टिब्बा पहाड़ी भी मिला था, ठीक है ना। उसके अलावा महाभारत श्रेणी देखने को मिला था। तो वो सब क्या था, कटा फटा भाग था। वैसे ही आप देखेंगे ये हिस्सा भी क्या मिलेगा आपको, कटा फटा देखने को मिलेगा। तो शिवालिक श्रेणी भी ऐसी सीधी सीधी नहीं है, इसके बीच में आपको बहुत सारे क्या होंगे, भाग कटे हुए मिलेंगे। जैसे आपको मैंने बताया ए वाला जो भाग मिलेगा वो मिलेगा जम्मू पहाड़ी। अब मैंने जम्मू पहाड़ी के बारे में आपको पहले ही बता दिया था, ये जम्मू हिल के बारे में देखो, यहाँ पर मैंने आपको अलग से बता ही दिया था कि पीर पंजाल के देखो ये आपका क्या है, मध्य हिमालय है। देखो पीर पंजाल के ऊपर क्या था बच्चों, एक कश्मीर वैली, नीचे क्या था, जम्मू वैली, ये देखो मैंने पढ़ा दिया था, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे ए वाले भाग में, ठीक है, ये क्या मिलेगा आपको यहाँ पर, जम्मू हिल के नाम से जाना जाता है, इस शिवालिक श्रेणी का पार्ट माना जाता है जम्मू हिल, ठीक है। उसके बाद आप जानते हो इधर साइड आप पहुंच जाएंगे तो यहाँ पर इसका नाम रहता है धंग। क्या होता है इसका नाम, क्या होता है यहाँ पर, धंग, ठीक है। फिर मिलेगा आपको कुंडवा, फिर यहाँ पर मिलेगा क्या, चुरिया, अलग अलग नाम है, खैर इतना कोई एग्जाम में आता नहीं है यहाँ पर, लेकिन आप अगर चाहें तो याद कर सकते हैं। धंग, कुंडवा, कुंडवा जो बोलते हैं इसको, डुंडवा भी बोलते हैं उसको, धंध, ठीक है। यहाँ पर आप उत्तराखंड में चले जाइए, यूके में चले जाइए, तो इसे बोलता है यहाँ पर धंग, ठीक है ना। यहाँ पर आएगा ढूंढवा, क्या बोलेंगे, ढूंढवा, क्या क्या नाम रहते हैं इलाके में, ढूंढवा, ठीक है। फिर आप जानते हैं यहाँ पर नेपाल में चले जाएंगे तो इसका नाम है चुरिया। नेपाल में क्या नाम मिलेगा इसका, इसका नाम मिलेगा चुरिया। और फिर आप जानते हैं यही भाग कटा फटा है, अगर आप पहुंचेंगे अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, अरुणाचल में पहुंचेंगे आप तो यहां पर इसका नाम अलग रहेगा, डफला, अबोर, मिसमी, ये आपने नाम सुने होंगे ना, ये डफला, अबोर, मिसमी, गिरी, ये मिरी, सॉरी मिरी नाम सुना होगा आपने, ये सब इसी में है, ठीक है ना। तो आएगा डफला, अबोर, मिसमी और क्या आएगा यहाँ, मिरी।
ठीक है, ये सब किसके पार्ट हैं बच्चों? ये किसके पार्ट हैं? ये इसी शिवालिक श्रेणी के पार्ट हैं। शिवालिक श्रेणी बहुत ज्यादा कटा-फटी है, बहुत ज्यादा क्या यहाँ पर ये कटी फटी आपको देखने को मिलेगी। तो इसके नाम आपको अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग मिलेंगे। जम्मू हिल्स इसी का पार्ट है, धंग इसी का पार्ट है, ढुंडवा इसी का पार्ट है, चुरिया इसी का पार्ट है, डफला, मिसमी, अबोर और मिरी ये सब इसी के पार्ट हैं। ओके, ये शिवालिक श्रेणी के भाग माने जाते हैं, ध्यान रखना। चलो इतनी बात समझ में आई। लेकिन आप जानते हो अरुणाचल प्रदेश में जैसे ही नीचे आते हैं, जैसे ही नीचे आते हैं ये वाले भाग में, तो इन्हें अलग से हम नाम बोलते हैं। ये मुख्य हिमालय के पार्ट है यहां तक। जैसे बोलेंगे पूर्वांचल पहाड़ी, पूर्वांचल मतलब आप जानते हैं यहां से हिमालय क्या होता है, नीचे की तरफ एक, एक सिंटेक्स फॉर्म में मुड़ता है, एक क्लिप के आकार में ऐसा करके मुड़ जाता है। आप जानते हो हिमालय इधर भी मुड़ता है, इधर भी मुड़ता है, इधर साइड जब मुड़ता है बच्चों तो इन्हें कहा जाता है पूर्वांचल की पहाड़ी के नाम से इन्हें जाना जाता है। तो आप जानते हो अरुणाचल प्रदेश में इसे जाता जाता पटकोई बूम के नाम से। इसे किस नाम से जानते हैं? पटकोई बूम के नाम से जानते हैं। इधर नागालैंड आता है जैसे नागा पहाड़ी के नाम से जानते हैं, नागालैंड में नागा पहाड़ी के नाम से जानते हैं। फिर आप यहाँ पर पहुंच जाइए क्या, मणिपुर पहुंच जाइए। तो मणिपुर में ध्यान रखना इसे मणिपुर की पहाड़ी या ध्यान रखना लेमाटोल की पहाड़ी के नाम से जानते हैं। क्या नाम जानते हैं इसे? लेमाटोल पहाड़ी के नाम से जानते हैं, ठीक है। और फिर आप जानते हैं यहाँ पर पहुंच जाइए मिजोरम, तो यहाँ पर ध्यान रखना मिसमी पहाड़ी के नाम से जाना जाता है इसे। ये क्या है? मिसमी पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। तो ये सब इसके क्या है बच्चों? पार्ट हैं। इसके क्या मिलेंगे आपको यहाँ पर? पार्ट देखने को मिलेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए कि ये डफला, अबोर, मिसमी जो मिरी है, ये तो अरुणाचल प्रदेश में है, तो ये किसके पार्ट हैं? तो आप बोलना है हिमालय, मुख्य हिमालय के पार्ट हैं। और जबकि चूंकि ये साउथ में भी यहाँ पर पहाड़ियां देखने को मिलती हैं, अरुणाचल में पटकोई भी मिलती है, नागा पहाड़ी मिलती है, इधर नागालैंड में लेमाटोल मिलती है, मणिपुर में और मिजोरम में मिसमी मिलती है, ये किसके पार्ट हैं? तो आप बोलना पूर्वांचल पहाड़ियों के पार्ट हैं। मतलब हिमालय क्या होता है, साउथ की तरफ मुड़ जाता है, तो उसे बोलते हैं हम पूर्वांचल की पहाड़ी। इसी के साथ में आप देखेंगे कि म्यांमार में आपको एक अलग भाग देखने को मिलता है। इधर म्यांमार में, इधर म्यांमार में आपको क्या होता है, इसका अलग पार्ट देखने को मिलता है। और म्यांमार का कौन सा क्षेत्र, खास तौर पे ध्यान रखना रखाइन क्षेत्र। आपने देखा होगा म्यांमार का एक रखाइन प्रांत है, इसी रखाइन प्रांत में इसका विस्तार ज्यादा देखने को मिलेगा, इसे कहा जाता है अराकन योमा। याद रखना इसका विस्तार म्यांमार में किस नाम से जाना जाता है, अराकन योमा के नाम से जाना जाता है। और फिर ध्यान रखना इसका विस्तार आपको और मिलेगा तो बंगाल की खाड़ी में जाकर क्या होगा, यह हिस्सा डूब चुका है, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह भी इसी के हिस्से माने जाते हैं। ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि भैया अंडमान निकोबार द्वीप किसके हिस्से हैं, तो बोलना हिमालय के भाग हैं। सोचो हिमालय नीचे तक गया मुड़ के, समझ रहे हो? तो मुख्य हिमालय जो है वो यहाँ तक आता है, इसके बाद हिमालय क्या हो जाता है, सिंटेक्स बैंड के माध्यम से नीचे तरफ मुड़ता है। तो वहां क्या होता है, ये मुड़ के आप यहाँ देखो, मैप में देखो, आपको समझ में आ जाएगा। ये देखो, ये देखो, जैसे मान लीजिए ये वाला देखो, यहां से क्या हुआ, नंगा पर्वत से लेकर आपका नामचा बरवा तक पहुंचा ये वाला पार्ट, ठीक है, पहुंचा आपका ये वाला पार्ट। इसके बाद क्या होता है, ये शिवालिक श्रेणी के पार्ट अलग अलग नाम होते हैं, डफला मीरी मिसमी वाला। यहां से आता है, अब देखो अरुणाचल प्रदेश का भाग, यहाँ पर छोटा सा भाग आपका नागालैंड का पार्ट, यहाँ पर आपका मणिपुर का, इधर मिजोरम का, फिर इधर ये आपका बड़ा पार्ट आ गया, ये बड़ा पार्ट आ गया तो ये कहलाता अराकान योमा, ये कहलाता आपका पटकोई बूम, ये कहलाता है नागा, ये कहलाता है आपकी लेमाटोल, ये कहलाता है मिसमी, और ये वाला जो भाग है ये कहलाता है आपका क्या, अराकान योमा। और यही पार्ट जब नीचे आता है तो यहाँ पर कोको द्वीप, यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप पूरा समूह, तो यहाँ पर उत्तरी अंडमान, दक्षिणी अंडमान, मध्य अंडमान, छोटा अंडमान, कार निकोबार, छोटा निकोबार, ग्रेट निकोबार। ये बेसिकली ये हिमालय का ही हिस्सा है। अगर आपसे पूछा जाए कि हिमालय जो है मतलब अंडमान निकोबार द्वीप समूह किसका हिस्सा है, तो याद रखना ये हिमालय का ही हिस्सा है। इसके बाद आप जानते हो ये भी ऊपर जाकर इधर साइड जाता है और ये भी सिंटेक्स बैंड बनाता है। इधर साइड आता है तो सुलेमान श्रेणी, किरधर श्रेणी, तो पाकिस्तान में जो सुलेमान श्रेणी है, किरधर श्रेणी है, वह भी हिमालय का हिस्सा मानी जाती है। तो आपको पता होना चाहिए हिमालय जो है वो सिंटेक्स बैंड बना देता है, इस तरीके से ऐसा जाता है और ऐसा करके मुड़ जाता है। क्यों मुड़ता है वो सब हम लोग डिटेल से तब पढ़ते हैं जब जीएस पढ़ते हैं डिटेल से तब, है ना, अभी तो नहीं पढ़ेंगे सब चीज़ों को, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में। तो आपसे पूछा जाए कि अगर यहाँ पूछा जाए अबोर मिसमी, तो ये क्या है, डफला ये क्या है, ये हिमालय का पार्ट है। और आप बोलेंगे ये आपका पटकोई बूम हो गया, नागा हो गया, ये क्या है, पूर्वांचल की पहाड़ियां हैं, इन्हें पूर्वांचल की पहाड़ी कहते हैं। और अराकान योमा हिमालय का हिस्सा है और ये आपका ये वाला पार्ट है, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, कंफ्यूज होते हैं। क्या कंफ्यूज होते हैं कि सर एक खासी गारो जयंतियां जो रहती हैं उन्हें आप क्या मानेंगे, तो उन्हें बोलना भैया ना वो हिमालय का हिस्सा है और ना ही ध्यान रखना वो पूर्वांचल का हिस्सा है। यहाँ पर आप देखोगे इधर साइड मेघालय में यहाँ मिलेगी आपको क्या, ये वाले भाग में गारो मिलेगी, यहाँ खासी मिलेगी, यहाँ जयंतियाँ मिलेगी। तो खासी गारो जयंतियाँ जो है वो हिमालय का पार्ट नहीं है, वो प्रायद्वीपीय भारत का पार्ट है। ये जो प्रायद्वीपीय भारत का पार्ट है वो पहले यहां तक था, ऐसा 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 था, ठीक है। ये क्या था, ये वाला हिस्सा था। तो ये वाला जो प्रायद्वीपीय भारत का पठार है वो मेघालय तक जाता था। लेकिन आप जानते हो इधर से क्या होगी बच्चों, इधर साइड से गंगा नदी आई, क्या हुआ, इधर साइड से गंगा नदी आई और गंगा नदी और उसकी सहायक नदियों ने इस वाले हिस्से को काटा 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 काटा। यहाँ से आपकी मेन नदी, यहाँ से आपकी हुगली नदी, ये वाले भाग को इन्हें काट दिया।
ये पूरे भाग को इन्होंने क्या किया, ऐसा करके काट दिया। ओके, इधर से आती है क्या, ब्रह्मपुत्र आती है, उसने भी यहाँ से आते हुए ये वाले भाग को काट दिया। तो आप जानते हैं यहाँ से आप देखेंगे तो गंगा और ब्रह्मपुत्रा नदी के द्वारा ये वाले भाग को काट दिया गया है, इसलिए बेचारा ये भाग हमें दिखता नहीं है। ऐसा लगता है कि ये उसकी तरफ का है, जबकि हमारे इधर त-, इसके तरफ का ये वाला पार्ट है, वो ये इसका पार्ट है। लेकिन क्या हुआ यहाँ पर ब्रह्मपुत्रा और यहाँ पर गंगा नदियों के द्वारा क्या कर दिया गया, इसको काट दिया गया। ठीक है, तो आप यहाँ पर देखोगे अब इसका विस्तार कहाँ मिलेगा, यहाँ पर आपको एक पहाड़ी मिलेगी, एक मिलेगी क्या यहाँ पर पहाड़ी, इसका नाम है राजमहल की पहाड़ी। क्या मिलेगा बच्चों यहाँ पर, ये मिलेगा राजमहल की पहाड़ी। और ये कहाँ पर आएगा, ये छोटा नागपुर का पठार है। ये क्या है आपका, छोटा नागपुर का पठार है। ओके, ये क्या मिलेगा, छोटा नागपुर का पठार है। और ये वाला हिस्सा कहलाता है गारो खासी जयंतियां, ये पहाड़ी है गारो, तो ये वाला जो हिस्सा कहलाता है बीच वाला, ये वाला जो बीच वाला हिस्सा कहलाता है, इसे अलग नाम से जाना जाता है। इसे कहा जाता है क्या बच्चों, इसका एक नाम दिया जाता है, उसका नाम है राजमहल गारो गैप। क्या बोलते हैं इसको, राजमहल गारो गैप। इसे मालदा गैप के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि मालदा इलाका आपको यहाँ मिलेगा, तो इसे मालदा गैप भी कहा जाता है। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा जरा समझना। मैं आपसे अगर पूछूँ कि जो यहाँ पर मेघालय के पठार में जो पहाड़ियां हैं, खासी गारो जयंतियां पहाड़ियां हैं, वो बताइए हिमालय का पार्ट है, पूर्वांचल का पार्ट है। हिमालय तो यहाँ तक का हो गया, पूर्वांचल ही हो गया, तो पूर्वांचल का पार्ट है या हिमालय का पार्ट है, या बोलेंगे प्रायद्वीपीय भारत का पठार है के भाग है। तो क्या बोलोगे बच्चों, प्रायद्वीपीय भारत के पठार का वो भाग माना जाएगा। ठीक है, एक और बात याद रखना आप यहाँ पर कि यहाँ जो क्षेत्र है इसका नाम क्या मिलेगा आपको, राजमहल गारो गैप मिलेगा, जिसे हम मालदा गैप के नाम से जानते हैं। क्लियर होगी बात? तो कंफ्यूज आप मत होना, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं जो मैंने आपको बता दिया, अब आपके गलत नहीं होने चाहिए यहाँ तक। क्लियर होगी बात इतनी? ठीक है, चलो अब मैं आपकी कमेंट ले लेता हूँ, कुछ कुछ पूछना हो तो आप पूछ सकते हो। अरे मोबाइल तो स्विच ऑफ हो गया, चलो इसी में देखता हूँ मैं कमेंट आपके। थैंक यू सर आपके ज्ञान, ठीक है, हाँ थैंक यू। मालदा क्यों बोलते हैं बेटा? मालदा यहाँ का इलाका है, आप लोगों ने सुना होगा, ये जो वाला इलाका है ये आप देखेंगे बांग्लादेश का ये वाला क्षेत्र मालदा इलाका कहलाता है। जैसे आपका गांव का नाम होगा वैसे उसका भी नाम है मालदा, मतलब मालदा इलाके का नाम है मालदा, इसलिए मालदा गैप कहते हैं इसको। ठीक है, हाँ, यहाँ तक सभी को क्लियर है? किसी को दिक्कत है क्या?
क्यों आप लोग खाना खाने चले गए हो क्या बेटा मेरे को छोड़ के? सर कुछ जलपान कर लीजिए। हाँ करेंगे, लेकिन आप लोग तो बिना बताए चले गए, मैं पढ़ा रहा हूँ इधर से, कुछ लोग तो चले गए बिना बताए। अच्छा, यहाँ तक सभी को क्लियर है भैया? किसी को कोई डाउट, कुछ पूछना हो, ऐसे क्वेश्चन पूछो जो काम के हो, ठीक है। हाँ ठीक है, यहाँ तक बन जाएगा सभी को, ठीक है। हाँ चेरापूंजी जो है वो इसी खासी पहाड़ी में आता है, बहुत वर्षा होती है वहां पर, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे ये वाला जो हिस्सा है ये मेघालय का पठार है। ये क्या बच्चों, यहाँ पर मेघालय का पठार है और मेघालय का पठार दूर तक फैला हुआ है। क्या यहाँ पर ये दूर तक फैला हुआ है। और आप जानते हैं इधर साइड आपको असम का क्षेत्र मिल जाएगा, यहाँ क्या मिलेगा, असम का क्षेत्र मिलेगा। तो यहाँ पर आपको रेंगमा की पहाड़ी मिलेंगी, मिकिर की पहाड़ी मिलेगी। कौन सी पहाड़ी मिलेगी यहाँ पर आपको? रेंगमा की पहाड़ी मिलेंगी। ये देखो खासी गारो जयंती है तो ये है मेघालय के पठार में आपको ये खासी मिल जाएगा, गारो मिल जाएगा और ये जयंतिया मिल जाएगा। ओके, यहां पर आप जानते हैं असम के क्षेत्र में यहां पर मिकिर की पहाड़ियां हैं। क्या है? मिकिर की पहाड़ियां हैं और यहां पर रेंगमा की पहाड़ियां हैं, ठीक है। हाँ, तो ये पहाड़ियां जो हैं वो असम में मानी जाती हैं, ठीक है, ये वाले भाग में। चलो और कुछ पूछना है? हाँ, जो शिलांग का पठार है, जैसे बोलते हैं मेघालय का पठार है, शिलांग इसकी राजधानी है। ये हिमालय का हिस्सा नहीं है बच्चों, मैंने बताया ना ये वाला हिस्सा इसका हिस्सा है, ये बस काट दिया गया इसलिए आपको अलग दिखता है वो, ठीक है। चलो यहां तक आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से हमारा हिमालय का पार्ट क्या होता है, कवर होता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा हिमालय कवर हो जाएगा। अब इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहां से जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो अब आपको बनना चाहिए, ठीक है। हाँ, अब थोड़ा सा पांच, अब एक काम करते हैं, इसमें दस मिनट का गैप लेते हैं, ठीक है। क्या लेते हैं यहाँ पर हम लोग, अब मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, ये लो, है ना। जब तक आप लोग क्या कर लीजिए, यहाँ पर दस मिनट का रेस्ट होगा, ठीक है। इसका मतलब दस मिनट के बाद क्या होगा, दस मिनट के बाद जो हमारी क्लास पुनः प्रारंभ होगी, ठीक है, दस मिनट का गैप है, आप लोग बढ़िया जो चाय पीता हो चाय पी लीजिए, जो पानी पीता हो पानी पी लीजिए, ठीक है। हाँ, फिर हम इसको शुरू करते हैं, ठीक है। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, यहाँ से ही क्वेश्चन बनेगा आपके एग्जाम में अब, ठीक है। अब परेशान मत होना, यहीं से आएगा क्वेश्चन सारे अब। चलो तो हम लोग भी बैटरी को चार्ज कर रहे थे जब तक।
चलिए, सभी लोगों का हो गया नाश्ता पानी। अब हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं। थोड़ा बीच बीच में रिफ्रेश होते चलिए, ताकि क्या है यहाँ पर मज़ा आए पढ़ने में, है ना, क्योंकि ज़्यादा ऊर्जा रहेगी तो ज़्यादा लंबे समय तक पढ़ेंगे। हाँ, और आपके बाद तसल्ली से पढ़ते जाइए, ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है कि होगा नहीं होगा, किस तरीके से याद होगा, वो मैं आपको समझाते जा रहा हूँ। अगर आप अच्छे से पढ़ोगे तो सारा माइंड में आपका सेट हो जाएगा। <clears throat> चलिए, तो ये हम लोगों ने देख लिया था, हमारा हिमालय का जो पार्ट है वो कंप्लीट कवर आपका यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। चलिए, अब हम यहाँ पर बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत के पठार से भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। कैसे कैसे क्वेश्चन बनेगा मैं आपको वहां पर समझा देता हूं। अब देखिए हमारे पार्ट जो बचे ना बच्चों, छोटे छोटे पार्ट हैं। अब अब ज़्यादा जल्दी जल्दी पार्ट हमारे कवर होंगे, ठीक है। जो मेन मैंने पार्ट था वो आपको समझा दिया, अब आपके छोटे छोटे पार्ट हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सभी लोग जुड़ जाओ। <coughs> खा के सो तो नहीं गए आप लोग? <laughs> नहीं तो क्या नींद लग गई होगी आपकी। हम्म, चलिए सब एक बार फिर से जुड़ जाइए ताकि हम फिर से क्लास स्टार्ट कर सकें। हाँ नहीं, जल्दी कवर हो जाएगा अब तो। देखिए मेन मेन पार्ट तो हमारे अब है, वो होता जाएगा कवर, ठीक है। तो स्टार्ट करें हम लोग, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पर दूसरा पार्ट देखते हैं, जियोमॉर्फोलॉजी का सेकंड पार्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर, प्रायद्वीपीय भारत का पठार। क्या देखेंगे यहाँ पर? प्रायद्वीपीय भारत का पठार, ओके। हाँ, जिसे हम लोग दक्कन का पठार भी कहते हैं। तो इसके बारे में देखेंगे हम किस तरीके से क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए कि इसका विस्तार पूछा जाता है कि कहाँ से कहाँ इसका विस्तार देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अरावली का ये नीचे वाला जो भाई भाग मिलेगा आपको, अरावली का जो नीचे वाला भाग मिलेगा, ठीक है, जिसकी शुरुआत हम देखेंगे गुजरात के पालनपुर नामक क्षेत्र से हो जाती है और ये दिल्ली तक पहुँचता है। आपको पता है अरावली पर्वत का जो विस्तार है वो गुजरात से लेकर दिल्ली तक है। ये मत सोचना कि अरावली सिर्फ और सिर्फ राजस्थान में है, हालाँकि मैक्सिमम हिस्सा जो है इसका राजस्थान में है, लेकिन आप देखेंगे इसका विस्तार गुजरात से लेकर दिल्ली की पहाड़ी दिल्ली तक ये जाना जाता है, ठीक है। अब आप देखेंगे इसके यहाँ से शुरू होता है, एक ये बाउंड्री बनती है, ये क्या होती है, बाउंड्री बनती है इधर साइड में। तो आप बोलेंगे ये प्रायद्वीपीय भारत का जो पठार है, ये क्या है, ये प्रायद्वीपीय भारत का जो पठार है, ठीक है, इधर लास्ट कहाँ पहुँचता है, राजमहल की पहाड़ी तक। यहाँ पर क्या मिलेगा, छोटा नागपुर का पठार, और इधर मिलेगा आपको क्या, विंध्याचल पर्वत श्रृंखला। यहाँ क्या मिलेगी आपको, ये विंध्याचल पर्वत श्रृंखला। तो यहाँ से एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है कि इस प्रायद्वीपीय भारत के पठार का ये कहलाएगा आपका क्या, नॉर्थ वेस्ट। तो इसकी नॉर्थ वेस्ट जो सीमा है, आप बोले जाएगा यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट जो इसकी सीमा है वो कहाँ मिलेगी, तो आप याद रखना अरावली मिलेगा। इसका नॉर्थ वेस्ट में क्या है, यहाँ पर अरावली है, तो इसका विस्तार आपको नॉर्थ वेस्ट में अरावली तक मिलेगा, ठीक है, ये अरावली है। फिर आप बोलेंगे इसका नॉर्थ में विस्तार कहाँ पर है, इसका नॉर्थ में विस्तार मिलेगा आपको विंध्याचल, तो ये क्या मिलेगा, ये विंध्याचल तक ही सीमित है, ठीक है। फिर अगर देखेंगे नॉर्थ ईस्ट में कहाँ तक जाता है, तो ये नॉर्थ ईस्ट में आपको यहाँ पर छोटा नागपुर का पठार तक जाता है, और छोटा नागपुर के पठार की सबसे लास्ट की रेंज क्या मिलेगी आपको यहाँ पर, राजमहल की पहाड़ी। तो इसका विस्तार मिलेगा आपको राजमहल की पहाड़ी, ठीक है, राजमहल की पहाड़ी। और किसके अंतर्गत आता है, तो बोलेंगे छोटा नागपुर का पठार, ओके, छोटा नागपुर का पठार, ठीक है। अब आप बोलेंगे दक्षिण का विस्तार कहाँ मिलेगा, दक्षिण का विस्तार कहाँ मिलेगा, तो आपको यहाँ पर कार्डेमम हिल सबसे लास्ट में एक पहाड़ी मिलेगी, सबसे लास्ट की पहाड़ी मिलेगी कार्डेमम हिल, जिसे बोलते हैं इलायची की पहाड़ी। तो इसका विस्तार मिलेगा कार्डेमम हिल तक। इतनी बात क्लियर है। तो कई बार यहाँ पर से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये बेसिकली कहाँ कहाँ पर फैला हुआ है। अगर हम टोपोग्राफी में एरिया वाइज देखें, एरिया वाइज देखें तो सबसे बड़ा जो एरिया है बेसिकली इनके बीच बीच में भी आपको मैदान देखने को मिलते हैं। तो आपने देखा कि मैदानी क्षेत्र जो है वो भारत की टोपोग्राफी में सबसे ज़्यादा है 43% और 28% है आपके प्लेटू। तो प्लेटू में मुख्यतः इसी का स्थान आता है। और मैदान जो है ना वो एक कंटिन्यू फॉर्म में नहीं है, अलग-अलग हिस्सों में आपको बटे हुए देखने को मिलते हैं। जैसे कुछ इलाकों में मैदान देख लेंगे तो पंजाब वाले हिमालय, मतलब पंजाब वाले क्षेत्र में देखेंगे यहाँ पर तो सिंधु नदी की जो सहायक नदियां हैं सतलज, रावी, ब्यास, इनके द्वारा यहाँ पर मैदान बनाए गए हैं, ठीक है। उसी तरीके से आप देखेंगे ये पूरा जो एरिया कहलाता है ये वाला, ये पूरा गंगा का मैदान है, तो गंगा का मैदान यहाँ पर देखने को मिलेगा, उसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाया हुआ मैदान इस तरीके से, ठीक है। इधर साइड आप देखेंगे तो ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनाया हुआ मैदान मिलेगा, तो इनके मैदानों को भी शामिल कर लेते हैं हम लोग। इसके बीच में आप देखेंगे यहाँ पर से जो निकली हुई नदियाँ हैं, यहाँ पर आप देखेंगे तो चंबल होती है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे इस इलाके में तो यहाँ से चंबल निकलती है, तो चंबल का भी अपना बीच में आसपास के मैदान बनाती है, वो भी कछारी प्रदेश बनाती है। फिर आप जानते हैं यहाँ पर केन नदी भी जाती है, ठीक है, मतलब बेतवा नदी भी जाती है, केन नदी भी जाती है। तो ये पूरे जो क्षेत्र होते हैं ये जालोर मिट्टी के मैदान क्षेत्र होते हैं माने। तो ये मैदान है, लेकिन कंटिन्यू फॉर्म में नहीं मिलेगा, ये ये टुकड़ों में मिलेगा, कभी ये अलग टुकड़ा, ये अलग टुकड़ा, ये अलग टुकड़ा। फिर आप जानते हैं यहाँ पर गोदावरी नदी का डेल्टा है, तो गोदावरी नदी का डेल्टा भी जो क्षेत्र है वो मैदान में आएगा। उसी तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे आगे चलकर इस वाले भाग में तो कृष्णा नदी का डेल्टा मिलेगा, यहाँ पर कावेरी नदी का डेल्टा मिलेगा, यहाँ बेगाई का मिलेगा, पेन्नार का मिलेगा। तो ये क्षेत्र भी क्या है, ये मैदानी क्षेत्र है, ये डेल्टाई प्रदेश होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि भारत देश की टोपोग्राफी में, भारत देश की टोपोग्राफी में या भारत देश की जियोमॉर्फोलॉजी में, भू आकृतिक प्रदेश में सबसे ज्यादा विस्तार किसका है, तो बोलना मैदान का विस्तार है, वो मैंने आपको पढ़ा दिया। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की जियोमॉर्फोलॉजी में या भू प्राकृतिक प्रदेश में सबसे बड़ा प्रदेश कौन सा, सबसे बड़ा प्रदेश कौन सा है, तो याद रखना ये प्रायद्वीपीय भारत का पठार है, दक्कन का पठार है, एक सतत रूप से बहुत बड़ा है, ठीक है। तो इसका विस्तार आपको थोड़ा सा आइडिया इसमें होना चाहिए। अब यहाँ पर बात आती है कि इसके अंतर्गत एक पठार नहीं है, इसके अलग-अलग पार्ट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो मैं आपको एक एक करके यहाँ पर समझाते जाता हूँ, ठीक है। ये आप देखेंगे अरावली के इधर साइड आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको एक पठार मिलेगा। यहाँ क्या मिलेगा आपको, एक अरावली के इधर साइड एक पठार मिलेगा। इस पठार को किस नाम से जाना जाता है, तो इसे मेवाड़ के पठार के नाम से जाना जाता है। ये कौन सा पठार है, मेवाड़ का पठार है। और इधर वाला एक पठार मिलेगा आपको, इस पठार को कहा जाता है मारवाड़ का पठार। ये मारवाड़ क्षेत्र है, ठीक है। तो याद रखना जो अरावली पर्वत है, अरावली पर्वत क्या करता है, मारवाड़ और मेवाड़ को अलग करता है। इधर साइड आपको क्या मिलेगा, मारवाड़ का क्षेत्र मिलेगा, और इधर साइड मिलेगा आपको मेवाड़ का क्षेत्र। इसके बीच से क्या मिलेगी आपके यहाँ पर, अरावली रेंज मिलेगी, ओके। और आप जानते हैं इसी मारवाड़ के पठार में आप देखेंगे तो इधर साइड इसके पश्चिमी हिस्से पर आपको थार का डेजर्ट विस्तार देखना मिलेगा। ये लगभग 600 किलोमीटर लंबा और 110 किलोमीटर चौड़ा आपको इसी के अंतर्गत मिलेगा क्या, थार का मरुस्थल, थार का मरुस्थल आता है, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पर हम बात करेंगे मेवाड़ का पठार इसके अंतर्गत पढ़ा जाता है। इसके बाद आप जानते हैं इधर आपको मिलेगा ग्वालियर वाला क्षेत्र, इधर तो इधर मिलेगा मध्य उच्च भारत का पठार मिलेगा, यहाँ मध्य उच्च भारत का पठार है। यहाँ पर आप जानते हैं मालवा का पठार देखने को मिलेगा, मालवा का पठार जो काली मिट्टी का पूरा क्षेत्र है। और आप देखेंगे यहाँ पर मिलेगा आपको दक्कन ट्रेप का पठार, ठीक है। ये क्या मिलेगा यहाँ पर आपको, दक्कन ट्रेप का पठार देखने को मिलेगा। ये पूरा जो रीजन है ठीक है, ये पूरा दक्कन ट्रेप का पठार है, इसे दक्कन ट्रेप के नाम से जाना जाता है। और आपको पता होना चाहिए ये दक्कन ट्रेप का जो इलाका है ये काली मिट्टी का क्षेत्र है बच्चों, क्योंकि ये लावा के जमने से बना हुआ है। ये क्या बना हुआ है? लावा के जमने से बना हुआ है। और इसका विस्तार आपको कहाँ मिलेगा? मालवा के पठार तक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें जो है मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो जरा देखना। ये देखो, माइंड में एक लोकेशन याद रखना, यहाँ पर ये अरावली है, ठीक है। अरावली की इधर साइड क्या है आपका? मारवाड़ का पठार है। इधर साइड आपका मेवाड़ का पठार है, ठीक है। और आप जानते हैं इधर साइड ही आप देखेंगे इधर वाले भाग में, तो यहाँ पर मालवा का पठार है। ये क्या है? ये मालवा का पठार है, ठीक है। और आप इधर साइड देखोगे ए वाले भाग में, इधर साइड में, तो एक तरफ से यहाँ से एक नदी निकलती है, यहाँ पर आपको नाग माउंटेन मिलेगा, स्नेक माउंटेन मिलेगा। इसी स्नेक माउंटेन से एक नदी निकलती है, उसका नाम होता है लूनी नदी। क्या नाम है इसका? नदी का नाम होता है लूनी नदी, आपने पढ़ा होगा लूनी नदी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर लोकल में इसे लूनी नदी के नाम से नहीं जानते हैं। किस नाम से जानते हैं इसे? इसे सागरमती के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? सागरमती नदी के नाम से जानते हैं। फिर बाद में चलकर इसे क्या होता है? सरस्वती के नाम से जानते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो प्राचीन जो सरस्वती नदी है वो यहीं से गुजरती है, तो बाद में इसे सरस्वती के नाम से जानते हैं और फिर बाद में चलकर इसे लूनी नदी के नाम से जानते हैं। तो लास्ट में इसका नाम पड़ता है लूनी नदी, ठीक है। और बाद में जाकर क्या होता है? कच्छ के रन में जाकर समाहित हो जाती है। क्या होती है? कच्छ के रन में जाकर ये समाहित हो जाती है, ठीक है। तो आरावली के इधर साइड से, आरावली के क्या होगा आपको वेस्ट साइड से, जहां पर आपको क्या मिलेगा? पूरा की पूरा एक रेगिस्तान का क्षेत्र मिलेगा, ठीक है। थार का मरुस्थल कहाँ मिलेगा? हिमालय, जो आपका अरावली है, अरावली के कहाँ मिलेगा? पश्चिम में मिलेगा। लगभग 600 किलोमीटर लंबा है, 110 किलोमीटर चौड़ा है। थार का मरुस्थल आपको यहीं पर मिलेगा, ठीक है। इधर वाला जो क्षेत्र है, इधर साइड से एक नदी निकलती है, उस नदी का नाम है बनास नदी। क्या नाम है उस नदी का? नाम है बनास नदी। और यही बनास नदी जो है ये मेवाड़ के पठार से होते हुए जब जाती है तो आप जानते हैं इधर से हमारी कौन सी जाती? चंबल। तो चंबल ये मालवा के क्षेत्र से जब जाती है तो यहाँ ये मेवाड़, मतलब ये मेवाड़ के पठार और एक ही बीच से जाती है, तो यहाँ पर बनास आकर मिल जाती है चंबल से। तो बनास नदी ऐसा माना जाता है कि राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। राजस्थान वाले अब क्या मानते होंगे मुझे पता नहीं, लेकिन अगर आप नेशनल लेवल में पढ़ते हैं geography को तो उसमें माना जाता है कि बनास नदी राजस्थान की सबसे लंबी नदी मानी जाती है, ठीक है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि लूनी नदी क्या है, सबसे लंबी नदी है, लेकिन लूनी नदी का अंतिम जो क्षेत्र है वो पता नहीं चलता ना, क्योंकि अरब सागर में जाकर नहीं गिरती है वो, वो कच्छ के रन में जाके गायब हो जाती है, उसका पानी पूरा वहीं समाहित हो जाता है, पूरा पूरा स्पॉट होता है, अंदर ही घुस जाता पानी उसका, इसलिए लूनी नदी को नहीं मानते हैं। किसको मानते हैं यहाँ पर? बनास नदी को मानते हैं, जो चंबल नदी की सहायक नदी है, और यही चंबल जाके क्या मिलती है, इटावा के पास में यमुना से मिल जाती है, और फिर यमुना क्या होती है, इलाहाबाद के पास में जाकर गंगा से मिल जाती है। ये सारा पूरा रिवर सिस्टम है इसका, ठीक है। तो यहाँ से कई बार अगर क्वेश्चन आता है तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो अरावली वाला भाग है, अरावली भाग क्या करता है, मारवाड़ के पठार को मेवाड़ के पठार से अलग करता है, एक बार, ठीक है। फिर आप जानते हैं मारवाड़ क्षेत्र और ये मेवाड़ क्षेत्र, इन दोनों को मिलाने के लिए क्या होता है, इन दोनों को मिलाने के लिए यहाँ पर एक दर्रा मिलेगा आपको। क्या मिलेगा यहाँ पर? एक दर्रा मिलेगा, उसे गोमल दर्रा भी कहते हैं और उसे ध्यान रखना गोमर दर्रा भी बोलते हैं, नाम नाम अलग है, कोई दिक्कत नहीं उसे, ठीक है। तो इस दर्रे के माध्यम से क्या होता है, मारवाड़ का क्षेत्र जो होता है मेवाड़ के क्षेत्र से कनेक्ट हो जाता है, फिर यहाँ के लोग यहाँ चले जाते हैं। यहीं पर आपको मिलेगा माउंट आबू और यहीं मिलेगा आपको गुरु शिखर। आप जानते हैं माउंट आबू यहाँ भी क्या है, एक ऊंचा श्रृंखला है। गुरु शिखर यहाँ की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, जो 1722 मीटर मानी जाती है लगभग। तो ये क्या है, सबसे ऊंचा शिखर माना जाता है किसका, अरावली का। अरावली का विस्तार कहाँ पर मिलेगा? अरावली का विस्तार आपको ध्यान रखना है गुजरात के पालनपुर से लेकर ये दिल्ली की पहाड़ी रायसीना हिल्स तक देखने को मिलता है, ठीक है। इसे दिल्ली में दिल्ली की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है। इसी में ध्यान रखना कुंभलगढ़ का शिखर ही मिलता है। खैर ये सब चीज़ें हम अभी नहीं पढ़ेंगे क्योंकि जब डिटेल से पढ़ते हैं तो उसको थोड़ा अलग ही तरीके से पढ़ते हैं। अभी फिलहाल अभी शॉर्ट में कवर करिए इसको, ठीक है, जो एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है यहाँ पर, ठीक है। हाँ, यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण है बच्चों दक्कन का पठार। ये दक्कन का पठार जो है इसे दक्कन ट्रेप भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसको? दक्कन ट्रेप, इसे कहा जाता है दक्कन ट्रेप। यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, क्यों आता है जरा देखना, इसलिए महत्वपूर्ण है दक्कन ट्रेप क्योंकि ये लावा के दरारी उद्भेदन से बना है। ये क्या बना बच्चों? लावा के दरारी उद्भेदन से बना है। जब दरार से लावा निकलता है ना तो पूरा फैल जाता है। क्या होता है? जब लावा दरार से निकलता है तो पूरा फैल जाता है। तो ये यहाँ पर पूरा फैल गया, यहाँ पर पूरा ऐसा फैल गया, इसलिए लोग कहते हैं कि यहाँ पर ज्वालामुखी के प्रमाण मिले हुए हैं। आपको पता है जो लोनार झील है, लोनार झील, इसके बारे में कई मिथ हैं, अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से बोलते हैं। कुछ लोग बोलते हैं क्रेटर झील है। क्रेटर झील मतलब यहाँ पर पहले ज्वालामुखी रहा होगा, ज्वालामुखी का जो मुख होता है उसे क्रेटर कहते हैं, उसी में बाद में जाकर पानी भर गया तो बन गई वहां पर लोनार झील। ओके, कुछ लोगों का मानना है कि वहां पर बहुत बड़ा उल्कापिंड आके गिरा हुआ था तो वहां पर हिस्सा दब गया था, धंस गया था, गड्ढा बन गया था, उसी में बाद में जाकर जब पानी भरा तो बोला गया भैया कि बन गया क्या आपका कि ये लोनार झील बन गई। तो अलग अलग कोई क्रेटर झील बोलता है, कोई उसे उल्का पिंड से बनी हुई झील बोलता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखा जाता है तो ये क्षेत्र जो है इतना तो पक्का है कि यहाँ पर लावा का उद्भेदन हुआ होगा और ये लावा पूरा इलाके में फैल गया। यही लावा जो है वो ठंडा होकर क्या बना, चट्टान के रूप लिया। ये लावा ने क्या किया, चट्टान का रूप लिया और यही चट्टानें क्या हुई, अपर्दित अपक्षय होकर मिट्टी में कन्वर्ट हो जाती है। तो जब ये मिट्टी बन जाती है तो यही कहलाती है बच्चों काली मिट्टी का क्षेत्र। क्या होता है, ये यहाँ पर कहलाता है काली मिट्टी का क्षेत्र। और आप जानते हैं इस लावा में, इस लावा में क्या होता है, लोहे के अंश पाए जाते हैं। क्या होता है, इसी लावे में लोहे के अंश पाए जाते हैं, जिसे ध्यान रखना एक विशेष नाम से जाना जाता है, उसे बोलते हैं यहाँ पर टिटेनी, ठीक है, मैग्नेटाइट। तो टिटेनी मैग्नेटाइट जो होता है वो बेसिकली देखा जाए यही माना जाता है कि लोहे का अंश है, ये बेसिकली इसकी वजह से होता है इसका रंग काला। तो काला रंग जो होता है वो होता है इसका आपका क्या, टिटेनी मैग्नेटाइट की वजह से होता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब ये वाला क्षेत्र कहाँ मिलेगा, ये वाला पूरा मिलेगा महाराष्ट्र में, इसका सबसे बड़ा क्षेत्र है, महाराष्ट्र में इसका सबसे बड़ा क्षेत्र है। मालवा के पठार तक इसका विस्तार मिलेगा, मध्य प्रदेश में मिलेगा। इसके अलावा आप जानते हैं यहाँ पर काठियावाड़ा वाला जो क्षेत्र है, काठियावाड़ा वाला जो क्षेत्र है, ये बेसिकली नीचे वाले क्षेत्र में तो काली मिट्टी देखने को नहीं मिलती है। आप अगर देखोगे ये गुजरात का ये वाला जो पार्ट है, ये देखो, ये गुजरात का ऐसा वाला पार्ट है, ये वाला पूरा, तो <clears throat> यहाँ पर देखो, ठीक है, ये आप जानते हैं गुजरात वाला जो पार्ट है इस तरीके से ऐसा, ये कहलाता है आपका काठियावाड़ा प्रायद्वीप। ये कहलाता है क्या, काठियावाड़ा प्रायद्वीप, क्योंकि इधर से भी पानी से घिरा है, इधर से भी पानी से घिरा, इधर से भी पानी घिरा है, ये कहलाता है काठियावाड़ा प्रायद्वीप। तो काठियावाड़ा प्रायद्वीप में पता क्या है, इधर कोने में आपको ध्यान रखना बलुई मिट्टी देखने को मिलेगी। क्या मिलेगी यहाँ पर, बलुई चिकनी मिट्टी देखने को मिलेगी। ऊपर साइड आपको जानते हैं रेगिस्तान का विस्तार है, यहाँ पर थार का मरुस्थल का क्या बोलते हैं, ये अरावली वाला विस्तार है, यहाँ पर भी बहुत आपको मिलेंगे, रेतीली मिट्टी मिलेगी। यहीं पर कच्छ का रन देखने को मिलेगा, इधर साइड छोटा रन कच्छ का रन। तो ये वाला क्षेत्र रेतीला है। ये बीच वाले भाग में ही आपको क्या मिलेगा, काली मिट्टी का क्षेत्र मिलता है, ये वाला ऐसा, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए काठियावाड़ का जो मैदान है, काठियावाड़ का जो मैदान है वहां पर देखने को मिलेगी क्या, काली मिट्टी। प्रायद्वीप में मिट्टी नहीं मिलती है, प्रायद्वीप में तो ये बलुई मिट्टी मिलती है। ये वाला अंदर का जो भाग है यहाँ पर देखने को मिलता है काली मिट्टी। और यही वाला जो भाग है देखो मैं अंदर से बनाया हूँ, देखो इसको, ये बनाया हूँ अंदर से, ये निकल के आता फिर इधर वाला, ये पूरा कहलाता दक्कन ट्रेप। तो दक्कन ट्रेप जो वो किससे बना है बच्चों, काली मिट्टी से बना है, लावा के जमने से बना है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। इसका विस्तार कहाँ मिलेगा, दक्कन ट्रेप का विस्तार आपको गुजरात में मिलेगा, ठीक है, मध्य प्रदेश में मिलेगा। सबसे ज़्यादा विस्तार कहाँ मिलेगा? महाराष्ट्र में मिलेगा। फिर आप जानते हैं उत्तरी कर्नाटक में मिलेगा, उत्तरी कर्नाटक में भी देखने को मिलता है इसका विस्तार। और यहाँ पर आप देखेंगे तो उत्तर पश्चिमी नॉर्थ वेस्ट आंध्र प्रदेश में भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये जो पूरा क्षेत्र है, ये पूरा जो क्षेत्र है ये दक्कन ट्रेप का है और इसका मेन रीजन कौन सा है? महाराष्ट्र है। और एक काली मिट्टी का क्षेत्र है, इसलिए आप देखेंगे यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा कपास की खेती देखने को मिलती है। काली काली मिट्टी जो होती है वो कपास के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है, इसलिए यहाँ के लोग क्या करते हैं, कपास की खेती करते हैं। इतनी बात क्लियर है, कोई दिक्कत किसी को नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो अब यहाँ पर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, वो थोड़ा सा ध्यान रखना। ये देखो, ये आपका क्या होगा, दक्कन का पठार हो गया पूरा, ठीक है। यहाँ देखो, इस वाले इलाके में आपने देखा, अलग कलर से बना देता हूं इसको मैं, ये देखो यहां से ये बीच वाला हिस्सा ऐसा करके ये आपका मालवा का पठार तक जाता है और ऐसा हिस्सा फैलकर ये ऐसा आता है, ये है, ये पूरा आपका मिलेगा दक्कन ट्रेप। ये क्या मिलेगा आपका पूरा, ये दक्कन ट्रेप है, ठीक है। एक काली मिट्टी का क्षेत्र है, एक मिलेगा दक्कन ट्रेप अर्थात काली मिट्टी का क्षेत्र, ओके। हाँ, ये दक्कन ट्रेप हो गया, काली मिट्टी का क्षेत्र हो गया। अब इधर साइड आप देखोगे नीचे तो मिलेगा कर्नाटक का पठार। क्या मिलेगा यहां पर? नीचे साइड आप देखोगे यहां पर तो मिलेगा कर्नाटक का पठार, ठीक है। ये मिलेगा कर्नाटक का प्लेटू। और कर्नाटक के पठार में क्या चीज आपको ध्यान रखनी है, एक कर्नाटक का जो पठार है इसमें कुछ पहाड़ियां आपको देखने को मिलती है। क्या होती है, आपको कुछ पहाड़ियां देखने को मिलती है। और ये जो पहाड़ियां बच्चों बड़ी प्राचीन पहाड़ियां हैं। ये क्या है, ये जो पहाड़ियां हैं बड़ी प्राचीन पहाड़ियां हैं। और आपको पता है इसका निर्माण कब हुआ है? इसका निर्माण तब हुआ है जब यहाँ पर अरावली का निर्माण हो रहा था, तब उसी समय यहाँ के भाग का भी निर्माण हो रहा था। सोचो इतना पुराना है। इसलिए आप देखेंगे इस वाले भाग में, इस वाले भाग को यहाँ पर दो चीजें आपको देखने को मिलेंगी कर्नाटक वाले भाग में। पहला मिलेगा जो अरावली के साथ में यहाँ पर चट्टानों का निर्माण हुआ है, उन्हें कहते हैं यहाँ पर धारवाड़ क्रम की चट्टानें। ध्यान रखना यहाँ पर धारवाड़ क्रम की चट्टानें मिलती हैं, धारवाड़ क्रम की चट्टानें देखने को मिलती है। कहां पर? इस कर्नाटक के पठार में। अगर आपसे पूछा जाए सबसे पुरानी चट्टानें कहां मिलती हैं भारत में, तो देखो आर्कियन युग की चट्टानें जहां पर ये आपका अरावली का निर्माण हुआ है, वो चट्टानें तो इतनी पुरानी हो चुकी हैं कि अब वो मूल रूप में बची ही नहीं है, ठीक है। तो उससे पुरानी फिर कौन सी होगी? धारवाड़ क्रम की चट्टानें होंगी। तो धारवाड़ क्रम की जो चट्टानें बच्चों, वो आपको इसी कर्नाटक के पठार में देखने को मिलती है। और यहाँ पर आपको ऐसा पहाड़ी रीजन मिलेगा आपको यहाँ पर, इसे कहा जाता है बाबा बुदन की पहाड़ी। यहाँ पर आपको कुछ पहाड़ियां मिलेंगी, उसे कहा जाता है बाबा बुदन की पहाड़ी, ठीक है। और बाबा बुदन की जो पहाड़ी है वो किस लिए फेमस है? तो याद रखना ये लोह अयस्क के लिए फेमस है। किसके लिए है? यहाँ पर लोह अयस्क देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्या मिलेगा? लोह अयस्क देखने को मिलेगा। और इसी बाबा बुदन की पहाड़ी के क्षेत्र में हम देखेंगे यहाँ पर तो कॉफी का सबसे ज्यादा उत्पादन किया जाता है। क्या होता है? कॉफी का यहाँ पर सर्वाधिक उत्पादन इसी कर्नाटक के क्षेत्र में, इसी बाबा बुदन के क्षेत्र में किया जाता है। कॉफी का सर्वाधिक उत्पादन इसी क्षेत्र में होता है। क्यों? क्योंकि भारत देश में कॉफी को लाने वाला, जो कॉफी आप पीते ना, इसको लाने वाला व्यक्ति भी कौन था? बाबा बुदन साहब थे। ये मुस्लिम थे, ये हज यात्रा में गए हुए थे। तो इन्होंने क्या किया था, यमन से होकर गुजर रहे थे, अरब क्षेत्र से गुजर रहे थे। तो इन लोगों ने देखा कि यार ये लोग क्या पी रहे हैं, तो उन्होंने पूछे भाई आप क्या पी रहे हो? तो बोले कुछ नहीं, हम लोग पी रहे हैं क्या, कॉफ़ी। बोले हमारे यहाँ तो चाय चलती है। तो उन्होंने बोला ठीक है, आप इसको ले जा लो, आप भी पीना वहाँ पर बढ़िया मस्त। तो इस तरीके से क्या हुआ, हमारे यहाँ पर बाबा बुदन ने क्या ला लिए, कॉफ़ी ला लिए। और इसी क्षेत्र में उन्होंने पहले क्या किया था, एक्सपेरिमेंट के तौर पर लगाया था। और कॉफ़ी जब उत्पादन होने लगी तो लोग क्या करने लगे, उत्पादन करने लगे। तो इसी बाबा बुदन के क्षेत्र से क्या होता है, कॉफ़ी का आगाज होता है। तो उन्होंने जो कॉफ़ी लेकर आए थे वो अरेबिका किस्म की कॉफ़ी लेके आए थे। क्या लेके आए थे बच्चों यहाँ पर? अरेबिका किस्म की कॉफ़ी लेके आए थे। और भारत देश में आज भी क्या होता है, सिक्सटी परसेंट अरेबिका कहवा का उत्पादन होता है। भारत देश में सिक्सटी परसेंट किस कहवे का उत्पादन होता है? अरेबिका का होता है, क्योंकि ये अरब क्षेत्र से आती है, इसलिए इसे अरेबिका बोलते हैं। एक और आपको ध्यान रखना, कहवा की किस्म होती है उसे बोलते हैं रोबस्टा कहवा। रोबस्टा कहवा जो होता है यह भी ध्यान रखना भारत देश में होता है, लगभग इसका 40 परसेंट जो होता है वो यही उत्पादन होता है। सेकंड नंबर में कौन आता है यहाँ पर? रोबस्टा कहवा आता है। तो भारत देश में रोबस्टा कहवा की किस्म की भी उत्पादन करते हैं। एक और कहवा किस्म आती है वो आती है लाइबेरिया कहवा। लाइबेरिया के इलाके में होती है लाइबेरिया कहवा आती है। भारत देश में इसका उत्पादन नहीं होता है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर भारत देश में दो प्रकार के कहवा का उत्पादन होता है। एक अरब क्षेत्र से आया था, उसे बोलते हैं अरबी का कहवा, और एक रोबस्टा कहवा होता है। तो आपको पता होना चाहिए भारत देश में सबसे ज़्यादा इस किस्म का उत्पादन किया जाता है। और कहाँ पर होता है? ये बाबा बुदन के क्षेत्र में ही होता है, ठीक है। तो कर्नाटक का पठार थोड़ा सा इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो अब फिर आप देखेंगे इधर तो सारे पहाड़ी के क्षेत्र हैं, इधर आपका वेस्टर्न घाट है, इधर आपको फिर नीलगिरी हुआ, यहाँ पर पूरा फिर पालनी हुआ, अगस्त अल्लामलाई हुआ, ये सारा जो है पहाड़ी का क्षेत्र है, ठीक है। इधर आप देखेंगे ऊपर साइड तो ये केरल वाले के क्षेत्र के ऊपर यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आपको एक पठार देखने को मिलेगा, एक पठार यहाँ मिलेगा और इसी से लगा हुआ एक और पठार यहाँ पर मिलेगा।
ठीक है। इस पठार को क्या होता है बच्चों, यहाँ पर नदी काट देती है। क्या करती है, ये नदी आती है, यहाँ से आती है, आप जानते हैं गोदावरी। क्या होती है, यहाँ से एक नदी आती है, उसका नाम होता है गोदावरी। गोदावरी नदी आती है यहाँ पर त्र्यंबकेश्वर से निकल के और इस वाले हिस्से से जाती है और इसको ऐसी काट देती है, ऐसा करके काट देती है, ठीक है। तो ऊपर वाला जो भाग है, ये ऊपर वाला जो भाग है, ये कहलाता है तेलंगाना का पठार। ये ऊपर वाला हिस्सा कहलाता है क्या यहाँ पर, ये तेलंगाना का पठार, ठीक है। और नीचे वाला कहलाता है रॉयल सीमा का पठार। तो कई बार पूछ लिया जाता है कि रॉयल सीमा का पठार कहाँ पर है, तो बोल देना आंध्र प्रदेश में ही। ये कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में है। तेलंगाना का पठार कहाँ पर है, ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों में है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों में है। और कौन सी नदी इन पठारों को अलग करती है बच्चों यहाँ पर, तो गोदावरी नदी क्या करती है, इसे दो भागों में बांट देती है, एक ऊपर है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, वो क्या चीज़ है जरा समझना। <clears throat> किस पेन से करूँ इसको, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर पहाड़ियाँ मिलेंगी। ये रॉयल सीमा के पठार में आपको कुछ यहाँ पर पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी। उन पहाड़ियों के बारे में एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ पर कौन कौन सी पहाड़ियाँ रॉयल सीमा के पठार में कौन कौन सी यहाँ पर पहाड़ियाँ मिलेंगी यहाँ पर, तो यहाँ पर मिलेगी आपको बैलीगोंडा, ठीक है, पालगोंडा और नल्ला मलाई। यहाँ मिलेगी क्या, नल्ला मलाई। अन्ना मलाई मत बोलना इसको, क्या बोलना, नल्ला मलाई, ठीक है। ये कहाँ मिलेंगी बच्चों, यहाँ पर रॉयल सीमा के पठार में देखने को मिलेंगी। अभी मैं बताऊंगा यहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, बस एक बार पूरा पिक्चर क्लियर कर लीजिए आप। क्या कर लीजिए यहाँ पर, सबसे पहले आप इसमें पिक्चर क्लियर कर लीजिए। जब आप पिक्चर क्लियर कर लोगे ना बच्चों, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी पढ़ने समझने में, ठीक है। और मैं आपको इस तरीके से पढ़ा रहा हूँ कि इससे बाहर कुछ नहीं होता क्वेश्चन। मैं बोला एक बार बस, सिर्फ आपको क्या करना होता है, एक बार बस पढ़ना होता है, एक बार पढ़ो, सॉलिड पढ़ो। हालांकि मैं आपको इतना सॉलिड नहीं पढ़ा रहा हूँ अभी, अभी तो बहुत शॉर्ट में हम लोग कवर कर रहे हैं, लेकिन फिर भी इतना कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर ताकि आपका काम हो जाएगा, ठीक है। इतने में आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। तो फिर आप जानते हैं ये जो आपका रॉयल सीमा का पठार है, कई बार सीधे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। क्या पूछ लिया जाता है भैया कि रॉयल सीमा का जो पठार है वो बेसिकली देखा जाए किस राज्य में आता है। कई लोगों को तो पता नहीं होता, पूरा पढ़ लेते हैं geography और उनसे एक मरी से चीज नहीं बनती कि रॉयल सीमा का पठार क्या है, तो फिर आप दिक्कत में पहुंच जाएंगे आप इसमें, ठीक है। हाँ, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। मैं और एडिशनल जानकारी इनकी दूंगा अभी, ये मोटा मोटा आप थोड़ा समझ लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा इसका, ठीक है। हाँ, अब मैं यहाँ पर ऊपर ले जाता हूँ इसका तेलंगाना के पठार, थोड़ा बैठते जाएँ क्या, थोड़ा पैर दर्द करने लगे अब, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर जैसे ही आप ऊपर जाएंगे इसके, तो ऊपर मिलेगा आपको दंडकारण्य का पठार मिलेगा। क्या मिलेगा आपको यहाँ पर? दंडकारण्य का पठार। नाम सुना आपने दंडकारण्य का पठार, ठीक है। जो दंडकारण्य का पठार है बच्चों, ये छत्तीसगढ़ में मिलता है। कहाँ मिलता है? ये छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेगा। आगे देखो, इधर साइड आपको <clears throat> छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में आपको ये मिलेगा पूरा दंडकारण्य का पठार। ये क्या मिलेगा आपको? दंडकारण्य का पठार, ठीक है। ये पठार भी देखा जाए तो खनिज संपदा की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है बच्चों। यहाँ पर आप जानते हैं कोयला भी मिलता है, लोहा भी मिलता है यहाँ पर, ठीक है, छत्तीसगढ़ में। और फिर आप देखेंगे इधर साइड पहुंच जाइए तो आपको मिलेगा यहाँ पर छोटा नागपुर का पठार। क्या मिलेगा यहाँ पर? ये छोटा नागपुर का पठार देखने को मिलेगा, ठीक है। छोटा नागपुर के पठार में आप ऊपर साइड चले जाएंगे, ऊपर साइड ये वाला, तो कहलाते हैं हजारीबाग का पठार। ये हजारीबाग में इसलिए बोल देते हैं बच्चों इसको क्या, हजारीबाग का पठार। और नीचे वाला जो हिस्सा कहलाता है ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये कहलाता है आपका रांची में है, झारखंड की राजधानी कहाँ, रांची है ना, जिसे बोलते हैं रांची का पठार, ठीक है। और इसी हजारीबाग में, इसी हजारीबाग में मतलब इसी छोटा नागपुर के पठार में इसकी सबसे ऊंची चोटी मिलेगी पारसनाथ की चोटी। क्या मिलेगी यहाँ पर? ये पारसनाथ की जो चोटी है वो यहीं पर मिलेगी, हजारीबाग वाले भाग में, ठीक है। और आप जानते हैं यहीं के बीचों बीच से निकलती है क्या नदी, एक निकलती है उसका नाम है दामोदर नदी। क्या निकलती है बच्चों यहाँ पर से? यहाँ से दामोदर नदी निकलती है और इस दोनों पठार को बिल्कुल अलग कर देती है। और यही दामोदर क्या होती है, बाद में चलकर बच्चों हुगली में जाकर मिल जाती है, फिर हुगली सीधे क्या होती है, बंगाल की खाड़ी में आके गिर जाती है। तो आप देखेंगे ये दामोदर क्या होती है, हुगली में जाकर मिल जाती है, ठीक है। हाँ, तो ये रांची के पठार और हजारीबाग के पठार को ये अलग करती है। और ये पूरा क्या होती है, एक प्रकार से देखा जाए तो ये भ्रंश घाटी बनाती है बच्चों। मैंने आपको बताया कि हमारे यहाँ पर तीन भ्रंश घाटियां बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्या है? तीन भ्रंश घाटियां बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। कौन कौन सी जरा समझना, इसको भी समझ लो। भारत देश में तीन महत्वपूर्ण रिफ्ट वैली हैं, डायरेक्ट यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है? रिफ्ट वैली अर्थात भ्रंश घाटी। भारत देश की महत्वपूर्ण रिफ्ट वैली कौन सी है या भ्रंश घाटी कौन सी है, ठीक है। सबसे पहले आप समझो भ्रंश घाटी होती क्या है। जैसे मान लो दो यहां पर स्थल के खंड हैं, ये क्या मान लीजिए दो स्थल के खंड हैं, एक दूसरे से जैसे ही अलग होते हैं, क्या होते हैं, जैसे ही एक दूसरे से अलग होते हैं तो बीच वाला भाग ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, नीचे चला जाता है, धंस जाता है, क्योंकि ये भाग अलग हुआ है। तो ये नीचे वाला जो भाग है वो इधर से देखता है, यहाँ कोई व्यक्ति देखता है तो ऐसा लगता है भाई ये तो बहुत ऊंचा पर्वत है, इधर का भी देखता है तो ऊंचा पर्वत है, तो आजू बाजू बोलते हैं ब्लॉक हो गया वो। तो वहीं से बनता है क्या, वो जो ब्लॉक वाला हिस्सा है वो कहलाता है रिफ्ट वैली। क्या कहलाती है वो? रिफ्ट वैली। आजू बाजू के हम ब्लॉक पर्वत भी उसे बोल सकते हैं, ठीक है। अब इधर साइड का भाग पर्वत भी हो सकता है, पठार भी हो सकता है, क्योंकि पठार भी ऊंचा होता है, पर्वत भी ऊंचा होता है।
तो आप देखेंगे ज़रूरी नहीं कि रिफ्ट वैली जो है, ये जो रिफ्ट वैली है ज़रूरी नहीं कि पर्वतों के बीच में बने, ये पर्वतों के बीच में भी बन सकती है। ये क्या हो सकती है? ये पर्वतों के बीच में भी बन सकती है, ये पर्वत एवं पठार के बीच में भी बन सकती है, पर्वत एवं पठार के बीच में भी बन सकती है, और ये पठार एवं पठार के बीच में भी बन सकती है। बस अंतर है कि क्या होना चाहिए, गहरी होनी चाहिए ताकि पानी यहाँ से बह सके, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये आपका हो गया गुजरात वाला क्षेत्र, ठीक है, ये गुजरात वाला क्षेत्र हो गया। यहां देखो इधर साइड से है आपका विंध्याचल, ठीक है, ये थोड़ा ऐसा है, इधर साइड ऐसा है, ठीक है, हाँ, ये राजस्थान साइड मुड़ जाता आगे जाकर। ये है आपका विंध्य श्रेणी, इसे आप बोल सकते हैं विंध्याचल, क्या बोलेंगे इसे? विंध्याचल। और यहां पर आपका मिलेगा सतपुड़ा, यहां क्या मिलेगा? सतपुड़ा। और यहां पर मिलेगी आपकी ग्वालन घाटी, ठीक है। अब देखो यहां पर सतपुड़ा और जो विंध्याचल है, ये सतपुड़ा और विंध्याचल है, इसके बीच से नदी बहती है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है नर्मदा। ये नर्मदा नदी है। तो नर्मदा नदी क्या हो रही है? भ्रंश घाटी से होकर गुजर रही है। इसके भ्रंश कौन कौन बना रहा है? विंध्याचल और सतपुड़ा जो है मिलके बना रहे हैं क्या? रिफ्ट वैली बना रहे हैं, ठीक है। उसी तरीके से यहां पर सतपुड़ा और ग्वालन की पहाड़ी है, इसके बीच से बहती है नदी है, ये है ताप्ती नदी। ये क्या यहाँ पर है? ताप्ती नदी है। तो ताप्ती नदी भी क्या बनाती है? रिफ्ट वैली है। क्यों? इधर साइड भी पर्वत है, इधर साइड भी पर्वत है। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना। उसी तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे छोटा नागपुर के पठार में जाएंगे तो ऊपर आपका क्या है? हजारीबाग का पठार है। ये क्या है ऊपर? हजारीबाग का पठार है। और नीचे साइड आप देखेंगे यहाँ पर तो रांची का पठार है, ये रांची का पठार है। और इसके बीचों बीच से ध्यान रखना, यहां से बहती है दामोदर, ये दामोदर बहती है, ये दामोदर, ये क्या बहती है? दामोदर नदी बहती है, ओके। इसलिए ध्यान रखना ये तीन रिफ्ट वैलियां बड़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों, भारत देश के लिए तीन रिफ्ट वैलियां बड़ी महत्वपूर्ण हैं।
कौन कौन सी है? नर्मदा रिफ्ट वैली है, याद भी रखना किसके बीच में है, विंध्याचल और सतपुड़ा के बीच में मैंने आपको बता दिया। ताप्ती है रिफ्ट वैली तो वो सतपुड़ा और ग्वालन घाटी के बीच में है, ठीक है। और बोला जाएगा दामोदर नदी जो रिफ्ट वैली है वो हजारीबाग के पठार और रांची के पठार के बीच से जाती है। इतना ध्यान रहेगा सभी को, कोई दिक्कत है? हाँ मैं रेड पेन यूज नहीं करूँगा, रेड पेन में दिखता नहीं है क्या? चलो यहाँ देख लो, यहाँ पर देखो क्या आएगा, रांची का पठार और ये आपका हजारीबाग का पठार है, ठीक है। इन पठार के बीच से नदी बहती है, ठीक है। दामोदर नदी घाटी जो है वो किस लिए जानी जाती है? कोयला उत्पादन के लिए जानी जाती है। सर्वाधिक कोयला आपको इसी नदी घाटी में देखने को मिलेगा। जिस तरीके से यहाँ पर दो नदी घाटियां याद रखना बच्चों, यहाँ पर एक दामोदर नदी घाटी, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन मैं तैयार करा रहा हूं आपको, सारे एग्जाम में आएंगे सारे क्वेश्चन। दामोदर नदी घाटी जो है ये भ्रंश घाटी है पहली बात, और याद रखना एक कोयला उत्पादन के लिए जानी जाती है, एक कोयला के भंडार के लिए जानी जाती है। यहाँ पर कोयले का भंडारण सबसे ज्यादा मिलेगा, कोयले के भंडारण के लिए जानी जाती है। उसी तरीके से असम में आपको मिलेगी सुरमा घाटी, क्या मिलेगी यहाँ पर? असम के क्षेत्र में मिलेगी आपको सुरमा घाटी। ये सुरमा घाटी जो है ये जानी जाती है पेट्रोलियम के उत्पादन के लिए। ये किसी जानी जाती है? ये पेट्रोलियम के उत्पादन के लिए जानी जाती है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना। इतनी बात क्लियर है सभी को? यहां तक सभी को क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो ये मैंने देखो रिफ्ट वैली आपको बता दिया, तीन रिफ्ट वैली है, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो ये आपका ऊपर हजारीबाग का पठार, नीचे आप देखेंगे रांची का पठार, और इसकी जो बाउंड्री बनाती है वो कौन बनाती है? राजमहल की पहाड़ी बनाती है। मैंने आपको बताया था जस्ट अभी, राजमहल की पहाड़ी इसकी बाउंड्री बनाती है। ये क्षेत्र, ये क्षेत्र खनिज दृष्टि से सबसे संपन्न है। ये क्या आएगा? ये जो क्षेत्र है एक खनिज दृष्टि से सबसे संपन्न माना जाता है। खनिज दृष्टि से ये संपन्न क्षेत्र है छोटा नागपुर का पठार। और इसका मेन विस्तार कहाँ मिलेगा? झारखंड में इसका मेन विस्तार मिलेगा। इसके अलावा इसका भाग उड़ीसा में भी देखने को मिलेगा, कुछ भाग हल्का सा पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेगा। तो ये आप देखेंगे मेन भाग इसका मिलेगा झारखंड में, ओके। और इसे कहा जाता है भारत का रूर प्रदेश बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों इसको? एक क्वेश्चन आता है यहाँ पर, इसे कहा जाता है भारत का रूर। अरे भारत का रूर क्या वाला है? तो आप जानते हैं रूर जो है वो जर्मनी का क्षेत्र है। क्या है? रूर जो है वो जर्मनी का क्षेत्र है। और याद रखना जर्मनी का जो रूर क्षेत्र है वो जाना जाता है वहां पर क्या? खनिज संपदा के लिए प्रसिद्ध है। तो उसी जर्मनी के क्षेत्र की तुलना किससे करते हैं हम? छोटा नागपुर के पठार से करते हैं, इसलिए इसे बोल देते हैं भारत का रूर। थोड़ा सा ध्यान रखना इतना बस, ठीक है। चलो इतनी बात सभी को क्लियर है, कोई दिक्कत इसमें होना नहीं चाहिए आपको। अब यहाँ पर आपको बहुत सारी हिल्स मिलेंगी, बहुत सारी पहाड़ियां देखने को मिलेंगी, तो मैं इनको अलग पार्ट में आपको पढ़ाता हूँ, ठीक है। ये क्या होगा आपको मैं अलग पार्ट में पढ़ाऊंगा। तो ये मेन मेन पठार के बारे में आपको बताया, वो क्लियर है आपका। जैसे दक्कन ट्रेप बच्चों, दक्कन ट्रेप में क्या है? काली मिट्टी का क्षेत्र है, सर्वाधिक काली मिट्टी यहीं पर देखने को मिलेगी। नीचे आप पहुंच जाना, यहाँ पर कर्नाटक का पठार मिलेगा, यहाँ बाबा बुदन घाटी क्षेत्र मिलेगा।
जो कोयला आपके लोहा उत्पादन के लिए जाना जाता है, साथ में यहाँ कहवा की खेती भी होती है। ये आप देखेंगे नीचे वाले में धारवाड़ क्रम की चट्टान है। इस धारवाड़ क्रम की चट्टानों में, इस धारवाड़ क्रम की चट्टानों में ध्यान रखना है, इसमें क्या पाया जाता है, आगे पढ़ाऊंगा चट्टानों को, इसमें सोना पाया जाता है। क्या होता है इसमें? सोना पाया जाता है, ठीक है। इसमें ध्यान रखना चांदी पाई जाती है। तो मैंने बताया था कि धारवाड़ क्रम की चट्टानें आपको अरावली में भी देखने को मिलेगी, अरावली में भी देखने को मिलेगी, और साथ में आपको यहाँ पर ए वाले कर्नाटक के क्षेत्र में मिलेगी। अरावली मतलब आप ये वाला क्षेत्र, अरावली में ध्यान रखना जब मिलती है तो अरावली के इस क्षेत्र में यहाँ पर जावरा की खान है। कौन सी खान है बच्चों यहाँ पर? जावरा की खान है। जावरा की खदान जो है वो चांदी के लिए भी जानी जाती है, जस्ता के लिए भी जानी जाती है। ये बहुत फेमस खदान है राजस्थान की जावरा, ठीक है। जैसे खेतड़ी है ना तांबे के लिए, वैसे जावरा की खदान है, वहां पर मिलती है चांदी, क्योंकि वो धारवाड़ क्रम की चट्टानें इस अरावली में भी मिलेगी और आपको यहाँ भी मिलेगी, क्योंकि इनका निर्माण साथ साथ हुआ है। तो यहाँ पर सोना मिलता है। एक कर्नाटक के क्षेत्र में क्या मिलता है बच्चों? सोना मिलता है। यहाँ पर आपको मिलेगी कोलार खदान। क्या मिलेगी यहाँ पर? सोने के लिए यहाँ पर कोलार की खदान है। और एक और खदान है उसका नाम है हट्टी। क्या नाम है उसका? हड्डी में बोलना, क्या बोलना? हट्टी। तो कोलार और जो हट्टी है यहाँ मिलता है सोना, ठीक है। तो किस चट्टान में मिलता है? तो याद रखना यहाँ पर धारवाड़ क्रम की चट्टान में ये मिलता है, ठीक है। चलो थोड़ा सा बैठते जाएं और पढ़ाते जाएं, लंबा है अपना, बारह तेरह घंटे चौदह घंटे कितना हो रहा है देखते जाएंगे अपन इसमें। चलो यहां तक सभी को समझ में आ गया। चलो आपकी कमेंट देख लेता हूं दो मिनट जरा। पहले इधर साइड देख लेता हूं फिर उसमें देखता हूं। बाबा बुदन काफी कर्नाटक में बिल्कुल ठीक है, सही है। अरेबिका कहवा बिल्कुल ठीक है। चलो सभी को समझ में आ रहा है, किसी को कुछ पूछना तो नहीं है? ठीक है। नीलगिरी हिल साउथ में नहीं बच्चे, नीलगिरी हिल सबसे साउथ में नहीं है, सबसे साउथ में कार्डेमम हिल है। अभी मैं आपको हिल्स के बारे में पढ़ाऊंगा ना सौरभ जी, अभी आपको क्लियर हो जाएगा, चिंता ना करिए, ठीक है। हाँ चलो अब मैं इनके दूसरे कमेंट पढ़ लेता हूँ, इनका क्या कहना भाई साहब लोगों का। आनंद आ गया, अच्छा ठीक है, आनंद आ गया।
चलिए, हाँ, पूछने लायक कुछ बचा ही नहीं। अच्छा ठीक है, नहीं बचा तो कोई दिक्कत नहीं, एंजॉय करो। यहाँ तक सभी को क्लियर है? किसी को कोई दिक्कत है क्या? नहीं है ना? आगे पढ़ाऊँ मैं अब? इधर साइड बच्चों कोई दिक्कत है क्या? कोई कंफ्यूजन है क्या? ठीक है, नहीं है, चलो चलो अब हम यहाँ पर आगे पढ़ते हैं, ठीक है। ठीक है, अब आप लोगों का जो आ रहा है प्रॉब्लम, वो ये प्रॉब्लम आ रही है बच्चों कि भैया ये पहाड़ियों के बारे में थोड़ा समझा दीजिए। यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। अब पहाड़ियों के बारे में समझ लो यहाँ पर, ठीक है। ये देखिए, यहाँ से आप जानते हैं शुरू होता है आपका पश्चिमी घाट। क्या होता है? यहाँ से आपका जो है ये पश्चिमी घाट शुरू होता है, ठीक है। और ये पश्चिमी घाट जो है वो लास्ट तक पहुँच जाता है बिल्कुल, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे यहाँ जो पूर्वी घाट है, ये पूर्वी घाट आपको यहाँ से शुरू होता है उड़ीसा के पास से। ध्यान रखना पश्चिम बंगाल नहीं पहुँचता है ना, उड़ीसा के पास से शुरू होता है, ठीक है। और बस यहाँ तक ही आता है, ये नीचे नहीं जाता बच्चों, ठीक है। ये क्या होता है, नीचे नहीं जाता है। लेकिन आप देखेंगे ये वाला जो है, ये वाला जो है वो आपका नीचे तक पहुँच जाता है। यहाँ पर एक हिस्सा मिलेगा, चोटी मिलेगी महेंद्रगिरी की चोटी। अब आप बोलेंगे सर महेंद्रगिरी की चोटी तो उड़ीसा में भी है, बिल्कुल है बच्चों, एक और महेंद्रगिरी ये भी है, एक उड़ीसा में भी आपको क्या होगी, यहाँ पर महेंद्रगिरी की चोटी मिलेगी, उड़ीसा में भी एक और महेंद्रगिरी की मिलेगी, आप परेशान मत होना, ठीक है। हाँ, उसी तरीके से आप देखेंगे विशाखापत्तनम में, आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में भी एक चोटी मिलेगी, उसे बोलते हैं विशाखापत्तनम की चोटी, ये भी मिलेगी आपको यहाँ पर, उससे टेंशन नहीं लेना आप, ठीक है। अब हम यहाँ पर देखते हैं जो घाटियाँ हैं, इसको थोड़ा कुर्सी किधर कर दूँ क्या, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखना है आपकी जो घाटियाँ हैं, इन घाटियों से एग्जाम में बहुत क्वेश्चन बनते हैं। और आपने देखे थे कि जब हमने पिछले बार अभी क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराया था मैंने, तो बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराया था, तो बहुत सारी पहाड़ियाँ आई थी, याद करो मैंने अभी पढ़ाया था तब सेवराई की पहाड़ी आई थी, याद करिए, कार्डेमम हिल आई थी, पालनी पहाड़ी आई थी। तो ये आपको पता होना चाहिए कि पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं। अच्छा, यहाँ पर वार्निंग आ रहा है, the streams current vibrate 2698 KPS is higher than the recommended vibrate. अच्छा, सेटिंग में कोई प्रॉब्लम होगी क्या? अच्छा, आप मुझे बताइए, एक बार कमेंट करके बताइए कि आपको बफरिंग तो नहीं हो रही है ना, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा आया हुआ है। एक बार कमेंट करके मुझे बताइए बफरिंग तो नहीं हो रही है ना क्लास, जल्दी बताओ। एक बार यहाँ बताइए क्या बफरिंग हो रही है क्या, नहीं हो रही है ना? ठीक है, चलिए, हाँ नहीं हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, इधर से भी हो रही है। पश्चिमी घाट तापी से कन्याकुमारी तक, हाँ 1600 किलोमीटर, सब पढ़ाएंगे बेटा, सब पढ़ाएंगे, चिंता मत करो। अभी पहले आप कमेंट करके बताओ बफरिंग तो नहीं हो रही है, <clears throat> ताकि क्या हम लोग थोड़ा सा उसको अच्छे से पढ़ें, ताकि बीच में दिक्कत डिस्टर्बेंस ना हो। बफरिंग नहीं तो हो रही ना, बिल्कुल नहीं हो रही ना? ठीक है, हाँ नो सर, ठीक है चलो। मुझे ऐसा लग रहा था, मैसेज आया था इसलिए मुझे लगा कि बफरिंग तो नहीं हो रही है, ठीक है चलो। अब यहां पर देखिए, ये यहां से शुरू होती है, कहां शुरू होती है? यहां पर आप देखोगे तो ताप्ती नदी यहां क्या करती है, ये खंबात की खाड़ी में आके गिरती है, ठीक है। तो यहां से इसका शुरुआत मान लिया जाता है। जब आप शुरुआत मानेंगे तो यहां महेंद्रगिरी तक जाती है, लगभग आप जानते हैं 1600 किलोमीटर लंबी होती है, ठीक है। और जबकि आप देखेंगे ये वाली जो होती है ये उड़ीसा के इस पॉइंट से शुरू होती है, ठीक है ना, ये वाली भाग ये शुरू होती है यहाँ से और ये यहाँ तक पहुंचती है, ठीक है। अब यहाँ मैं कुछ पहाड़ियों के नाम आपको बताते जाऊंगा, आप ध्यान से सुनते जाना, समझते जाना, ठीक है। ये देखो, ठीक है, ये जो पश्चिमी घाट है और पूर्वी घाट है, ये दोनों आपस में जिस पहाड़ी के माध्यम से मिलते हैं, एक लंबक पहाड़ी है यहाँ पर, इस तरीके की पहाड़ी है, इसे कहा जाता है नील, इसे कहा जाता है नीलगिरी, ये है नीलगिरी, ठीक है, ठीक, मैं आपको बताते जा रहा हूं, यहां से क्वेश्चन बनते एग्जाम में। ये है नीलगिरी की पहाड़ी। नीलगिरी की पहाड़ी के बारे में ध्यान रखना है, क्या करता है, कई बार एग्जाम में आता है कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट इन दोनों को मिलाने वाली पहाड़ी को क्या बोलते हैं हम लोग, तो याद रखना ये नीलगिरी की पहाड़ी के नाम से जानते हैं। इसी नीलगिरी पहाड़ी में एक ऊंची चोटी मिलेगी, उसका नाम है डोडा बेट्टा। ये अलग से एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है। ये जो डोडा बेट्टा है ये कहाँ की ऊंची चोटी है, तो याद रखना नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, ठीक है। ये मिलेगी आपको यहाँ पर। इसी नीलगिरी के क्षेत्र में ध्यान रखना कौन जनजाति रहती है, तो यहाँ पर एक जनजाति का नाम रहता है टोडा। तो इसी नीलगिरी के क्षेत्र में क्या पाई जाती है, टोडा जनजाति पाई जाती है। एक क्वेश्चन भी एग्जाम में काफी आता है। और टोडा जनजाति किसका पालन करती है बच्चों, भैंस का पालन करती है। क्या करती है, ये भैंस का पालन करती है ये लोग, ठीक है। हाँ, अब यहां पर आप देखेंगे, इसके जस्ट आप नीचे जाएंगे, यहां पर इसके नीचे आप जाएंगे यहां पर, तो यहां पर मिलेगा आपको पालनी पहाड़ी। यहां मिलेगा क्या आपको, ये पालनी पहाड़ी, ठीक है। ये पालनी पहाड़ी में क्या खास बात है बच्चों, यहां पर ध्यान रखना एक नेशनल पार्क मिलेगा, उसका नाम है कोडाई कनाल। क्या मिलेगा यहां पर, इसमें एक नेशनल पार्क मिलेगा, उसका नाम है कोडाई कनाल। यहां पर नेशनल पार्क मिलेगा आपको, कहां मिलेगा, पालनी की पहाड़ी में, ओके। फिर आप यहां पर देखेंगे इधर साइड क्रम से, तो यहां मिलेगा आपको अन्ना मलाई की पहाड़ी। यहां क्या मिलेगी बच्चों आपको, ये अन्ना मलाई की पहाड़ी, ठीक है, ये मिलेगी अन्नामलाई। इसी अन्नामलाई की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी मिलेगी अन्नाई मुदी। और आपको पता होना चाहिए ये अन्नाई मुदी जो है वो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। ये क्या मिलेगी आपको? अन्नाई मुदी जो है ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना, कोई दिक्कत किसी को नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर आप जानते हैं सबसे लास्ट में यहां पर पहाड़ी आती है, इसका नाम है कार्डेमम हिल। इसका नाम क्या मिलेगा आपको? कार्डेमम हिल। तो इससे डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है भैया कि सबसे साउथ की पहाड़ी कौन सी है, सबसे साउथ की पहाड़ी कौन सी है? तो याद रखना यहां पर ये कार्डेमम हिल है। इतनी बात क्लियर है, किसी को दिक्कत इसमें क्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये तो हो गई इधर साइड। अब आप जानते हो ये तो इनके नीचे वाले भाग में हो जाती है। अब इधर साइड आपको तमिलनाडु के ये वाला हिस्सा बचता, इधर वाला हिस्सा बचता, इधर वाला, ठीक है। तो तमिलनाडु के इधर साइड तो आपको क्या दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है आपको क्या, पूर्वी घाट। लेकिन इसके अलावा आपको यहाँ पर भी और सारी पहाड़ियां देखने को मिलती हैं। जैसे कुछ पहाड़ियों के नाम मैं बता रहा हूँ, ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है यहाँ से, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। ये देखो यहाँ पर सबसे ऊपर आप जाएंगे यहाँ पर ये वाले भाग में तो एक पहाड़ी मिलेगी, वो ध्यान रखना ये पूर्वी घाट का अलग हिस्सा है, ध्यान रखना, ठीक है। उसे कहा जाता है यहाँ पर सेवराय की पहाड़ी, ठीक है। क्या बोलेंगे वहां पर? सेवराय की पहाड़ी। ये देखो, अच्छा ये ये वाला कलर दिख रहा है, नहीं दिख रहा आपको? मिटा देता हूँ, नहीं तो क्या दिख नहीं नहीं कलर, ठीक है। एक मिनट रुकना, अरे भैया क्या काम नहीं कर रहा क्या? हाँ ये देखो, ठीक है। यहाँ मिलेगी क्या आपको ये सेवराय की पहाड़ी, तो याद रखना ये सेवराय की पहाड़ी कहाँ मिलेगी? तो तमिलनाडु में है, ध्यान रखना। ये क्या मिलेगी आपको? तमिलनाडु में देखने को मिलेगी, ठीक है ना। फिर आप जानते हैं यहाँ पर जवादी की पहाड़ी भी देखने को मिलेगी, वही भी तमिलनाडु में मिलेगी। मैं यहाँ लिख देता हूँ अलग से, ये सारे तमिलनाडु की बात कर रहा हूँ मैं, सारे तमिलनाडु की बात कर रहा हूँ। यहाँ लिख देता हूँ बाजू में सेवराय की पहाड़ी बोलूँ या फिर जवादी की पहाड़ी बोलूँ, ये सब जो है ये तमिलनाडु में है। उसी के फिर मैं पालनी बोलूँ या अन्नामलाई बोलूँ या एक बोलूँ, सारा जो है ये कुछ ध्यान रखना बॉर्डर में है तो केरल में भी आती है और आपकी इसमें आती है। लेकिन सेवराय की पहाड़ी हुई, जवादी की पहाड़ी हो गई, ये कंप्लीटली कहाँ पर आती है? ये तमिलनाडु में आती है। ये थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। अब इसके बाद इसके ऊपर चले जाइए, ऊपर जब आप जाएंगे यहाँ पर तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश पहुंच जाइए। तो मैंने अभी जस्ट आंध्र प्रदेश में आपको बताया था, आंध्र प्रदेश में बताया था। यहां पर ध्यान रखना समानांतर आपको यहां पर तीन पहाड़ियां देखने को मिलती है। आंध्र प्रदेश में इन्हें क्या क्या नाम से बोलते हैं, मैंने बताया था पालगोंडा, ठीक है, बैलीगोंडा, ये सब आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। और साथ में बोलेंगे इसे अन्ना नल्ला मलाई, क्या बोलेंगे यहां पर? नल्ला मलाई। ये सब कहाँ मिलेगी बच्चों? ये सब आपको आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगी। ये सब क्या मिलेंगे आपको? ये ये सारी की सारी आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगी।
इतनी बात क्लियर है? अब मुझे बताओ, जो पहाड़ियाँ एग्जाम में आती हैं क्या उससे संबंधित अब आपको कोई डाउट बचा है क्या? अब मुझे बता दो, पहाड़ियाँ और भी हैं लेकिन जितनी एग्जाम में आती है मैंने आपको बता दिया। अब आप मुझे बता दीजिए कुछ पहाड़ी और पूछनी है क्या जो आपको पता हो और मैं आपको कंफ्यूज दूर कर सकता हूँ उसके लिए? सर थोड़ा बड़ा लिखो, ये बच्चा सब मिलेगा, ये नोट्स आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगी। आपको लग रहा बस ये बहुत बड़ा है, ज़्यादा बड़ा लिखूंगा तो एक ही में समा नहीं पाएगा, कितने सारे पेज बनाना पड़ेगा, कभी इधर कभी इधर। इससे क्या होता है, हमारी एकाग्रता टूटती है। हमें क्या करना होना है, एक ही जगह सारी व्यवस्थित चीज़ें करनी होती है। सब आपको नोट्स दे दूंगा मैं, कहाँ मिलेगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, चिंता मत करो। चलो ठीक है, आप मुझे बताइए यहां तक सबको क्लियर है? कुछ और पहाड़ियों के बारे में पूछना है? ठीक है, और पहाड़ी तो नहीं बताना है आपको? जैसे और नगारी की पहाड़ियां होती है, नगारी की पहाड़ी आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगी, ठीक है। फिर आप जानते हैं पंचमलाई की भी पहाड़ी मिलेगी, सिरुमलाई की पहाड़ी भी मिलेगी। अगर आप चाहो तो लिख सकते हो, मैं आपको यहां पर लिख देता हूं। ऊपर साइड अगर आंध्र प्रदेश में जाओगे आप यहां पर, ठीक है, तो आंध्र प्रदेश में मैंने आपको तीन पहाड़ियां बताया हूं, पालगोंडा, बेलीगोंडा और नल्ला मलाई। इसके अलावा यहां मिलेगी नगारी की पहाड़ी। क्या मिलेगी यहां पर आपको? नगारी की पहाड़ी भी देखने को मिलती है। ये आप चाहें तो और भी इलाका नोट्स कर सकते हैं, ठीक है। और मैंने अभी आपको बताया यहाँ पर सेवराई की पहाड़ी, जवादी पहाड़ी। तो अगर इनका पूछा जाए कि भैया नॉर्थ से साउथ का क्रम भी पूछ ले धोखा से, तो तमिलनाडु में जो यहाँ पर पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी यहाँ पर, अगर इनका वो क्रम पूछ ले तो, तो फिर आप बोलना सबसे ऊपर मिलेगी आपको यहाँ जवादी की पहाड़ी, फिर यहाँ मिलेगी आपकी क्या, सेवराई की पहाड़ी, यहाँ मिलेगी पंचमलाई, फिर मिलेगा सिरुमलाई। ये थोड़ा सा ध्यान रखना। यहाँ मैं लिख देता हूँ तमिलनाडु में, क्या लिखता हूँ यहाँ पर मैं, तमिलनाडु में, ठीक है, ये देखो तमिलनाडु में क्या आएगा यहाँ पर, सबसे उत्तर में आएगा यहाँ पर जवादी की पहाड़ी, ये जवादी की हो गई। फिर आता है यहाँ पर सेवराई की पहाड़ी, ये सेवराई की पहाड़ी हो गई। इसके बाद आता है यहाँ पर पंचमलाई, क्या आएगा यहाँ पर, पंचमलाई, ये भी तमिलनाडु में है। फिर आएगा यहाँ पर सिरुमलाई, ये भी कहाँ पर आएगा, तमिलनाडु में, ठीक है। इन पहाड़ियों को याद रखना, ये तमिलनाडु में ओरिजिनल, ये सिर्फ और सिर्फ तमिलनाडु में आती हैं। बाकी जितनी मैंने बताया हूँ ये तमिलनाडु और केरल की बॉर्डर में है, पालनी भी दोनों की बॉर्डर में, अन्नामलाई बॉर्डर में, अकाडेमम हिल भी बॉर्डर में है, ये अलग है। स्पेशली अगर हम अलग अलग की बात करें तो जिस तरीके से आंध्र प्रदेश में पालगोंडा, बेलीकोंडा, नल्लामलाई और नगारी पहाड़ी है, वैसे यहाँ पर तमिलनाडु में चार पहाड़ियां हैं जो ओनली तमिलनाडु में आती हैं, ये थोड़ा सा ध्यान रखना। बाकी बीच वाली तो मैंने आपको बता ही दिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए ये जो आपका पश्चिमी घाट है इसकी सबसे ऊंची चोटी क्या मिलेगी, कालसुबाई। क्या मिलेगा यहाँ पर, इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो मिलेगी महाराष्ट्र में कालसुबाई, ठीक है। ये मिलेगा यहाँ पर क्या, कालसुबाई। अगर आपसे सिर्फ इतना पूछा जाए कि पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो याद रखना ये कालसुबाई है, ठीक है। और आप लोग बोलते हैं कि ये सह्याद्री इसका नाम रखा जाता है। सह्याद्री तब रखा जाता है बच्चों जब यहाँ पर इस पहाड़ी के साथ में यहाँ पर ग्वालन की पहाड़ियों को भी शामिल कर लेते हैं। क्यों? यहाँ पर आपको पहाड़ी मिलेगी, मैंने आपको बताया था, एक ग्वालन की पहाड़ी है, एक ग्वालन पहाड़ी है। इस ग्वालन पहाड़ी को जब इसके साथ हम शामिल कर लेते हैं तो इसे किस नाम से जानते हैं बच्चों? इसे सह्याद्री के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं इसे? सह्याद्री के नाम से जानते हैं। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। चलो इतनी बात क्लियर है। तो पहाड़ियों के संबंध में जितने भी क्वेश्चन आएंगे आपसे बनना चाहिए। बाकी आप देखेंगे यहाँ पर महाराष्ट्र में अलग अलग पहाड़ियां हैं, जिसमें आप देखेंगे यहाँ पर अजंता की पहाड़ियां मिलेंगी, हरिश्चंद्र की पहाड़ियां मिलेंगी, वो अलग चीजें हैं। बाकी इसके पार्ट की अगर मैं बात करूँ तो ये पार्ट आपका कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट आपका पोर्शन कंप्लीट हो जाता है। क्लियर है बात आपको, ठीक है। अगर आप बोलेंगे इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो यहाँ पर आप देखेंगे आंध्र प्रदेश में यहाँ पर विशाखापत्तनम की चोटी है, सबसे ऊंची चोटी है। फिर सेकंड नंबर महेंद्रगिरी की चोटी है, थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। चलो यहां तक सभी को क्लियर है। अब हम यहां पर देखते हैं इसके किनारे में आपको कुछ घाट देखने को मिलेंगे। क्या मिलेंगे यहां पर? कुछ घाट देखने को मिलेंगे, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट। यहां देखो, यहां पर बात करेंगे पश्चिमी घाट, सॉरी पश्चिमी घाट तो हो गया, पश्चिमी तटीय मैदान क्या पढ़ेंगे यहां पर? पश्चिम में तटीय मैदान मिलेंगे, कोस्टल प्लेन मिलेंगे, पश्चिमी तटीय मैदान। और यहां पर आता है पूर्वी तटीय मैदान। यहां से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, अच्छे खासे लेवल में क्वेश्चन बनते हैं, वो जरा समझना। पश्चिमी तटीय मैदान और पूर्वी तटीय मैदान से कैसे क्वेश्चन बनता है, ये देखो। आपके मैंने अभी जो पढ़ाया उसमें आपको देखो कुछ क्षेत्र मैंने छोड़ दिया था, ये देखो कुछ क्षेत्र क्या किया था मैंने यहां पर छोड़ दिया था, वो कैसे छोड़ा था जरा समझना। ये देखो मैंने आपको ये वाला भाग पढ़ाया था, ये देखो इतना भाग मैंने पढ़ाया हूं, ये वाला बोला मैंने क्या है, ये भैया आपका है ये, ठीक है, ये पश्चिमी घाट हो गया। फिर मैंने बोला भैया आपका ये पूर्वी घाट है, ठीक है, ये क्या है, पूर्वी घाट है। तो फिर आपको यहां पर बोलेंगे भैया ये वाला क्षेत्र को क्या बोलोगे आप, तो ध्यान रखना इस क्षेत्र को एक अलग नाम से जाना जाता है, ये है कोस्टल प्लेन। ये क्या है, ये पूरा जो एरिया कहलाता है वो कहलाता है कोस्टल प्लेन। तो पूरा जो हिस्सा है ये वाला, ये पूरा कहलाता आपका कोस्टल प्लेन, ये वाला, ठीक है, ये वाला कहलाता आपका कोस्टल प्लेन, ठीक है। मैं यहां पर इसलिए चौड़ा बना रहा हूं क्योंकि चौड़ा है ये, ठीक है, ये चौड़ा है। उसी के बाद में आप देखेंगे ये वाला भाग आपको और चौड़ा बना देता हूं क्योंकि ये और चौड़ा एक्चुअल में तो जो चौड़ा ज़्यादा है उससे आपको इमेज में दिमाग में फिट बैठेगा पूरा। ये वाला भाग जो है और चौड़ा है, ठीक है।
अब सबसे पहले आपसे यहीं से क्वेश्चन पूछ लेता सामने वाला, क्या पूछता भैया बताओ, आपसे पूछा जाता बताइए पश्चिमी घाट ज़्यादा चौड़ा है या पूर्वी घाट ज़्यादा चौड़ा है। पहला तो आपका क्वेश्चन यही बन जाता है। तो आपके दिमाग में पहली बात एक रखनी है कि ये जो पश्चिमी तटीय मैदान है ये क्या है, पश्चिमी तटीय मैदान है, और ये क्या है, पूर्वी तटीय मैदान है। तो पश्चिमी तटीय मैदान का जो एवरेज चौड़ाई है, इसका जो एवरेज चौड़ाई है ये 40 से 50 किलोमीटर ये एवरेज चौड़ा है। इतनी बात पहले आप समझो, ये एवरेज चौड़ाई कितनी पूरी इसकी, 40 से 50, और इसकी जो एवरेज चौड़ाई है ध्यान रखना वो है 100 से लेके 120 किलोमीटर है। तो पहला तो आपको यहाँ से दिमाग में एक बात रखनी है, क्या रखनी है कि भैया पश्चिमी जो तटीय मैदान है वो ज़्यादा चौड़ा है या पूर्वी तटीय मैदान ज़्यादा चौड़ा है। तो आप बोलना पूर्वी तटीय मैदान ज़्यादा चौड़ा है। चलो ठीक है। अब आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि बताइए पश्चिमी तटीय मैदान जो है वो कम चौड़ा क्यों है और पूर्वी तटीय मैदान अधिक चौड़ा क्या है। उसका रीजन क्या बताओगे? उसका रीजन आप यहाँ पर ये बताओगे कि इधर साइड से जो नदियां निकलती हैं, इधर साइड से नदियां निकलती हैं तो आप जानते हैं यहाँ से निकलती है, इस त्र्यंबकेश्वर से निकलती है, इस त्र्यंबकेश्वर से निकलती है गोदावरी नदी। तो गोदावरी नदी जब यहाँ से बहती है इस तरीके से, तो यहाँ पर ध्यान रखना ये बहुत बड़े क्षेत्र में क्या बनाती है, डेल्टा बनाती है, तो ये चौड़ा हो जाता है यहाँ पर। उसी तरीके से यहाँ से निकलती है, महाबलेश्वरम से निकलती है कृष्णा नदी, ये क्या है यहाँ पर, महाबलेश्वरम है। यहाँ से निकलती है कृष्णा नदी, तो वह भी क्या होती है, यहाँ पर आकर डेल्टा बनाती है, तो काफी चौड़ा क्षेत्र हो जाता है डेल्टा वाला। फिर आप जानते हैं इधर साइड से कर्नाटक के कुर्ग पहाड़ी से निकलती है कावेरी नदी, तो आप जानते हैं वो इस वाले भाग में आकर क्या करती है, काफी चौड़ा एरिया बना लेती है। फिर आप जानते हैं यहाँ से निकलती है बेगाई नदी, यहाँ भी चौड़ा इलाका बना लेती है। फिर आप जानते हैं यहाँ से निकलती पेन्नार नदी, ये चौड़ा इलाका बनाती है। मतलब आप ये समझो बच्चों कि ये इधर से, मतलब आप देखेंगे जो पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदियां होती हैं अपने साथ जो मिट्टी बहाकर लेकर आती हैं वो इस क्षेत्र में क्या करती थी, जमा कर देती हैं। उधर साइड से आप देखोगे यहाँ से महानदी आती है, तो महानदी आती है तो वो इस क्षेत्र में फिर क्या करती है, डेल्टा बनाती है। इधर साइड आप देखोगे तो हुगली नदी आती है तो इधर भी डेल्टा बनाती है। तो इस तरीके से देखोगे यहाँ पर आपको डेल्टा देखने को मिलेंगे बच्चों। डेल्टा मतलब आप देखेंगे नदी के मुहाने पर बहुत चौड़ी मिट्टी जमा हो जाती है। तो आपसे पूछा जाए कि ये चौड़ा क्यों है, तो चौड़ा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर डेल्टा का निर्माण होता है। ओके, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यहां से जो नदियां निकलती हैं, एक क्वेश्चन भी आता है, यहाँ से जो नदियाँ निकलती हैं ये वाले भाग से, जैसे यहाँ से आप देखेंगे तो ताप्ती है, ऊपर से नर्मदा है, यहाँ से गोवा में देखेंगे तो यहाँ गोवा है तो मांडवी निकलती है। तो यहाँ जो नदियाँ आती हैं, इधर साइड जो नदियाँ गिरती हैं, ये ध्यान रखना एस्चुरी बनाती हैं। यहाँ की जो नदियाँ होती हैं बच्चों क्या बनाती हैं, वो एस्चुरी बनाती हैं। और यहाँ की नदियाँ क्या बनाती हैं, डेल्टा बनाती है। तो एग्जाम में एक क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि पूर्वी तटीय मैदान में क्या होता है, पूर्वी तटीय जो मैदान होता है उसमें क्या बनते हैं, डेल्टा का निर्माण होता है। जबकि देखेंगे यहाँ पर पश्चिमी तटीय मैदान है, इसमें क्या होता है, डेल्टा ना होकर एस्चुरी का निर्माण होता है। अब क्यों बनता है उसका रीजन है, मैंने बताया था कि ये कगार क्षेत्र है। कगार क्षेत्र मतलब ये वाला क्षेत्र ऊंचा है, ये वाला डाउन में है, तो ऐसा कगार है मतलब लोग बोलते हैं ना नीचे किनारे में बहुत गहरा है, उसे कगार बोलते हैं। तो ये कगार क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पर नदियां जब भी आती है वो कूदती हैं। यहाँ पर नर्मदा हो चाप ताप्ती हो, जब खंबात की खाड़ी में जाती है ना तो मिलती नहीं है, उसमें वो कूदती हैं। तो आप जानते हो जब वो कूदेंगी तो वहां गड्ढा बनेगा ऐसा पूरा, तो उसे क्या बोलते हैं, एस्चुरी। तो देखिए एस्चुरी बनने की शर्त क्या है, डेल्टा बनने की शर्त क्या है, जरा समझ लो। एस्चुरी या जिसे हम बोलते हैं ज्वार नदमुख कब बनता है और डेल्टा यहाँ पर कब बनता है। देखो जब मान लो नदी यहाँ से जा रही है और इसका मिलन स्थान यहाँ पर है, ये मान लो सागर ए है और नदी मान लीजिए ए है, नदी जब ऊपर से इसमें गिरती है, ये देखो गिर रही है, तो बनेगा यहाँ पर एस्चुरी। और जब मान लीजिए नदी क्या होती है, इस सागर में जाकर मिलती है, तो ये आपका सागर, ये आपकी नदी, तो यहाँ पर पानी क्या हो जाता है, ऐसा करके फैल जाता है और नदी के मुहाने पर क्या हो जाता है, त्रिभुजाकार मिट्टी का जमाव हो जाता है। तो इसी नदी के मुहाने पर, इसी नदी के मुहाने पर, इसी नदी के मुहाने पर त्रिभुजाकार, त्रिभुजाकार मिट्टी के जमाव को, त्रिभुजाकार क्यों होती है मैंने आपको सब बताता हूं जब मैं डिटेल से पढ़ाता हूं। मिट्टी का जमाव कहलाता है क्या, डेल्टा। अभी इतना बस समझो, डेल्टा कब बनता है, वह नदी क्या होती है, सागर में मिलती है तब बनता है। और एस्चुरी कब बनती है, वो जब कूदती है तब एस्चुरी बनती है। तो ये वाला जो क्षेत्र है बच्चों, ये कगार क्षेत्र है। तो कगार क्षेत्र से कोई भी नदी जब आती है तो वो गिरती है, मिलती नहीं है। और ये क्या है, सपाट वाला क्षेत्र है, तो क्या होती है, नदियां यहाँ पर मिलती हैं। ध्यान रखना ये वाला जो भाग है ये चौड़ा होने की वजह, ये डेल्टा के उपस्थिति की वजह ही है, ये कम चौड़ा होने की वजह से क्या है, ये एस्चुरी का निर्माण है यहाँ पर। ठीक है, इतनी बात समझ में आएगी। अब यहां से आपसे एक और क्वेश्चन भी पूछा जाता है, वो क्या पूछा जाता है जरा समझना। ये वाला जो क्षेत्र है ये कम चौड़ा है, ये वाला जो क्षेत्र है केरल में वो अधिक चौड़ा है। तो आप बोलेंगे कि ये जो ऊपरी हिस्सा है वो इसका कम चौड़ा होता है, इसका दक्षिणी हिस्सा क्या होता है, अधिक चौड़ा होता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखना, ये क्वेश्चन कई बार स्टेटमेंट में पूछा जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर इनके नाम भी क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। अब वो नाम क्या होते हैं जरा समझते हैं इनको। ये वाला जो है ताप्ती नदी से लेकर, इस ताप्ती नदी से लेकर यहां तक देखोगे, ये वाला जो हिस्सा है, ठीक है, इसे एक विशेष नाम से जाना जाता है। ठीक है, इसे विशेष नाम से जाना जाता है, इसे कहा जाता है कोंकण तट। इसे क्या बोलते हैं बच्चों, यहाँ पर कोंकण तट इसे कहा जाता है, ठीक है। और इसके बाद ध्यान रखना, ये जो कर्नाटक का क्षेत्र है, ये वाला जो कर्नाटक का क्षेत्र है ये वाला, ठीक है, इसे ध्यान रखना यहाँ पर मंगलौर तट कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसको? इसको मंगलौर तट कहा जाता है, या मंगलौर तट को ध्यान रखना यहाँ पर बरावली भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इस क्षेत्र को यहाँ पर, क्या बोलते हैं, बरावली क्षेत्र भी कहते हैं, ठीक है। और आप जानते हैं ये वाला जो भाग है ये कहलाता है आपका, ये वाला भाग ये कहलाता मालाबार तट। ये क्या कहलाता बच्चों, केरल वाला भाग कहलाता मालाबार तट। तो यहाँ पर इसके तीन भाग मुख्य रूप से माने जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर भी इसका विस्तार देखने को मिलता है। तो इधर जब इसका विस्तार हम लोग पढ़ते हैं तो इसे विशेष नाम से जानते हैं। ये काठियावाड़ा क्षेत्र है, इसलिए हम बोलते हैं इसको काठियावाड़ा का तटीय मैदान। क्या बोलेंगे इसे, <clears throat> यहाँ लिख लो, ठीक है। इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे क्या, काठियावाड़ा का मैदान। ये कहलाएगा आपका काठियावाड़ा का मैदान। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको तीन तट में लाएंगे, काठियावाड़ा तट, कोंकण तट, मंगलौर या बरावली तट, और साथ में क्या आएगा यहाँ पर, मालाबार तट। ओके, इसको थोड़ा सा ध्यान रखना। यहाँ पर सबसे ज्यादा जो उपजाऊ क्षेत्र है वो यहाँ पर आप जानते हैं मालाबार तट ज्यादा उपजाऊ है। यहाँ पर आप देखेंगे तो लवली मिट्टी है, यहाँ पर उत्पादन होता है किसका, नारियल का होता है। यहाँ पर नारियल का उत्पादन होगा, केले का उत्पादन होगा। इस क्षेत्र में आप देखेंगे तो नारियल का उत्पादन ज्यादा होता है, केले का उत्पादन ज्यादा होता है, साथ में यहाँ पर रसीले फलों का भी उत्पादन होता है, ठीक है। हाँ, फिर आप देखेंगे ये वाला जो क्षेत्र ऊपर वाला कम उपजाऊ होता है, लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे काठियावाड़ के क्षेत्र में भी अच्छी खासी खेती यहाँ पर हो जाती है, लेकिन सबसे ज्यादा उपजाऊ कौन सा है, ये वाला क्षेत्र माना जाता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर है सबको, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर इधर वाले क्षेत्र में आप आ जाओ, ये वाला जो इलाका कहलाता है पूरा, ये कहलाता है आपका कोरोमंडल तट। ये क्या कहता है आपका केरल वाला जो हिस्सा है ये कहलाता है आपका कोरोमंडल तट। ये कहलाता है आपका क्या, कोरोमंडल तट। ये पूरा कोरोमंडल तट है, ठीक है। हाँ, फिर इसके बाद आप जानते हैं ये कहलाता है आपका आंध्र तट। आंध्र प्रदेश में तो क्या बोलते हैं इसको, आंध्र तट कहा जाता है, ठीक है, इसे आंध्र तट भी कहा जाता है। और इसको ऊपर वाला जो हिस्सा है, ऊपर वाला जो हिस्सा है इसे ध्यान रखना उत्कल तट या उत्तरी सरकार भी कहा जाता है। उत्कल तट या ध्यान रखना बोलेंगे इसको उत्तरी सरकार, ठीक है।
उत्कल तट या उत्तरी सरकार इसे कहा जाता है, ठीक है। इतना थोड़ा सा ध्यान रखना। अब इनके नाम आपको अलग अलग कहीं जगह मिले। कुछ लोग क्या करते हैं, केवल कोरोमंडल और पूरे को मान लेते हैं उत्तरी सरकार। क्या करते हैं, केवल दो भाग मानते हैं, कोरोमंडल मान लेते हैं और इसको पूरा उत्तरी सरकार मान लेते हैं। कुछ जगह इसको आंध्र तट मानते हैं, उत्कल तट तीन भाग में मानते हैं। इसको भी कुछ लोगों क्या करते हैं, काठियावाड़ा, कोंकण, मंगलोर और मालाबार मानते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, काठियावाड़ा को नहीं मानते, सिर्फ इतने तीनों को मान लेते हैं। तो उससे परेशान मत होना है, उसमें जो पेपर में आएगा उस हिसाब से आपको लिखना रहता है, ठीक है। चलो यहाँ तक समझ में आ गया। तो ये आपका पश्चिमी तटीय मैदान और पूर्वी तटीय मैदान भी आपका कवर हो जाता है, ठीक है। एक और चीज आपको ध्यान रखना बच्चों, ये मालाबार तट जो है, ये वाला जो तट है ना, ये नदी, ये समुद्र की जो लहरें हैं, लहरों के माध्यम से यहाँ पर बहुत सारा क्या चुका है, यहाँ पर ध्यान रखना बहुत सारी झीलें बन चुकी है। तो यहाँ पर लेगून झील आपको बहुत देखने को मिलेगी। यहाँ पर क्या होगी, लेगून झील यहाँ पर देखने को बहुत ज़्यादा मिलती है केरल के क्षेत्र में। तो इन्हें केरल के क्षेत्र में इन लेगून झीलों के समूह को क्या बोलते हैं, कयाल। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जगह एग्जाम में आता है। कयाल किसे कहा जाता है, तो केरल में लेगून झीलों को कयाल कहते हैं। लेगून झील क्या होती है, जैसे आपने देखा होगा यहाँ पर, यहाँ पर आपको चिल्का झील देखने को मिलेगी। क्या मिलेगी यहाँ पर आपको, चिल्का झील देखने को मिलेगी। तो चिल्का झील क्या है, एक प्रकार की लेगून झील है। मतलब जब समुद्र के किनारे में क्या होता है, लहरों के माध्यम से पानी भर जाता है तो एक लेगून झील का निर्माण हो जाता है। बस इतना सा आपको ध्यान रखना है, इसमें कोई दिक्कत है आपको क्या? नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो, तो ये पूर्वी तटीय मैदान और पश्चिमी तटीय मैदान भी आपको यहाँ पर से क्लियर हो जाता है, ठीक है। चलो, और इसमें कुछ पूछना तो नहीं है आपको, यहाँ तक सबको क्लियर है? चलो बीच बीच में कमेंट लेते चलता हूं मैं। यहां तक सभी को क्लियर है? हाँ जी सर, ओके ठीक है, thank you. यहां तक सभी को क्लियर है, ठीक है, यस। हाँ, तो हमारा क्या होगा, पूर्वी तटीय मैदान भी क्लियर हो गया, पश्चिमी तटीय मैदान भी क्लियर हो गया, क्लियर है इससे। चलो अब आपको यहां पर क्या करना है, द्वीप क्षेत्र पढ़ना है आपको। क्या पढ़ना है यहां पर, द्वीप क्षेत्र पढ़ना है। तो यहां पर हमारे यहां पर दो द्वीप समूह क्षेत्र मिलते हैं। एक हम पढ़ते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह। क्या पढ़ते हैं यहां पर, अंडमान निकोबार द्वीप समूह पढ़ते हैं, ठीक है। और एक पढ़ते हैं लक्षद्वीप समूह पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं यहाँ पर, लक्षद्वीप समूह पढ़ते हैं। यहां से भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है, कैसे आता जरा समझना, मेन मेन चीजें क्या वो जरा समझ लेना एक बार, ठीक है। <clears throat> चलो यहां देखो, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ मिलेगा, इतना तो सबको पता भैया, लोकेशन कहाँ मिलेगा, ये मिलेगा आपको बंगाल की खाड़ी में। ये आपको मिलेगा यहाँ पर म्यांमार है, इधर साइड क्या आता है म्यांमार तक आता है, ऐसा भर जाता पूरा म्यांमार। यहाँ मैंने बताया था कोको द्वीप है, ये कोको द्वीप इसलिए बच्चा क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा नारियल का उत्पादन होता है, इसे कोको द्वीप कहते हैं। इस कोको द्वीप पर किसका कब्जा है, तो याद रखना यहाँ पर म्यांमार का कब्जा है, ठीक है। इसके जस्ट नीचे से शुरू होता है हमारा क्या यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो यहाँ पर होता है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह का, ये हो गया आपका उत्तरी अंडमान, ये हो गया यहाँ पर क्या है, ठीक है, मध्य अंडमान, ये आपका हो गया यहाँ पर दक्षिणी अंडमान, ये हो गया आपका छोटा अंडमान, ठीक है। थोड़ा ऊपर से बनाऊं क्या, जगह नहीं है ना, ऊपर से बनाता थोड़ा, देखो ऐसा। यहाँ पर आप देखेंगे इसके नीचे तो यहाँ पर हो गया उत्तरी अंडमान, ठीक है। फिर आप देखेंगे यहाँ पर मध्य अंडमान, ठीक है, यहाँ पर हो गया दक्षिणी अंडमान, ठीक है, और यहाँ पर हो गया आपका छोटा अंडमान, ठीक है। ये हो गया अंडमान पूरा अलग पार्ट हो गया, ये अंडमान पूरा क्या अलग पार्ट है, ठीक है। फिर यहाँ पर आता है, ठीक है, यहाँ पर आता है बड़ा अंडमान, सॉरी निकोबार, निकोबार आएगा क्या यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, छोटा निकोबार, निकोबार नहीं लिख रहा हूं मैं, समझ जाओ ना कि लिखूं पूरा, पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आएगा आपका छोटा निकोबार, ठीक है, यहाँ पर आएगा आपका बड़ा निकोबार, यहाँ पर आएगा आपका ग्रेट निकोबार, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखेंगे ये चार पार्ट होते हैं अंडमान के मुख्य रूप से, और तीन पार्ट है निकोबार के पार्ट हैं इसमें, ठीक है। तो एग्जाम में कई बार आ जाता है कि ये अंडमान और निकोबार, ऊपर का हिस्सा ही अंडमान कहलाता है, नीचे वाला कहलाता है निकोबार। तो अंडमान और निकोबार को कौन अलग करता है? तो यहाँ पर ध्यान रखना, एक 10 डिग्री का चैनल गुजरता है, मतलब ऐसी अक्षांश रेखा जो समुद्र से गुजरती है उसे चैनल कहते हैं। तो यहाँ पर 10 डिग्री की अक्षांश रेखा गुजरती है और ये क्या करती है, अंडमान को निकोबार से अलग कर देती है, उसे कहते हैं 10 डिग्री चैनल। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन है। <clears throat> क्या बोल रहे हो, म्यांमार को दिया, क्या बोल, कोको मेरा है, म्यांमार को दिया है, अभी फिर से लूंगा, ठीक है, अच्छा ठीक है, तुमने दिया हो क्या? तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे खुद का ही निकोबार हो। हाँ ठीक है भैया, लेके आ जाओ पहले, है ना, लेके जाओ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा पहले। हम्म, ठीक है।
चलो यहाँ तक समझ में आ गया। अब इसके बारे में देखो क्या क्या पढ़ना होता है। सबसे पहले आपको देखिए कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में क्या क्या आता है। मतलब ये तो आपसे पूछ लिया भैया, क्रम पूछ लिएगा कई बार, तो यहाँ पर आएगा उत्तरी अंडमान आएगा, मध्य अंडमान आएगा, दक्षिणी अंडमान आएगा, छोटा अंडमान आएगा, फिर आपको यहाँ कार निकोबार ही बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं यहाँ पर, इसे कार निकोबार बोलते हैं, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं कार निकोबार, इसे बोलते हैं छोटा निकोबार, और ये है आपका ग्रेट निकोबार, ठीक है। हाँ हाँ चलो, तो इनके बारे में क्या क्या आता है जरा समझना। सबसे पहले पूछा जाता है भैया कि ये उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान है, ये किसके माध्यम से कार निकोबार से अलग होता है? तो आपको याद रखना दस डिग्री चैनल, पहला बात मैं यहाँ लिखते जा रहा हूँ, दस डिग्री चैनल आपको याद रखना है इसमें, ठीक है, जो क्या करता है, अंडमान को निकोबार से अलग करता है। क्या करता है यहाँ पर, ये अंडमान को निकोबार से अलग करता है। ध्यान रखना इसका जो निर्माण हुआ है वो किससे हुआ है, तो याद रखना ये हिमालय से हुआ है। ये वाला क्वेश्चन आता है, ये हिमालय से निर्मित है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि ये किससे बना है, तो मैंने अभी जस्ट आपको पढ़ाया था, ये हिमालय जब इधर सिंटेक्स फॉर्म में मुड़ता तब इधर तक आ जाता है और ये पानी में डूबा हुआ हिस्सा कहलाता आपका द्वीप। ओके, तो हिमालय से निर्मित है। क्या यहाँ पर आपको कुछ ज्वालामुखी देखने को मिलेंगे? क्या यहाँ पर ज्वालामुखी के दर्शन होंगे? बिल्कुल हाँ, दर्शन होंगे। अगर आपको सक्रिय देखना है, अगर आपको यहाँ पर सक्रिय देखना है तो आपको जाना पड़ेगा बैरन द्वीप। ये जो बैरन द्वीप है ये कहाँ मिलेगा आपको? उत्तरी अंडमान के आपको इधर साइड मिलेगा। ये बैरन द्वीप है। ये क्या मिलेगा आपको? बैरन द्वीप है। ये बैरन द्वीप क्या है? ये सक्रिय ज्वालामुखी है। ये ध्यान रखना, एकमात्र ये सक्रिय ज्वालामुखी है भारत का। एक ही ज्वालामुखी तो है सक्रिय भूमि, ये है सक्रिय ज्वालामुखी। फिर आप बोलेंगे और ज्वालामुखी देखोगे क्या? बिल्कुल हाँ देखोगे। यहां पर मिलेगा अब निष्क्रिय ज्वालामुखी, एक और ज्वालामुखी मिलेगा निष्क्रिय ज्वालामुखी, उसे कहा जाता है नारकोंडम द्वीप। नारकोंडम द्वीप जो है वो निष्क्रिय ज्वालामुखी से बना हुआ है। क्या मिलेगा वहां पर? ये निष्क्रिय ज्वालामुखी से ये बना हुआ है, ठीक है, इतना ध्यान रहेगा। इसके बाद आपको पता होना चाहिए यहां पर इसका जो राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, इसकी राजधानी क्या मिलेगी आपको? पोर्ट ब्लेयर। अच्छा मुझे कमेंट करके बताओ, इतना पढ़े हो कभी नहीं पढ़े हो आपने, मुझे बताइए, ठीक है, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनते हैं। मुझे आप बताइए पोर्ट ब्लेयर जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है, इस पोर्ट ब्लेयर जो है कौन से पार्ट में है, जरा बताओ जरा, मैं भी देखूं आप लोगों ने कितना पढ़े हो। मैं ही पढ़ाने जा रहा हूं नहीं तो फालतू में। हाँ थोड़ा सा बैठते जाते हैं यार, थक गए आज तो। कल भी दस आठ घंटे की क्लास हो गई थी, आज भी लंबी जाएगी।
चलो ये मोबाइल तो स्विच ऑफ हो गया जल्दी जल्दी। चलो कमेंट करके बताओ जल्दी से। अरे क्या पढ़, पढ़ रहे हो तुम लोग, जल्दी कमेंट करके बताओ। लेट आवाज जा रही मेरी वहां क्या? साउथ अंडमान मतलब दक्षिणी अंडमान, ठीक है। और कोई बताओ जल्दी से बताओ। ये जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, उसकी राजधानी जो मैं पूछ रहा हूं आपसे पोर्ट ब्लेयर, वो कहाँ पर है आपको बताना है, ठीक है, जल्दी बताइए। हाँ, कहाँ मिलेगा? दक्षिणी अंडमान में मिलेगा, सही है। चलो भैया चलो थोड़ा द्वीप समूह और पढ़ो जल्दी जल्दी, फिर खत्म करो इस टॉपिक को। तो क्या मिलेगा, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इसकी राजधानी जो है पोर्ट ब्लेयर कहाँ मिलेगी आपको, वो मिलेगी दक्षिणी अंडमान में मिलेगी, ठीक है। हाँ चलो, मतलब आप लोगों को कुछ कुछ तो पता भैया, मुझे दिक्कत नहीं आएगी पढ़ाने में, ठीक है। अब मैंने बताया कि यहाँ पर दो ज्वालामुखी है, एक है बैरन द्वीप जो सक्रिय ज्वालामुखी है और एक है आपका क्या, निष्क्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है, उसका नाम है नारकोंडम द्वीप। बैरन द्वीप उत्तर में है और ये दक्षिण में है, मतलब आपको बैरन द्वीप यहाँ बनाए हो तो नारकोंडम द्वीप आपको यहाँ बना देना है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब एक और बात आपसे पूछा जाता है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन अगर आपको आएगा, आपको पता होना चाहिए सबसे ऊंची चोटी इसकी कौन सी है। आपसे पूछा जाए कि इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आप लोग रट्टा मार के बैठे हो, कौन सा, सैडल पीक है ना, रट्टा मारे हो ना, हाँ। तो आपसे पूछा जाए कि सबसे ऊंची जो चोटी है वो है इसकी क्या, सैडल पीक। अगर मैं पूछूं कि सैडल पीक कौन से पार्ट में है, तो सैडल पीक कौन से पार्ट में है, तो याद रखना ये उत्तरी अंडमान में है। कहां पर है ये, उत्तरी अंडमान में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सैडल पीक कहां मिलेगा आपको, ये नॉर्थ अंडमान में देखने को मिलेगा। चलो फिर मैं अगर आपसे पूछूं कि ये तो हो गया अंडमान, ये अंडमान को अलग पढ़ो आप, निकोबार को अलग पढ़ो। अगर मैं बोलूंगा अंडमान की सबसे ऊंची चोटी और पूरे अंडमान निकोबार की चोटी, तो बोलेंगे सैडल पीक। लेकिन अकेला पूछा जाए कि भैया इसकी चोटी बताओ, निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी बताओ, ऐसा भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। तो याद रखना यहाँ पर माउंट थुलियर नाम का है एक, ग्रेट निकोबार में ध्यान रखना एक ऊंची चोटी है, उसका नाम है माउंट थुलियर। माउंट थुलियर नाम की ध्यान रखना एक ऊंची चोटी मिलेगी, ठीक है। ये मिलेगी आपकी निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी, और ये मिलेगी क्या आपकी अंडमान निकोबार द्वीप सभी के समूह की ऊंची चोटी मिलेगी सैडल पीक। थोड़ा सा इसको ध्यान रखना, ठीक है। अब कई बार इससे क्या होता है, बहुत एडवांस क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। क्या होते हैं, बहुत सारे एडवांस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एडवांस ना बोलो, पता नहीं था तो एडवांस ही लगता आपको। अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ का जो राष्ट्रीय जलीय मतलब राजकीय जीव है, इनका जो जलीय जीव है राजकीय वाला, वो कौन सा मिलेगा बताइए। तो याद रखना यहाँ का जलीय जीव बहुत फ़ेमस है बच्चों, उसका नाम है क्या यहाँ पर? डुगोंग, जिसे बोलते हैं क्या? समुद्री गाय। यहाँ का आप देखेंगे जो राजकीय राजकीय पशु जो है इनका, वो मिलेगा आपको डुडोंग। क्या मिलेगा यहाँ पर? डुडोंग, जिसे बोलते हैं क्या? समुद्री गाय। और ये सबसे क्या है? ये शाकाहारी स्तनपायी जीव है। ये क्या है? ये स्तनपायी शाकाहारी जीव है, समुद्री गाय इसे बोलते हैं, ठीक है। हाँ, इतना थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि इसका विस्तार कहाँ से कहाँ मिलेगा, तो मैंने बताया था इसका सबसे लास्ट का जो पॉइंट है वो इंदिरा पॉइंट, बताया था इंदिरा पॉइंट कहाँ मिलेगा? ये ग्रेट निकोबार में मिलेगा। और ये कहाँ तक पहुंचेगा, सबसे लास्ट का पॉइंट कहाँ मिलेगा? तो मिलेगा आपको तेरह दशमलव चार, ये वाला भाग। कई बार जब एडवांस क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपसे पूछ लिया जाता है कि भैया इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। जैसे भारत का पूछेंगे ना, यहाँ आठ डिग्री चार से सैंतीस डिग्री छः तक, इसका बताओ जरा। तो यहाँ बोलेंगे छः दशमलव छः डिग्री तीन नौ से आपका आएगा यहाँ पर तेरह डिग्री चार मिनट तक इसका पूरा विस्तार देखने को मिलेगा, ठीक है। क्लियर बात है। लगभग आप देखेंगे आठ हज़ार दो सौ उनचास किलोमीटर ऐसे लंबे में फैला हुआ है, आठ हज़ार दो सौ उनचास मतलब सॉरी आठ मतलब आठ सौ चौबीस किलोमीटर फैला हुआ है, ठीक है पूरा। चलो इतनी बात सबको समझ में आ गई, कोई इसमें दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो यहाँ तक क्लियर है। और कुछ बताना इसमें क्या? चलो अच्छा, आपको करंट की चीजें इसमें बता देते हैं। क्या कर लेते हैं, करंट की चीजें इसमें जोड़ देते ताकि आपका एग्जाम में क्वेश्चन आया तो। आपको पता है यहाँ पर कुछ जनजातियां पाई जाती हैं। जारवा जनजाति क्या पाई जाती है यहाँ पर? जारवा जनजाति देखने को मिलती है। शैंपेन जनजाति देखने को मिलती है, जारवा जनजाति मिलती है। शैंपेन नाम की आपने अंदर शराब होती है, फ्रांस में होती है, वो भी जनजाति यहाँ मिलती है। आपने सेंटिनल नाम की जनजाति सुना होगा, जो सेंटिनल द्वीप में पाई जाती, बड़ी खतरनाक होती है। और आपने देखा था बीच में किसी अमेरिकी नागरिक की उन्होंने हत्या भी कर दी थी ना, हाँ सेंटिनल द्वीप, ये वाले जारवा हुआ, शैंपेन हुआ, सेंटिनल हुआ, वो यहाँ पर देखने को मिलती हैं ये जनजातियाँ, ठीक है, इतना ध्यान रखना। इसके अलावा यहाँ पर कुछ ऐसे द्वीप हैं जिन्होंने क्या किया था, यहाँ पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने भारत देश की आज़ादी के पहले ही क्या कर दिया था, इनको आज़ाद कर दिया था, इसलिए उनके नाम पर इनका नाम रखा गया अलग अलग। यहाँ पर तीन द्वीप हैं जिनके नाम चेंज किए गए हैं, उन तीनों द्वीप के नाम आप याद कर लो, अच्छे से याद करके जाना, एग्जाम में आ जाता है। यहाँ पर एक द्वीप मिलेगा रॉस द्वीप, रॉस द्वीप का नाम चेंज करके सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखा गया है, उसे कहा जाता है सुभाष चंद्र बोस द्वीप। क्या बोलेंगे इसे? रॉस द्वीप को बोलेंगे यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस द्वीप बोलेंगे इसे। ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आते हैं। फिर नील द्वीप, नील द्वीप आता है, उसे हम क्या बोलते हैं, शहीद द्वीप बोलते हैं। और हेवलाक नाम का होता है स्वराज द्वीप उसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा आप लिख लेना, यहाँ पर शहीद द्वीप भी है यहाँ पर, ठीक है। एक वहां पर द्वीप मिलेगा, उसका नाम है नील द्वीप। नील द्वीप का नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है यहाँ पर? शहीद द्वीप रख दिया गया है, शहीद द्वीप रख दिया गया है, ठीक है। और एक ध्यान रखना द्वीप मिलेगा हैवलॉक द्वीप, ये हैवलॉक द्वीप है, इसके नाम पर रखा गया इसका स्वराज द्वीप। तो इसके तीन द्वीपों का नाम यहाँ पर चेंज किया गया है, ठीक है। हाँ, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, इतना पर्याप्त है मेरे हिसाब से। अंडमान निकोबार में शायद और क्या पढ़ोगे बताओ। और भी यहाँ पर जैसे बांडूर समुद्री जल, यहाँ पर बायोस्फीयर रिजर्व मंडल है बांडूर नाम का, वो खैर वो तो अलग चीज होगी, बहुत एडवांस हो जाएगा, इतना मेरे हिसाब से पर्याप्त है, ठीक है। चलो अब आपको यहाँ पर कुछ चीजें और ध्यान रखनी है, वो क्या रखनी जरा देखो, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर ये तमिलनाडु है, ठीक है। यहाँ पर ये क्या है आपका आंध्र प्रदेश है, ये आपका आंध्र प्रदेश हो गया, ये तमिलनाडु हो गया। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में यहाँ पर एक झील मिलेगी, झील, ये झील, इसका नाम है पुलिकट झील। याद रखना पुलिकट झील का 80% जो है वो आंध्र प्रदेश में आता है और 20% जो है वो तमिलनाडु में आता है। यहीं पर आपको एक क्या मिलेगा, यहां पर मिलेगा आपको द्वीप, इसका नाम है ध्यान रखना श्री हरिकोटा द्वीप। याद रखना इसका नाम क्या है, श्री हरिकोटा द्वीप है, जो पुलिकट झील में स्थित है। यहीं पर ध्यान रखना सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है, जहां से इसरो के सैटेलाइट लॉन्च होते हैं। यही क्या मिलेगा आपको, सतीश धवन। इसका पहले नाम होता था श्री हरिकोटा द्वीप, अब नाम चेंज करके सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। यहां से ध्यान रखना क्या होता है, सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं इस हरिकोटा द्वीप से। ये कहाँ मिलेगा बच्चों, पुलिकट झील में मिलेगा, आंध्र प्रदेश वाले हिस्से में। यहीं पर क्या मिलेगा, इसरो का सैटेलाइट लॉन्चिंग सेंटर मिलेगा, इतना ध्यान रहेगा। फिर आप यहां पर और ऊपर पहुंच जाइए तो आप पहुंच जाइए यहां पर उड़ीसा में। कहां पहुंच जाइए, यहां पर उड़ीसा पहुंच जाइए। तो उड़ीसा में ध्यान रखना आपने एक द्वीप सुना होगा, व्हीलर द्वीप, चांदीपुर के पास में, सुने कि नहीं सुने हो? हाँ, तो आपको पता होना चाहिए वो ब्राह्मणी नदी के किनारे बसा हुआ है। क्या है यहाँ पर, ब्राह्मणी नदी के किनारे बसा हुआ। और आपको पता है ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है, जो रांची का पठार है, मैंने आपको बताया था ना, ऊपर आपको मिलेगा यहाँ पर हजारीबाग का पठार, यहाँ मिलेगा रांची का पठार, ये पूरा क्या है छोटा नागपुर का पठार। यहां से निकल के क्या जाती है दामोदर, यहीं से निकलती है रांची के पठार से ब्राह्मणी नदी। ये ब्राह्मणी नदी जो है ये जाती है, तो यहाँ पर आप जानते हैं ये जो वाला भाग है, नहीं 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 ये नदी नहीं है, ये स्वर्ण रेखा नदी है, ये तो यहाँ पर स्वर्ण रेखा नदी, सॉरी ये वाला नहीं, ठीक है। यहाँ से निकलती कौन सी नदी, वो रांची के पठार से निकलती है आपकी स्वर्ण रेखा नदी है वो, ठीक है। ये वाली नदी अलग है, इधर से निकलती है वो, ठीक है। तो ये आप देखेंगे ये है ब्राह्मणी नदी, ये क्या मिलेगा आपको, ये ब्राह्मणी नदी। इसी ब्राह्मणी नदी के द्वारा द्वीप बनाया जाता है, इसे कहा जाता है व्हीलर द्वीप।
ठीक है, ये कहाँ पड़ता है? चांदीपुर में पड़ता है। तो चांदीपुर का ध्यान रखना है, व्हीलर द्वीप है जहां पर मिसाइल का टेस्ट किया जाता है। आपने नाम सुना होगा, चांदीपुर के व्हीलर द्वीप से उसका टेस्टिंग करते, अग्नि का करेंगे या फिर दूसरी मिसाइलों का करते हैं। तो इस व्हीलर द्वीप का नाम चेंज हो चुका है, ठीक है, क्या है इसका नाम चेंज हो चुका है। व्हीलर द्वीप का नाम किसके नाम पर रखा गया? अब्दुल कलाम जी के नाम पर रखा गया कलाम द्वीप। ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, ये भी द्वीप है बच्चों। इसके बाद थोड़ा और ऊपर पहुंच जाए, थोड़ा और ऊपर पहुंचेंगे यहाँ पर आपको, तो यहाँ मिलेगी हुगली नदी। यहाँ के मिलेगी आपको हुगली नदी, ठीक है। और हुगली नदी में आप देखेंगे यहाँ पर तो दो द्वीप यहाँ पर आपको मिलेंगे। एक मिलेगा न्यू मूर द्वीप, क्या मिलेगा यहाँ पर? हुगली नदी में एक द्वीप मिलेगा, उसका नाम है न्यू मूर द्वीप। क्या मिलेगा यहाँ पर? न्यू मूर द्वीप बहुत फेमस है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि किस नदी के तट पर है, तो याद रखना यहाँ पर न्यू मूर द्वीप। और एक और ध्यान रखना, गंगा सागर द्वीप है, तो नाम तो स्पष्ट है गंगा सागर द्वीप। तो न्यू मूर द्वीप और गंगा सागर द्वीप जो है हुगली के किनारे वो बसा हुआ है, ठीक है। चलो इतनी बात समझ में आएगी। फिर आप जानते हैं मुंबई के पास में आपको कुछ द्वीप मिलेंगे, जैसे सालसेट द्वीप सुना होगा आपने नाम, एलिफेंटा सुना होगा, ठीक है, तो वो मिलेंगे आपको मुंबई में। ये मुंबई के पास में ध्यान रखना, यहाँ पर आपको सालसेट द्वीप मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है। और ऐसा माना जाता है कि ये सालसेट द्वीप जो है इसी के किनारे पर बसा हुआ है मुंबई, और कुछ लोगों का मानना है कि ये सालसेट द्वीप में ही बसा हुआ मुंबई है, एक प्रकार से देखा जाए तो। और फिर यहाँ मिलेगा आपको एलिफेंटा द्वीप। आप लोग जाते हो एलिफेंटा घूमने जाते हो द्वीप रूप में, तो तब एलिफेंटा द्वीप ये सब वहाँ पर मिलेंगे। फिर यहाँ पर बेसिन मिलेगा, वो सब इतना काम का नहीं, इतना मेरे हिसाब से ठीक है। यहाँ तक कवर है, किसी को कोई दिक्कत है। फिर आप यहाँ पर जाओ, यहाँ पर आएगा आपका लक्षद्वीप समूह मिलेगा, यहाँ पर क्या मिलेगा? लक्षद्वीप समूह मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ क्या मिलेगा आपको? लक्षद्वीप समूह मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो लक्षद्वीप समूह में आप देखेंगे यहाँ पर तो कुछ कुछ यहाँ मिलेगा आपका लक्षद्वीप समूह, यहाँ मिलेगा आपका क्या मिनिकाय द्वीप, और यहाँ मिलेगा आपका मालदीप। यहाँ से कुछ चैनल पूछे जाते हैं, आपको बस याद रखना है। यहाँ पर चैनल है आठ डिग्री चैनल, ये क्या करता है? मालदीप को मिनिकाय से अलग करता है। ये मालदीप को क्या करता है? मिनिकाय से अलग करता है। और मिनिकाय और आप देखेंगे लक्षद्वीप के बीच में क्या है? नौ डिग्री चैनल है। ये तीन चैनल याद रखना भारत के रिस्पेक्ट में, आठ डिग्री, नौ डिग्री और मैंने इधर बताया जो अंडमान निकोबार वाला दस डिग्री, ये तीनों याद रखना आप लोग, ठीक है। चलो बस इतना ठीक है, मेरे साथ कुछ नहीं है। आप जानते हैं मूंगे की चट्टान से बना हुआ सबको पता है, बत्तीस वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल लक्षद्वीप का और राजधानी कवरत्ती है, इतना तो सब पता है, इतना सब लोगों को जानते होंगे, ठीक है। चलो भैया अब थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं और फिर हम पढ़ते हैं नया टॉपिक। चलो अब हम टॉपिक क्या पढ़ेंगे? भारतीय चट्टानों का वर्गीकरण। क्या पढ़ेंगे अब यहाँ पर? भारतीय चट्टानों का वर्गीकरण।
ठीक है, हाँ। फिर हम करेंगे भारतीय मिट्टी का वर्गीकरण, फिर भारतीय वनों का वर्गीकरण, फिर भारत की फसलें, फिर साथ में नदियां, सब पढ़ेंगे। तो <clears throat> आज पता नहीं यार बड़ा पैर दर्द कर रहे हैं। आ, चलो जब तक आपके कमेंट पढ़ लूँ, थोड़ा बैठ बैठ के पढ़ाना पड़ेगा क्योंकि कल ही लंबी क्लास हुई है सन्ना की। अभी तो पाँच घंटे हुए हैं। हाँ, करंट का भी वीडियो बनाइए सर, सब पढ़ाएंगे बच्चों, सब पढ़ाएंगे, थोड़ा थोड़ा तो पढ़ो। चलो हाँ, कुछ पूछना है तो भैया पूछ लो, वैसे कुछ पूछना तो मुश्किल लगे मुझे कि पूछोगे आप, सब तो क्लियर है आपका। आराम कर लीजिए सर। हाँ आराम तो करना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा करके पढ़ना पड़ेगा क्योंकि कल भी अपनी लंबी क्लास हुई है ना, अब अपनी लंबी क्लास चलेंगी, पूरा रुक रुक के पढ़ाना पड़ेगा आप लोगों को। हाँ वीडियो डिलीट मत करना, नहीं करेंगे बच्चा, डिलीट नहीं करेंगे, वीडियो करेंगे आप लोगों को पढ़ने के लिए तो। चलो एक बार मैं पानी पी के आता हूँ और फिर इसके बाद छुट्टी नहीं है, बस पानी पी के बस आ रहा हूँ मैं जस्ट, है ना, है ना, पानी पी के आता हूँ और फिर इसको चट्टानों को ख़त्म करते हैं टॉपिक हम पूरा।
चलिए। स्टार्ट करें क्लास, ठीक है। यहाँ देखिए, तो अब हम पढ़ने वाले हैं भारतीय चट्टानों का वर्गीकरण, ठीक है। तो देखिए, भारत में जो चट्टानें पाई जाती हैं उनको हम यहाँ पर आठ प्रकार के पार्ट में बांटते हैं। कितना होता है यहाँ पर? यहाँ पर आपको आठ टाइप में इसे बांटा जाता है, ठीक है। उन आठों टाइप से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, कहीं से भी क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। कैसे आता है जरा देखना। सबसे पहले हम देखेंगे सबसे जो पुरानी चट्टान मानी जाती है वो मानी जाती है आर्कियन युग की चट्टानें। क्या होती है यहाँ पर? आर्कियन युग की चट्टानें होती हैं। दूसरा हम देखेंगे यहाँ पर धारवाड़ क्रम की चट्टानें होती हैं, धारवाड़ क्रम की चट्टानें होती हैं। फिर तीसरा हम देखेंगे यहाँ पर कुड़प्पा क्रम की चट्टानें होती हैं, कुड़प्पा क्रम की चट्टानें होती हैं। चौथा हम यहाँ पर देखेंगे तो विंध्य क्रम की चट्टानें होती हैं, ठीक है। पांचवा देखेंगे यहाँ पर तो <clears throat> Gondwana क्रम की चट्टानें होती हैं। फिर छठवां देखेंगे यहाँ पर दक्कन ट्रेप की चट्टानें होती हैं, <clears throat> दक्कन ट्रेप।
ठीक है। फिर सातवां आता है यहाँ पर टर्सरी युग की चट्टानें, ठीक है। इसके बाद आठवां आता है क्वाटनरी युग की चट्टानें, क्वाटनरी। चलो इन आठों चट्टानों के बारे में यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा कवर करेंगे, ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, इसे शॉर्ट में कवर करेंगे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। एग्जाम में जैसे क्वेश्चन यहाँ पर बनता है उसी के हिसाब से इसको पढ़ना है, ज़्यादा यहाँ डिटेल नहीं करेंगे। <clears throat> सर पीडीएफ कहाँ से लोड करना होगा? चलो इसको आप ऐप में दे देंगे, ठीक है ना, पीडीएफ को अपन ऐप में प्रोवाइड कर देंगे, चिंता मत करो, क्योंकि टेलीग्राम में तो कभी ना कभी हमारा चैनल डिलीट हो जाता है, कभी ना कभी प्रॉब्लम आती है। ऐप में सबको अपना अपना जो कोर्स है ना उसमें आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है, ऐप में दे देंगे। हाँ यहाँ देखो आर्कियन युग की जो चट्टानें हैं इनके बारे में क्या पढ़ेंगे। देखिए ये सबसे मूलभूत चट्टानें हैं, मतलब आप मान के चलो कि पृथ्वी जब पहली बार ठंडी हुई थी, अब बोले सर ठंडी कैसे हो गई? अरे भाई गर्म थी ना, ये देखो जरा, ये जरा समझो। जब आप जानते हैं पृथ्वी क्या हुआ था, जब हम वर्ल्ड geography पढ़ते हैं, फिजिकल geography पढ़ते हैं, तब मैंने बताया आपको कि पृथ्वी जो किससे बनी है बच्चों, नेबुला से बनी हुई है। और आप जानते हैं नेबुला क्या था, तप्त, यहाँ पर तप्त भाग से अलग होकर बनी थी। तो यहाँ पर जब हमारी पृथ्वी शुरू में थी तो पिघली अवस्था में थी। क्या थी ये? ये पृथ्वी जो थी हमारी वो पिघली अवस्था में थी। इसलिए कोई भी द्रव अगर मुक्त आकाश में रहता है तो वो क्या होता है, गोलाकार रूप धारण करता है। इसलिए हमारी पृथ्वी कैसी रही बच्चों, यहाँ पर गोलाकार रही है, ठीक है। तो आप जानते हैं इस गोलाकार पृथ्वी क्या होती है, धीरे धीरे ठंडी होती है। जब हमारी पृथ्वी क्या होने लगी, धीरे धीरे इसका सरफेस का जो भाग है ठंडा होने लगा, तो ये ठंडा होने की वजह से ध्यान रखना ये पूरी की पूरी चट्टानें जो थी वो हमारी पिघली अवस्था में थी। क्या थी? ये पूरी की पूरी हमारी पृथ्वी क्या थी, पिघली अवस्था में थी। जब वो नेबुला से अलग होती है, नेबुला से क्या होती है, अलग होती है, तो उस दौरान वो ठंडा होना शुरू होती है। जैसे ही वो ठंडा होगी तो अंदर से आप जानते हैं जो जलवाष्प यहाँ पर फंसी हुई है, यहाँ पर जो CO2 फंसी हुई है, तो ये जलवाष्प क्या होती है, बाहर निकलती है, CO2 बाहर निकलती है। तो आप जानते हैं सबसे ज़्यादा बाहर कौन सी गैस निकलती है, तो निकलती है जलवाष्प। और यही जलवाष्प क्या होता है, ऊपर जाकर ये ठंडी होती है और ठंडी होने के बाद ये क्या होती है, संघनित होकर बारिश करती है। तो पृथ्वी में आप जानते हो बहुत घनघोर वर्षा होती है, रेगुलर बहुत वर्षा होती है। तो वर्षा होने की वजह से आप जानते हो ये वाले भाग क्या हो जाते हैं, तेजी से ठंडे होते हैं, तो ऊपर का भाग पपड़ी जैसा जम जाता है, उसे बोलते हैं भूपर्पटी। तो जब शुरुआत में हमारी पृथ्वी ठंडी हुई थी बच्चों, तो आपको पता है कि कोई भी मेल्ट अवस्था में या पिघली अवस्था में कोई लावा होता है, मैग्मा होता है, जब वो जमता है तो क्या बनता है, चट्टान बनता है। अभी भी आप देखो ना, जब अंदर से मैग्मा निकलेगा, गरम गरम निकलेगा पूरा, तो वो मैग्मा ऊपर जाकर जब जमेगा तो क्या बनेगा, चट्टान बनेगा। सीधी सी बात है, क्या बनेगा, चट्टान बनेगा। तो आप यहाँ पर देखेंगे जब हमारी शुरुआत में पृथ्वी ठंडी होती है तो बाहर का जो मैग्मा ठंडा हुआ है, क्या है, शुरुआत की अवस्था में या बोलेंगे हम यहाँ पर क्या, प्रारंभिक अवस्था में, प्रारंभिक अवस्था में या प्रीमोडियल स्टेट में क्या होती है, पृथ्वी जब ठंडी होती है, पृथ्वी जब ठंडी होती है तो शुरुआती स्तर पर जो चट्टानें बनी हैं वो सारी की सारी चट्टानें कहलाती हैं बच्चों यहाँ पर आर्कियन युग की चट्टानें, ठीक है। तो सबसे शुरुआत में भारत देश तो तुम छोड़ो, दुनिया की किसी भी पुरानी चट्टान का आप नाम लोगे तो क्या बोलोगे, ये आर्कियन युग की चट्टान ही बनी होगी। सबसे शुरुआत में यही चट्टान बनती है। लेकिन आपको बता दूं ये चट्टान अपने मौलिक रूप को खो चुकी हैं। ये चट्टानें क्या हैं, अपने वास्तविक रूप को खो चुकी हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा पुरानी है, इतनी ज़्यादा पुरानी है कि अब ये अपने मूलभूत स्वरूप में नहीं है। ध्यान रखना, ये वर्तमान में क्या है, अपने मौलिक रूप ये खो चुकी हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा क्वेश्चन कि कौन सी ऐसी चट्टानें हैं जो अपने मौलिक रूप में मौजूद नहीं है, मौलिक रूप मतलब बच्चों जैसी वो पहले उत्पन्न हुई थी उसी रूप में वो मौजूद नहीं है, तो मौलिक रूप में ये मौजूद नहीं है क्योंकि इनमें परिवर्तन हो चुका है, ठीक है। क्या यहाँ पर ये मौलिक रूप से मौजूद नहीं है, ठीक है। इसके बाद फिर दूसरे क्रम की चट्टान बनती है, वो होती है आपकी धारवाड़ क्रम की चट्टान। तो धारवाड़ के क्रम की जो चट्टान है बच्चों वो बनती है सेकेंड स्टेप में, तो ये बनती है प्री कैम्ब्रियन युग में। ये कब बनती है, ये बनती है यहाँ पर प्री कैम्ब्रियन युग में, ठीक है। और आप जानते हैं प्री कैम्ब्रियन युग में किसका निर्माण हो रहा था, अरावली का निर्माण हो रहा था। किसका निर्माण होता है यहाँ पर, अरावली का निर्माण हो रहा था। तो अरावली में कौन सी चट्टान मिलेगी बच्चों, धारवाड़ क्रम की चट्टान मिलेगी। इसके अलावा मैंने बता रहा था कि जब धारवाड़, जब अरावली का निर्माण हो रहा था तब मैंने आपको यहाँ पर बताया था, देखो याद होगा आपको, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, हाँ ये मैंने बताया था कि जब यहाँ पर अरावली का निर्माण हो रहा था तब उस समय आप जानते हो यहाँ पर भी इसके समानांतर क्रम में यहाँ पर भी पर्वतों का निर्माण हो रहा था। तो यहाँ छोटी छोटी पहाड़ियाँ बनी थी, उन्हें हमने कहा था बाबा बुदन की पहाड़ी, और यहाँ पर धारवाड़ क्षेत्र में जो पहाड़ियाँ होती हैं, तो ये बेसिकली देखा जाए तो ये एक ही साथ बनी है, यहाँ की पहाड़ियाँ यहाँ की पहाड़ियाँ एक साथ बनी है, हिमा ये आपका अरावली के साथ बनी है। चूंकि इसका नाम यहाँ पर धारवाड़ इलाका कहलाता है, ये क्या है, धारवाड़ क्षेत्र कहलाता है, इसलिए इसके नाम पर इसका नाम रख दिया क्या, धारवाड़ क्रम की चट्टानें। तो याद रखना यहाँ पर बच्चों जो मैंने आपको बताया यहाँ पर, ठीक है, ये देखो, तो धारवाड़ क्रम की चट्टान इसलिए कहते हैं क्योंकि प्री कैम्ब्रियन युग में आप जानते हैं कर्नाटक के पठार में भी पर्वतों का निर्माण होता है। कर्नाटक के पठारी क्षेत्र में, कर्नाटक के क्या होता है, पठारी क्षेत्र में ठीक है, पहाड़ियों का निर्माण होता है। जैसे मैंने बताया था बाबा बुदन की पहाड़ी, तो इसी पहाड़ी क्षेत्र में ध्यान रखना क्या नाम है इसका, धारवाड़ है, इसलिए इसके नाम पर इसका नाम क्या रख दिया गया है, धारवाड़ क्रम। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि धारवाड़ क्रम की चट्टानों का विस्तार किस इलाके के नाम पर रखा गया है, तो कर्नाटक के धारवाड़ इलाका में रखा गया है। ये धारवाड़ कहाँ आता है, शिमोगा जिले में आता है। कर्नाटक में आप जाएंगे तो वहां पर आपको शिमोगा जिला देखने को मिलेगा, वहीं पर आपको ये आता है। इसके अंतर्गत आप देखेंगे ये वाली चट्टानों में बच्चों, तो आपको यहाँ पर क्या पाया जाता है, सोना पाया जाता है। क्या होता है यहाँ पर, यहाँ पर आपको सोना देखने को मिलेगा, ठीक है। साथ में आपको यहाँ पर चांदी देखने को मिलेगी। तो जरूरी नहीं कि सोना है तो चांदी भी मिलेगा, सोना भी मिल सकता है, चांदी भी मिल सकता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जिस तरीके से आरावली क्षेत्र में जो वहां पर जावरा की खदान है वहां मिलती है चांदी, और वहीं पर आप देखेंगे कर्नाटक के क्षेत्र में क्या होता है, सोना जो है वो कहाँ मिलता है, तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर कोलार की खदान है। क्या है, कोलार की खदान है, यहाँ पर हट्टी की खदान है, यहाँ मिलेगा आपको क्या, सोना। ओके, इसके अलावा आप जानते हो ये जो प्री कैम्ब्रियन युग वाले काम है, मतलब इस दौरान आप जानते हैं चूना पत्थर का भी निर्माण होता है। तो चूना पत्थर बाद में जाकर क्या होते हैं, बलुआ पत्थरों में भी कन्वर्ट होता है। चूना पत्थर बलुआ पत्थर भी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। हाँ, अब फिर आता है यहाँ पर कुड़प्पा क्रम की चट्टान। कुड़प्पा क्रम की चट्टान क्या हुई है, इनके अपरदन होने से और निक्षेपण होने से हुई है। मतलब धारवाड़ क्षेत्र में जो नदियां बहती हैं, जैसे कर्नाटक में आप देखेंगे जो नदियां बहती हैं वो अपने साथ में क्या करती हैं, धारवाड़ क्रम की चट्टानों को काटती हैं और उसको अपने साथ बहाकर लेकर आती हैं और निचले क्षेत्रों में आकर क्या कर देती, बिछा देती है। तो ऐसे क्षेत्रों को एक नई मिट्टी का निर्माण होता है, उसे कहा जाता है कुड़प्पा क्रम की चट्टान। इसका जो नामकरण किया गया बच्चों, ये आंध्र प्रदेश में कुड़प्पा नाम का क्षेत्र मिलेगा। कहाँ मिलेगा, आंध्र प्रदेश में कुड़प्पा नाम का क्षेत्र मिलेगा, उसी के नाम पर इसका नाम रखा गया है, ठीक है। तो कुड़प्पा क्रम की चट्टान में अगर आप देखेंगे तो क्या खास तौर पे देखने को मिलेगा, एक कुड़प्पा क्रम की चट्टानों में आपको मिलेगा, यहाँ पर आपको बलुआ पत्थर देखने को मिलेंगे। बलुआ पत्थर जिनसे इमारतें बनाई जाती हैं, जैसे आपने देखा होगा लाल किला बना हुआ है, बलुआ पत्थर से बना, लाल बलुआ पत्थर से बना है। साथ में यहाँ पर चूना पत्थर भी देखने को मिलेगा, ठीक है। साथ में आपको संगमरमर भी देखने को मिलेगा। तो बलुआ पत्थर हुआ, चूना पत्थर हुआ, ये देखने को मिलता है, ठीक है। ये थोड़ा सा आपको आइडिया होना चाहिए। फिर आप जानते हैं, रही बात अब देखो, लोहा हुआ, मैग्नीज हुआ, तांबा हुआ, जस्ता हुआ, ये तो ध्यान रखना ये मौलिक रूप की चट्टान में ही मिलेगा, लेकिन ये वर्तमान में बदल चुकी हैं, ठीक है। अगर आपसे बोला जाएगा मौलिक रूप की चट्टान में क्या मिलेगा, तो वो सारे प्राथमिक खनिज मिलेंगे, लोहा, मैग्नीज, जिंक, ये सब मिलेगा उसमें, ठीक है। हाँ, फिर आप देखेंगे विंध्य क्रम की चट्टान। ये विंध्य क्रम की चट्टान का निर्माण इनके अपक्षय अपरदन से होता है। तो विंध्य क्रम की चट्टान कहाँ मिलेगी आपको? विंध्याचल क्षेत्र में मिलेगी। और विंध्याचल क्षेत्र के नाम पर इसका नाम क्या रखा गया है? विंध्याचल रखा गया है। तो विंध्याचल क्षेत्र के नाम पर इसका नाम रखा गया है। इस क्रम की चट्टान में पाया जाने वाला जो महत्वपूर्ण खनिज होता है वो होता है हीरा। तो आपको पता होना चाहिए ये चट्टान आपको विंध्याचल क्षेत्र में भी देखने को मिलेगी और आंध्र प्रदेश के क्षेत्र में भी देखने को मिलेगी, क्योंकि आंध्र प्रदेश के क्षेत्र से ही आपको पता होना चाहिए विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा मिला था। आंध्र प्रदेश वर्तमान में आप देखेंगे तेलंगाना का क्षेत्र बोलेंगे उसको, वर्तमान का जो तेलंगाना का प्रदेश है वहां से कोहिनूर हीरा मिला था, ठीक है। वहां पर क्या पाया जाता है? हीरा पाया जाता है। और आप जानते हैं जो पन्ना वाला एरिया है यहाँ पर भी हीरा पाया जाता है। तो याद रखना विंध्य क्रम की चट्टान में क्या मिलता है? हीरा पाया जाता है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर, ठीक है। चलो सबसे इंपॉर्टेंट है अभी गोंडवाना क्रम की चट्टान। गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं इसका विस्तार आपको सबसे ज्यादा मिलेगा दामोदर नदी घाटी क्षेत्र में मिलेगा। और दामोदर नदी घाटी क्षेत्र किसका हिस्सा है बच्चों? ये है छोटा नागपुर का पठार, बताए थे मैंने। ये दामोदर नदी क्या होती है? रांची के पठार और हजारीबाग के पठार के बीच से गुजरती है। तो ये पूरा हिस्सा किसका कहलाता है? ये छोटा नागपुर का पठार का हिस्सा होता है, ठीक है। तो छोटा नागपुर का जो पठार है उसी के अंतर्गत आती है दामोदर नदी घाटी आती है। और गोंडवाना क्रम की चट्टान में भारत देश का 95% कोयला पाया जाता है। कुछ बुकों में 98 भी मिल जाएगा आपको। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत देश में सर्वाधिक कोयला किस क्रम की चट्टान में देखने को मिलता है, तो याद रखना एक गोंडवाना क्रम की चट्टान में देखने को मिलता है, सबसे ज्यादा कोयला यही मिलता है, ठीक है। यहां तक सभी को क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यहाँ पर। फिर आप जानते हैं दक्कन ट्रेप की चट्टान है। दक्कन ट्रेप की चट्टानों का विस्तार मैंने बताया था दक्कन ट्रेप इलाके में है, जिसमें महाराष्ट्र का इलाका आता है, गुजरात का इलाका आता है, उत्तरी कर्नाटक का आता है और दक्षिण पर आपका उत्तर पश्चिमी आंध्र प्रदेश का आता है, ठीक है। तो आप देखेंगे उस क्षेत्र में आपको दक्कन ट्रेप की चट्टान का विस्तार मिलेगा, सर्वाधिक विस्तार महाराष्ट्र मिलेगा। और एक किसका क्षेत्र है बच्चों? एक काली मिट्टी का क्षेत्र है। ये दक्कन ट्रेप जो है वो क्या मिलेगा आपको? काली मिट्टी का क्षेत्र है। और इसका मुख्य क्षेत्र मिलेगा आपको महाराष्ट्र और साथ में गुजरात, ठीक है। ये इलाका देखने को मिलेगा। एक किस लिए जाना जाता है? कपास की खेती के लिए जाना जाता है, थोड़ा सा ध्यान रखना, एक कपास खेती होती है। टर्सरी युग की जो चट्टानें हैं, इसी टर्सरी युग की चट्टान से ध्यान रखना हिमालय का निर्माण हुआ है। अगर आपसे पता होना चाहिए हिमालय किन चट्टानों से बना है, तो याद रखना टर्सरी युग की चट्टानों से बना हुआ है। और इन्हीं टर्सरी युग की चट्टान में पाया जाता है पेट्रोलियम। क्या पाया जाता है? इसी टर्सरी क्रम की चट्टान में पाया जाता है क्या? पेट्रोलियम। तो जितना भी भारत देश में पेट्रोलियम मिलेगा वो किस चट्टान में मिलेगा? तो याद रखना वो टर्सरी क्रम की चट्टान में देखने को मिलेगा। ओके, इसके बाद में आती है क्वाटनरी युग की चट्टानें, मतलब चतुर्थ युग की चट्टानें होती हैं। इनमें हिमालय के बाद इन्हीं का निर्माण हुआ है और वो होती हैं आपकी ध्यान रखना बांगर खादर का जो क्षेत्र है, जालोर मिट्टी का जो क्षेत्र है। आप पढ़ेंगे बांगर खादर का क्षेत्र मतलब जालोर मिट्टी का जो क्षेत्र होता है वो इससे बना हुआ है क्वाटनरी युग की चट्टानें। ये किसके लिए काम आती है? खेती के लिए काम आती है। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, मेन मेन पॉइंट आपको याद रखना है जो मैंने आपको बताया हूँ, दो दो तीन तीन पॉइंट बस आपको माइंड में रखना, बाकी कुछ चीज़ याद नहीं रखना है, ठीक है। जब हम इसे डिटेल से पढ़ते हैं तो यही दो ढाई घंटे में पढ़ना पड़ता है, वो अलग चीज़ हो गई। हमारे पास इतना भी टाइम नहीं है, पेपर हमारे पास में बिल्कुल नज़दीक है। चलो आप आ जाइए यहाँ पर, चट्टानों का हो गया आपका, ठीक है। चलो अब यहाँ पर पढ़ेंगे उत्तर भारत का विशाल मैदान के टाइप पढ़ेंगे यहाँ पर, ठीक है। क्या आएगा यहाँ पर? उत्तर भारत का विशाल मैदान, ठीक है। क्या आएगा यहाँ पर? उत्तर भारत का विशाल मैदान। अब उत्तर भारत का विशाल मैदान किसके द्वारा बनाया गया है? ये उत्तर भारत का विशाल मैदान है किसके द्वारा बनाया गया है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो आप जानते हैं हिमालय से जो निकलने वाली नदियां हैं, हिमालय से जो निकलने वाली नदियां हैं, इन्हीं नदियों के द्वारा अपने तेज बहाव की वजह से बहुत सारी मिट्टी बालू लेकर आती हैं, ओके। और वही मिट्टी बालू क्या करती हैं, अपने क्षेत्र में वो जमा देती हैं। जब जमाती हैं तो नदी के आजू बाजू के हिस्सों में भी जमाती है, कई बार उसके मुहाने पर भी जमाती है। तो अलग अलग टाइप से क्या करती है, मिट्टी को वो जमाती है। इसी वजह से आप देखेंगे यहाँ पर मैदान का निर्माण होता है। तो आप यहाँ पर देखेंगे जैसे ही जैसे ये क्या होती है, ये नदियाँ हिमालय से निकलती हैं तो ये तीव्र ढाल से बहती हैं। सबसे पहले क्या होती हैं बच्चों, ये तीव्र ढाल से बहती हैं। बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्या होता है, स्लोप होता है। क्यों? क्योंकि पूरा पर्वत से जब निकल रही हैं तो ऐसा ढाल से बहती हैं। तो जैसे ही आप देखेंगे पानी यहाँ से बहेगा तो बहुत तेज रफ्तार से पानी बहेगा। अब तेज रफ्तार से बहेगा तो यहाँ पर की पूरी मिट्टी को क्या करेंगे, वो काटेंगे। सारे मिट्टी को क्या करेंगे, वो काट काट कर लेकर यहाँ पर आती है। तो आप देखेंगे ये मिट्टी को क्या करती हैं, तेजी से काट कर लेकर आती हैं, तो उसमें पानी का वेग बहाव तेज है, इस वजह से मिट्टी भी कट कर बहती है, साथ में छोटे छोटे बालू भी बहती है, पत्थर भी लाते हैं, एक कंकड़ पत्थरों को भी साथ में लेकर आती है। तो ये तीव्र ढाल की वजह से आप क्या करेंगे यहाँ पर, ये छोटे बड़े पत्थर, छोटे पत्थर भी रहते हैं, कुछ बड़े पत्थर भी रहते हैं, साथ में लुढ़कते लुढ़कते जाते हैं। छोटे बड़े पत्थर हुआ, यहाँ पर होता बालू भी लेकर आती हैं। बालू का जो साइज होता है वो छोटा होता है, बालू बजरी होती है, ठीक है। इसके बाद ध्यान रखना मृत्तिका कण होते हैं। मृत्तिका कण मतलब आप जानते हैं क्ले के जो पार्टिकल होते हैं, मृत्तिका कण सबसे छोटे होते हैं, इन्हें बोलते हैं क्ले पार्टिकल, ठीक है। और इनसे थोड़े बड़े होते हैं, ध्यान रखने से बोलते हैं सिस्ट या गाद। इसमें गाद के भी कण होते हैं, इसे बोलते हैं क्या, सिल्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सिल्ट, ठीक है। हाँ, तो आप देखेंगे सबसे छोटे कण, मतलब मिट्टी में सबसे छोटे कण जो मिलेंगे आपको, सबसे छोटे कण मिलेंगे वो मिलेंगे मृत्तिका की।
क्या मिलते हैं? सबसे छोटे कण मिलते हैं मृतिका के। इससे बड़े कण होते हैं सिल्ट के, मतलब गाद के। इससे बड़े कण होते हैं आपके क्या, यहाँ पर है बालू के, ठीक है। इससे बड़े कण होते हैं किसके? बजरी के। और इससे बड़े कण होते हैं आपके पत्थरों के। तो मतलब आपको छोटे से छोटे, महीन से महीन पार्टिकल भी ये बहाकर लाती हैं और बड़े से बड़े यहाँ पर पत्थर के टुकड़ों को भी बहाकर लाती है। मतलब इसके साथ में सभी प्रकार की मिट्टियाँ बहकर आती हैं, बालू होती है, बजरी होती है, क्ले होती है, सिल्ट होती है, सब कुछ आती है, ठीक है। और ये डिफरेंस किस बेस पर है? इनके पार्टिकल के बेस पर है। जो बहुत छोटे पार्टिकल हैं उन्हें बोलते हैं क्ले पार्टिकल, ठीक है, मृतिका बोलते हैं उनको। फिर उसे थोड़ा और बड़ा होता है उसे बोलते हैं सिल्ट बोलते हैं। थोड़ा और बड़ा होगा तो बालू बोलते हैं उसको, सैंड। उसे थोड़ा और बड़ा होगा तो बजरी बोलते हैं, और बड़ा होगा तो पत्थर बोलते हैं, पत्थर के टुकड़े बोलते हैं, ठीक है, उन्हें पेबल भी कहा जाता है। चलो, तो जैसी क्या होंगी, ये तेज बहाव से या मैदान में आती हैं, तो जैसे ये मैदान में प्रवेश करती हैं तो सबसे पहले क्या करती हैं, ये बड़े बड़े जो पत्थर होते हैं, ये पहले भाग में क्या होगा, इसमें छोटे पत्थर भी हैं, बड़े पत्थर भी हैं, सिल्ट भी है, मृतिका भी है, सब कुछ है। तो आप जानते हैं सबसे शुरू में जैसे ये क्या होगी, मैदान में प्रवेश करेगी तो सबसे पहले क्या होंगे, बड़े पत्थर यहीं पर रुक जाएँगे। क्यों? अब इसमें इतना तेज बहाव नहीं होगा बच्चों, इसमें अब इतना तेज बहाव नहीं होगा कि पत्थरों को बहाकर लेके जाए। तो क्या करती हैं, ये बड़े बड़े पत्थरों को वहीं छोड़ देती हैं। अब इनके पास इतना वेग नहीं है, इतनी पावर नहीं है, ये वहीं पर छोड़ देती हैं। तो आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कौन यहाँ रुक जाएँगे, यहाँ पर बड़े बड़े पत्थर जो हैं वो रुक जाएँगे। इस पूरी नदी में यहाँ पर बड़े बड़े पत्थर यहाँ पर रुक जाते हैं। क्या होते हैं, बड़े बड़े पत्थर यहाँ पर पूरे रुक जाते हैं, ठीक है। इसलिए सबसे पहले किस प्रकार के मैदान का निर्माण होता है, तो सबसे पहले होता है भावर प्रदेश का निर्माण होता है। इसे कहा जाता है भावर प्रदेश। तो भावर प्रदेश जो होता है ये बड़े बड़े पत्थरों का बनता है। ये क्या बनता है, ये ध्यान रखना, ये बड़े बड़े पत्थरों का बनता है। जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं, कंकड़ पत्थर होते हैं, बड़े बड़े कंकड़ पत्थर, ये क्या होते हैं, नदी में इतना वेग नहीं होता है बच्चों की इसको बहाकर ले जाएँ, इसलिए वो नदी की घाटी में ही उसको क्या करते थे, छोड़ देते सामने। तो यहाँ पर बड़े बड़े पत्थर क्या हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, ठीक है। अब चूँकि पत्थर होते हैं गोलाकार कुछ ऐसे, तो ये गोलाकार पत्थर जब एक दूसरे के पास में रहते हैं तो बीच में जगह रहती है, छिद्र बने जाते हैं। देखो आप कोई भी गोलाकार आप बॉल लेना, ऐसे करके चिपका के रखना तो बीच में जगह बन जाती है। तो उसी जगह से क्या होते हैं, यहाँ पर जो बालू के कण होते हैं, ये मृतिका के जो कण होते हैं, सिस्ट के जो कण होते हैं, वो मिट्टी के साथ बहकर चले जाते हैं। तो अब आप देखेंगे नीचे वाले क्षेत्र में अब आ रहा है, तो पहले बन गया क्या, भावर प्रदेश। यहाँ पर क्या होता है, नदियाँ जो कंकड़ पत्थर, जो बड़े बड़े पत्थर के बीच में जो जगह होती है, उस जगह के अंदर से पानी घुस घुस कर जाता है। क्या होता है, वो पानी घुस घुस कर उसके अंदर से जाता है। इसलिए ध्यान रखना, यहाँ पर नदियाँ क्या हो जाती हैं बच्चों, गायब हो जाती हैं।
इसलिए क्या हो जाती है, इस क्षेत्र में नदियाँ क्या हो जाती हैं, गायब हो जाती हैं। ऐसा नहीं कि बंद हो गई हैं, वो नदियाँ क्या होती हैं, उस पत्थरों के छिद्रनुमा पार्ट से क्या होते हैं, पत्थरों के बीच जो छिद्रनुमा भाग होता है, उसी छिद्रनुमा भाग से क्या होते हैं, इस छिद्रनुमा भाग से वो निकलने लगता है पानी। इसलिए आपको पता होना चाहिए, ऐसा लगता है आपको कि नदी क्या हो चुकी है, यहाँ पर गायब हो चुकी है, जबकि गायब नहीं है, वो पूरा पार्ट के अंदर से क्या होता है, यहाँ पर निकलती रहती है। ठीक है, हाँ। अब इसके बाद क्या होता है, फिर यहाँ पर नदी फिर प्रकट होती है ऊपर आके, और फिर यहाँ पर क्या करती है, ये नदी आकर फैल जाती है। जब यहाँ पर नदी फैलती, क्योंकि उसको रास्ता पता नहीं होता कहाँ जाना है, शुरुआत की नदियाँ, यहाँ पर पानी बहुत दूर तक फैल जाता है और लंबे समय तक इसमें पानी भरा रहता है। तो लंबे समय तक यहाँ पर पानी भरा रहेगा, लंबे समय तक पानी यहाँ फैला रहेगा, तो यहाँ पर दलदल का निर्माण हो जाता है। क्या हो जाता है यहाँ पर, दलदल का यहाँ पर निर्माण हो जाता है। तो आप देखेंगे यहाँ पर दूसरे इलाके में बनती है दलदली क्षेत्र बन जाता है। यहाँ पर क्या बनता है, यहाँ पर, यहाँ पर दलदली क्षेत्र बन जाता है। उसकी वजह क्या है, अधिक समय तक पानी भरा रहता है, अधिक समय तक पानी क्या होता है यहाँ पर भरा रहता है, इसी वजह से ध्यान रखना यहाँ पर दलदल का निर्माण हो जाता है। ठीक है, और आप जानते हैं यहाँ पर भारी मात्रा में क्या होती है, गाद लाकर यहाँ पर इकट्ठी कर देते हैं तो पूरा दलदल का यहाँ पर निर्माण हो जाता है। तो यहाँ पर सिल्ट की वजह से, गाद की वजह से भी क्या होता है, दलदल का निर्माण यहाँ पर हो जाता है। ठीक है, अब इसके बाद क्या हो जाता है, इसे बोलते हैं तराई प्रदेश। तो ऐसे दलदली क्षेत्र को क्या बोलते हैं बच्चों, यहाँ पर तराई प्रदेश बोलते हैं। ये तराई प्रदेश जो है ये दलदली क्षेत्र होता है मैदानी वाले भाग का। पूरा पानी क्या होता है, फैल जाता है ना, लंबे समय तक पानी भरा, वहां पर सिल्ट आके जमता जमी है, पूरा दलदल जैसा हो जाता है यहाँ पर। उसके बाद फिर नदियां और आगे जाती हैं, नदियां जब और आगे जाएंगी तो ये थोड़ा और शांत होती हैं। जैसे जैसे नदियां दूर जाते जाती हैं अपने उद्गम स्थान से और मैदान में चलती जाती है तो उनका क्या होता है, प्रवाह वेग कम होते जाता है। ये नदियां क्या, प्रवाह वेग और कम होते जाता है। तो नदियों का पानी में क्या हो गया, वेग कम हो गया। वेग कम होने से नदी के इन वाले हिस्सों पर, नदी के क्या है, दूर वाले हिस्सों पर यहां पर मिट्टी का जमाव होता है। तो अब बात आती है कि नदी में हम हर हमेशा बाढ़ एक जैसी नहीं आती है। क्या होता है, नदियों में हर हमेशा बाढ़ एक जैसी नहीं आती है। पहले क्या हुआ करता था, ऐसे क्षेत्र हुआ करते थे जहां पर पहले बाढ़ आती थी। धीरे धीरे नदियों ने अपना क्षेत्र क्या किया, एक संकुचित कर दिया। क्यों करते, जरा समझना, ध्यान समझना।
जब भी कोई नदियाँ अपने उद्गम सोर्स से अपने समापन स्थल में जाती हैं तो शुरुआत में क्या होता है, इनको पता नहीं होता है ना, तो नदियाँ कभी इधर जाती हैं, कभी नदियाँ इधर जाती हैं, कभी नदियाँ इधर जाती हैं, ऐसी जाती हैं, ये विसर्प बनाती हैं। क्या करती हैं बच्चों, ये ये विसर्प बनाती हैं। तो जब भी कोई नई नदी होती है तो वो ऐसे जाती है, जैसे जैसे वो पुराने होते जाती है उसको पता है कि मुझे जाना कहाँ पर है, तो वो आइडिया उनको हो जाता है, स्लोप बनने लगता है उसमें, ठीक है। तो फिर क्या होती है, ये नदियाँ क्या करती हैं, शॉर्टकट करने लगती हैं ऐसा करके, ये शॉर्टकट करने लगती हैं ऐसा करके, ये शॉर्टकट करने लगती हैं ऐसा करके। फिर और भी क्या करेंगी, कुछ लाखों साल बाद इनका शॉर्टकट ऐसा भी हो जाता है। अभी क्या करेंगे, ये नदियाँ ऐसे जाने लगेंगी, ऐसे जाने लगेंगी, ऐसे जाने लगेंगी, देखो ऐसा। तो आप जानते हो जब यहाँ से जा रही थी, देखो जब शुरुआत में नदियाँ यहाँ से जा रही थी तो यहाँ पर क्या हो रहा था, इन मैदानों का निर्माण हो रहा था, ठीक है। लेकिन अब आप जानते हो यहाँ पर अब बाढ़ नहीं आती है, अब बाढ़ इस क्षेत्र बस में आती है। फिर इस क्षेत्र में भी बाढ़ नहीं आएगी कई बार, अब इस क्षेत्र बस में बाढ़ आएगी, क्योंकि नदियाँ क्या होती हैं, स्टेबल होने के लिए अपना रास्ता चेंज करते जाती हैं। तो जो पहले उसका रास्ता रहा होगा, जो पहले उसका रास्ता रहा होगा ऊँचे क्षेत्रों में, वहाँ पर पहले बाढ़ आती थी और वहाँ पर मिट्टी जमा होती थी, लेकिन आज वर्तमान में वहाँ पर बाढ़ नहीं आती है। तो आप देखेंगे पुराने बाढ़ जो क्षेत्र हुआ करते हैं, पहले वहाँ जहाँ बाढ़ आती थी वहाँ पर ये मिट्टी जमा हुई है, तो उसे बोलेंगे पुराने जलोढ़ मिट्टी। और जहाँ पर आप जानते हो हर साल अभी भी बाढ़ आ रही है, तो वहाँ पर पुरानी मिट्टी कटकर बह जाती है और उसके स्थान पर नई मिट्टी आकर जम जाती है, तो वो मिट्टी अलग होती है, वो होती नवीन जलोढ़ मिट्टी होती है। तो आपको पता है नदियों के द्वारा क्या होता है बच्चों, यहाँ पर ये देखो, ठीक है, यहाँ पर आएगा नदियों के द्वारा, क्या बोलेंगे, नदियों के द्वारा, ठीक है, जमा मिट्टी, नदियों के द्वारा जमा मिट्टी कहलाती है क्या, जालोल मिट्टी। जब भी नदी क्या करती है, अपने साथ में मिट्टी लाती है और उस मिट्टी का क्या करती थी, निक्षेपण करती है, अर्थात उसे अपने घाटी क्षेत्र में जमा देती है, उसे कहते हैं जालोल मिट्टी। एलुवियल सॉइल इसी को बोलते हैं बच्चों, ठीक है। और एलुवियल सॉइल जो रहती है, अगर ये क्या हो जाती है, ये पुराने बाढ़ के क्षेत्र में रहती है, क्या रहती है, पुराने बाढ़ के क्षेत्र में रहती है, जहाँ पर पहले बाढ़ आती थी, देखो जहाँ पर पहले बाढ़ आती थी तो पुराने बाढ़ बाढ़ के जो क्षेत्र है, यहाँ पर जो मिट्टी पाई जाती है वो पाई जाती है पुरानी जलोढ़ मिट्टी। ये पाई जाती है क्या यहाँ पर, पुरानी जलोढ़ मिट्टी। और ऐसे क्षेत्र जहाँ पर क्या होता है, अभी भी यहाँ पर बाढ़ आ रही है, हर साल बाढ़ आती है, तो पुरानी मिट्टी यहाँ से कटकर बह जाती है, उसके स्थान पर नई मिट्टी आकर जमा हो जाती है, तो उसे बोलते हैं नवीन या बोलेंगे वर्तमान में बाढ़ के क्षेत्र। अभी भी वर्तमान में क्या आ रही है, वहाँ पर बाढ़ आती है, तो वर्तमान बाढ़ के क्षेत्र। इस वर्तमान के बाढ़ के क्षेत्र में क्या होगा बच्चों, पुरानी मिट्टी कट के बह जाएगी और फिर से यहाँ पर क्या हो जाएगा, नई मिट्टी जमा हो जाएगी। तो इसे बोलेंगे क्या, नवीन जलोढ़ मिट्टी हो जाती है। तो पुराने जलोढ़ मिट्टी वाले मैदानों को एक अलग नाम दिया गया, उसे कहा जाता है बांगर का क्षेत्र। क्या बोलते हैं, बांगर क्षेत्र कहते हैं। और जो नई जलोढ़ मिट्टी का जो क्षेत्र होते हैं उसे खादर का क्षेत्र बोलते हैं। अंतर कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल सी बात है, ठीक है। हाँ, तो बांगर ऐसे होते हैं जो पुरानी मिट्टी के बने होते हैं और खादर जो होते हैं नवीन जलोढ़ मिट्टी के बने होते हैं, ठीक है। और क्यों होते मैंने आपको बताया कि नदियाँ शुरुआत में अलग रास्ते से तय करती हैं, बाद में धीरे धीरे पुराने होते जाती हैं तो शॉर्टकट करने लगती हैं। और आप जानते हैं जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी यहाँ जमा हुई है अब तो ये कटेगी नहीं, तो ये पुरानी जलोढ़ मिट्टी बन जाती है। और ये क्षेत्र में चूंकि आज भी बाढ़ आ रही है तो यहाँ की मिट्टी फिर से कटेगी और फिर नए साल में क्या हो जाएगी, नई मिट्टी जमा हो जाएगी बाढ़ के समय में। तो कुछ मिट्टियाँ ऐसी होती हैं जो हर साल बाढ़ आती है तो चेंज होते जाती है, तो वो कहलाती है नवीन जलोढ़ मिट्टी। ऐसा क्षेत्र जहां पर पहले बाढ़ आती थी आज वर्तमान में बाढ़ नहीं आती, तो वो पुरानी जलोढ़ मिट्टी का बना हुआ है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी का कहलाएगा क्या आपका, बांगर का क्षेत्र कहलाएगा। नवीन कहलाएगा क्या आपका, खादर का क्षेत्र कहलाएगा। अब आप बताओ सबसे उपजाऊ मिट्टी कौन सी होगी इसमें से, सबसे उपजाऊ मिट्टी खादर होगी कि बांगर होगी? तो याद रखना खादर होगी, क्योंकि नवीन मिट्टी होती है। ओके चलो, अब ये तो हो गई नदी के किनारों पर जमा। अब नदी पर किनारों में जमा होगी तो ऐसा नहीं कि पूरी मिट्टी जमा हो जाएगी, पूरी मिट्टी जमा नहीं होगी। अब आप जानते हैं क्या होती है, जाकर खाड़ी में गिरती है या कोई सागर में जाकर गिरती है। क्या होती है बच्चों, ये इस सागर में जाकर गिरती है। तो सागर में जाकर गिरती है तो क्या क्या होता है जरा समझना, इसके साथ क्या होने वाला है जरा देखो। देखो अभी तक क्या हो रहा था, नदी के इधर साइड भी तट होता है, इधर साइड भी तट होता है। तट समझते हो ना, किनारा। क्या होता है, तट समझते होंगे आपको, यहां पर किनारा होता है, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा होगा नदी के दोनों साइड क्या होता है, यहां पर किनारे होते हैं। क्या होते हैं यहां पर, नदी के किनारे आजू बाजू पूरे ऐसे सटे होते हैं। तो उसी को फॉलो करके क्या करती है नदी, अपने घाटी में बहते रहती है। जैसे मान लीजिए क्या होता है, वह क्षेत्र, वह क्षेत्र क्या हो जाता है, अब मान लो कट जाए या मान लो वो समाप्त हो जाए, तो क्या वो नदी को बांधेंगे क्या? नहीं। जो नदी के तट होते हैं वो नदी को क्या करते हैं, बांध के रखते हैं। क्या करते हैं, नदी को वो बांध के रखते हैं। क्यों, क्या हो गया, बाहर कोई आ गया क्या? अभी रुक जाओ, पढ़ाना तो फिर चलेंगे, ठीक है। हाँ, तो आपको पता होना चाहिए नदी के क्या होते हैं, दोनों जो किनारे होते हैं वो बंधे रहते हैं, तो नदी वहीं से गुजरती है। आपने देखा होगा नदी का अपना तट होता है। जैसे मान लो नदी का ए वाला तट है, नदी का ए वाला तट है, किनारा जिसको आप बोलते हो, तो इन्हीं के बीच से क्या होती है, नदी बहती है। इन्हीं के बीच से क्या करती है, यहाँ पर नदी बहती है। इसी तट के सहारे क्या होती है, नदी यहाँ पर बहती है। ओके, अब चूँकि क्या हो जाता है, तट इसका खत्म हो जाता है। खत्म कब होगा? जब ये जाकर सागर में मिलती है। जैसी ये सागर में मिलती है तो जैसे यहाँ पर सागर में इसका पानी आएगा तो सागर में इधर साइड भी अपार जल भरा हुआ है, इधर साइड भी जल भरा हुआ है, और जल में तो कोई तट होता ही नहीं है, सब प्लेन रहता है। तो क्या होगा, ये यहाँ से फैलने लगेगा पानी, ये ऐसा फैलने लगेगा पानी, यहाँ से ऐसा फैलने लगेगा पानी, ठीक है। अब आप जानते हो इसमें बहुत सारी बालू बजरी है, इसमें क्या है, बहुत सारी मिट्टी है, सॉइल है, गंदा पानी, इसका मतलब इसमें मिट्टी है। अब आप जानते हो कि बरसात का पानी आप लीजिए एक गिलास में, क्या कर लीजिए आप, बरसात का पानी एक गिलास में ले लीजिए ऐसा करके, ठीक है, और ऐसा गिलास में पानी ले लीजिए, गंदा पानी हो, गंदा पानी याद है पूरा जो मिट्टी का पानी रहता है, पूरा नदी में जो बहता है वो गंदा पानी बहता है, धूल मिट्टी रहती है उसमें। आप क्या करिए, गंदे पानी में आप फिटकरी का छोटा सा टुकड़ा इसमें डाल दीजिए। जैसे ही फिटकरी का टुकड़ा डालेंगे तो मात्र पाँच मिनट में क्या हो जाएगा, पूरी धूल मिट्टी जो है वो यहाँ जम जाएगी, पूरी जो मिट्टी है वो यहाँ पर जम जाएगी और पानी पूरा साफ हो जाएगा। ये कैसे पॉसिबल हुआ? ये ऐसे पॉसिबल हुआ बच्चों क्योंकि आप जानते हैं धूल मिट्टी के जो पार्टिकल होते हैं उनमें पाया जाता है नेगेटिव आवेश। क्या होता है, ये जो धूल मिट्टी के पार्टिकल होते हैं उनमें पाया जाता है नेगेटिव आवेश, ठीक है, ये नेगेटिव चार्ज पाया जाता है। तो जैसे ये पास में आते हैं तो एक दूसरे को रिपल करते हैं, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, तो वो आपस में मिल नहीं पाते हैं बच्चों। जब वो मिल नहीं पाएँगे तो आपको पता होना चाहिए क्या होगा, वो दूर दूर भागेंगे, मिल नहीं पाएँगे तो हल्के रहेंगे, हल्के रहेंगे तो आपको पता है वो नीचे बैठ जाएँगे। क्या होंगे वो नीचे, सॉरी वो ऊपर ही तैरते रहते हैं, हल्के रहेंगे तो क्या होगा, ऊपर ही तैरते रहते हैं। तो इस तरीके से वो इधर किधर भागते रहेंगे तो ये पानी कभी साफ नहीं होगा, ये गंदा ही रहेगा। लेकिन जैसे क्या होता है, इसमें फिटकरी मिलाते हैं तो फिटकरी में क्या हो जाता है, पोटेशियम प्लस होता है, एल्यूमिनियम ध्यान रखना यहाँ पर थ्री प्लस होता है, तो एल्यूमिनियम और ये क्या करते हैं, ये इनके नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रल कर देते हैं। अब जब एक दूसरे के पास में आते हैं तो ये प्रतिकर्षित नहीं होते हैं, एक दूसरे से टकरा जाते हैं, और ये मृतिका के पार्टिकल होते हैं, बहुत छोटे पार्टिकल होते हैं, चिकने होते हैं, तो आपस में चिपक जाते हैं। जब ये आपस में एक दूसरे से चिपकेंगे तो ये बड़े होते जाते हैं, चिपक चिपक कर चिपक चिपक कर बड़े हो जाते हैं, और बड़े होने से इनका वजन क्या हो जाएगा बच्चों, बड़ा ज़्यादा हो जाएगा, तो ज़्यादा भारी होने की वजह से नीचे की तरफ बैठ जाते हैं। तो ऑटोमेटिक क्या होगा, नीचे की तरफ यहाँ पर बैठ जाएँगे, क्या होगा, ये नीचे की तरफ यहाँ पर बैठ जाएँगे। तो इसी वजह से आप जानते हो पानी बहुत जल्दी क्या हो जाता है, बिल्कुल साफ हो जाता है। अब मुझे बताओ, जैसा ही फिटकरी में जो प्रॉपर्टीज पाई जाती है ना, यही पोटेशियम एल्यूमिनियम सब यहाँ पर मिलता है। यहाँ पर जानते हैं बहुत ज़्यादा सॉल्ट है, यहाँ पर सोडियम पोटेशियम सब मौजूद है। तो जैसे ये पानी इसके अंदर आता है, समुद्र के पानी में मिलता है, तो धूल मिट्टी के कणों का नेगेटिव चार्ज क्या कर देते हैं, वो खत्म कर देते हैं। तो आपस में मिलकर ध्यान रखना पूरी मिट्टी क्या हो जाती है, यहाँ पर जम जाती है। अब चूँकि नदी ऐसी फैल रही है इसलिए इसके नदी के मुहाने पर देखो, ये नदी का मुख है, ये नदी का मुख है, नदी के मुहाने पर एक मिट्टी का जमाव हो जाता है और ये कहलाती है क्या, त्रिभुजाकार जमाव। इस नदी के त्रिभुजाकार जमाव को ही बोलते हैं क्या, डेल्टा।
ठीक है, तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि ये मिट्टी कहलाती है क्या आपका जमा हुआ आपका भाग डेल्टा, तो ये डेल्टा वाला क्षेत्र कहलाता है। अब यहाँ पर नदी हो जाती है ब्लॉक, क्योंकि इसके मुहाने पर ही मिट्टी जमा हो जाती है, तो नदी हो जाती है यहाँ पर ब्लॉक। अब ये नदी क्या करती है, पानी को निकालने के लिए अब यहाँ पर छोटे छोटे पार्ट में टूट जाती है। अब ये पूरी नदी नहीं बसती है, छोटे छोटे नली बना के ऐसे पार्ट से बहती है, इसे बोलते हैं जल वितरिकाएं। इन्हें क्या बोलते हैं, जल वितरिकाएं। तो जल वितरिकाओं के माध्यम से क्या होती है, ये पानी फिर धीरे धीरे क्या होता है, ये सागर में जाके गिरते रहता है। तो उसके नदी के मुहाने पर पूरा क्या जाता है बच्चों, जमा हो जाता है मिट्टी का, उसी को बोलते हैं डेल्टा। क्या बोल रहे हैं सर, यूपीएससी के लिए भी क्लास है क्या? मैं भी इतने डिटेल करवा रहे हैं। हाँ सारा देखिए मैं डिटेल से पढ़ाऊंगा हर चीज़ों को, ताकि आपका पीसीएस लेवल का ही कवर होता है, है ना। हालांकि अभी और डिटेल रहता है, ये तो बहुत कम है, लेकिन इतना तो कम से कम पढ़ाना पड़ेगा एग्जाम के दृष्टिकोण से। यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, बाकी तो फिर तो डिटेल तो बहुत होता है, आप जानते हो, आप लोगों ने पढ़ा होगा ये टॉपिक तो तीन तीन घंटे में होते हैं एक टॉपिक, है ना। हाँ, तो इस तरीके से आप जानते हो क्या क्या बना बच्चों। यहाँ देखो तराई बना, सॉरी सबसे पहले क्या बना यहाँ पर, जब मैदान का निर्माण होता है तो क्या क्या बनता है, क्या दिख रहा भैया, एक मिनट, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले कौन सा क्षेत्र बना था बच्चों, भावर का प्रदेश बना था। फिर आप जानते हो तराई का प्रदेश बना था। फिर ध्यान रखना यहाँ पर बांगर का क्षेत्र बना था, और नया नया बना था आपका देखना खादर का क्षेत्र बना था, और यहाँ पर क्या बना, डेल्टा का क्षेत्र बना है। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, इसी क्रम में बनता पूरा। पहले भावर प्रदेश बनता है, फिर तराई बनता है, फिर बांगर बनता है, फिर खादर बनता है, फिर डेल्टा बनता है, ठीक है। हाँ, फिर और भी आकृतियां होती हैं, अभी यहाँ नहीं पढ़ेंगे इसको। अच्छा आप मुझे बताओ, ये तो हो गया इस मामले में। जब क्या होती बच्चों, दो नदियां होती हैं, ठीक है, दो नदियां, मान लो यहां पर बहती है गंगा, तो गंगा भी क्या करती है बच्चों, अपने इधर साइड ही मिट्टी का जमाव करती है, इधर साइड ही मिट्टी का जमाव करती है, और इधर साइड से आती यमुना, यमुना आकर यहां मिल जाती है प्रयाग में आके। ये मिट्टी भी क्या करती है, साथ में लेके आती है, इधर भी जमाव होता है, इधर भी जमा होता है। लेकिन देखो ये दो नदी के बीच का जो क्षेत्र है, यहाँ पर इस तरीके की मिट्टी भी पाई जाती है। ये जहाँ से आई इसने अपने तरीके की मिट्टी भी लेके आई है, ये आई इसने अपने तरीके की मिट्टी लेके आई है। तो यहाँ पर दोनों ही प्रकार के यहाँ पर नदियों के जो मिनरल्स हैं वो यहाँ पर मिल जाते हैं। तो ये बहुत उपजाऊ होता है बच्चों। सबसे ज़्यादा जो उपजाऊ क्षेत्र होता है वो होता है दोआब। ये है दो नदियों के बीच का क्षेत्र, इसे क्या कहा जाता है यहाँ पर, दो दो नदियों के बीच का क्षेत्र।
के बीच का क्षेत्र, ये क्या कहलाता है बच्चों? दोआब। और आप जानते हैं सबसे ज्यादा दोआब कहाँ मिलेगा आपको? वो मिलेगा आपको पंजाब में। पंजाब में सबसे ज्यादा आपको दोआब के क्षेत्र मिलेंगे और यूपी में मिलेंगे, इसलिए यहाँ पर बहुत उपजाऊ होती है मिट्टी। यहाँ पर पंजाब में आप जानते हैं ब्यास होता है और सतलज नदी मिल जाती है, वहां पर आप जानते हैं आपका साज दोआब पाया जाता है, बिष्ट दोआब भी पाया जाता है, ब्यास और सतलज मिल जाती है, बिष्ट दोआब रहता है वहां पर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि ये दोआब की मिट्टी जो होती है बहुत उपजाऊ होती है, ठीक है। चलो ये बात भी आपको समझ में आ गई। चलिए ठीक है, चलो इस तरीके से आपको यहाँ पर मैदानी क्षेत्र भी समझ में आ गया भैया, आपने चट्टानों को भी पढ़ लिया, ठीक है। अब थोड़ा सा यहाँ पर रिवर सिस्टम को पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? रिवर सिस्टम को यहाँ पर पढ़ते हैं। अच्छा, रिवर सिस्टम आप लोगों ने पढ़े हो कि पढ़ाना पड़ेगा, बताओ? हाँ थक गए यार आज तो बहुत ज़्यादा। नहीं पढ़े हैं सर, ठीक है पढ़ाएंगे, सब पढ़ाएंगे, चिंता मत करो, सब पढ़ाएंगे। हाँ रिवर सिस्टम भी आपको पढ़ाएंगे, चिंता ना करो, सब पढ़ाएंगे अपन, ठीक है। चलो थोड़ा इस क्लास को थोड़ा रेस्ट लेते हैं ना यार, क्योंकि ना मेरे पैर बहुत ज़्यादा दर्द कर रहे हैं। क्या कल भी पढ़ाया ना मेरे, आप जानते हैं पैर में वैसी सर्जरी हुई है, ज़्यादा लंबे समय तक खड़ा नहीं हो पाता हूँ मैं, है ना, क्योंकि ज़्यादा मेरा अब जो दिमाग लग रहा है ना पैर में लगने लगा, मेरा दर्द करने लगे ना पैर। हाँ क्योंकि एक्चुअल में क्या मेरे पैर में प्रॉब्लम है ना अभी, इसलिए तो मैंने चार साल हो गए तो पढ़ाना छोड़ दिया था, है ना। अभी थोड़ा ठीक हुई है, अब एकदम से अपन क्या ज़्यादा अगला मार रहे हैं तो थोड़ा दुख रहे हैं, ठीक है कोई दिक्कत नहीं, कष्ट में सह सकता हूँ, लेकिन थोड़ा ज़्यादा पेन होता है ना तो दिमाग वहाँ लगता है, जो खुल के पढ़ाने में मज़ा नहीं आ रही फिर वो। चलो थोड़ा रेस्ट लेके पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आपका कहाँ तक हो गया यहाँ पर, ये मैदान तक कंप्लीट हो गया ना। अब आपका क्या पढ़ाना, रिवर सिस्टम पढ़ाना है और सॉइल पढ़ाना है, और इसके अलावा आपका झील तंत्र पढ़ाने हैं, फिर आपको मिनरल्स पढ़ाने हैं, इंडस्ट्री पढ़ानी है, बायोस्फीयर रिजर्व पढ़ाने हैं, ये कुछ कुछ टॉपिक हैं वो आपको पढ़ाना है, ठीक है। हाँ ठीक है।
चलो थोड़ा रेस्ट लेते हैं, फिर पढ़ा देंगे, चिंता मत करो। हर दिन आपका मैराथन चलेगा, चिंता ना करो, आपका पेपर तक मैं सब पढ़ा दूँगा, ठीक है? आपकी मैराथन ही चलेगी, चिंता ना करो। हाँ, ये वाला जो पीडीएफ है इसको थोड़ा रिवीजन कर लेना आप लोग, ठीक है? इस पीडीएफ को क्या करूँगा मैं, ऐप में दे दूंगा, ऐप का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, नहीं होगा तो jitendra baghel sir नाम से ऐप डाउनलोड कर लेना, उसमें मैं आपको दे दूंगा इसका, ठीक है? हाँ चलो अभी के लिए इतना ही करते हैं, फिर इसकी नेक्स्ट क्लास इसके आगे का कर लेंगे, ठीक है? चलो।